हेलो एव्रिवान एड विल्कम चू ओनली आईएस आज यह वीडियो बिल्कुल धमाकेदार होने वाली है क्यों कि पीछे धुआ उड़ रहा है कुछ तो बड़ा होने वाला है नहीं ऐसा नहीं है यह तो यार पॉलिशन है और इससे फाइट करने के लिए हम फ्यूचर में अजनकी पिहां से सब्जेक्ट ऌई किया है एंवा Creditocrat किया है कि तो आज कि नगवाकेदार वीडियो में मैं सबसे पहले को मिलवाता हूं हमारे एंवारमेंट की ब्स्तकेल्टी से विवेक सर आये विलकम है और इस वीडियो में ना विवेक आपको बताएंगे कि कैसे उन्होंने प्रिलिम्स से रिलेटेड इस वीडियो को जब बनाया था तो उन्होंने सच में बड़ी मेहनत की थी बड़े ही हाड़ वर्क के साथ ये सारी वीडियो बनी थी लगबग 12 घंटे की ये वीडियो है लेकिन जब आप इनको देखो गए न असानी रहे तो स्टाटिक पार्ट यहां से बढ़े और साथ की साथ इसे करण्ट अफिर से अपडेट कर देंगे तो आने वाले प्रिलिम्स में आपका जो काम है काफी असान होने वाला है बिल्कुल है और स्टुडेंट्स ऐसे ही ना बहुत सारे ध्वागेदार वीडियो कम्पलीट करो इसे फटा फट से जब तक कम्पलीट करोगे वी प्रॉमिस कि हम दूसरी वीडियो अपडेट कर देंगे लेकिन कमेंट सेक्शन में हमें प्रायरेटी सेट करने में थोड़ी से येल्प कर दो थीक है तो चलो बिना देरी की होए सर लेक्टर सब्सक्रार करते पता होने चाहिए तो आज के इस lecture में हम कोशिश करेंगे उन basic concepts को develop करने की ताकि आने वाले lectures में आपको जो चीजे समझाएं जाएं वो आपको अच्छे से समझ आ सके आईए शुरुवात करते हैं और जानते हैं सबसे पहले की environment क्या होता है तो कि आपके surrounding में जो भी चीजे आपको दिख रही हैं या मिलती हैं वो सभी आपका environment है चाहे इसमें आप बात करें biotic component की या abiotic component की अब जैसे आप एक कमरे में रहते हैं तो आपका roommate हुआ या आसपास मिलने वाले छोटे मोटे insects जैसे कीडी हो सकते हैं कौकरोज हो सकता है छिपकली हो सकता है तो ये सभी आपके environment का part है उसके इलावा यहां पे abiotic factors भी बहुत सारे मिलते हैं जैसे आपकी किताबे हो गई टेबल हो गया आपका laptop आपका phone और उसके इलावा आपके आसपास मिलने वाली हवा और temperature ये सभी आपके abiotic factor हो गए अब ये जो biotic और abiotic factor हैं ये कहीं न कहीं आपको influence भी करते हैं अब आप जमीन पे क्यों नहीं सोते अब इसके पीछे कोई तो कारण होगा ना कारण दो हो सकते हैं यहां पे जैसे अगर बात करें गर्मियों की तो यहां पे insects मिलने की chances जादा है जिसकी वज़े से कोई infection हो सकता है और इसी कारण से आप bed पे सोते हैं उसके जिसकी वज़े से आपको ठंड लग सकती है तो यह भी एक कारण है जिसकी वज़े से आप floor पे नहीं सोते हैं तो कहीं न कहीं अगर हम बात करें एक environment की तो इसमें biotic और abiotic factor दोनों ही होते हैं और वो आपको influence कर सकते हैं तो एक living organism के आसपास मिलने वाले सभी तरहां के component च इसे समझने से पहले आईए समझते हैं कि biosphere क्या होता है देखें बात की जाए biosphere की तो यह तीन चीजों से बना हुआ है आपने geography में यह तीनों सफेर के बारे में सुना होगा पहला है आपका lithosphere दूसरा hydosphere और तीसरा आपका atmosphere अब जहां पे आपको land वाला part मिलता है जमीन मि atmosphere अब जहां पे यह तीनों ही आपके स्फेर मिलते हैं इस narrow part को हम क्या कह देते हैं इस छोटे से part को हम कहते हैं biosphere और यह इकलौता ऐसा part है आपकी earth पे जहां पे life possible हो सकती है क्या आपको biosphere earth के surface से 1 km नीचे तक मिलती है अब 1 km अगर आप एक गड़ा खोद दें तो उसके ब यहां पे आपका biosphere exist नहीं करता बहुत कम cases है जहां पे यह exist करता है पर वो exceptions है जैसे benthic zones हैं जहां पे आपको chemotrops मिलते हैं वहां पे आपको life मिल सकती है थोड़ी deep में पर वैसे नहीं मिलेगी अब यह जो benthic zone है यह आपको कहा मिलता है oceans में मिलता है तो यह आपकी बात ocean के cases में भी कारगर साबित होती है because यहां पे भी हमें life कुछ certain depth के बाद कम देखने को मिलती है अब बात करें atmosphere की तो atmosphere में भी हमें एक limited area में ही life की possibility दिखती है अगर हम बात करें eagle की या बाज की यह काफी उचाई तक उड़ते हैं बट है तो यह इका दुका ही breed उसके इलावा ब कि जोहां पे आपके यह तीनों component मिलते हैं सिर्फ वहीं पर ही आपकी life possible हो सकती है अब यहां पे आपको एक बात तो समझ में आ गई कि आपकी जो life की possibility है वो ना तो जादा गहराई में हो सकती है ना जादा height पे हो सकती है अब यह जो आपका narrow margin है यह पूरी अर्थ के biosphere की study करनी हो तो इसके size की वज़े से वो possible नहीं हो पाता तो यहां पे हम इसे छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ लेते हैं और जब हम इसे छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ते हैं तो इसी को कहा जाता है आपका ecosystem मतलब यह एक तरहां के आपके biosphere की structural और functional unit है जो की similar way में perform करती है जैसा की आपका biosphere करता है अब यहां पे इनको study करना थोड़ा असान हो जाता है अब यहां पे हमें पता लग जाता है कि किस तरह से आपके living organisms एक दूसरे के साथ interact कर रहे हैं और वो किस तरह से अपने physical environment के साथ interact कर रहे हैं तो यहां पे समझने लायक बात यह है कि जो आपका ecosystem है न वो represent करता है कि कैसे various organism एक दूसरे के साथ interact करते हैं बट अगर आपको यह study करना हो कि यह interaction होती कैसे है कि कि किस पे positive असर होता है किस पे negative असर होता है या कोई असर होता है भी कि नहीं होता तो इस चीज को या study को हम कह देता है ecology मतलब ecology वो study है जहां पर हम organism क organism के साथ interconnection को देखते हैं मतलब किस तरह से वो एक दूसरे के साथ interact करते हैं positive way में या negative way में जैसा भी हो उसके इलावा हम यह देखते हैं कि वो जो organism है आस पास के physical environment के साथ किस तरह से interact करते हैं अब यहाँ पर अगर मैं आपको कहूँ कि यह जो ecology है यह basically दो Greek शब्दों से जहां पर पहला शब्द है आइकोस जिसका मतलब होता है home और दूसरा है logos जिसका मतलब होता है study मतलब ecology आपकी एक study है घर की और यह घर किसका है living beings का तो यहाँ पर आपको यह याद रखना है कि Ernst Hekel ने यह term coin की थी और आपको comment box में मुझे यह बताना है कि कौन से साल में य की गई थी Ernst Hekel के द्वारा अब यहां पर आपको environment, ecology, biosphere और ecosystem के अंदर कोई भी doubt नहीं होना चाहिए देखिए मैं आपको एक उधारन देता हूँ, मान लीजिए एक ocean है तो यह ocean अपने आप में भी एक ecosystem है अब इसमें सी मैं अगर एक बूंद निकाल लूँ तो यह भी अपने आप में एक ecosystem है उसके लावा अगर बात की जाए एक forest है अगर उस forest में हम बात करें तो वो एक ecosystem को सकता है तो ecosystem बहुत छोटी रूपे अगर देखें तो एक बूंद पानी के जितना भी हो सकता है और अगर बड़े की बात करें तो ocean जितना बड़ा भी हो सकता है तो यहाँ पे आपको इस term को मैं इसलिए समझाना चाहता हूँ क्योंकि कई बार आपको ऐसे question आ जाते हैं UPSC तो अगर मैंने आपको maximum और minimum limit बता दी है तो इसके intermediate अगर आपसे कुछ भी पूछा जाएगा अगर मैं आपसे कहूं क्या एक तालाब एक ecosystem है तो आप इसका answer यकीनन दे सकते हैं तो यहाँ पे आपको समझाने का ताथ पर यही है कि इस तरह का question UPSC ने पहले पूछा हुआ है तो आपको पता होना चाहिए आईए अब जानते है habitat क्या होता है देखे आप सभी से मैं एक question पूछता हूँ कि आप कहां पर रहते हैं जैसे मान लीजिए आप मुझे यह कहेंगे कि मैं house number so and so में इस चहर में रहता हूँ और यह state है मेरी अब यह आपका हो गया address तो अब living organisms का भी कोई address होना चाहिए जहां पर आप उन्हें particularly find कर सके अब मैं आप से पूछूँ कि tiger कहां मिलता है तो क्या आप मुझे बता सकते कि tiger कहां मिल सकता है अब इस question का answer आदी से जादा जनता गलत देने वाली है देखे एक चीज बताईए मुझे जो tiger है क्या आपको tag of area मे मिलेगा या आपको ऐसी cold area में मिलेगा जहां पे बहुत ज्यादा ठंड पड़ती हो नहीं मिलेगा अब मैं आप से कहूँ कि क्या tiger आपको desert area में मिलेगा जहां पर बहुत ज्यादा गर्मी पड़ती हो तो यहां पे आप आमोमन ये कहेंगे कि sir ये grassland में मिलता है या जादा dense forest होगा तो वहाँ पे ना आपको चीता मिलेगा ना आपको tiger आप ऐसा कहने के पीछे कारण क्या है देखे जो आपके dense forest होते है जैसे हम बात करें Amazon forest की तो वहाँ पे जिस तरह के आपको organisms मिलेंगे न वो generally ring ते होंगे मतलब रिड़ते हुए से जाएंगे जैसे साप हो तो चीते को खुला area चीज जहाँ पर वो अपने शिकार के पीछे भाग कर उसे पकड़े अब माल लेजे एक चीता है वो रहता हो आपके Amazon forest में अब ये जंगल तो बहुत घने है अब यहाँ पर वो अपने शिकार के पीछे भाग रहा हो और उसका सर जाके बज़े पेड़ तो भहिया उसकी तो यादाश गुम हो जाएगी तो इस वज़े से जहाँ पर भी आपको घने जंगल मिलते हैं तो जनरली जो ज़्यादा भागने दोड़ने वाले अनिमल्स होंगे वो वहाँ पर आपको नहीं मिलेंगे तो habitat से हमें ये पता लग सकता है कि कौन से जानवर वहाँ पर मिलते हैं और उसके इलावा हमें ये भी पता लग सकता है कि किस तरहां के plant species वहाँ पर मिल सकते हैं अब माल लीजे अगर मैं आप से कहूं कि भीया कौनी forest forest कहां पर मिलेंगे आपको अब आप मुझे कहेंगे सर जहाँ पर ज़्यादा ठंड मिलेगी अब या तो ठंड मुझे higher latitude पे मिलेंगी या high altitude पे मिलेंगी तो दोनों ही cases में हम ये देखते हैं कि हमें कौनी forest forest मिलते हैं तो habitat आपका एक तरहां से address है किसी भी living organism का उसके लावा एक और term होती है ecological niche ये term दी गई थी ग्रेनल्ट्स के द्वारा 1917 में अब ये एक तरहां का micro habitats को represent करता है मैं यहां पे आपको कहूंगा कि किस तरह का काम करती एक species इस चीज को represent करता है आपका ecological niche दो organisms का कभी भी niche shame नहीं हो सकता मतलब एक जगा पे अगर दो organisms हैं मालीजे आपको loin और tiger एक ही जगा पे मिलने लगेंगे तो उनका जो शिकार है मतलब जो उनका food niche है वो same हो जाएगा क्योंकि वो दोनों ही top predator हैं तो उस समय पे उन दोनों के बीच में दिखेगा competition अब अगर उन दोनों के बीच में food को लेके competition होगा तो वो तब तक चलेगा जब तक एक population आपकी displaced ना हो जाए तो यहां पे आपको याद रखना है कि ecological niche आपकी job को represent करता है अब यह food का का niche भी हो सकता है तो यह आपकी एक particular habitat में या आप कह सकते हैं कि ecosystem में आप किस तरह का function या role perform करते हैं उसको represent करता है मतलब traffic level में आपकी किस तरह की position है या environment में आपकी किस तरह की position है इस चीज को represent करता है आपका ecological niche अब अगर आपको अभी भी यह चीज समझ में नहीं आई त आप मुझे यह बताईए आपको clouded leopard कहाँ पर देखने को मिलते हैं वो आपको हिमाल्या में देखने को मिलते हैं तो क्या मैं यह कह सकता हूँ कि हिमाल्या इनका एक तहां का nish है habitat niche उसके इलावा जो आपके dung beetle होते हैं वो कहाँ पर मिलते हैं आपको जहाँ पर आपको अलग organism की अलग-अलग place है एक ecosystem में अमाल लिजे जब भी ऐसा होगा कि दो आपके organisms की same niche हो जहें तो उस case में आपके बीच में होगा competition जैसे UPSC की एक seat है और आप सभी का niche same हो गया कि भीया मेरे को job कौन से चाहिए UPSC में मेरे को collector लगना है तो आप सभी के बीच में आपस म और जब तक दोनों में इसी एक को displace ना कर दिया जाए और ऐसा भी हो सकते कि दोनों भी select हो जहें क्योंकि job की आपकी यह कह सकते कि seat बहुत जादा है बट माल लिजा अगर एक ही seat है और आप दो best friends आपस में compete कर रहे हैं तो आपके बीच में क्या हो गया competition इसलिए आया क्यो जो था वो same था although यह बहुती crude example है इसका कोई भी relevance नहीं है आपके ecological niche से बट एक तहां से आपको समझाने के लिए यह मैंने example यूज किया है ताकि आपको topic के बारे में clarity रहे हैं अब यहाँ पे जब मैं आपसे grassland की बात कर रहा था तो वो एक broad perspective है बट एक चीज समझीए की variety कुछ ज़्यादा मिलेगी अब जब आपको किसी species की variety एक area में ज़्यादा मिलती है तो इसी को कहा जाता है edge effect आमोमन ऐसे area में जब भी आप देखेंगे तो आपको birds की species ज़्यादा देखने को मिलीगी अब यहाँ पे क्या कारण है कि जो आपका ecotone वाला area है यहाँ पे तो forest से भी कुछ जानवर आगे कुछ grassland से आगे तो यहाँ पर जो आपकी species है वो दोनों area से यहाँ पर migrate कर सकते हैं मतलब घूमते फिरते रह सकते हैं और उसके इलावा यहाँ पर totally unrelated population भी मिल सकती है जो आजपास के इलाकों में नहीं मिलती हो अब for example आपने mangroves तो देखे होंगे mangroves आपका एक तरहा का transition zone है between marine and terrestrial ecosystem अब आपको सुंदर्मन area तो पता ही होगा तो वहाँ पे mangrove area में क्या आपको tiger मिलते हैं बंगॉल tiger बिलकुल मिलते हैं अब यहाँ पे जो आपका tiger है वो तो आपका terrestrial animal है और वो आपको अगर और पानी में मिलने वाली species भी मिलते है तो कहीं न कहीं यह area आपका ecotone area ही तो हुआ अब भीतर करने का national park के बारे में आपने सुनाओगा वहाँ पे tiger भी मिलता है आपको उसके आसपास के area में salt water crocodile भी मिलते हैं तो कहीं न कहीं यह जो area है जहाँ पे आपके दो ecosystem merge करते हैं इ आपको इस इलाके में मिलेगी अब यहाँ पे जो आपका इलाका है यह चाहे आपके land और water के बीच में हूँ forest और grassland के बीच में हूँ अब यहाँ पे आपको ऐसा भी देखने को मिल सकता है कि दोनों जो आसपास के area है जैसे forest और grassland इन दोनों area में सी कुछ species आगी या edge effect जहाँ पे हमें relatively population किसी चीज की थोड़ी जादा मिलती है आईए अब समझते है सबसे पहले acad क्या होता है लिखिए जो term है यहाँ पे हम बात करते हैं जैसे आपको मैं एक normal सा example देता हूँ आप समझ जाएंगे उससे फिर उसके बाद इसकी technical term पे चलेंगे लिखिए मान लीजे आपको कुछ दिन के लिए मैं कहता हूँ कि आप Canada या America रह लीजे मतलब 15 साल के लिए आप America रहते हैं अब जब आप America रहते हैं तो आपको पता होगा कि वहाँ पे इतनी ज्यादा धूप नहीं निकलती और खासकर अगर हम बात करें Northern America की तो उस side आपको snowfall भी बहु आ जाएगा ना रंग में फरक आ जाएगा दूसरी टाइम में मैं आपको कहता हूँ मालने जिए एक परसन को मैं दूसरे परसन को ये कहता हूँ कि आप चले जाएए एक्वेटर के पास अब एक्वेटर के पास अगर कोई जाएगा तो वहाँ पे आपको किस तरह का environment जाएगा वहाँ पे मतलब जादा तर वहाँ पे गर्मी रहेगी सं मतलब 12 गंटे तो वहाँ पे रहे गई रहेगा और उसके इलावा वहाँ पे आपको देखने को मिलेगी high humidity अब इसकी वज़े से जब सन आपका वहाँ पर बहुत जादा देर तक चमक रहा है तो वहाँ प तरह से एकी species के थे बट यहाँ पे आप देखते हैं कि उसके कुछ size में change आगया, shape में change आगया या number of leaves में change आगया plant की तो इसे कहते हैं a cat और यह जो changes होते हैं यह reversible होते हैं अब ऐसा नहीं है कि यह changes हमेशा reversible ही होते हैं कुछ cases में यह irreversible भी होते हैं जैसे eco type के case में आप यह देखते हैं कि जो changes आते हैं वो irreversible होते हैं, permanent होते हैं अब इसके लिए मैं आपको एक उधारन देता हूँ, technically तो यह sound example नहीं है, बट इससे आपको चीज के बारे में बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, देखिए आप एक चीज़ समझे कि आपके human की कुछ species यहा पा जाता है, अब इतने समय के बाद हो सकता है genes में कुछ बदलाव आजे और इस बारी जो बदलाव आएंगे वो क्या होंगे final होंगे, अब यह जो दोनो human species थी, एक वो जो मार्श पे रह रही है और दूसरी वो जो अर्थ पे है, इन दोनों के बीच में अब genetic बहुत मान लेजे, sexual intercourse भी होता है तो उसके बाद भी हो सकता है कि fertility ना रहे, मतलब आगे offspring होने की जो probability है वो बहुत कम हो जाएगी, तो यहाँ पे जो आपके changes है वो ज्यादा लंबे समय तक और permanent रहने वाले हैं, तो इसी type के changes को हम क्या कह देते है, eco type, अब जानते deep ecology क्या होता है अब अर्थ पे जितने भी आपके living organisms रहते हैं, मतलब जितने भी living beings हैं, अब इनकी आप वर्थ निकालने लगो कि क्या कीमत है इनकी या क्या हैसियत है इनकी, तो इसको कहते हैं हम deep ecology, अब यहाँ पे आपने यह नहीं देखना है कि human के हिसाब से क्या इनकी जरूरत है, या need ecology, आईए इसके इलावा एक और टर्म को समझते है, ecological equivalent, अब यह क्या होता है भला, अब आपने kangaroo देखा है, और आपने बिशन भी देखा होगा, देखिए जो kangaroo है, यह same आपका function perform करता है, जो बिशन करता है नौर्थ अमेरिका में, kangaroo आपका Australia में मिलता है, और बिशन आप इनका जो function है, वो same है, मतलब इनका जो niche है, वो same है, बट यह जो organisms हैं, यह दो अलग-अलग geographical region में रहते हैं, तो इस तरहां के जो organisms होते हैं, जिनका niche same हो, और जो different geographical location पे रहते हों, तो इन्हें क्या कह देते हैं हम, ecological equivalent, अब यहाँ पे equivalent, देखिए, एक बराबर, तो यहाँ से यह term, मतलब ecology में, यह एक बराबर है, कुछ ऐसा कहना चाहती है, अब जैसे अगर आप tiger को देखें, इंडिया में, और wolf को देखें, अमेरिका में, तो दोनों का जो, आप यह कह सकते हैं, दोनों top predator हैं, तो इनका भी कहीं न कहीं niche जो है, वो same हो सकता है, तो कुछ इस तर changes आ रहें न, किस species में, मालनी जी, दो same species थी, उनमें जो बदलाव आए हैं, वो किस तरह के रहें, अब यहाँ पे आपने यह नहीं है कि, दो अलग-अलग environment में यह species थी, देखें, यह relatively दोनों same species हैं, गायोस पीजा की, अब यहाँ पे जो इसकी beak है, इसका design देखें, size का फरक था, छोटे बड़े का, otherwise तो इनकी beak जो थी, वो same थी, बट यहाँ पे आप देखते हैं, तो इसकी थोड़ी beak छोटी हो गई, और कम पैनी है, as compared to यहाँ पे इस organism के, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि beak थोड़ी लंबी है, और पैनी भी है, तो किस तरह के environmental condition मे मतलब कौन से आपके natural selection के process ने यहाँ पर favor किया है, किस characteristics के development में, इस तरह के जब हम evolutionary changes को देखते हैं, तो इसे कह देते हैं, character displacement, तो यह कुछ important terms थी, जो आपको जाननी ज़रूरी थी, आईए अब समझते है, ecology के हम structure को सबसे पहले, देखिए आपको सभी को पता होगा कि सब सबसे पहला जो basic चीज होती है, that is individual, अब यह जो individual है, इसको आप इस तरह से देख सकते हैं, जैसे मैं हूँ या आप हैं, हम एक individual हैं, और जब हम हम से मिलती जुती परजातियों को एक साथ जोड लेते हैं, जैसे बहुत सारे इंसान एक साथ इकठा हो जाएं, that is population, अब यह आपको यह याद रखना है, कि जो population होती है, वो same species की होनी चाहिए, अब आपको कैसे पता लगेगा, कि यह same species की है भी या नहीं, अब इसके लिए एक छोटी सी चीज है, जो आपको पता होनी चाहिए, अगर कोई दो individual same species के हैं, तो वहाँ पे आप देखेंगे, कि इन दोनो के बीच में, जो offspring होंगे, वो fertile होंगे, मतलब आप अगर कहें, कि donkey और horse के बीच में, जो बच्चा होता है, that is mule, अब यहाँ पे आप देखेंगे, कि जो mule है, इसके आगे बच्चे नहीं हो सकते, तो कही न कहीं हम यह कह सकते कि donkey और horse, एक same species के नहीं, अब अगर mule, अप यह single differentiation है, जिससे आप इन दोनों को अलग कर सकते हैं, अब आपने tiglion के बारे में सुना होगा, tiger plus loin, अब कई बार ऐसा होता है कि, इनके भी offspring हो जाते हैं, हम meeting, cross meeting करवा देते हैं, बट उस cases में भी, जो इनके offspring हैं, वो fertile नहीं होते हैं, उनका जो body structure है, वो इतना अच्छा maintain नहीं हो पाता है, तो यहाँ पे आपको यह याद रखना है कि, एक ही species की जब individual इकटे होते हैं, तभी आपकी population बनेगी, अब जब अलग-अलग species की population आपकी एक जगा पे इकटी होगी, मालनी जे यह इनसानों की है, यह tiger की है, यह मालनी जे dogs की है, यह rabbits की है, और hiran, जो भी आपको अलग-अलग population दिखती हो जंगल में, या all over the earth, जब हम इने जोड लेते हैं, मालनी जे यह एक geographical area में ही located है, अब for example, आपने सुन्दरबन area तो देखा ही होगा, अब सुन्दरबन area में आपको tiger भी मिलते हैं, थोड़े बहुत इंसान भी मिल जाते हैं, fish भी मिल ज पर आपको community पता लग गया, अब community जब हम एक बड़े level पर देखते हैं, मालनी जे हम concentric circle ड्रॉ कर रहे हैं, यह आपका individual था, यह आपका population था, यह community आया, तो इससे उपर आते हैं आपके ecosystem, अब ecosystem तो आपको पता ही है किस चीज़ को represent करते हैं, अब ecosystem के बाद आते हैं आपके biomes, अब यह biomes क्या होता है, तो आपको समझाओं मैं यह एक simple term में, तो आपके जैसे ecosystem है, यह छोटे छोटे मालनी जे ecosystem है, अब इन्हें हम एक circle में represent करने लग जाते हैं, तो यह जो आपका circle है, यह represent करता है biomes को, अब यहाँ पे आपके जो ecosystem है, उनको club करके, हम एक biome में सं forest biome के बारे में संआ होगा, grassland biome के बारे में संआ होगा, और desert biome के बारे में भी सुना ही होगा, अब यहाँ पे हम example ले ले लेते हैं एक forest का, अब माल लीजे एक forest है कि उसमें से कोई river pass कर सकती है, हाँ, बिलकुल करेगी, तो क्या river अपने आप में एक ecosystem है, उसके इलावा ह हो सकता है कि कुछ area में कुछ ऐसा patch मिले जहां पर आपको grassland भी मिलजे वो भी अपने आप में एक ecosystem रहेगा जहां पर आप ये देखते हैं कि बहुत सारी animal species एक similar climate को enjoy कर रहे हैं मतलब एक similar climate में रहते हैं और ये biome आपकी एक bigger unit है as compared to ecosystem और community अब हो सकता है आपको ascending descending में लगा कभी arrange करना आ जाए UPSC में तो इस वज़े से इस चीज को याद रखना अब ये जो छोटे छोटे biomes है न मतलब यहां पर अगर हम वापिस आ जाएं तो ये जैसे आपका ecosystem को represent कर रहा था ये outer circle तो इसके बाद ये बाहर वाला circle क्या हो गया आपका biome और इन सभी biome को अगर आप एकठा कर दें तो that is biosphere तो इस चीज को आप याद रखना अब यहां पर मैं आपको बता दूँ जैसे biomes है न एक हलकी सी आपको hint दे देता हूँ जैसे यह माल लीजे world है यह equator से लेके north pole की तरफ हम जा रहे हैं तो यहां पर आपको equator के आज़ पास equatorial type of climate मिलता है तो य इसके बाद यहां पर आपको temperate type of climate मिलता है यहां पर आपको China type of climate मिलता है इसके बाद यहां पर अगर इसकोने की बात करें तो यहां पर आपको Mediterranean type of climate मिलता है इस से उपर अगर आप further उपर चलते जाएंगे तो यहां पर आपको British type of climate मिलता है यहां पर Laurentian type of climate मिलेगा यहां पर सर्विया टाइप आफ क्लाइमेट और फिर टुंडरा एंड टैगा तो कुछ इस तरह के आपके बायोम्स हो सकते हैं अलग अलग जगा पे जिसके बारे में हम हो सकता है आने वाले लेक्चर में बात करें भी और वैसे भी ये आपको थोड़ा बहुत तो टॉपिक जोगर में detail से पढ़ेंगे आए अब जानते हैं कि आपका biological spectrum क्या होता है biological spectrum आपको ये बताता है कि कितने numbers आपको एक plant के मिल रहे है particular species के मान लीजे अलग अलग type के आपके plants है जैसे aerofides होगे, hygrofides होगे, अलग-अलग variety के आपके plants है अब इन में particular variety के कितने plants मिल रहे हैं उसे हम percentage में represent करते हैं that is biological spectrum इसके लावा आईए समझ लेते हैं कि ecological efficiency क्या होती है अब अगर मैं आपसे पूछूँ कि आपकी efficiency क्या है तो आप मुझे क्या कहेंगे कि सर एक दिन में मैं 10 गंटे पड़ता हूँ अब मैं कहूँ कि भीया 10 गंटे तो आपकी efficiency का नहीं पता लग रहा है आप मुझे यह बताएए कि आपने इस 10 गंटे में क्या किया है तो आप मुझे बता सकते हैं कि सर मैंने एक test दिया था उसके इलावा मैंने माली जी एक syllabus को topic को revise किया था या ऐसा कुछ मैंने perform किया था work जैसे माली जी answer writing की हो essay writing की हो तो इससे हमें यह पता लग जाता है कि आप एक दिन में कितना काम कर रहे हैं तो इससे मैं तो आपकी efficiency ना आप सकता हूँ बट क्या ecology की भी हम efficiency ना आप सकते हैं तो इसका जवाब है हाँ बिलकुल अब यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है आपको यह देखना है कि किस तरह से आपकी energy transfer होती है एक traffic level से दूसरे traffic level में आपकी food chain में आमोमन यह लिन्डिमन के 10% rule को follow करते हैं पट यह आपका secrosent नहीं है हो सकता है किसी area में efficiency ज़्यादा better मिल जए तो वहाँ पर 35% भी हो सकती है और हो सकता है किसी area में efficiency poor हो तो वहाँ पर 2% भी रह जए तो यह secrosent नहीं है 10% बट हाँ अगर UPSC perspective से पूछें तो मैं आपको यही कहूँगा कि हाँ 10% आपको कह रहे हैं तो कह रहे हैं यह आपकी NCRT में लिखा हूँ है इसलिए कह रहे हैं 9-10th class की science की NCRT उठा लेना उसमें यह 10% rule दे रखा है तो NCRT से बढ़कर आपका कुछ नहीं है और यह secrosent नहीं है इस चीज को याद रखना अब देखे एक दो चीज़े हम species के बारे में भी जान लेते हैं जिससे हमें थोड़ी clarity रहे कि अगर UPSC किसी तरह की question आपसे पूछती है इनके बारे में तो आपको पता रहे सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि की stone species कौन सी होती है मालने जिए एक ecosystem है उसमें कोई important animal रहता हो तो उसके बारे में आपको जानना थोड़ा important हो जता है जिससे for example अगर हम grasslands के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको tigers के बारे में क्यों जानना important है क्योंकि tiger एक keystone species है जो कहीं न कहीं एक essential role play करता है आपके ecosystem में कहीं न कहीं उसकी productivity को ensure करने का काम कौन करता है यह tiger तो इस तरह की जो आपकी keystone species है कई बार आपको news में सुनाई देती है तो आपको पता होना चाहिए इनके बारे में दूसरी important species है आपकी indicator species यह आपकी कुछ इस तरह की species है जो ecosystem की health के बारे में बताती है जैसे lichen है जहां भी आपको pollution मिलेगा वहाँ पर यह आपको नहीं देखनी को मिलती है जैसे बड़ी बड़ी industrial cities होती है आपकी जैसे लंडन हो गई यह आप दिल्ली की बात करें इन एरिया में आपको lichen बहुत कम देखनी को मिलती है क्योंकि यह atmosphere में जितना ज़्यादा pollution होगा उतनी कम दिखाई देती है तो कहीं न कहीं आपके ecosystem की health के बारे में यह बताते है अर्बन एरिया में अब frog की population जो है वो आपकी कम होती जा रही है अब ऐसा क्यों क्योंकि यह quality of water को ensure करते है अब जहां भी आपको water की quality अच्छी मिलेगी वहाँ पर आपको frog देखने को मिलते है बड़ जहां भी आपके water की quality poor होती जाएगी वहाँ पर आपको frog की population कम मिलने लगती है आईए एक बार देख लेते है ecological organization में smallest से largest तक कैसे भढ़ सकते हैं अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि सबसे पहली term होती है आपकी individual अब यह individual आपके जब एक साथ बहुत सारे इकठे हो जाएए मान लिजे आप आपके ममी पापा भाई बेन चाचा ताई सब इकठे होगे तो that represents population अब यह जो population है यह हमेशा same species की होती है अब यह तो मैं आपको बता चुका हूँ अब population जब बहुत सारे species की इकठी हो जाए that is known as community और इसके बाद आता है आपका ecosystem ecosystem के बाद यहाँ पे एक biome word आपका missing है और last में आ जाता है आपका biosphere उसके लाबा अगर बात की जाए what is the difference between flora and vegetation तो धरती पर किसी भी तरहां के आपके पेड मिलते है that is vegetation बट एक particular area में जिस तरहां की आपके plants मिलते है that is flora पतलब अगर मैं बात करूँ आर्थ पे आपको अलग-अलग type के plants मिल सकते हैं तो वो सभी आपके किसमें आगे vegetation में बट अगर मैं particularly बात कर रहा हूँ आपसे western ghat की तो वहाँ पे tree population आपकी flora को represent करती है उसके लाबा आईए बात कर लेते हैं abiotic factors के बारे में तिकिए अगर major abiotic factors के बारे में बोले हैं तो यह सभी non living होते हैं जिससे आपकी wind हो गई sunlight, soil, temperature, atmosphere, water, soil इस सभी आपकी क्या होगे abiotic factors यह कहीं न कहीं आपके environment को shape करते हैं और part है आपके ecosystem का भी आईए अब एक एक करके बात कर लेते हैं in abiotic factors के बारे में सबसे पहले हम बात करते हैं temperature के बारे में यह जो आपका temperature है न यहाँ पर आपको याद रख रहे हैं कि यह किसी भी organism के metabolic rate या आप कह सकते activity या physiological functions को impact कर सकता है for example आपने सुना होगा urethermal यह वो organisms होते हैं जो wide range of temperature को कहीं न कहीं सहन कर सकते हैं उसके इलावा आपके आते हैं stenothermal अब यह वो organisms हैं जो छोटी से limit में ही रह सकते है temperature की उसके लावा temperature के basis पे हम दो तरह के और enzyme देखते हैं एक होते हैं आपके ectodermal अब यह आपके cold blooded animals होते हैं दूसरे होते हैं आपके endothermal अब यह endothermal कौन से होते हैं जो warm blooded होते हैं आपके अब अगर बात किज़े temperature की तो यह growth पे impact करता है reproduction पे, sex ratio पे distribution पे, color पे behavior इन सभी चीजों पे इसका impact देखने को मिल सकता है आईए अब बात करते हैं water के बारे में जो आपके plants पानी में मिलते हैं उन्हें कहते हैं hydrophytes जो terrestrial part पे मिलेंगे उन्हें कहते हैं mesophytes जो dry area में जैसे cactus हो गया आपका इसे कहते हैं zerophytes जो आपको dry और arid condition में देखने को मिलते हैं इनमें आप यह देखेंगे कि water की absorption rate अच्छा खासा होता है और evaporation water का थोड़ा कम रहता है इसके इलावा हेलोफाइट्स भी होते हैं जो salt tolerant आपके plants होते हैं जैसे mangroves बगयरा होगे आपके उसके इलावा इन mangroves में एक खास type की आपको root देखने को मिलती है जो surface से उपर निकली होती है ताकि swampy and damp condition में जहाँ पर आपके पानी खड़ा हुआ है वहाँ पे भी आपकी root के थूँ ये oxygen को ले सके अब इसके लावा बात कर लेते हैं salinity की भी अब जो organism आपके ज़्यादा salty condition में रह सकते हैं जैसे समुद्दर बगयरा में तो इन्हें कहते हैं urehyaline इसके लावा stenohyaline वो organism है जो salt में रह तो सकते हैं बट अगर salt content कुछ ज़्यादा हो गया तो भी ये survive नहीं कर पाएंगे और कम हुआ तो भी ये survive नहीं कर पाते हैं catadormus species जो पैदा तो होते हैं sea water में लेकिन अपना जीवन वतीत करते हैं fresh water में इसके बाद ये वापिस आ जाते हैं sea water में जब इनका अंतिम समय आता है उसके इलावा यहाँ पे आपको एक और species का नाम याद रखने है anadormus अब ये वो species हैं जो पैदा तो fresh water में होती हैं बट अपना जीवन काल कहां पर वितीत करते हैं sea water में और ये बाद में वापिस आ जाती हैं आपकी fresh water में अब यहाँ पे आपको एक चीज मैं और बताना चाहूँगा आपने शायद kangaroo rat के बारे में सुना होगा एक समय में इनकी population बहुत ज़्यादा decrease कर रही थी decline कर रही थी तो उस समय ये काफी news में रहे थे ये बिलकुल आपको dry area में मिलते हैं Australia वाले और ये पानी बिलकुल भी नहीं पीते हैं तो इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कुछ animals आपको ऐसे भी मिल सकते हैं अब बात कर लेते हैं light की अब यहां पर आपको याद रखता है कि plants बहुत ज़्यादा dependent है light के उपर जैसे उनकी photosynthesis इसके उपर depend करती है उनकी growth, transpiration, germination और even उनकी movement भी इसी के उपर depend करती है अब यहां पर मैं आपसे कुछ अलग-अलग terms के बारे में बात करूँगा जैसे आपको पता होना चाहिए photoblastic seeds कौन से होते है जो आपके sensitive हो light को अब यह positively भी sensitive हो सकते है जैसे light पढ़ने से इनको positive impact पढ़ता हो इनके उपर या यह negative photoblastic भी हो सकते है जहां पर इनके उपर negative impact पढ़ेगा अगर sunlight पढ़ जाती है इसके इलावा आपको याद रखना है एक term होते है photonasty अब यह वो flower है जो आपके response करते है light और darkness को अब एक आपके plants होते है Necty Nasty अब यह कौन से plant होते है लेखे यह अपनी darkness में leaf को fold कर लेते हैं तो यह कुछ इस तरह के होते हैं अब अगली term है हमारी Heliofite अब यह वो है जो plenty of sunlight में रहते हैं मतलब इन्हें बहुत जादा sunlight ची होती है जैसे आपने Tropical forest दिखें अब या आप Rain Forest की बात करें इन जंगलों में पेडों की उचाई बहुत जादा होती है तो यहाँ पे इन्हें sunlight बहुत जादा मिलेगी तो जैसे Bunyan Tree है आपका ये example है Heliofite का उसके लावा दूसरी term है आपकी Ceophyte जो कम light में रहते हैं अब जैसे यहाँ पर ही मैं आपको example देता हूँ की Rain Forest में आपने देखा होगा नीचे herbs या scrubs पैदा होती है तो इनको इतनी light नहीं मिल पाती है तो इस तरह के plants आपके इस category में आ जाते हैं इसके लावा light के basis पे हम animals को भी categorize करते हैं अब जैसे कुछ animals होते हैं आपके जो active रहते हैं दिन के time पे कुछ आपके night के time पे active रहते हैं और कुछ animals ऐसे होते हैं जो early morning में ज़्यादा active होते हैं उसके लावा कुछ animals ऐसे भी होते हैं जो आपके sunset के time पे ज़्यादा active होते हैं अब जैसे आपके وispiral हैं ये dusk के time पे active रहेंगे auroral आपके early morning के time पे nocturnal आपके night के time पे aur agricultural आपके day के time पे इसके लावा aquatic habitat पे अगर light के impact की बात करें तो यहाँ पे आप अलग-अलग zone में divide कर सकते है water को जैसे पहला आता है आपका littoral zone जहाँ पे आपकी depth ज़्यादा नहीं होती पानी की और यहाँ पे आपकी sunlight enter कर सकती है मालिजे जो आपके coastal areas हैं जहाँ पे आपको continental shelf वाला इलाका देखने को मिलता है तो उन area को हम क्या कह देते हैं littoral zone उसके बाद आता है lemantic zone जहाँ पे आप open water में हैं यहाँ पे आपकी amount of sunlight और oxygen दोनों depth के साथ decrease होती है उसके इलावा aphotic zone भी होता है जिसे हम pre-fondal भी बोलते हैं यह वो zone है जो आपके photic zone के नीचे आते हैं मतलब photic zone तो वो होते हैं जहाँ पे आपकी light मिल जाते है littoral photic zone ठीक है जी इसके नीचे आपको light नहीं मिलेगी जैसे माल लेजे एक area है यह आपका पानी है थोड़ा example कहीं और लेते हैं अब यह आपका पानी है इस area में आपकी sunlight एंटर कर पा रही है पानी में अब इसके नीचे यहाँ पे आपका पानी ही ऐसा है जहाँ पे light नहीं एंटर कर रही है तो इसे हम aphotic zone कहते हैं अब एक होता है आपका benethic zone यह benethic zone वो है जो आपको crust के आसपास मिलता है जैसे continental crust के आसपास यहाँ पर light बिलकुल भी penetrate नहीं कर पाती है यहाँ पे जो आपको animal species मिलती है that is crustacean इसके लावा अगला major आपका abiotic factor है soil अब यहाँ पे आपको याद रखने हैं कि soil सबके लिए important है इस वज़े से इसे हम कई बार edific factor भी बोल देते हैं अब यह जो आपकी soil है आपने geography में पढ़ा होगा अलग-अलग horizon में divided है जैसे आपका O horizon, A horizon, B horizon और इसी तरह करके आपके और भी horizon होते हैं तो इनके बारे में तो आपने geography में पढ़ा ही होगा अब जब यह आपके horizon सभी एक साथ होते हैं तो इन्हें हम कह देते हैं soil profile अब यहां से हमें soil की composition के बारे में पता लगता है grain size के बारे में पता लगता है water holding capacity किस तरह का pH level है किस तरह की mineral composition है इन सभी के बारे में पता लगता है अब यह जो आपके animals हैं या plants हैं किस तरह से इन abiotic factor को respond करते हैं आईए इसे समझते हैं देखिए mainly तीन category में हम divide करते हैं पहला होता regulate दूसरा होता migration और तीसरा आपका resistance तो इन तीनों के बारे में आईए एक एक करके पढ़ते हैं सबसे पहले जानते हैं regulation के बारे में देखिए आपने सुना होगो homeostasis यह वो organisms हैं या animals हैं जो internal और external change के साथ अपने आपको adjust कर लेते हैं उसके लावा osmoregulation होती है एक चीज जहां पर आप salt और water को balance करने की कोशिश करते हैं आपने arrow सुना होगा न water content को balance करने की कोशिश की जाती है यहां पर तीसरे है आपके thermoregulation अब इसमें जो organisms या animals आते हैं वो अपनी body temperature को कही न कहीं regulate कर सकते हैं एक certain boundary के अंदर उसके लावा next type आजाता है आपका migration अब migration में आपको दो चीज़ों के बारे में पता होना चीए पहले हैं आपके drought invader या तो उनकी जो life है वो बहुत short होगी या वो dormant state में चले जाएंगे dormant state वो होती है जहां पर कोई जानवर आपका कुछ time के लिए सोने चला जाता है अब dormant state अगर आपको नहीं समझ में आती तो मैं आपको यह बता दूँ जैसे आपने grass देखी होगी गर्मियों के समय में जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही होती है तो आपको grass बहुत कम देखने को मिलती है और दिखती भी है तो वो सुकी सुकी सी घास होती है बट जैसे ही आपकी बारिश आती है यह जो आपके grasses होती है फिर से lush green हो जती है तो इस state को हम कहते है dormant state उसके लावा आपको winter migration भी देखने को मिलता है अब ये आपको animals, birds और reptiles में जादा देखने को मिलता है अब जैसे आपने सुना होगा कि कियो लादियो नेशनल पार्क है जो हमारा भरतपुर में वहाँ पर बहुत सारे आपके Siberia से पक्षी उड़के इंडिया में आते हैं अब ये आपके वो पक्षी होते हैं जो hibernation में नहीं जा सकते हैं अब इसके बाद आते हैं आपके resistance केटेगरी अब बात कीजाए resistance की तो यहाँ पे आपका पहला concept है dormancy अब यहाँ पे जो आपके plant या animals है न वो inactive हो जते हैं या को example दूँगा फिर से एक बार grass का जो कुछ समय के लिए अपने आपको inactive कर लेती है ताकि जो harsh गर्मी का period है summer का period है वो उसको निकाल सके इसके बाद hibernation आपने आमोमन सुना होगा जिसे polar bear है जब बहुत ज्यादा ठंड पड़ती है तो वो hibernation में चले जाते हैं अब यहा जहां पर भी adverse weather condition को या food की कमी को दूर करने के लिए हम physiological change देखते हैं जहां पर वो अपनी body temperature को कम कर लेते हैं या अपने metabolic rate को थोड़ा slow कर लेते हैं अब यहां पर आपको याद रखना है कि हर hibernation आपकी dormancy का type है बट हर dormant state आपकी hibernation का type नहीं है मतलब अगर यह आपकी dorm dormancy है इसके अंदर यह hibernation एक छोटा सा टुकड़ा है उसके लावा diapause आपका एक phenomena है जहां पर जो आपके animals है वो dormancy में जाते हैं अब यह जो अपना response है इसको थोड़ा delay कर देते हैं यहां पर उसके लावा estivation एक ऐसा phenomena है जहां पर summer में कुछ animals आपके dormant condition में या hibernation में यहां पर यह क्या करते हैं अपने जो main activities हैं उनको कहीं न कहीं कम करने की कोशिश करते हैं अपने energy को conserve करते हैं और body को stabilize करने की कोशिश करते हैं अब यह generally आपको arid condition में देखने को ज़्यादा मिलता है अब dormancy तो आपको reptiles में भी देखने को मिलती है तो इसे हम कह देते हैं brumation, अब यहाँ पे जो आपके reptiles हैं, अब बात कीज़ें जैसे आपके छिपकली है, या आपने कौर के लिए सुने होंगे, जो अपने color बदलते हैं, गिरगिट, तो वो जो हैं आपके autumn के time पे, मतलब late autumn stage में, कहीं न कहीं dormancy में चले जाते हैं, या hibernation आप बोल सकते हैं, य सिरफ तभी उठते हैं जब इन्हें प्यास लगी हो, otherwise ये सोते ही रहते हैं, तो ऐसी state को हम क्या कह देते हैं, brumation, अब हम इस समझना चाहिए कि किस तरह से आपकी एक species develop होती है, क्या basic principles हैं इसके पीछे, जैसे कि आप सभी जानते कि हम इंसान जो हैं, वो बंदर की परजा जाते हैं, अब यहां पे अगर हम बात करें, तो उन में और हम में क्या differences हैं, देखिए उनकी पूछवा करते थी, वो थोड़ा जुक्ये चला करते थे, वो दोनों पैरों पे सटीक तरीके से खड़े नहीं हो पाते थे, तो कहीं न कहीं हम over a period of time evolve करें, अब ये जो आपकी theory है, ये validated theory दी किसने थी, अब ये theory दी थी 1859 में Charles Darwin और Alfred Wells ने, अब कोई species evolve करती क्यों है, इसके पीछे एक ही कारण है, कि भाईया अपने आपको survive करवाना, over a period of time हम environment के accordingly अपने आपको adjust करते हैं, ताकि आने वाले time में भी हम खुद को maintain कर सकें, अब जैसे earth जब start हुई थी, उसके कई सालों बाद आपके bacteria's form हुए, वो आपके first form of life हैं, और आज तक वो exist करते हैं, बट डैनसोर्स थे, वो नहीं exist करते हैं, अब दोनों में फरक क्या है, देखे, bacteria over a period of time अपने आपको evolve करता रहा, और जिसकी वज़े से आज भी हम इने देख पाते हैं, आईए, अब बात करते हैं, adaptation की, देखे, आप सभी को बता है कि जैसे environment में कुछ change आता है, तो आप अपने आपको adapt करने की कोशिश करते हैं, अब इसका मैं आपको एक example देता हूँ, देखे, UPSC ने 2014-15 के आसपास CSET introduced किया, तो बहुत से aspirant ने अपने आपको उस situation के according, adapt करने की कोशिश क ना, कईयों को इस चीज़ से problem भी थी, although UPSC ने बाद में इसे क्या कर दिया, कि आपको सिर्फ passing marks लेने, बट कुछ ने कुछ चेंजिस तो आए ना environment में, अब किस तरहां से आप उन situation में अपने आपको survive करवाने के लिए adapt करते हो, that is adaptation, अब जो यहाँ पर changes आते हैं adaptation की दोर यह एक generation से दूसरी generation में भी transfer हो सकते हैं, अब देखें, यहाँ पर आपको एक चीज़ समझने होगी, आप माल लिजे एक चीज़ है, आपके environment में temperature एकदम से बढ़ता है, अब क्या होता है कि आपकी body उसके according adjust करने लग जाती है, अब over a period of time, आपकी body इस गरम temperature को भी सहन कर आ रही है, that is adaptation, अब adaptation की वज़े से यहाँ पर जो genes generate हो रही है, वो genes आगे आने वाली generation में भी transmit हो जाएंगे, तो इसी को आगे चल कर हम क्या कहा देंगे, evolve करना, तो एक चीज़ समझ के चलना है कि first step adaptation है, और इसके बाद evolution, अब adaptation तो आपको समझ में आ गया, आए जानते variation क अब यहाँ पर मैं आपको एक example देता हूँ, जिससे यह आपको काफी clear हो जेगा, देखे आपने अफ्रीका के चीटा के बारे में सुनाओगा, एशिया के भी चीटा के बारे में सुनाओगा, अब दोनों में फरक क्या है, है तो दोनों चीटा, बट क्या दोनों में कुछ फरक है देखिए मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ कि कई बार same species दो अलग-अलग environment में जब grow up करती हैं देखिए geographical barrier आगे ना बीच में एशिया आपका अलग जगा है थोड़ा बीच में water bodies वगेर आगी एफरीका अलग है तो over a period of time इनमें आप देखेंगे कि कुछ jeans आपके add होगे या delete होगे तो ये एक दूसरी से क्या होगे बिलकुल अलग होगे तो ये जो चीता है जो अफरीका में मिलते हैं और जो एशिया में मिलते हैं इनमें क्या देखने को देखेंगे और weight का भी difference देखेंगे उसके लावा color वगेरा का भी थोड़ा बहुत फरक मिल सकता है अगर हम बात करें variation क्या है तो यहाँ पे आपके कुछ jeans या तो add हो जाता है किसी species में या delete हो जाते हैं और इसकी वज़े से individual जो same species के थे उनमें variation देखने को मिल जाता है अब यह climate के कारण भी हो सकता है geographical barrier के कारण भी हो सकता है और mutation के कारण भी हो सकता है बट यह overnight नहीं होता इट विल टेक सम टाइम मतलब हजार दो हजार दस हजार साल बाद होता है यह सबसे important role है आपका evolve करनेगा जिसकी वज़े से आपकी कोई species डवलप होती है अब अगर हम evolve नहीं करते तो आज की दिन में शाद हम भी जंगलों में ही घूम रहे होते तो कहीं न कहीं यह evolve होने की वज़े से homo sapiens species बनी है उसके लावा यहाँ पर एक और चीज भी है जो major role play करती है geographical isolation अब इस point को समझाने के लिए मैं आपको example दूँगा अस्ट्रेलिया का लेकि आप सभी जानते कि अस्ट्रेलिया बहुत सालों तक isolated रहा है और खासकर अगर हम animals की बात करें तो animals के लिए तो बहुत लंबे समय तक यह isolated रहा है अब वहाँ पर जो आपको animals की species मिलती है शायद आपको दुनिया के किसी और हिस्से में ना मिले अब ऐसा कहने के पीछे मेरा कारण यह है क्योंकि देखिए आसपास आप देखेंगे बहुत ज़्यादा पानी है उसके यह माल लिजे आपका Australia है और इसके आसपास आपका Pacific Ocean का area आ गया अब दूर दूर तक कोई land नहीं है आपकी species को develop होने के लिए एक particular time मिल गया तो यह geographical isolation भी एक कारण है speciation का उसके लावा आपको अभी भी ना समझ में आया हो तो आप हिमालियास का example ले सकते हैं अब हिमालियास की वज़े से कई बार आपके जो reptiles हैं जो आपको इंडिया में मिलते हैं वो चाइना या आप यह कह सकते की mainland एशिया में नहीं जा पाए अब इसके पीछे कारण क्या है जो हिमालिया है वो barrier बना अब इसके वज़े से reptiles वोगरा जो थे आपके वो रेंगते हुए दूसरी साइड नहीं जा पाए और यही कारण है जिसकी वज़े से आप देखते हैं कि कुछ species इंडिया में endemic ही हैं आईए अब बात करते हैं mutation की अब देखे वैसे तो आप एक चीज़ मानने के चलिए कि जो हमारी body है उसमें DNA exactly copy होता है मतलब जो आपके फादर का DNA है वो आपके अंदर copy होगा ठीक है चीज़ आपका DNA आपके बच्चों में copy होगा और उनका आगे चलता जाएगा ऐसे ही copy होता हुआ अब कई बार क्या होता है कि photocopy machine में मतलब यह जो आपका DNA replicate होता है इस process में कई बार कुछ problem आ जाती है अब इस error की वज़े से कुछ genes में खराब ही आगी अब इसको कह देता है mutation अब इस mutation की वज़े से आती है आपकी species के अंदर variation अब माल लीजे आपकी जो आपने white tiger सुना है देखे टाइगर तो normally same color का ही था बट कुछ cases में जो आपके color pigment है वो अच्छे से express नहीं हो पाते तो उस वज़े से जो उसका casery color है जो भी color होता आपके tiger का वो ढंक से दिखता नहीं है इस mutation के कारण से हमें एक नई परजाती सी लगती है ये white tiger बट actual में ये tiger ही है बट इसके genes में कुछ mutation हो रखा या variation है जिसकी वज़े से ये अलग लगती है अब उसके इलावा आपका एक process होता है natural selection अब natural selection क्या होता है जहाँ पर nature decide करता है कि कौन से species रहेगी और कौन सी नहीं अब ये mechanism परपोस किया था Darwin ने अब natural selection में आपको ये समझना है कि nature में अगर कोई change आता है यानि आसपास के environment में कोई change आता है उसमें किस हिसाब से एक species react करती है या वो survive कर भी पाती है कि नहीं that is the process of natural selection अब extinction क्या होता है दीखे मान लिजे जब किसी species का last जो organism था या individual था वो भी मर जाए तो उसके बाद हम कह देते कि उस species क्या हो चुके extent हो चुके है although यहाँ पर दो चीजे होती है extent in wild भी होता है एक चीज उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे जब हम biodiversity topic को cover कर रहे होंगे या हम IUCN की list को देख रहे होंगे क्योंकि वो categorization आपके IUCN की है nature की नहीं nature में या तो कोई परजाती मिलती है या बिलकोली extent हो चुकी है अब चाहे वो एक individual हो चाहे 100 तो यही सब कुछ जाड़ना जरूरी था आपको इन चीजों के बारे में अभी हमने adaptation की बात की थी तो यह adaptation कितने type की होती है आईए इसे भी समझ लेते हैं कोई भी जो organism है वो survive करने के लिए आसपास के environment के according अपने आपको बचाने की कोशिश करता है और इसी दौरान वो उस environment को adapt करने की कोशिश करता है अब यह जो आपकी adaptation है यह चार type की हो सकती है एक होती है morphology adaptation जैसे आपने desert plants देखें desert plants में आप क्या देखते हैं कि यहाँ पर जो outer layering है वो काफी waxy होती है काफी थिक होती है उसके इलावा यहाँ पर आपको stromata बहुत छोटे देखने को मिलते है या बहुत ही minimum देखने को मिलते है उसके इलावा leaves की जगा पर आपको कांटे देखने को मिलते है तो इस तरहां की जो desert या आप कह सकते हैं कि आपने देखा होगा कि generally जो आपके penguins और हैं जो cold area में रहते हैं इनके हाथ पाओ बहुत छोटे होते हैं अगर आप इनके हाथ देखें तो जादा दूर तक नहीं जाते हैं इनके body जो parts हैं उनके size थोड़ा छोटा रहते हैं अब ऐसा क्यों अब आपने देखा होगा कि polar bear ह है तो इतना बड़ा बट उसके हाथों का size इतना बड़ा नहीं है कानों का size इतना बड़ा नहीं है देखें जितने बड़े कान या आपके हाथ होंगे limbs होंगे उतनी जादा आप energy release करते हैं तो heat loss को कहीं न कहीं minimum करने के लिए यहां की जो आपकी species है उन्होंने अपने आप आपको adapt करने की कोशिश की और जिसकी वज़े से इनके जो limbs के size हैं वो छोटे हो जते हैं और इसी को हम क्या कहा देते हैं morphological adaptation अब इसके बाद आती है आपकी physiological adaptation अब मान लीजे आप higher altitude पे जाते हैं अब जब आप UPSC clear करेंगे तो आपको na tracking के लिए लेके जाएंगे और वह लोगों को altitude sickness होती है हाइट के साथ सतना उन्हें जैसे अच्छा सा failure नहीं होने लगता मतला vomit का सा मन हो जाता है या कुछ ऐसा सा या चक्कर आ रहे लगते हैं oxygen की कमी महसूस होने लगती है अब यहाँ पे जो आपकी body है यह क्या करती है देखिए जैसे ही आप higher altitude पे जाते ह हैं तो आपको oxygen की कमी लगती है अब body इस चीज को adapt करने के लिए और ज्यादा RBCs produce करती है अब यह जो RBCs हैं यही तो आपकी oxygen को carry करते हैं अब क्यूंकि RBCs ज्यादा होगे क्यूंकि oxygen कम थी तो RBCs ज्यादा होगे अब क्यूंकि आपकी RBCs ज्यादा होगे तो oxygen requirement जितनी body की हम उसे fulfill करने में कुछ हद तक काव्याब हो जाते हैं तो यहां पर यह जो change आया आपकी body में देखे आप अगर plane area में है तो oxygen ज्यादा है RBCs नॉर्मल रहेंगे बड़ जैसे ही आप higher altitude में गए oxygen कम होगे RBCs ज्यादा होगे तो इस तरह के changes जो होते हैं इसे आप क्या कह करते है physiological adaptation आईए अब बात करते हैं बायो chemical adaptation की आप सभी ने सुना होगा कि जिसे जो brown skin होती है या black skin होती है जिसे हमारे सब की brown skin है तो हमारे body के अंदर melanin मिलता है और यह आपको अंग्रेजों की यानि जो white persons है उनकी body में देखने को नहीं मिलता है जो खासकर Europe और आपके USA से वाले पार्ट में रहते हैं अब अगर यह जैसे ज्यादा देर धूप में रहते हैं तो इन्हें sunburn या skin cancer जैसी विमारिया हो सकती है अब यहां पर यह adaptation है क्योंकि देखे कुदरत को पता था कि हम equator के आसपास रहते और यह भीया equator के दूर रहते अब जो equator के दूर रहेग तो आपकी sunlight क्या होगी जॉक्रफी में आपने पढ़ा होगा कि slanted रहेगी इतनी potent नहीं होगी आपकी sunlight अब क्योंकि आपकी sunlight इतनी potent नहीं होगी तो इन्हें melanin की इतनी जरूरत नहीं थी अब जो आपके equator के आसपास जैसे ब्राजील में, एफरीका में, इंडिया में, स उसके लावा एक और example यहाँ पर दे रखा है, फुर्सत मिले तो आप इसे भी पढ़ सकते हैं, अब बात करता है behavioral adaptation की, अब आपको मगर मच पता है, मगर मच आपने जू में देखा होगा, कई बार वो मूझ खोल के धूप में पढ़ा रहता है काफी काफी घंटों तक, तो मूझ खोल के क्या कर रहता है, मख्या खा रहा होता है, तो ऐसा तो नहीं है, क्योंकि मख्यों से उसका पेट भरेगा भी नहीं, वो basically क्या करते है उस टाइम, उनकी बाड़ी का अंदर का temperature बहुत जादा थंडा हो चुका होता है, तो जिसकी वज़े से उसे regulate करने के लिए, वो धूप में सन बात लेते हैं, अब जब उनकी बाड़ी का temperature बहुत जादा गरम हो जाए तो या तो shed में चले जाते हैं, या पानी में चले जाते हैं, इस बात को आपको ध्यान में रखना है कि यह आपका किसका aspect है, behavioral adaptation का, अब यहाँ पे आप सब को मेरे एक question का जवाब देना है, देखे question यह है कि जो animals अपने खुद के temperature को, body temperature को regulate कर लेते हैं, इस process को क्या कहते हैं, और उन animals को क्या कहा जाता है, और जो animals ऐसा नहीं कर सकते, उनको क्या कहा जाता है, देखे UPSC perspective से हो सकते हैं, इतने important ना हो, बट फिर भी, अगर कभी आप से पूछा जाए तो आपको पता होना चाहिए, और अगर आपको नहीं पता तो आप Google सर्च करिए इसके बारे में, या आप comment box में चेक कर सकते हैं, आईए अब बात करते हैं productivity की, अब कितने time में आप कितना biomass generate करते हैं, that is productivity, जैसे आप कितने time में एक topic को complete करते हैं, that is your productivity, बट यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि माल लीजे, एक plant है, हम सिरफ अभी एक crude example ले रहे हैं, यह जो paid है, यह एक समय में, मतलब माल लीजे 100 साल में, कितना biomass generate कर रहा है, यानि organic matter कितना create कर रहा है, इसी को हम कह देते हैं productivity, अब यहाँ पे मैंने सिरफ plant की बात की है, तो यह है आपकी primary productivity, जब हम सभी जानवरों की एक साथ productivity को देख लिते हैं, या count करते हैं, तो उसे कहते हैं हम ecosystem की productivity, अब यहाँ पे हम सिरफ और सिरफ एक ecosystem के ऊपर focus कर रहे हैं, अब biosphere में तो बहुत सारे आपके area आ जाएंगे ना, तो इस वज़े से आपके ecosystem को हम functional और structural unit कहते हैं, अब यह जो आपका biomass है इसको हम express कैसे करते हैं, या आप यह कह सकते हैं productivity, इसको हम express कैसे करते हैं, तो इसकी unit है mass per unit volume per unit time, इसकी unit है जैसे kg, meter cube per unit time, जितना भी आप कह लिजे 100 साल, 10 साल, 20 साल, जितना भी time लगे उतना, अब वैसे तो मैंने आपको कहा कि यहाँ पर हम देखते हैं कि organic matter कितना generate बट यहाँ पर हम generally देखते हैं dry organic matter, बतलब उसमें सी हम mass निकाल देते हैं water का, क्योंकि आप जैसे मान लीजे मेरी body है, मेरी body में भी लगबग 70% क्या है, water है, तो मैं उस water को निकालने की कोशिश करूँगा यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको याद रख रहे हैं कि जब भी आप से यह कहा जाए कि productivity एक ecosystem की निकालनी है, तो आपको biomass लेना है, biomass means organic matter, बट यहाँ पर आप water को include नहीं करेंगे, अब यहाँ पर आपको कुछ चीजे बताई गई हैं, जैसे primary productivity, secondary productivity, वैसे तो मैं आपको यह चीज बता चुका हूँ, जैसे primary productivity वो है, जहाँ पर आपके producers, जैसे जो photosynthesis करते हैं, उनसे जो आपका biomass generate हो रहा है, that is primary productivity, अब यह जो आपकी primary productivity है, दो type की हो सकती है, एक होते gross primary productivity और एक होते net primary productivity, basically gross और net में फरक क्या है, देखे, gross primary productivity में हम include करते हैं उस energy को भी, जो plant, या मान लीजे आपका जो आपका organism है, अपने lifetime में उसे use कर रहा है, For example, अभी की बात करें, एक plant है, तो वो fruit bear करने के लिए कुछ energy use कर रहा होगा, उसके खुद का metabolic rate कुछ होगा, उसमें अभी कुछ energy utilize हो रही होगी, तो हम इस energy को भी include कर लेते हैं, gross primary product में, whereas अगर बात कीज़े, net primary product की, तो यहाँ पे आपको याद रखना है, कि हम इस तरह क जो भी energy utilize होती है, उसे include नहीं करते हैं, तो that is, gross and net का beach का difference, कही न कहीं जो आप माल लिजे, पेड को चोट लगी है, आपने माल लिजे, कोई गाड़ी से उसे ठोक दिया, या आप कहले लिजे, कि किसी लकड हारे ने उसे काटने की कोशिश की है, तो वो अपने आपको recover करन की कोशिश करेगा ना, तो वो energy वहाँ पर भी utilize होगी, तो उस energy को हम net primary productivity में include नहीं करते हैं, अब यहाँ पे आपको याद रखने की secondary productivity क्या होती है, अब जो आपकी consumers हैं, उन में किस तरह से आपका biomass generate हो रहा है, that is secondary productivity, अब यहाँ पे आपके herbivores भी आ सकते हैं, कार्णी वो decomposers भी आ सकते हैं, मतलब सभी आ जाएंगे, अब आपको यह चीज ध्यान में रखने हैं कि primary में आपके सिर्फ autotrops हैं, और secondary में बाकी बचे जो भी हैं, आपके herbivores, carnivores, decomposers, वो सभी आ जाएंगे, और उन में किस तरह से आपका energy generate होती है, that is secondary productivity, अब जब आप primary productivity को plus secondary productivity को जोड देते हैं, that is productivity of ecosystem, और यहां पे आप एक चीज याद रखना कि primary की तरह secondary में भी आप gross और net को देखते हैं, मतलब यह भी दो टाइप की हो सकते हैं, gross मतलब जितनी उन्होंने energy generate की, और बाद में अपने metabolic activities के लिए कितनी use कर ली, उसे हम neglect कर देंगे, that is net secondary productivity, तो इस ची पर आपकी कुछ important points है, जो आपको prelims से बहुत ज्यादा help कर सकते हैं, इन्हें आप triple star mark कर सकते हैं, देखिए जो आपका terrestrial ecosystem है, इसकी जो productivity है, वो ज्यादा होती है as compared to aquatic ecosystem, अब इसके पीछे कारण क्या है, देखिए जो आपका aquatic ecosystem है, इन्हें इतनी light नहीं मिल पाती है, अब इस वजे से terrestrial जो ecosystem है, वहाँ पर light आपकी बहुत ज्यादा मिलती है as compared to aquatic, और इस वजे से terrestrial ecosystem की productivity क्या है, ज्यादा है, अब बात कीज़े, terrestrial में भी कहाँ पर आपको सबसे ज्यादा productivity देखने को मिल सकती है, तो that is tropical rainforest, जो आपको equator के आजपास देखने को मिलते हैं, वहाँ यहाँ पर आपको सबसे ज्यादा productivity मिलेगी, अब अगर मैं आपको कहूँ कि aquatic ecosystem में हमें सबसे ज्यादा productivity कहाँ पर देखने को मिलेगी, that is history, जहाँ पर आपका fresh water और saline water मिलता है, अब एक बार फिर से यह एक ecotone area है, तो इस वजे से यहाँ पर productivity क्या हो जती है, ज्यादा ह सबसे देखने को मिलती है, क्योंकि कई बार इन्हें aquatic ecosystem का rainforest कहा जाता है, तो आप याद रखना कि corals की जो आपकी productivity है, वो बहुत ज्यादा हाई है, और इसके उपर UPSC ने 2016-17 में question भी पूछा हुआ है, तो इस चीज को याद रखना, अब similarly आपके जो mangroves है, इनकी भी आप आपकी productivity जादा है, जैसे कि आपकी rainforest की है, अब again, ये क्या है, एक ecotone area, तो जिसकी वज़े से इसकी productivity क्या होगी, जादा होगी, तो यहाँ पर एक term जो हम समझ सकते हैं, that is, कि जहाँ पर भी आपको ecotone area मिलेंगे, वहाँ पर आपकी productivity क्या हो जाएगी, जादा हो जाएगी उसके लावा, जो आपके open oceans हैं या deserts हैं, वहाँ पर productivity आपको कम मिलेगी, अब ocean में क्या होता है, कि देखे, open ocean में आपके कुछ layer के बाद, पानी के नीचे आपकी light जाएगी नहीं, deep में आपकी light नहीं जाएगी, अब क्योंकि light नीचे नहीं पहुंचेगी, तो यहाँ पर light नहीं जा पाती, तो यही कुछ points हैं जो आपको याद रखने हैं, देखे, जब से हम ecology और ecosystem के बारे में पढ़ रहे हैं, तो हम कहते हैं कि यह जो आपके living organisms हैं, यह आपस में interact करते हैं, तो आईए, सबसे पहले यह समझते हैं कि यह आपस में interact कैसे करते हैं, और हम उसे किस तरह से देखते हैं, अब यहाँ पे पहला type का interaction है आपका neutralism, तो कि यहाँ पे दोनों species के उपर किसी तरह का positive और negative impact नहीं देखने को मिलता है, अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि यह जो आपका neutralism है, यह शायद ही exist करता हो, अब ऐसी कोई भी interaction नहीं है, जहाँ पर हमें कुछ positive या negative ना दिखता हो, तो इस वज़े से आपके ecosystem में real time में हो सकता है कि exist ना ही करते हो, अब यहाँ पे दूसरा आपका आता है competition, अब यहाँ पे दोनों के लिए negative है, माल लीजे एक tiger है, एक loin है, एक ही ecosystem में रह रहे हैं, अब दोनों को food के लिए compete करना पड़ेगा, अब अगर ऐसा होता है, तो दोनों के ऊपर negative impact पढ़ सकता है, हो सकता है एक दिन loin को खाना ना मिले, हो सकता है एक दिन आपके tiger को खाना ना मिले, तो इस वज़े से competition हमेशा दोनों species के ऊपर negative impact करता है, उसके बाद दूसरा है आपका emotionalism, अब यहाँ पे एक species क आपके ऊपर आपके negative एसर पड़ता है, और दूसरी के ऊपर आपका zero एसर, मतलब कोई एसर नहीं है, अब इसका मैं आपको उधारन दूँगा, मालीजे एक बड़ा सा आम का पेड है, इसके बगल में मैं एक छोटा सा गुलाब का पेड उगाना चाहूं, तो क्या यह गु तो आप आमोमन देखेंगे कि जो आपका plant होते हैं, बड़े बड़े पेड होते हैं, उनके नीचे आपको नातुजाता घास मिलती है, और कई बार छोटे मोटे पेड भी नहीं मिलते हैं यहां पे, तो इसके पीछे कारण क्या है कि एक के ऊपर तो कोई impact नहीं है इस चीज का, बड़ दूसरे के ऊपर इस चीज का negative impact है, तो यह कहीं न कहीं आपका immensealism का example है, उसके इलावा तीसरा है आपका parasite, अब parasitism क्या होता है, अब आपको पता होगा कि आपके पेट में, बच्पन में मम्मी कहते थे कि भी पेट में केड़े होंगे, इस वज़े से तिरा पे रही है, host की body को harm कर रही है, but वो उसके उपर dependent भी है, वो उसे मार ना नहीं जाती, over a long period of time, हो सकता है कि उसकी death हो जाए host की, but उसकी intention नहीं है, क्योंकि वो खुद भी उसके उपर उतनी ही dependent है, जब आपके बच्पन में पेट में दर्ध हुआ करता था, तो आपको tape warm का यहां पर positive impact है, और हमारी सेथ के उपर यहां पर क्या है, negative impact, तो इस तरहां के, जहां पर आपकी body के उपर कोई और parasite develop करता है, तो इसे हम कह देते है, parasitism, चौती important term है, यहां पर predation, अब इसके बारे में तो आपने सुना ही होगा, pray and predation के बारे में, मैं आपको example देता एक जगा चीते का और एक जगा हीरन का, अमानी जो चीता है, उसको यहां से क्या मिल रहा है, शिकार मिल रहा है, खाना मिल रहा है, positive है, अब बिचारे हीरन की तो जान जा रही है, तो negative impact, अगर बात की जाए, predation और parasitism में क्या फरक है, तो मैं आपको बता दूँ, कि predation में आप, जो organism हैं दूसरा, उसको मारते हैं at a time, instantly मार देते हैं, और parasitism में ऐसे नहीं होता, वो over a long period of time देखने को मिलता है हमें, उसके लावा predators इसलिए भी ज़रूरी है, ताकि हम maintain कर सके species की diversity को, और ecological balance maintain करने के लिए भी predation बहुत ज़रूरी है, आईए, अब बात करते हैं, क positive impact देखने को मिल रहा है, और दूसरी को कोई असर नहीं हो रहा है, अब यहां पे आप example ले सकते हैं, आपने जैसे टेक्निकली तो इतना ज़्यादा बढ़िया नहीं है, बट फिर भी काफी कारगर example है, आपने अपने गाउं के आसपास कई बार देखा होगा कि भास घास होती है, तो उसके आसपास आपको बहुत सारे बगुले से मिलते हैं, अब ऐसा क्यों? लेकिए बहस को उनके होने या ना होने से कोई फरक नहीं पड़ता है, बट बगुले को बहस के होने से बहुत फरक पड़ता है, अब जब भी बहस घास खाएगी, तो वो जमीन को उख खाड़ेगी, मतलब वो घास को खीचेगी, तो जमीन उखड़ेगी, उसके पैरों से भी उखड़ेगी, अब उससे जो जमीन के नीचे कुछ इंसेक्ट्स वगरा होते हैं, वो सर्फेस पे आ जाते हैं, अब ऐसे में ये जो बगुले हैं, इन इंसेक्ट्स को खा सकते हैं, तो यहाँ पर बगुले को क्या मिल रहा है positive impact और दूसरे species के उपर कोई ना impact है ना कुछ अब आखरी है आपका mutualism, although यह इसी का sub-part है, proto-corporation, हम दोनों को देखेंगे अब mutualism के लिए मैं आपको example देता हूँ, leguminous plants का इनके leguminous plants के जो roots हैं, उसके अंदर हमें मिलते है nitrogen fixing bacteria अब यहाँ पर इन दोनों को आपस में interaction से benefit है तो इस तरहां के जो interaction है, इसे हम क्या कह देते है, mutualism अब यहाँ पर आपको एक और चीज मैं बताना चाहूँगा, जैसे commensalism है, mutualism है इन सभी में आपकी जो interaction है, सिरफ positive है या zero है तो इस तरहां के आपके जितनी भी interaction होंगी, जहाँ पर positive हो या zero हो उसको हम कह देते है positive interaction वेराज जहाँ पर एक भी negative मिला, जैसे predation हो गया, parasitism हो गया आपका immensalism हो गया, या competition हो गया, इसे हम कह देते है negative interaction इसके लावा एक और चीज़ भी होते है, symbiotic relationship, आईए उसे भी समझ लेते है अब यह जो आपका symbiosis है, यह दो word से बना है, ग्रीक word से जिसका मतलब होता है with and living अब यहाँ पर आप देखेंगे कि दो species के बीच में आपको relationship देखने को मिलता है अब यह अलग-अलग type के हो सकते हैं, जैसे mutualism, दोनों को benefit हो रहा है, symbiotic relationship कह देते हैं इसे भी जैसे commensalism है आपका, जहाँ पर एक species को benefit हो रहा है और दूसरी को कोई असर नहीं हो रहा उसके अलावा parasitism, यह भी एक तरह का symbiotic relationship है competition, यह भी एक तरह का symbiotic relationship है predatory या predation, यह भी एक तरह का symbiotic relationship है फरक इसमें सरफ इतना है, यहाँ पे एक species को नुकसान देखने को मिलता है आज के lecture में इतना ही, कल के lecture में हम ecological succession के बारे में पढ़ेंगे ecological pyramids के बारे में पढ़ेंगे, और साथ की साथ हम जानेंगे various type of nutrient cycles को, ecological succession के बारे में सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि succession क्या होता है देखे, आपने history में पढ़ा होगा कि एक राजा था, उसके बाद उसका बेटा राजा बनता है और उसके बाद उसका बेटा राजा बनता है तो यह क्या है? यह succession ही तो है अब इसी तरह हमें plants के cases में भी देखने को मिलता है या animals के cases में भी देखने को मिलता है कि एक plant के species के बाद दूसरी आती है, फिर तीसरी, चौथी और इस पूरी सफर को हम कह देते है ecological succession अब यहाँ पे हम देखते हैं कि continuously किस तरह से change आते हैं आपके plant और animal की species में उसके लावा यहाँ पे आप देखते हैं कि diversity increase होती जाएगी जैसे जैसे आप climax community की तरफ बढ़ते जाएगी climax आपने movie में देखे न, end में आता है तो यहाँ पर भी climax का है, की तरफ है? end की तरफ है इन सभी के बारे में मैं आपको detail में बताऊंगा बट अभी मैं in general आपको बता रहा हूँ कि ecological succession में हमें क्या-क्या देखनी को मिलता है अब यहाँ पर आप यह देखते हैं कि जो आपके organic matter है या mass है, या biomass है वो हर एक समय के साथ increase होता रहेगा मतलब जैसे अगर हम बात करें primary biomass की तो यह पहले आपको कम देखनी को मिलता है जैसे यहाँ पर आपको lichens लगारा देखनी को मिल रहे हैं यहाँ पर आपको small annual plants देखनी को मिल रहे हैं तो इन में biomass थोड़ा कम रहता है बट जब आप end stage में पहुंसते हैं तो यहाँ पर आपको बड़े बड़े प्रेट दिख रहे हैं अब इसकी वज़े से यहाँ पर biomass क्या हो जाता है जादा increase हो जाता है उसके लावा आपकी community की जो productivity है net productivity वो decrease करती जाएगी तो यही कुछ trend आपको ecological succession में याद रखने है अब यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि यह कैसे process चलता है आम तोर पर हम बात करते है primary succession की अगर आपको यह समझ में आ गया तो आपको secondary succession भी समझ में आ ही जाएगी generally यह दो type के succession होते है majorly majorly अगर हम बात करें अब देखिए यहाँ पर आपको bare rock देखरी है मतलब बिल्कुल ऐसी rock जिसके उपर कुछ नहीं है ना कोई घास है ना कोई पता अब इस rock के उपर आके रहने लगती है आपके lichens इसके बाद इसके उपर जब यह lichen मरते हैं तो थोड़ी बहुत जैसे आपकी soil थोड़ी बहुत छोटी मोटी produce होती है क्योंकि यह lichens जो है बायो chemical reactions है और weathering के थूँ भी आपकी rock तूटती है अब आपने geography में पढ़ा होगा कि weathering होता क्या देखिए जब आपकी एक जगा पे कोई rock है वो disintegrate हो जती है अपने constitute particles में that is weathering अब यह आपका physical way में भी हो सकता है chemical way में भी हो सकता है और biological way में भी हो सकता है अब यहाँ पे आपको याद रखना है कि यह जो lichens हैं यह chemical release करते हैं जिसकी वज़े से आपकी rock की weathering होती है और उसके लावा physical और biological factor भी यहाँ पे work थोड़े बहुत करी रहे थे अब जैसे ही weathering होती है तो hulky full की आपकी मिटी बनने लगती है अब जैसे ही मिटी बनी तो छोटे मोटे annual plants जो seasonal type से होते हैं वो plants यहाँ पर grow करने लग जाएंगे अब यह छोटे मोटे plants थे उसके बाद जब यह plants मरेंगे तो nutrition और rich होगा आपकी soil में अब यहाँ पर आपके perennial plants आजेंगे जो 12 मासी होते हैं उसके लावा grasses होगने लग जेंगे तो यहाँ पर जब यह grasses मरेंगी तो इसके बाद produce होगी आपकी और जादा grasses shrubs और कुछ shade intolerant trees मतलब ऐसे trees जिन्हें चाओं से problem है अब जैसे ही यह आपके intermediate species develop होती है इसके बाद आपकी आते है climate community जहाँ पर आपको बड़े बड़े पेड़ देखने को मिलते हैं अब यहाँ पर आपको याद रखना है जो यह lichens है यह आपके small annual plants है यह सभी आपके pioneer species है जो सबसे पहले आके एक bear ecosystem में रहने लगते हैं इसके बाद यह धीरे धीरे आपके ecosystem की productivity को increase करते हैं अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि यह intermediate species जो हैं यह वो हैं जो आपके grasses हैं, shrubs हैं और थोड़े बहुत जैसे pine जैसे trees उसके लावा climax community में आपके बड़े बड़े tall trees आते हैं अब यहाँ पे तो आपको मैं एक example दूँगा जिससे आपको यह particularly बिल्कुल clear हो जेगा topic आपने हिमाल्यास की formation के बारे में सुना होगा अब यह हिमाल्यास कैसे बनी थी? आपकी 33C के rise होने से? अब क्या उस समय इसके अंदर पहले सी vegetation produce हो रखी थी? यह soil की formation तभी हो रखी थी? चलो हम माल लेते कि यहाँ पर आपको soil की formation मिल भी गई तो आपको मैं एक और example देता हूँ deck and trap का अब deck and trap में जब आपका lava release हुआ था आपके reunion hot spot से तो क्या उसके बाद तुरंथ ही आपकी sand form होगी थी? वहाँ पर भी तो आपको bear rock मिली ना? फिर उसके बाद likens आए और इस तरह से आपकी soil develop होने लगी और वहाँ पर आज हम climax community ही देखते हैं तो वो area आज के समय में बहुत अच्छा develop हो रख है western ghat वाला area अब वहाँ पर हमें western ghat में बड़े-बड़े trees देखने को मिलते हैं तो कह सकते हैं कि वहाँ पर अभी climax community आपकी develop हो रही है अब ऐसा ही example आपका हिमाल्यास का भी है बट कुछ लोग इसमें disagree कर सकते हैं कि sir sand वगरा पहले से होगी बट एक चीज मैं बता दू जब आपका हिमाल्या की formation हुई थी तो sand बनने से पहले वहाँ पर आपके bare rocks ही आई होगी और उसके बाद sand produce हुई होगी बट still अगर कुछ बच्चे disagree करते हैं तो आप deccan plateau का example ले सकते हैं अब secondary succession क्या होती है तीकि आपने Australian bushfire के बारे में सुना है हाल फिलहाल के घटना है जहाँ पर आपके Australia के जंगलों में बहुत भ्यंकर आग लगी थी अब जब वहाँ पर आग लगी तो क्या वहाँ की मिट्टी भी उड़ गई अब ऐसा तो नहीं है अब वहाँ पर आपको मिट्टी मिलती है मतलब आपके Biotic component हो सकता है कि vanish हो चुके है खतम हो चुके है बट वहाँ पर अभी भी A Biotic factors आपके मौझूद है खासकर soil अब अगर पहले से soil मौझूद है तो यहाँ पर आप देखेंगे कि बहुत जल्दी आपकी community डवलप होने लगीगी अब वहाँ पर आपके likens वगरे को work करने की जूर्थ नहीं है अगर वहाँ पर trees को growth का मौका मिला तो वहाँ पर tree automatically grow कर जाएंगे तो इस तरह की जो आपकी succession होती है जहाँ पर हम बिल्कुल scratch से start ना करके हमारे पास soil है कुछ Biotic component तो हमारे eliminate हो चुके हैं बट A Biotic factor अभी भी वहाँ पर मौझूद है तो उसे हम क्या कह देते है secondary succession अब इसके लिए जहाँ भी आप forest fire देखते हैं उसके example को use कर सकते हैं यहाँ पर तो I hope primary और secondary succession दोनों ही आपको clear हो गया हो अब किस तरहां का succession हुआ है माल लीजे अगर पेड़ों की तादाद जादा है primary से हुआ हो और secondary से हुआ हो कोई फरक नहीं पड़ता अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि किस की तादाद जादा है माल लीजे पेड़ों की तादाद जादा है एक area में तो उस तरहां की succession को हम autotrophic succession बोल देंगे अब अगर आपके माल लीजे जो other things हैं जैसे animals और अब इनकी तादाद जादा है पेड़ों से तो at that time हम क्या कह देंगे यह heterotrophic succession है जहाँ पर आपको biomass किसमें जादा मिल रहा है animals में, fungals में और micro bacteria में अब इसके इलावा एक और type के भी आपको succession हो सकती है depending upon कैसे succession start हुई एक होता है autogenic, auto मतलब समझ रहे हूँ, अपने आप तो जब आपकी succession, माल लीजे, जब earth का formation हुआ था तो उसके बाद life को किसीने पैदा नहीं किया था वहाँ पे आके bacteria वगेरा या आपका पहले plant को किसीने ग्रो नहीं किया था वो अपने आप ग्रो हुए थे तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि जब अपने आप environment एक favorable condition generate करे जहां से आपकी community फिर से regenerate हो तो that is autogenic succession अब ऐसे ही आपकी allogenic succession भी होती है अब यह allogenic succession क्या होती है जहां पे आपके external factor आके मदद करें अब माल लिजे एक जंगल है उसे आपने काट दिया अब आपको एक example देता हूँ मैं यहाँ पे आपने कई बारी सुना होगा कि जब हम कोई industry लगाते तो हम कहते कि equivalent area अगर आप किसी forest area का ले रहे हैं तो उतना ही equivalent area में आप जंगल को लगाईए अब यहाँ पे जो आप पेड उगा के दे रहे हैं तो यह आपका किसमें आजेगा allogenic succession में तो इस चीज को यहाँ पे याद रखना अब यहाँ पे कुछ चीजे में आपको बता दूँ जो exam point of view से आपकी important हो सकती है दिखिए जो आपकी primary succession है इसमें बहुत सा समय लग सकता है बट जो आपकी secondary succession है इसमें समय कम लगेगा pioneer species वो होती हैं जो nation stage में किसी ecosystem की development में या community की development में help करती है जैसे lycans climax community वो होती हैं जो आपको end state में दिखती हैं या end stage में दिखती हैं अब यहाँ पे आपको याद रखना है कि pioneer species और climax community के बीच में जो भी आपके आती हैं चीजे इन सभी को हम कहते हैं serious अब यहाँ पे आपको यह चीजे बतानी थी बहुत important है कई बारी UPSC इनके बारे में आपको facts पूछ सकता है अब कुछ इसी तरह की चीजे मैंने यहाँ पे आपको mention किये जैसे autotrophic, heterotrophic succession, primary succession फिर मैंने आपको secondary succession बताया है autogenic, allogenic succession अगर बात की जाए technical definition की तो आपको याद रखना है the gradual end, fairly predictable change in the species composition of an area, और a given area is called ecological succession, अब इसका मतलब तो मैं आपको समझा चुका हूँ, तो इस चीज को आप याद रख सकते हैं, उसके लावा pioneer community क्या होती है, इसके बारे में भी आपको याद रखना है, जो पहली plant species, clonize करती है एक area को, that is pioneer community clamis community आपकी final stage है, succession की, और इसके बाद, अगर सीर की बाद करें, तो that is, entire sequence को हम क्या कह देते हैं, सीर इसके लावा primary और secondary succession के बारे में मैं आपको example भी दे चुका हूँ, और बता भी चुका हूँ और यहाँ पर कुछ और example आपकी mention है, तो इनको भी आप ध्यान में रख सकते हैं, आईए अब समझते हैं कि ecological pyramids क्या होते हैं, लेकि आपने pyramids तो देखे होंगे न, आपने कई movies में देखे होंगे, या हो सकता है कि आपने कोई images वगेरा में pyramids की shape देखी हो, तो यह pyramids जो आपकी shape बनती है, यह दो तरहां के हो सकती है, अब यहां पर यह आपको upright दिख रहा है, इसके लावा यह inverted भी हो सकता है, तो यह दो तरहां के आपको shape यहां पर देखने को मिल सकती है, बट यहां पर आपको यह याद रखना है कि यह अलग-अलग blocks में divided होती है, और यह blocks की जो length होती है, यह हमारको बताते कि एक तरहां के किया। पितने individual होते हैं, एक trophic level पर मतलब यह एक तरहां से आपके एक trophic level को रिपर्जेंट करता है कहीं न कहीं यह उसकी position के बारे में बताता है, और same kind की कितने individual हमें मिल सकते हैं, उसके बारे में भी बता सकता है और यहाँ पे जो आपका डाटा है यानि ट्रॉफिक लेवल और वो रिप्रेजेंट करते हैं हम होरिजॉंटल बार्स में अब अगर यहाँ पे इसकी टेक्स्ट्बुक डेफिनेशन की बात की जाए तो और यहाँ पे आपका जो डाटा है और यहाँ पे आपका जो डाटा है वो अओरिजॉंटल बार की शेप में होता है जिसे हम ट्रॉफिक लेवल केते हैं और यहाँ पर जितनी जादा लेंथ होगी एपके ट्रॉफिक लेवल कि वो ये रिपर्रेजेंट करेगा कि कितने इन्डिविज्यल या बायोमास के एक ट्रॉफिक लेवल पे present है एक बेक अब यहाँ पे हम यह देखते हैं कि एक ट्रॉफिक लेवल पे कितने number of individual मिलते हैं मतलब यहाँ पे total number of individual को हम represent करते हैं horizontally और एक ट्रॉफिक लेवल को हम एक बार में represent करते हैं तो जैसी यहाँ पे आपके producers को एक बार में represent करते हैं उसके बाद herbivores को फिर primary carnivores, secondary carnivores और यहाँ पे आगे आपके top carnivores तो यहाँ पर कुछ इस तरह से आपके diagram को depict करते हैं अब यहाँ पे मैंने आपको पता हैं कि दो cases हो सकते हैं एक तो होता है upright और दूसरा होता है inverted अब जहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा person मिलते हैं सबसे नीचे वाले level पे that is upright वो धीरे धीरे ऊपर जाते वे कम होते रहेंगे अब जैसे आप grassland के case देखते हैं या आप aquatic ecosystem को देखते हैं या आप pound के ecosystem को देखते हैं तो वहाँ पे आपको जो आपका diagram मिलता है या pyramid मिलता है that is upright pyramid जैसे यहाँ पे आपको यह दे रखा है अब यहाँ पे देखिए यह आपको grassland का तो मैं बता चुक हो एक्वेटी का देखिए zoos enthling उसके बाद fishes बड़ी fish और यहाँ पे आगे आपके बगुले तो बगलो के number कम है as compared to fish और बड़ी fish का number कम है as compared to small fish अब ऐसा क्यों है कि यह number आगे उपर चलते चलते कम होते जाते तो इसके लिए आपको सबसे पहले समझना होगा energy का pyramid तो जब हम energy के pyramid के बारे में बात करेंगे तो मैं वहीं आपको यह reason बता दूँगा कि क्यों यह number ऊपर चलते चलते कम हो जाते अब inverted हमें किस case में देखने को मिलते है अब मान लीजे एक tree है उस tree के ऊपर कुछ birds रहते ह भी देखने को मिल सकते हैं तो इस case में जो आपका pyramids बनते हैं that are always inverted मतलब यहाँ पे एक tree है आपके पास उस tree पे हो सकता है कि 5 आपके पक्षी रह रहे हैं उन 5 पक्षी पे हर एक पे हो सकते है कि 5 आपके parasite रहते हो तो total number हो गया यहाँ पे 25 अब उसके बाद हो सकते है कि 1 parasite पे 2 आपके hyper parasite हो तो total number हो गया 50 तो इस वजे से यह जो आपका inverted pyramids नंबर का इसमें जो आपका lower level है वहाँ पे आपको कम चीज़े देखने को मिलती है और जैसे जैसे आप higher level पे जाते हैं ट्राफिक लेवल में तो वहाँ पे आपको numbers क्या दिखते हैं जादा देखने को मिल सकते हैं तो इन चीज़ों को आप याद रख सकते हैं अब वैसे तो यह case आपको इंसानों में भी देखने को मिल सकता है अब जैसे हम humans है हम है तो एक बट हमारे अंदर micro organisms तो बहुत सारे मिल सकते हैं बतलब parasites तो बहुत सारे मिल सकते हैं अब हो सकते हैं उन parasites के ऊपर भी hyper parasites हों तो यहां पर एक human भी अपने आप में आपके inverted pyramids को represent कर सकता है अब माल लीजे एक छोटा बच्चा है जो गाओं कूचे में ऐसे area में रहता है जहां पर अच्छी hygiene condition नहीं मिलती तो हो सकते हैं कि उसके पेट में कुछ कीड़े हों तो वहां पर भी आपका जो pyramids का diagram बने अब इससे ज्यादा lemon term में में आपको यह चीज समझा नहीं सकता बाकि English में पढ़ने के लिए तो आपके पास यहां पर data है उसके बाद pyramids of biomass के अगर बात करें तो यह भी आपके दो type के हो सकते हैं अब biomass मेने आपको बताया था कि हम dry weight लेते हैं मतलब यहां पर हम पानी की जो quantity है उसे eliminate कर देते हैं हटा देते हैं यहां पर एक चीज जो आपको याद रखनी है कि आपके हर traffic level पे कोई ना कोई certain living mass मिलता है आपको अब यह जो आपका living mass है एक particular time पे जब हम इसे represent करते हैं इसको कह देते हैं standing crop अब जैसे मानीजे जितने भी आपके living beings हैं humans हैं अब एक साथ हम देखें एक साथ इनके biomass को calculate करें that is standing crop अब यहां पर वो फसल की बात नहीं हो रही है यहां पर एक traffic level पे जितने भी living beings हैं उनके बारे में बात हो रही है अब यहां पे भी आपका जो diagram है वो upright भी हो सकता है inverted भी हो सकता है अब upright आपको किस case में देखने को मिलता है जैसे आपके जो grasslands है यहां पर जो plants का biomass है वो जादा है अब plant के biomass के बाद अगर हम बात करें हर्भी वोरस तो उनकी biomass जादा होगा फिर उसके बाद आपके primary carnivores और फिर आपके top carnivores का mass होगा तो यहां पे आपको याद रखना है कि जो आपका grassland है उसकी case में आपको upright pyramid of biomass म मिलता है वो हमेशा inverted रहेगा कहने का मतलब यहां पर यहां पर यह है कि यहां पर जो आपकी zoosantheline है इनकी life थोड़ा छोटा होता है मतलब life span जिसकी वज़े से अगर हम इनका biomass calculate करें तो इनका जो biomass होता है वो कम हो जाएगा क्योंकि हमने देखा था ना over a period of time होता है आपका biomass का formula अब अगर आपका primary biomass कम हो गया तो इसके बाद जो उपर जाते जाएंगे टॉप कार्निव और उसकी बात करें तो उनका mass reflect करने में थोड़ा ज़्यादा दिखता है तो इस वज़े से आपको aquatic ecosystem में जो pyramid of biomass है वो ज़्यादा देखने को मिलता है उपर की तरफ और नीच अशा ही upright रहेगी मतलब यहाँ पे कभी भी किसी भी case में आपको inverted नहीं मिलेगा अब ऐसा कहने के पीछे कारण यह है कि यहाँ पे आपके lindement 10% rule applicable है अब इसी वज़े से जो आप देखते हैं कि profit level जो आपको upright दिखता है और यही कारण है जिसकी वज़े से biomass के जो upright आपको pyramid देखने को मिलता है वो मिलता है उसके लावा जो आपको number का pyramid upright देखने को मिलता है इसके पीछे भी कारण है आपके 10% rule अब देखें जो आपका primary producer है इसके पास 100% of energy है बट actual में जो sunlight से energy आती है यह इसका सिरफ और सिरफ 1% ही use करता है अब यहाँ सी यह जो आपकी energy है travel करत जहां पर आपके primary consumer आते हैं अब इन primary consumer में आ सकते हैं आपके grasshopers अब इन grasshopers को खाते हैं आपके frogs अब यहाँ पे यह secondary consumer में आगे अब इन frogs को खाते हैं आपके snakes तो यहाँ पे आपके third level of consumers में आगे कौन? snakes अब इन snakes को कौन खाता है इनको खाते हैं जैसे more खा सकते हैं आप यहां पे यह जो आपका पिरामेड है कुछ इस तरहां से उपर की तरफ जाएगा बट जैसे जैसे यह उपर जाएगा आपकी जो अनर्जी के लेवल है वो कहीं न कहीं डिक्रीज होता जाएगा मालेजे यहां पे आपका 100 unit of energy थी तो next level पे सिरफ 10 जाएगी उससे उपर 1% फिर उससे उपर 0.1% और सबसे उपर आपको 0.01% energy दिखती है तो यहां पे आपको याद रखना है कि यह जो आपकी energy है सिरफ 10% ही एक level से दूसरी level पे move करती है अब यहां पर कोई किसी भी level पे मरे तो उसको खाने के लिए कौन है decomposer लेकिन इन decomposers को कहीं न कहीं original आपके pyramid में जगा नहीं दी गई है अब आपको यह नहीं समझ में आ रहा होगा कि यह energy जो है यह जो आपकी बाकी बचीवी energy है यह जाती कहा है यह जो 90% energy है जो आपका दिन भर का कारेकरम है जैसे आप चलते हैं आपकी body को repair की ज़रूरत है आपकी growth में जो energy की requirement है इन सब के लिए जैसे मुझे बोलने के लिए energy की requirement है इन सभी metabolic activities के लिए यह energy use हो जाती है आपकी तो इस वज़े से जो आपकी day to day कारेकरम है या आपकी कह सकते की work features है इनको maintain करने में इतनी energy requirement रहती है हमारी और बाकी बची हुई energy ही एक traffic level से दूसरे traffic level तक जाएगी अब क्योंकि यह जो आपका traffic level में energy कम उपर जाती है इसी वज़े से देखने को मिलता है कि उपर वाले level पे और इसी वज़े से आपको यह देखने को मिलता है कि टॉप कार्यों और उसकी जो position है वहाँ पर आपको कम individual मिलते है और इसी वज़े से जो आपका number का pyramida ऊपर की क्या हो जाता है छोटा हो जाता है अब इसके लिए मैं आपको example दोगा जैसे grasses है यह grasses तो बहुत ज़्यादा number में है ना तो इनका biomass तो automatically ज़्यादा हो गया अब यह जो आपकी grass है यह जितने grass होपर को support कर सकती है उसका number तो relatively grass से कम ही रहेगा क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि ए एक 3K पे एक grass होपर अपनी पूरी जिन्दगी वतीत कर सकता है तो इस वज़े से आपकी grass होपर का क्या हो जाएगा number कम हो जाएगा क्योंकि उतना आपका ecosystem इन्हें support नहीं कर पाएगा तो इस वज़े से जब हम number की बात करते हैं तो यहाँ पे आपके number decrease होने लग जाते हैं अब जैसे आप secondary level पे जाएगे तो वहाँ पे आप देखेंगे कि grass होपर की तादात से frog की तादात कम होगी चूंकि ऐसा तो नहीं है कि एक grass होपर को खा के पूरी frog की life निकल सकती है तो इस वज़े से यहाँ पर आपको frog कम देखने को मिलेंगे अब frog के ऊपर जो snakes है वो उ इस वज़े से pyramid of energy के कारण आपके जो biomass है या आपका number का pyramid है यह आपको upright देखने को मिलता है most of the cases में उसके लावा कुछ exceptions है आप exception को याद कर सकते हैं अलग से भी but usually इस rule के कारण ही आप देखते हैं कि ecology में जो आपके upright pyramids से हो बनते हैं अब यहाँ पे आपको एक principle याद र यह कहता है कि energy can neither be created nor be destroyed मतलब एक बारी अगर आपकी जो energy generate हो गई है उसको आपका भी destroy नहीं कर सकते बट यहाँ पे जो आपका energy है next traffic level पे थोड़ी कम जाती है because वो energy transform हो सकती है one form to another for example माल नीजे एक book है उस book को मैं third floor से नीचे फैक देता हूँ अब माल नीजे मैंने इस third floor की building से नीचे फैक हा तो यहाँ पर इसके पास पहले थी potential energy अब यह जो आपकी potential energy है नीचे आते आते kinetic energy में transfer होगी अब जैसे ही इसने surface को touch किया तो यह आपके surface में एक vibration create करेगी उसके लावा sound energy create करेगी heat create करेगी तो इस सभी energy form में यह kinetic energy आपकी transfer हो जाईगी मतलब energy रहेगी बट वो अलग-अलग form में आपकी dissipate हो सकती है अब जैसे मेरी body के अंदर अभी chemical energy है क्योंकि मैंने खाना खाया उससे chemical energy release हुई अब इस chemical energy से मैं आपको अभी sound energy के थूप पढ़ा रहा हूँ क्योंकि अगर मेरे अंदर यह chemical energy generate नहीं होगी तो मैं बोल नहीं पाऊँगा और बोल नहीं पाऊँगा तो sound energy generate नहीं होगी उसके लावा 10% rule के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ एक होती है consumption efficiency अब यह क्या होती है कि किस तरह से आपके energy transfer हो रही है एक traffic level से दूसरे traffic level में और कितनी efficiency के साथ ही हो रही है that is consumption efficiency आईए अब बात करते है food chain और food web के बारे में देखें यह जो आपकी food chain है आपको यह बताते कि किस sequence में आपका जो matter है यह energy है वो transfer होती है एक organism से दूसरे organism में यह आपकी one dimensional chain है अब यहाँ पर मैं आपको एक example दे देता हूँ जैसे grass है अब grass को खाता है grass होपर अब इस grass होपर को खाता है frog अब इस frog को खाता है snake और इस snake को खाती है eagle तो आप इस food chain को यहाँ पर देख सकते है कुछ इस तरहां से दिखेगी बट इसके अंदर और food web के अंदर फरक क्या है देखिए जब बहुत सारी आपकी food chain को हम interconnect कर देते है that is food web अब आपने मकडी का जाला देखा है ना तो मकडी का जाला कुछ इस तरह से दिखता है कि एक जगा से ऐसे बहुत सारी तारे से निकली है और वो आपस में interconnected है कुछ इस तरह से तो यहाँ पे भी आपकी जो food web है वो actual reality दिखाते है ecosystem की food chain तो हमने simplify कर दी ताकि हमें यह समझ में आ सके कि आपस में यह organisms interact कैसे करते हैं और यह energy एक level से दूसरी level में transfer कैसे होती है although जो आपका ecosystem है या nature है उसमें food web भी exist करता है अब मैं आपको एक example देता हूँ जिससे आपको बहुत सी चीज़े clear हो जाएंगे अब देखे ग्रास सिरफ ग्रास होपा थोड़ी खाता है अब ग्रास को तो काओ भी खा सकती है अब इस काओ को लॉइन भी खा सकता है fox भी खा सकती है tiger भी खा सकता है अब इस ग्रास को काओ के इलावा आपके deer खा सकता है अब deer को भी आपके loin खा सकता है, tiger खा सकता है और आपका fox खा सकती है तो यहाँ पे आपकी जो एक चीज है उसके उपर बहुत से लोग dependent हो सकते हैं अब यहाँ पे food chain और food web में आपको क्या समझ में हैं देखें जो linear movement देख रहे हैं one dimensional या one directional that is food chain nature में food chain कहीं exist नहीं करती, सिरफ हमने अपनी simplification के लिए food chain develop की actual में nature में exist करता है food web जहाँ पर हर एक चीज आपस में interconnected है अब इसके लिए मैं आपको example देता हूँ इस diagram का एक बार फिर से अब यह जो आपके plants है, इनके उपर बहुत सारे insects dependent होते हैं अब इन insects को आपके birds भी खा सकते है, frog भी खा सकते, rats भी खा सकते अब इन में सी कुछ को जैसे आपके rats होगे या frog होगे इनको snakes खा सकते अब यहाँ पर इन छोटे birds को और snake को कौन खा सकता, eagle तो यह आपस में interconnected जो chain है that is known as food web और यह हमेशा start होगी आपके primary producer से और end होगी हमेशा top carnivore पे अब इसके इलावा जो आपकी food chain है या आप यह कह सकते है food web यह अलग-अलग type की हो सकती है अब देखे जहाँ पर आपको शुरुआत देखने को मिलती है plant से या solar radiation से उसे कह देते हैं grazing food chain grazing मतलब जहाँ पर कोई चर रहा है अब यहाँ पर आपकी शुरुआत होगी grass से और end होगी top carnivores पे example आपको देही रखा है अब इसके इलावा second है आपकी dead treaters food chain अब यहाँ पर क्या होता है यहाँ पर आपकी शुरुआत होगी organic matter से अब इसके लिए मैं आपको example देता हूँ जैसे मान लीजे कोई भी एक इलाका है जहाँ पर आपके पत्ता जड़के गिरता है नीचे अब यहाँ पर आमूमन आप कुछ दिन बाद इस पत्ते को देखेंगे तो वो सड़ गल चुका होगा अब यह पत्ता जो decompose हुआ है यह हुआ कैसे अब इसके उपर कुछ microorganisms एक्ट करें होंगे अब यह धीरे धीरे जो पत्ता है यह manure में convert हो सकते है खाद में एक तरह से तो यह होता कैसे इसके उपर work करता है आपके detritus और इसी वज़े से यानि microorganisms और इसी वज़े से आप इसे क्या कहते है detritus food chain इसके इलावा एक और chain होती है parasite food chain अब यहाँ पे आपके organisms को मारा नहीं जाता उनके ऊपर predator धीरे धीरे feed करता है अब इसका example है आपके tape warm जो पेट में मिलते है और बाकी जैसे आपने चीचड के बारे में सुना होगा या आपने जूओं के बारे में सुना होगा लाइस वगेरा जो भी कहते हैं इसे यह सभी आपके parasite food chain के example है जहाँ पर host की body के ऊपर आपके जो parasites हैं वो grow करते हैं और इस food chain को हम कह देते हैं parasitic food chain आईए अब बात करते हैं pollutant कैसे travel करते हैं अ कि अभी हम in traffic level के ही बारे में बात कर रहें तो सबसे पहले जानते हैं कि pollutant क्या होते हैं देखिए जो भी आपके environment में ऐसा material मिलता है जो degrade नहीं हो सकता मतलब biologically उसे हम degrade नहीं कर सकते हैं जितने भी हमारे microorganisms हैं या कोई भी आपके like ऐसी चीज है जो earth पर exist करते living thing वो उसक catabolically या metabolically digest नहीं कर सकते हैं तो that is known as pollutant अब यहाँ पे जो pollutant है यह persist करते हैं long time के लिए आपके atmosphere में अब यह जो atmosphere है धीरे धीरे इन pollutant को absorb करता है और यह भी आपकी food के साथ एक chain से दूसरी chain में move करते हैं for example यहाँ पे आपका water है और water में हम बहुत सारा industrial waste डाल देते हैं pollutant है तो यहाँ पे आपका pollutant इस पानी में पहुंचा अब इस पानी में आपके बहुत सारे plants होंगे जो पानी में मिलते हैं वो plants होंगे अब यह plants इन pollutant को absorb करेंगे अब इन छोते मोटे plants के ऊपर feed करेंगे जू प्लेंक्टॉंस और इन जू प्लेंक्टॉंस के ऊपर ये फिशेज फिर लार्ज फिशेज और फिर इने खाएंगे ये अलग-अलग बर्ड्स अब मान लीजे आपके वाटर के अंदर पल्यूटिंट था तो जब आपके एक ट्रॉफिक लेवल पे अब देखते कि केमिकल डिपाज़ित होता जा रहा है होता जा रहा है that is known as bio accumulation मतलब एक इंडेस्ट्री एक water body मी जितना भी industrial waste है वो dump कर रही है और यहां पे इस water से ये producer में चला गया मतलब वहां पे मिलने वाले plants में ट्रांसफर हो गया अब यह जो जितना भी आपके chemical है इस plant ने absorb किया अपने lifetime में that is known as bioaccumulation मतलब कहने का ताथ परे यहाँ पर यह है कि आपने अपने खेत में उगाया rice अब यह rice हम आमोमन 6 मन्त में काट देतें तो इन 6 महीनों में इसने जितने भी DDT, आपके pesticides, weedicide के spray जहले हैं और जितना इसके अंदर chemical गया है that is bioaccumulation अब इस DDT से भरे हुए rice को आप खाएंगे that is known as biomagnification जब आपका chemical या आप कह सकते है pollutant एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में move करता है उससे कह देते हैं हम magnification अब इसका नाम magnification क्यों रखा? देखे एक का आपको मैं चीज बताता हूँ जैसे यहाँ पे कुछ figures दे रखे हैं आप इसको ध्यान से देखी यहाँ पे आपको water में दिख रहा है chemical का लेवल है one इसके बाद यहाँ पे thousand आ गया, ten thousand आ गया और आगे बढ़ते बढ़ते और ज़्यादा बढ़ता जा रहा है अब ऐसा क्यों? दिखे अगर हम बात करें इस producer की तो ऐसा तो है नहीं कि यह एक drop water के साथ अपनी पूरी जिन्दगी निकाल सकता है अब इसने अपनी जीवन में इस chemical से भरे पानी को बहुत भरी यूज़ किया होगा अब जितना ये अपने life में इस पानी को यूज़ करता रहेगा तो यहाँ पर उतना ही जादा chemical या toxic आपके accumulate होते रहेगे अब इस producer को खाएगा zooplankton अब ऐसा तो नहीं है कि ये एक producer को खाके अपने जीवन में rest कर लेगा अब ये भी बहुत सारे आपके producer को खाएगा माल लीजे 10 को खाया तो into 10 कर दीजे आप यहाँ पे तो आगया 10 हजा अब ऐसा नहीं है कि आपके fish शरफ एक ही zooplankton को खाएगी अब ये भी अपने life में 10, 15, 100 कुछ भी खा सकती है तो इस तरहां से जब आपका जो ये chemical है एक level से दूसरे level पे move करेगा क्योंकि आप उस chemical को अपने level पे accumulate करते रहेंगे over a period of time that is why यहाँ पे हमें magnification देखने को मिलती है ये आपके 10% से उल्टा चलता है so that's why इसे क्या कह देते है magnification एक level से दूसरे level पे यहाँ पर jump देखने को मिलता है 10x, 100x या 1000x की speed पे जैसे यहाँ पे पहले level पे हमने लगबग-लगबग 1000x की jump देखी है तो इस चीज को आपने याद रखना है accumulation सिरफ और सिरफ एक level पे होता है bio accumulation समझाने के लिए एक बार फिर से आपको मैं अपना example देता हूँ देखें मैं रहता हूँ मालने जे नर्दन इंडिया में अब आप सभी जानते हैं कि हर्याना और पंचाब में pesticides और वेडिसाइड का बहुत जादा spray किया जता है तो इसकी वज़े से जो मैं wheat खा रहा हूँ या rice खा रहा हूँ इनमें बहुत सारा chemical मिलेगा अब इस chemical को मैं अपनी body के अंदर जब store कर रहा हूँ that is accumulation उसके लावा हवा में मिलने वाला pollutant तो वो अलग से ही work कर रहा है ठीके जी अब माल लिज़े कल को मैं मर जाता हूँ और मुझे कोई और organism खा लिता है अब माल लिज़े कल को मैं एक सफारी में जाता हूँ वहाँ पे मुझे loin खा लिता है तो मेरे अंदर का जितना भी chemical है उसकी body में transfer हो जाएगा तो यहाँ पे इस चीज को आप देखिए कि उसकी body में जाके यह chemical क्या होगा magnify हो जाएगा because वो ऐसे और भी बहुत से organisms को खाएगा जिनके अंदर chemical मिलते होंगे तो इस तरहां के process में जब आपके एक ही traffic level पे chemical move कर रहा है that is accumulation एक level से दूसरे level पे आपका जब chemical jump करता है that is magnification तो horizontal moment आपकी chemical की क्या कहलाएगी accumulation और vertical moment क्या कहलाएगी magnification इसको आप याद रखना आईए अब बात करता है biochemical cycle की अब यहाँ पे आप इस नाम को समझने की कोशिश कीजिए पहला है bio दूसरा है geo और तीसरा है chemical मतलब living beings में भी ये move करेगा earth में से भी ये move करेगा और ये chemical है और इसकी cycle को क्या कह देंगे हम biogeochemical cycle अब यहाँ पे आपको नाम से तो समझ में आ रहा होगा कि cycle है तो जो भी आपका material होगा वो move करेगा एक cyclic form में अब वो आपके biological part यानि living beings से भी होके गुजरेगा earth से भी होके निकलेगा और chemical form में move करेगा अब यहाँ पे ये दो तरीके से हो सकता है movement पहला gaseous cycle की form में जहाँ पर major reservoir इसका कहाँ पर देखा जाएगा gas में जैसे water cycle हो गया nitrogen cycle हो गया carbon cycle हो गया उसके बाद दूसरा है आपका sedimentary cycle जहाँ पर ये rock system से यानि earth के crust से form करेगा मतला major जो आपका reservoir मिलेगा वो earth crust होगा आईए अब एक एक करके हम सभी cycle को देख लिते हैं बट ये मैं आपको बहुत तीजी से कराऊँगा क्योंकि इसमें explain करने जैसा बहुत ज़्यादा कुछ नहीं होता अब पहला आपका water cycle अब water cycle को explain करने के लिए मैं आपको एक छोटा सा diagram समझाता हूँ देखें ये आपके ocean है या water bodies कह लिए यहाँ से पानी आपका evaporate होगा evaporate होगा तो condense होगा condense होगा तो cloud form होगे cloud होगे तो आपकी rainfall आएगी यानि की precipitation होगा तो जब भी आपका water is cyclic form में move करता है that is known as water cycle अब अगर आपको छोटा सा diagram आता है तो आपका funda बिलकुल clear है आईए इसके बाद बात कर लेते है carbon cycle की लेकि ज़्यादा तर आपकी carbon cycle है इसका source रहता है आपका ocean जितनी भी आपकी carbon है वो कहाँ पर dissolve होती है ocean में dissolve होती है सिरफ और सिरफ दुनिया की जितनी भी carbon dioxide है या carbon है उसका 1% आपको कहाँ पर मिलता है atmosphere में वैसे तो मैं 1% से भी कम कहूँँगा बट आप roughly लगाना चाहते हैं एक परसंट आपको कहाँ पर मिलता है atmosphere में क्योंकि atmosphere में तो आपकी दो ही major gases है nitrogen, oxygen तो इस वज़े से मैं आपको यह कहूँगा कि यह less than 1% है क्योंकि 99.1% तो आपकी क्या है nitrogen and oxygen तो इस चीज को याद रखना अब इसके इलावा यह जो आपकी carbon है यह दो तरह की cycle में आपको देखने को मिलती है एक होती है short cycle अब यह जो आपकी short lived carbon cycle है इसको मैं आपको एक diagram के साथ explain कर रहा हूँ although मेरी drying बहुत pathetic है but समझने की कोशिश करना तेकि माल लेजे यह आप है अब आप carbon dioxide release करते हैं अब यह carbon dioxide एक tree utilize करता है through photosynthesis अब यहां से यह अपना food बनाता है that is C6H12O6 अब इस food को आप खाते हैं अब चाहे वो ग्यू हो चाहे कुछ हो चाहे फल फ्रूट हो आप ही खाएंगे अब इस carbohydrate को आप वापस respiration के थूँ carbon dioxide में convert कर देंगे तो यहां पे यह जो इसने oxygen release की थी इसको use करके आप इस carbohydrate को burn करते हैं या breakdown करते हैं और इससे produce होती है आपकी carbon तो यह आपकी short lived carbon cycle है बट कई बार ऐसा होता है कि यह plant काफी लंबे समय के लिए अपने अंदर carbon dioxide को दबा के रख लिते हैं से carbon dioxide produced हुआ एनिमल और plants की respiration से जो भी आपका carbon dioxide पर्डियूस हुआ वो atmosphere में जाता है अब इसे photosynthesis के थूँ यह plant क्या करते हैं यूज कर लेते हैं अब यह तो है नहीं कि आप plant के सभी पार्ट को खाते हैं तो कई बार यह जो आपका organic carbon होता है यह plant मरने के साथ ही धर्टी के अंदर दफन हो जाता है अब यह लाखो करोडो सौल तक दबा रहता है तो यहां से आपके fossil fuel जनरेट होते हैं अब इन fossil fuel को ही use करके आगे हम produce करते हैं energy और इसे फिर से एक बार आपकी carbon dioxide release होती है तो यहां पे यह जो fossil fuel की formation है यह तो million and trillions of year के process है न तो इस वज़े से आपको याद रखना है कि जब लंबे समय के लिए आपकी carbon dioxide environment से remove हो जाती है that is long carbon cycle और इसमें आपके fossil fuel की production होती है तो यहां पर carbon cycle में आपको जानना इतना ही important था अभी हाल फिलहाल में आपने यह देखा है कि human interference के कारण जैसे deforestation और fossil fuel की burning के कारण आपकी carbon dioxide का release बहुत ज़्यादा increase हो चुका है और इसी की वज़े से हम climate change और global warming जैसी problem से आज की date में जूँज रहे है साथ की साथ आपको मैं दो अलग-अलग type के carbon के बारे में बता देता हूँ एक है blue carbon एक है black carbon देखिए जो आपको ocean में मिलता है that is blue carbon जो आपको incompletely burnt fossil fuel के suits मिलते हैं मतलब आप देखते हैं कई बारे धुए के साथ काली पतंगे निकल रही होती है that is what we call black carbon इस suit को ही हम क्या कहते है black carbon और इनका size बहुत छोटा होता है और ये कई बार आपके particulate matter 2.5 भी form करती है अब ये जो आपका black carbon है इसकी जो life है ये बहुत छोटी होती है मतलब 2-3 दिन हद से हद आपको एक हफते तक atmosphere में दिखेगी या हो सकते कि उससे भी कम समय ये atmosphere में रहे जैसे माल लेजे हाल फिलाल में बारिश हुई है तो जितना भी आपका dust होगा जितना भी black carbon होगा वो कहीं न कहीं आपका बारिश के साथ नीचे settle down हो जाएगा अर्थ पे तो इन चीजों को आपको याद रखना है that is all about carbon cycle अब यहाँ पे एक question है जिसे आपने comment box में mention करना है what is brown carbon अगर आपने इसके बारे में सुना है तो आप comment box में जरूर से mention करें आईए अब बात करते है nitrogen cycle के बारे में तिकि जो nitrogen है बहुत important component है आपके सभी amino acid का protein formation का hormones का और chlorophyll का भी अब इससे आपके बहुत सारे vitamins भी बनते हैं तो इस वज़े से nitrogen cycle आपकी बहुत important हो जती है अब अगर plants को या animals को nitrogen की कमी रहे तो कहीं न कहीं उनकी growth के उपर या उनकी evolution के उपर फरक पड़ सकता है अब इस वज़े से nitrogen काफी important हो जता है आईए एक बार देख लेते हैं कि nitrogen cycle work कैसे करती है देखिए सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि end to fixing क्या होती है nitrogen fixing क्या होती है यहाँ पे आपकी nitrogen को हम ammonia या ammonium ions में convert करते हैं अब यहाँ पे दो तीन तरह के आपके steps है जिन्हें आपको याद रखना है पहला है nitrification जहाँ पे हम ammonia या ammonium ions को bacteria के थुरू nitrite में change करते हैं अब जो bacteria इस चीज को perform करते हैं इस task को perform करते हैं इनका नाम है nitrogen sonomas और nitrogen cocus इसके इलाबा एक process है आपका ammonification का अब यहाँ पे जो आपका dead matter है या animal waste है जैसे में urea और uric acid मिलता है इसको हम ammonium ions में convert करते हैं और बाद में last आपकी reaction आती है denitrification जहाँ पे आपका nitrate को bacteria जैसे pseudomonas bacteria है या thiobacillus bacteria है इससे हम nitrogen में वापस convert करते हैं इसे अब एक बार देख लेते हैं कि step कैसे perform होते हैं आपके अब आएए एक बार इस diagram के थूँ समझने की कोशिश करते हैं कि यह सभी step perform कैसे होते हैं देखे यहाँ पे आप factory से निकलता हूँ दोवा देख रहे हैं इसमें सी nitrogen oxide निकलती है उसके लावा हम heber process के थूँ fertilizer को बनाते हैं अब यह जो आपके fertilizer हैं इसे हम use करते हैं plantation या आपके agriculture field में अब कई बार यह run off के थूँ आपका nitrogen, oceans या water body में भी पहुँच जाता है अब यहाँ पे आपको एक phenomena देखने को मिलता है जिसके बारे में हम कल बात करेंगे that is utrophication उसके लावा यह जो आपका nitrogen है आपको luguminous plants के आसपास भी देखने को मिलता है जैसे उनकी roots में अब यहाँ पे जो आपके nitrogen fixing bacteria है यह इस ammonium iron को convert करते हैं nitrate में अब यहाँ पे आपके nitobacter आते हैं अब यह nitrobacter क्या करते हैं इसे convert करते हैं nitrate में अब यहाँ पे आपके जो nitrate है इनको plant absorb करते हैं और यहाँ से हम इने utilize करके अपने food chain का part बनाते हैं आईए एक बार देखते हैं कि nitrogen cycle work कैसे करती है देखें आपको atmosphere में nitrogen मिलती है अब कई बार ऐसा होता है कि lightning वगएरा होती है इसकी वज़े से यह convert हो जते हैं nitrate और nitrite में अब यह तो आपके direct plant consume कर सकते हैं अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि जो nitrite और nitrate हैं यह बहुत कम quantity में generate होते हैं आपके thunderstorm से यहाँ जिसे आप lightning भी कहते हैं अब होता क्या है आमूमन हम factories वगएरा को देखते हैं factories से बहुत सारा धुवा निकलता है अब इस धुवे से भी produce होता है nitrogen oxide अब यह आपके water के साथ मिलता है क्योंकि आपके water vapor present होते है atmosphere में और यह acid rain की form में यानि HNO3 की form में nitric acid की form में अर्थ के उपर वापस आती है इसके इलावा एक process और भी है जैसे हम कहते हेबर process इसमें क्या होता है कि हम nitrogen को convert करते हैं किसमें यूरिया में अब इस यूरिया को हम use करते हैं as a what as a fertilizer अब यहाँ पर आपके plant इसे directly absorb करते हैं यहाँ से यह आपकी crop में enter करते हैं और फिर हमारे तक पहुँचती है अब यह भी process जो है यह post industrialization स्टार्ट हुआ है अब यहाँ पर एक और natural process है जिसके through हम यह देखते हैं कि nitrogen जो है इसको हम fix कर पाते हैं अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि इस process का नाम था nitrification जहाँ पर हम ammonium और ammonia ions को use करते हैं अब ammonium ions या ammonia को जब हम use करते हैं तो इसमें आपका mean role play करते हैं जो आपकी soil में मिलने वाले nitrosomonas bacteria या आपके nitrococus bacteria अब यह क्या करते हैं यह इसको nitrite में convert करते हैं अब जैसे यह nitrite में इसे convert करते हैं तो यहाँ पर आपके nitro vector काम करते हैं अब यह इस चीज को nitrate में convert करते हैं अब यहाँ पर इन nitrate को आपके plant use करते हैं और इससे उनकी growth होती है तो यह कुछ चीजे हैं जो आपको याद रखनी है की वैसे तो आपकी यह जो sulfur है यह सिरफ और सिरफ crust में move करते है बहुत कम ऐसे chances होते है जब आपकी sulfur atmosphere में enter करती है अब mainly जब यह enter करती है तो आपके industries इसके कारण है और आपके volcanic eruption इसका कारण है क्योंकि इसके दो atmospheric source है एक है आपका sulfur oxide और दूसरा है आपका hydrogen sulfide जिसके थूँ यह आपके atmosphere में deposit होती है अब यहाँ पर यह dry deposit की form में भी settle down हो सकती है या acid rain की form में भी यानि H2SO4 की form में भी यह deposit हो सकती है अब यहाँ पर आपको याद रख रहे हैं कि होता क्या है कि अगर यह dry form में भी deposit होगी तो आसपास कोई water body होगी तो वो उसके अंदर intrude करेगी और वहाँ पर भी जाके ultimately यह ocean के ऊपर या ocean floor के ऊपर sediment form में कहां हो जेगी settle हो जेगी अब यह जो आपका ocean floor है over a period of time कभी ना कभी तो यह rise करेगा या destruct होने के बाद volcanic eruption फिर से होगी देखे इसमें मैं आपको एक चीज बता देता हूँ आपने शायद सुना होगा fold mountains के बारे में या आपने हिमाल्या की formation देखी होगी अब जो आपका crust वाला area था यह आपका मान लिजे तैथिस sea वाला part था तो यह जो यह rise करके इस हिमाल्या के अंदर मिल सकता है न हमें तो ऐसा और जगा भी होता होगा यहाँ पर in general अगर हम बात करें तो यह sulfur cycle में बहुत time लगता है because पहली बात तो यह deposit ultimately sediment की form में कहां पर होगी oceans में होगी और अगर यह ocean में deposit होगी तो यहाँ पर एक चीज़ याद रखना over a period of time यह जो आपका ocean floor है यह uplift होगा और जैसी यह uplift होगा तो यहाँ से आपके mountains या continent का जो भी floor बनेगा वहाँ पर यह sediments आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पर एक बार फिर से इनकी weathering होगी फिर इससे soil बनेगी और इससे फिर plant intake करेंगे तो कुछ इस तरह से आपके यह सभी part move करते हैं उसके इलावा आपको कई बार यह fossil fuels में भी मिल सकते हैं और उसके इलावा आपको कई बार उसके इलावा कई ores में भी आपको sulfur मिलती है आपने 9-10 में सुना होगा sulfide ores के बारे में तो वहाँ पर भी तो present है आपका sulfur ही न तो ultimately आपको इसके जो sources मिलते हैं वो crusts में ही मिलते हैं चाहे आपको organic form में मिले जैसे coal और oil में, peat में इन सब में या inorganic form में मिले जहाँ पर आप sulfur rocks की बात करते हैं sulfides, sulfate इन सभी की बात करते हैं तो इन चीज़ों को याद रखना और यह important इसले है क्योंकि इन से protein form होते हैं और उसके लावा यह microbial transformation में भी help करते हैं आईए अब बात करते हैं phosphorus cycle की अब यहाँ पे भी आपको majorly एक किस form में देखेगा कि crust में देखेगा यह अब यह आपके biological membranes होगे, nucleic acids होगे या आपके cellular energy transfer system है, इन सब में मदद करता है आपकी जो bone है, skeleton है, जो आपके teeth है या आपके जो organism's के shells हैं, इन सब की formation में भी यह help करता है अब generally यहाँ पे आपको phosphorus rocks में देखने को मिलता है अब rocks की weathering होती है, और यह ultimately move करके water bodies के साथ कहाँ पे पहुंचेगा, आपके oceans में तो ocean floor में मिलेगा, अब geologically जब आपका area uplift होगा इस ocean का तो again, यह आपको पहाड़ों में मिलेगा, जैसे आपको हिमाल्याज में इसके sources मिलने की probability है उसके लावा, यहाँ पे एक चीज़ आपको यह याद रखने हैं कि phosphorus को कई बार आपके plants भी absorb करते हैं, इसके बाद यह आपके animals खाते हैं ultimately आपके animals मरते हैं, और जब यह decompose होते हैं, यह phosphorus वापिस अर्थ में पहुंच जाता है तो इसका किसी भी तरह से आपके atmosphere से लेना देना नहीं है यानि इसके ज़्यादातर sources आपको कहाँ पर मिलेंगे, crust में मिलेंगे इस तरह का UPSC ने आपसे question भी पूछा हुआ है तो आप याद रखना कि जो आपके sedimentary cycles हैं, वो सिर्फ और सिर्फ अर्थ crust में देखने को मिलते हैं सबसे पहले यह समझते हैं कि aquatic ecosystem होता क्या है देखे जहां पर आप पानी में habitat देखते हैं किसी जानवर का, that is aquatic ecosystem और अब यहां पर हम बात करेंगे कि पानी के अंदर किस तरह से जानवर रहते हैं और किस तरह से वो एक दूसरे के साथ interact करते हैं मालने जी यहां पर आपको यह plankton दिख रहा है यहां पर यह बेक्टीरिया, यहां पर यह फ्रॉग, और यहां पर यह फिश अब दिखे पानी में यह फ्रॉग कुछ टाइम के लिए रहता है, अब यह जो plankton है यह सदा के लिए रहता है, मतलब यह पानी में ही मिलता है अब इस plankton को interact करने के लिए यहां पर है आपकी fish और frog तो aquatic ecosystem में हम इन सभी के बारे में जानेंगे जो भी आपकी aquatic ecosystem के उपर dependent है या उनके साथ interact कर रहे है अब salt content के basis पे हमने ecosystem को यानि aquatic ecosystem को तीन हिस्सों में divide कर रखा है पहला है आपका fresh water, दूसरा है आपका marine और तीसरा है आपका brackish अब यहां पर आपको याद रखना है कि यह जो PPT दे रखा है यह salt content बता रहा है कि कितना salt present है पारट पर thousand में जैसे अगर आपका salt content 5 PPT से कम है then it is a fresh ecosystem यहां पर आपका जो पानी है पीने लायक है अब अगर 5 से 35 के बेच में है तो इसे कहते हैं brackish water मतलब यह ocean जैसा नहीं है बट नमकीन है यह पानी उसके इलावा अगर 35 PPT से उपर चला गया तो उस समय हम कह देते हैं marine ecosystem जो आपको oceans और में देखने को मिलता है और जैसे fresh coming example दे देता हूँ आपको lake, pond, springs, rivers और उसके इलावा जो आपको ताल्स वगयरा मिलते हैं जो आपके तलाव वगयरा तो वो भी सभी इसी में आते हैं उसके इलावा यहां पर brackish की बात करें तो इस्ट्रीज, mangroves यह दोनों ही आपके किसके example होगे brackish water के मनीन ecosystem की बात करें तो यहां पर seas और oceans आ गए अगर देखिए यह तो पता लग गया हमें कि aquatic ecosystem इन तीन हिस्सों में divided है बट आईए एक बात जाननेते कि यहां पर aquatic organisms किस तरह के मिलते हैं हमें सबसे पहले हैं new storm अग इसमें क्या खासियत है देखिए यह आपका attach नहीं है aquatic ecosystem में जैसे जमीन बगारा के साथ या किसी plant के stem के साथ जुड़ा हुआ नहीं है यह आपका कहीं न कहीं interface पे live करता है जैसे माल लीजिए यह आपकी water body है और यहां पे आपका इस area में आके इंट्रेक्ट करता है aquatic ecosystem के उपर लब यह water surface है इसके आसपास ही रहे गई है जैसे आपके जितने भी floating plants होगे या आपने कई बारी कुछ birds देखें जो इंट्रेक्ट करते है इसके air और water interface पे तो वो सभी आपके इसमें आ जाते हैं इसके इलावा दूसरा है आपका periphyton अब यहां पे यह attached है stem के साथ कहीं न कहीं यह पानी के नीचे रहते हैं जैसे आपके sicily algae उसके बाद आते हैं आपके planktons इन में locomotive power है मतलब यह hildle सकते हैं तो अभी तक हम जिनके बारे में बात करते हैं यहां पर जैसे periphyton तो यह ज़्यादा hildle नहीं सकता था क्योंकि यह attached था न अब यहां पे इसके अंदर movement हो सकती है यह भी पानी के अंदर ही रहता है जैसे आपके crustacean और algae उसके बाद nektons आते हैं आपके जो swimmers हैं मतलब चल फिर सकते हैं जैसे आपके fishes वगएरा जितनी होगी जितने आपके like octopus वगएरा यह सभी इसमें आते हैं यह भी पानी के नीचे रहते हैं बट as compared to plankton ज्यादा hildle सकते हैं और ज्यादा powerful भी हैं इसके बाद last आते हैं आपके benthos अब यह क्या है यह आपके बिलकुल ocean floor के bottom पे रहते हैं जनरली यहाँ पर जो आपको organisms मिलेंगे या तो वो dead and decay को खाएंगे या ऐसे होंगे जो काइमोट्रॉप्स होंगे काइमोट्रॉप्स मतलब जो chemical energy से अपना खाना बनाते हैं तो इस चीज को यहाँ पर याद रखना आईए अब बात कर लेते ह zooplankton's phytoplankton's के बारे में तेके यह जो आपके phytoplankton's है यह एक तरह की micro algae है अब यह क्या करते हैं जैसे आपके plants होते हैं terrestrial पार्ट में वैसे ही आपके phytoplankton's है aquatic पार्ट में यह photosynthesis perform करते हैं और इनके अंदर हमें chlorophyll मिलती है अब chlorophyll मिलने के कारण यहाँ पर सबसे important बा जाते हैं अब जैसे यह primary producer बने तो आगे वाली species जो है मतलब आगे जितनी भी आपकी species है वो इनके उपर dependent होगी अब सबसे पहली species जो इनके उपर dependent है that is zooplankton's अभी zooplankton's क्या बिमारी है यह क्या बला है तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ यह कुछ ऐसे organisms हैं जो आपक हमेशा आपको phytoplankton's के आसपास ही दिखेंगे अब यह जो आपके zooplankton's है इनको समझाने के लिए मैं आपको यहाँ की food chain बना के दिखाता हूँ एक बार देखें यह आपका phytoplankton's है यहाँ पर आपके zooplankton's है और इसके बाद आपके small fish आ जती है कहने का मतलब यह है कि ज दोनो phytoplankton's और zooplankton's important role play करते हैं आपके bio diversity को maintain करने में aquatic ecosystem में अब यह जो आपके zooplankton's है दो टाइप के होते हैं एक होते हैं holoplankton's और दूसरे हैं meroplankton's अब यहाँ पर फरक क्या है दिखिए जो आपके holoplankton's है न यह सारी उमर plankton बनके रहते हैं मतलब इनमें lokomotive power तो ह होती है बट यह कहीं न कहीं algae और crustation जैसे रहते हैं अब बात किजाए meroplankton's की तो आपको यहाँ पर यहाँ रखने है कि कुछ तो इनमें सी benthos जैसे हैं जो आपके बिल्कुल bottom पर मिलेंगे कुछ necton's जैसे हैं जो कि आपके locomotive power के साथ साथ इनमें थोड़ा बहुत आप यह देख सकते हैं कि बड़े-बड़े mammals भी देखने को मिल सकते हैं और कुछ आपके plankton's की assembly को join करते हैं अब यहाँ पर plankton होने का मतलब यह है कि इनके अंदर locomotive power तो है बट यह algae की तरह हो सकते हैं तो यहाँ पर थोड़ी variety देखने को मिल सकते हमें marrow plankton's में अब इसके इला system dependent है sunlight के उपर अब ऐसा कहने के पीछे कारण क्या है देखे आपको मैंने अभी बताया कि यह जो phytoplankton's है यह light को utilize करते हैं अब light को utilize करेंगे और sunlight ना हो तो कैसे काम चलेगा तो इनको भी photosynthesis perform करने के लिए क्या चाहिए होती है sunlight अब यह जो आपकी sunlight है ज्यादा deep तक तो penetrate नहीं करती है approximately जो आपका 200 मीटर की उपर की layer है initial जो आपकी top layer है water की सिरफ वहां तक ही penetrate कर सकती है मतलब एक shallow depth तक ही आपकी sunlight penetrate कर सकती है और यहाँ पर ही आपको सबसे ज़्यादा बायो डावर्स्टी देखने को मिलेगी अब यहाँ पर हम इन्हें कुछ हिस्सों में divide कर देते हैं जिसे यह आपका जमीन के आसपास वाला हिस्सा दिख रहा है यह वाला part अब यह आपका आउज़ता है littoral zone whereas open ocean में या कहीं भी आपको open water में जहाँ पर आपको sunlight की penetration देखने को मिल रही है जिसे यह area इसे कहते हैं फोर्टिक जोन अब यहाँ पर ही आपको mostly life possible मिलती है aquatic ecosystem में इसके लावा नीचे जहाँ पर आपकी light नहीं पहुँच पाती इसे कह देते हैं a fortic zone मतलब यहाँ पर वो आपकी चीज़े दिखेंगी जैसे crustacean वगएरा और खासकर यह bottom पर ही दिखेंगी अब यह कैसे अपनी life survive करते हैं जो आपको नीचे मिलते a fortic zone में तो मान लेजे कोई fish मरी है या आप यह कह लेजे कोई whale मचली मरगी अब यह जो whale मचली मरी है तो यह कहीं न कहीं ocean floor पर जाके settle down होगी तो यह जो आपके crustaceans वगएरा है या आपको जो lower part में organisms मिलते हैं वो इनी dead bodies के उपर अपना गुजर बसर करते हैं तो यहाँ पर मैंने कुछ detail लिखी है आपको photic zone के बारे में आपको याद रखने कि यह top layer है surface के बहुत करीब है और यहाँ पर आपकी sunlight आ सकती है तो इसलिए इसे कई बार sunlight layer भी बोला जाता है इसके लावा यहाँ पर आपको याद रखने कि photosynthesis सिरफ यहीं पर ही होती है और साथ के साथ यह भी याद रखने कि 90% आपकी जितनी भी life है ocean की वो आपको सिरफ और सिरफ photic zone में ही मिलती है और यह approximately कितना area है 200 meter के आसपास अब इसमें आप सबीट तरह के organisms को include करते हैं जैसे die items, cynobacteria, cocolithophordias उसके लावा और भी बहुत से organisms हैं थोड़े बहुत मैंने आपको नाम यहाँ पर mention किये हैं जिसे आप देख सकते हैं जैसे यह आपका area यह intertidal zone है यह boundary बनाता है आपके low tide और high tide के बीच में फिर यह आपकी continental shelf वाला area आगया यहाँ पर ही जादा तर आपको littoral zone मिलता है अब यहाँ पर यह part दिख रहा है आपको यह है आपका continental slope आपने geography में बढ़ा होगा अब जो आपका photic zone है इसके बाद एकदम से अंधिरा नहीं होता मतलब एक जगा पे आपको थोड़ी बहुत twilight condition मिलती है 200 से लेके 1000 के बीच में उसके बाद जो भी इसके नीचे area आ गया वहाँ पर मतलब approximately 4000 मेटर के नीचे और till the depth यहाँ पे आपको किसी तरह की कोई light नहीं मिलेगी तो कई बार इस area को हम बीच में जो पढ़ता है इसे dysphotic zone भी बोल देते हैं अब यहाँ पे आपको याद रखना है कि twilight जैसी condition देखने को मिलती है हमें अब एफ़टिक के बारे में भी थोड़ा बहुत जान लेते हैं अब यहाँ पे आपको light तो बिल्कुल ही नहीं मिलती अब यह जो आपको organisms यहाँ पे मिलेंगे यह वो photosynthesis नहीं करेंगे sunlight नहीं है तो यहाँ पर photosynthesis होई नहीं सकता अब यहाँ पे आपको किसी भी तरह का plant नहीं मिलेगा जो भी organisms मिलेंगे उनका food कहाँ से आएगा dead organisms से आईए अब बात करते हैं कि कैसे temperature के उपर या oxygen के उपर depend करती है आपकी aquatic life अब देखिए आपने आमोमन coldring तो पी होगी अब जो आपकी गरम coldring होती है तो उसमें ऐसा क्या होता है कि आपको उसका taste अच्छा नहीं लगता अब इसके पीछे कारण यह है कि जो आपकी carbon dioxide है जो आपको उस coldring में मिलती है वो उस solution से या आप कह सकते coldring से अलग हो जाती है because जैसे ही आपके liquid का temperature rise करता है तो यह जो आपका gaseous part है वो उससे अलग हो जाता है तो same हमें aquatic ecosystem में भी देखने को मिलता है कि जैसे ही आपके water का temperature increase होगा तो वहाँ पर oxygen की supply कम हो जाएगी या oxygen की dissolability कम हो जाएगी अब अगर ऐसा होता है तो यहाँ पर आपके aquatic ecosystem के उपर बहुत सा negative impact पढ़ सकता है क्योंकि oxygen अगर कम होगी तो जितने भी आपके aquatic ecosystem के animals हैं वो कहीं न कहीं suffocate होके मर सकते हैं अब तभी तो हम global warming को एक major challenge मानके चल रहे हैं क्योंकि अगर आपका global temperature rise करेगा तो कहीं न कहीं oxygen supply जो आपको aquatic ecosystem में मिलती है वो decline करेगी अब अगर वो decline करेगी तो यहाँ पर बहुत से आपके organisms की death हो सकती है तो आपको याद रखना है कि अगर temperature increase होगा तो oxygen decrease होगी अगर temperature decrease होगा तो oxygen आपकी automatically increase हो जाएगी अब इसका direct impact है आपके aquatic ecosystem पे क्योंकि oxygen जितनी अच्छी होगी या बहतर होगी उतने ही easily आपके organisms एक aquatic system में रह सकते हैं आईए अब बात करते हैं tropidity की अब ये आपकी impact करती है growth of algae को अब ऐसे कैसे तीकिए पहली चीज़ तो जितना आपका water turbulent होगा वहाँ पर photosynthesis परफॉर्म करना उतना मुश्किल हो जाएगा अब जितना photosynthesis वहाँ पर कम होगा उतना ही food कम मिलेगा अब अगर food कम मिलेगा तो आपको वहाँ पर animals या bio diversity automatically कम मिलेगी तो इस चीज़ को ध्यान रखना दूसरा अब जितने भी आपके suspended particle होंगे यहाँ पर मालेजे यह आपका पानी है ज्यादा गंदा है तो आपने यहाँ पर geography का एक concept apply करना है जहाँ पर आपको बताया जाता है albedo effect अब अगर एक पानी transparent की जगा थोड़ा dirty है तो क्या वो heat ज्यादा absorb करेगा अब अगर वो heat ज्यादा absorb करेगा तो यहाँ पर आप देखेंगे कि temperature automatically increase हो जाएगा तो यहाँ पर धोरी मार है पहला तो turbidity के कारण आपकी photosynthesis धंक से perform नहीं हो पारे क्योंकि उतनी sunlight नहीं मिल पारे और दूसरा यहाँ पर problem यह रहती है कि जो suspended particle है वो heat absorb करेंगे और heat absorb करने की वज़े से temperature rise हो जाएगा water का इसकी वज़े से oxygen supply further deplete कर जाएगी एक तो photosynthesis से भी आपकी food के साथ oxygen बनती है और दूसरी आपकी oxygen वैसे ही कम हो गई क्योंकि temperature rise हो गया तो दोरी मार पढ़ जाएगी यहाँ पर oxygen की कि मतलब oxygen बहुत जादा कम होने लग जाएगी इस ecosystem में और यहाँ पर फिर bio diversity को maintain करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा आईए अब बात करते है transparency की अब देखे अगर transparency नहीं होगी तो आप किस तरह के changes देखते हैं एक aquatic ecosystem में अगर transparency नहीं होगी दूसरी चीज है अगर photosynthesis नहीं होगी तो oxygen नहीं होगी oxygen supply अगर आपकी कम हो गई तो यहाँ पर आप देखेंगे कि aquatic ecosystem धीरे धीरे एक dead zone में convert हो जाएगा तो यहाँ पर यह दोनों चीजों को आपको याद रखना है आईए अब बात कर लेते हैं fresh water ecosystem के बारे में दीखें यहाँ पर हम देखते हैं कि किस तरह से fresh water में आपके various organism एक दूसरी के साथ interact कर रहे हैं तो यहाँ पर हम emphasize करते हैं study पर जहाँ पर हम जान सकें कि किस तरह से आपके organisms आपस में interact कर रहे हैं साथ की साथ ये fresh water ecosystem या environment के साथ किस तरह से interact कर रहे हैं अब यहाँ पे एक नाम या एक term दी गई है Liminology अब यह क्या है यह आपका study का वो aspect है जो देखता है कि fresh water में किस तरह से physical, chemical, geological और biological changes आते हैं और किस तरह से आपके various organisms इसके उपर dependent है although यह जो आपका fresh water ecosystem है या habitat है यह बहुत छोटा है आप सभी को पता होगा कि 99% जो आपका पानी है वो ocean में मिलता है या आप यह कह सकते कि 97% to be eject ठीक है या आप यह मान के चले कि more than 95% आपका क्या है ocean water है अब यह जो आपका 5% बचता है तो यहाँ पर ही तो आपको fresh water मिलेगा अब इस में से भी maximum आपका underground होगा तो वहाँ पर भी इतनी जादा आपको live देखने को नहीं मिलेगी तो जो आपका बचा कुछा छोटा सा हिस्सा है that is all about fresh water habitat अब यहाँ पर आपको दो तरह के habitat मिलते है एक तो उतर standing water जिसे हम lentic बोलते है और एक उतर running water जिसे हम lotic बोलते है जिसे जिसमें river आ गई आपके springs आगे, tides आगे sorry tides तो नहीं आएंगे यहाँ पर streams आगे अब जो आपके standing यह जिसे lake हो गया, pound हो गया, box हो गया तो सबी इसमें आ जाएंगे अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि जितने भी आपके organisms in fresh water ecosystem में रहते हैं यह ज़्यादा variation नहीं सहन कर सकते हैं temperature का अगर temperature थोड़ा सा भी ज़्यादा हुआ तो कहीं न कहीं यह मर जाएंगे और थोड़ा सा भी ज़्यादा कम हो गया तो यह फिर भी मर जाएंगे यानि मैंने आपको एक term बताय थी starting में, stanothermal तो यह stanothermal animals हैं जो बहुती narrow width of temperature के अंदर survive कर सकते हैं अब यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़े मिलती हैं जैसे algae, bacteria, fungus flora, fauna आपको हर चीज मिल सकती हैं यहाँ पर तो इस चीज के बारे में आप याद रखना हैं कि lake ecosystem आपके एक छोटी सी water body है जहाँ पर आपको depth इतनी जादा नहीं मिलती हो सकते हैं थोड़ी बहुत जादा मिलें बट ocean जितनी depth नहीं मिलेगी हमें और यहाँ पर यह सभी type के आपके organisms रह सकते हैं अब यह जो आपकी lake है यह अलग-अलग type की हो सकती है जैसे आपकी natural lake हो सकती है artificial lake हो सकती है oxbow lake हो सकती है अब oxbow lake के बारे में तो आपने सुना होगा कि जैसे river ऐसे मेंडरिंग करते हो चल रही थी river ने अपना path change कर लिया तो यह पीछे जो रहेगी यह oxbow lake होती है इसके लावा crater lake अब यहाँ पे आपने starter cone कोन के बारे में सुना होगा अब यह generally आपके explode करते है अब explode क्यों करते है जो इनके vent होती है वो block हो जाती है अब नीचे से gashes pressure बनता है और इसकी वज़े से यह आपके bum की तरह explode करती है और जब भी explode करती है तो उपर वाला हिस्सा इसका उड़ जाता है अब यह कुछ इस shape का बन जाता है थोड़े time बात अब यहाँ पे जब भी बारिश होगी या स्नू पड़ेगी तो पानी ही कठा हो जागा क्योंकि एक तरह का depression create हो रखा था तो इस तरह की lake को हम crater lake बोल देते हैं अब अगर बात करें lakes की on the basis of salt content तो आपको याद रखने हैं कि तीन तरह की lake हो सकती है fresh water, brackish water और saline water आपकी lake दो तरह की हो सकती है एक होती है oligotrophy और दूसरी होती है eutrophy अब यहाँ पे इन दोनों में फरक क्या है दिखिए यह जो oligotrophic होती है इसमें आपको nutrients थोड़े कम देखने को मिलते है whereas eutrophic आपने eutrophication के बारे में तो सुना होगा जहाँ पर nutrient का content increase हो जता है तो यहाँ पर भी आपको nutrient का content जादा मिलता है अब बात कीज़े यहाँ पे plant की production की तो low रहती है आपकी जहाँ पर nutrient कम रहेंगे क्योंकि nutrient इतने नहीं मिलेंगे तो plant grow कैसे होंगे अब यहाँ पर आपके दूसरी cases में यानि eutrophic case में आपके plant बिलकुल ही नहीं मिलते अब क्यों ऐसा क्योंकि यहाँ पर आपकी eutrophication के कारण plants को eliminate कर चुके हैं अब यहाँ पर second चीज की बात करें तो animal production की तो पहले case में यानि oligotrophic के case में ये कम देखनी को मिलती है बट eutrophication के case में ये बिलकुल ही नहीं मिलती उसके लावा aquatic plant में आपको nutrients कितने मिलते हैं तो यहाँ पर low मिलते हैं बट यहाँ पर कुछ जादा मिल सकते हैं अब दोनों में major जो difference आपको देखनी को मिलता है that is आपके oxygen का देखिए oligotrophic में आपको oxygen मिलती है बट eutrophic में आपको oxygen नहीं मिलती और इसी वज़े से यहाँ पर आपको plant नहीं मिलते हैं और नहीं मिलते हैं आपको animals उसके लावा यहाँ पर आपने green guy देखी होगी न कई बार पानी के उपर उसकी वज़े से sunlight भी enter नहीं करती तो photosynthesis भी नहीं होती तो यहाँ पर आपको eutrophic के साथ यह problem देखनी को मिलती है although इसके बारे में हम discussion बहुत detail में करेंगे जब हम थोड़ी देर बाद eutrophication के बारे में पढ़ेंगे कि कैसे आपके एक ecosystem मरता है अब यहाँ पर आपकी depth की बात करी जाए तो oligotrophic में आपको depth बहुत ज़्यादा देखनी को मिल सकती है whereas eutrophic के cases में आपको depth ज़्यादा देखनी को नहीं मिलेगी अब quality of water के बारे में बात करें तो हमेशा याद रखना oligotrophic में आपको पानी की quality बहतरीन मिलती है और eutrophic में क्योंकि oxygen कम है तो आपको पानी की quality इतनी अच्छी नहीं मिलेगी यह toxic water है यूज करेंगे तो death तक हो सकती है person की यहाँ पे आपके जो salt content होते हैं वो कम रहते हैं और यहाँ पे आपके salt content बहुत ज़्यादा high रहते हैं और जो plants और animals की number हैं दोनों cases में ज़्यादा देखनी को मिलते हैं हमें और यहाँ पर थोड़े time बाद मर जाएंगे बट यहाँ पर long time तक survive कर सकते हैं अब माल लीजे अगर एक lake है उसमें कुछ like invasive animals आ जाते हैं या उसको हमें साफ करने की जुद पड़ते हैं तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं तो उसके लिए algae skimming कर सकते हैं हम कुछ ऐसे plants को उगा सकते हैं जो nutrients को उसमें सी निकाल ले उसके लावा हम harvest कर सकते हैं और हम microfights को यूज कर सकते हैं ताकि हम remove कर सके उसमें सी गंदगी को उसके लावा algae को remove करने के लिए हम filters लगा सकते हैं sludges को remove कर सकते हैं बाकी एक बार हम area को खाली करके जैसे flush out water करके पानी जैसे एक बार हम पानी भार निकालके उसे साफ करके फिर से उस पानी को वापस restore कर सकते हैं तो कुछ ऐसे तरीके अपना सकते हैं lake ecosystem को बचाने के लिए उसके लावा यहाँ पे आपको याद रखना है कि कुछ lake से important इंडिया की उसके बारे में आपको जानना ज़रूरी है जिसे बात की जए चिलका lake की तो आपको याद रखना है कि यह एशिया की largest backish water lake है पहले यह माना जाता था कि यह bay of bongol का part है बट अब इसे हम एक lake मानते हैं अमीनपूर lake के बारे में आपको पता होना चीए यह आपकी पहली बाव डैवरस्टी heritage site है अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि यह एक man-made lake है कहाँ पर western part of Telangana में उसके लावा largest fresh water lake जो है आपकी वो वुलार lake है जो आपको जम्मू कश्मीर में मिलती है उसके लावा largest saline water lake जो है इंडिया की डाटिस चिलका जो उडीसा में यह उडीसा है उडीसा नहीं यह डी-एच वाला है sorry यहाँ पर थोड़ी spelling mistake है इस चीज को याद रखना उसके लावा highest lake आपको altitude के हिसाब से चुलामलू लेक जो आपकी सिक्किम में है वो है उसके लावा longest lake in India आपकी वैमनार्ट लेक है artificial lake के अगर बात की जाए तो गोविंद वैला पंथ आपका सबसे largest है देहायन डैम भी बोला जाता है उसे देबर लेक जो आपकी second largest artificial lake है यह आपकी located है उदेपोर डिस्टिक में अब देखे कल हमने बात की थी कि किस तरह से succession होती है आपके terrestrial ecosystem में अब बात कर लेते हैं कि lake ecosystem में किस तरह से आपकी succession होती तो यहाँ पर आपको याद रखने है कि इसका नाम है hydrocear यहाँ पर सबसे पहले आपकी pineal species जो आती है that is phytoplankton और जो climax community है यहाँ पर that is your forest तो कहीने कहीं eventually जो आपके pineal species है phytoplankton वो way forward है आपके किस तरफ एक घने भरे jungle की तरफ और यहाँ पर भी बाकी चीज़े तो आपकी same है यह आपकी pioneer community आगी और यह आपकी climax community आगी और इसके बीच में intermediate community और जिसे हम sears भी बोलते हैं तो यह चीज़े आपको याद रखनी है बाकी यहाँ पर कुछ difference नहीं है आईए अब बात करते है eutrophication की देखिए कई बार ऐसा होता है कि आपकी जो water bodies होती है ना उनमें nutrient की quantity increase हो जती है अब यह जो आपका eutrophication है कि होता किन कारणों से यह कि जो आपके domestic waste है जिसे हम sewage भी बोलते हैं इसमें बहुत सारे nutrient होते है phosphate, nitrate जो आपके agriculture runoff से आते है तो इनकी वज़े से जो आपके aquatic life है इसके उपर बहुत deep impact पड़ता है आईए एक बार समझते है कि eutrophication के process होता कैसे लिखिए जो आपके agriculture runoff है या untreated severage waste है यह आपके aquatic ecosystem में जाता है अब यहाँ पर जाके यह nutrient की accumulation करता है मतलब आपके nutrient की value यहाँ पर एकदम से increase होने लगती है अब जैसे ही आपके nutrient की value increase होती है तो यहाँ पर algae बहुत ज़्यादा grow करने लगती है अब algae grow होने की वज़े से यहाँ पर होता है algal boom अब इसकी वज़े से यह जो आपका algae है यह आपके जैसे यह water surface है इसके पूरे surface के उपर ऐसे फैल जाएगा अब जैसे यह algae आपके पूरे surface के उपर फैल गया थिकलेर बन गई यहाँ पे तो आपकी sunlight अंदर penetrate नहीं कर पाएगी अब अगर sunlight अंदर नहीं जा पाएगी तो इसकी वज़े से आपके oxygen की dissolved quantity जो है water में वो deplete करने लगेगी क्योंकि नहीं oxygen generate नहीं होगी पुरानी जो बची हुई है सिरफ और सिरफ उससे ही काम चल रहा था अगर आप उसे consume करते जाएंगे तो उसकी वज़े से आपकी जो oxygen dissolved oxygen है water में वो कहीं नहीं decrease करेगी अब इससे आपके जो underground aquatic algae है मतलब जो सतह पे मिलते हैं आपको नीचे वाली सतह पे वो कहीं नहीं चोटे मोठे plants मरने लगेंगे अब इससे bacterial decomposition स्टार्ट हो जाएगी वहाँ पे मतलब बैक्टीरिया इन चीजों को decompose करने लग जाएंगी अब यहाँ पर आपकी जो available oxygen है उसे और ज़्यादा consume किया जाएगा अब अगर oxygen और ज़्यादा consume की जाएगी तो उस aquatic life में कहीं न कहीं oxygen इतनी बचेगी ही नहीं अब यहाँ पर इस condition को कह देते हैं अब यहाँ पर आकर आपकी dissolved oxygen बिलकुल कम हो जाती है और इसके बाद आपके सभी aquatic organisms मरने लग जाते हैं इसी तरहां से कुछ आपके जो यह aquatic ecosystem है यह degrade हो जाता है आप कह लीजे या एक dead zone में convert हो जाता है अब इसके इलावा बात की जाए तो यह eutrophication दो तिन तरहां से हो सकती है पहला है आपका natural way अब natural way में कैसे आप सभी जानते कि weathering वगएरा होती है rocks की और यहाँ पर आपको surface runoff भी देखने को मिलता है तो इसकी वजे से भी आपकी lakes में nutrient जाते हैं बट यह जो आपका eutrophication का process है यह बहुत लंबा process है मतलब यहाँ पर eutrophication जो algal boom हम बात करते हैं उसे होने में लगबग 100 से 1000 साल भी लग सकते हैं मतलब इससे जादा भी लग सकता है जो natural process है वो बहुत slow है पर problem वहाँ आती है जब artificial way में यह होने लगता है अब यहाँ पर man-made reasons बहुत ज़्यादा responsible है अब man-made क्यों देखिए यहाँ पर agriculture के अगर बारे में बात करें या आप sewage waste के बारे में बात करें तो यह humans के कारण ही तो जा रहा है न तो humans के कारण जो आपकी eutrophication हो रही है वो ज़्यादा deadly है because वहाँ पर जो rate है वो exponential है बहुत ज़्यादा increase है और जो हम 1000-2000 साल में चीज़ देख रहे थे वो वहाँ पर मातर 10 साल में भी हो सकता है तो इस वज़े से जो artificial eutrophication वो ज़्यादा problem करने वाली है और कई बार इस artificial eutrophication को हम cultural eutrophication भी कह देते हैं अब इससे impact क्या होता है इससे impact यह होता है कि toxicity कहीं न कहीं water की increase हो जाएगी इससे कहीं न कहीं आपके invasive species increase हो जाएगी water के अंदर उसके इलावा जो आपके ecosystem की biodiversity है वो biodiversity कहीं न कहीं decline करने लग जाएगी पहले यहाँ पर अलग-लग variety आपको मिलती थी in species की अब वो कम हो जाएगी उसके इलावा आपको aerosol से related problem हो जाएगी मतलब जब आपके solid enter करता है air के अंदर that is aerosol तो यहाँ पर आपको air के through यह जो toxics हैं यह move करते हुए दिखेंगे और यहाँ पर जो आपके आसपास का environment है इसके उपर negative impact पढ़ सकता है इसका अब यहाँ पर हम eutrophication को रोकने के लिए क्या कर सकते हैं देखें हमें restore करना होगा ecosystem को तो इसके लिए जो run off है और यह यह आपकी water body है इसके बीच में अगर हम एक buffer बना दें जहाँ पर जो आपके nutrient है वो dissolve हो जाए और इसके बाद यह water filter होके यहाँ पर जाने लग जाए तो कहीं ने कहीं हम इस चीज़ को decrease कर सकते हैं उसके लावा हमें sediments collect करने के लिए एक buffer बनाना चाहिए साथ की साथ हमें nitrogen की testing करनी चाहिए water के अंदर अगर जादा हो तो हमें remedial action लेने चाहिए उसके लावा जो industrial waste है उसको कहीं न कहीं treat करके हमें release करना चाहिए साथ की साथ हमें livestock की density को भी decrease करने की जूर्थ है और non point source pollution को भी कम करने की जूर्थ है अब आप में से कुछ लोग समझ रहे होंगे कि ये non point sources क्या होते सबसे पहले समझते है point sources point का मतलब क्या होता है आपको सटीक पता है location तो जहां पर आपको pollution की एक सटीक location पता है कि ये pollution travel कहां से कर रहा है उस source है directly आपके water body में जा रहा है तो that is point source अब यहां पर आपको याद रखना है कि इने regulate करना बहुत easy है अब non point sources क्या होते है देखे एक ऐसा source जो multiple area से आ रहा है और यहां पर इसे difficult है regulate करना मतलब कई बारी होता है कि आपको एक जगा से pollution आता हो नहीं दिख रहा आपको ऐसा लगते है कि multiple sources से आ रहा है जैसे मालीजे कुछ यहां से pollution आ रहा है कुछ यहां से आ रहा है यहां से आ रहा है कि आप उन्हें कहीं न कहीं control नहीं कर सकते तो इस वज़े से यहां पर आपको इन दोनों के बीच का difference जानना थोड़ा important हो जाता है अब यहां पर आपको एक और चीज समझनी होगी देखे सबसे पहले आपको समझना होगा biological oxygen demand अब यह आपकी वो oxygen है जो biological oxidation के लिए microorganisms को चाहिए कहने का मतलब यहां पर यह है कि जो भी आपका organic matter present है water के अंदर उसको कहीं न कहीं decompose करने के लिए जो हमारी oxygen की requirement है अब यह हमें यह बताता है कि कितना organic waste present है आपकी एक lake के अंदर या एक water body के अंदर अब दूसरी हमारी oxygen demand है chemical oxygen demand अब देखे ऐसा तो नहीं है कि पानी के अंदर हमें सिरफ organic matter मिलता है उसके अंदर हमें inorganic matter भी मिलेगा अब इन दोनों को ही decompose करने के लिए हमें कितना oxygen की requirement है और यहां पर हम strong oxidizing agent का use करते हैं जैसे potassium dichrominate अब यहां पर यह इस चीज़ के बारे में मैंने आपको difference बता रखे हैं तो आप इसे देख सकते हैं आईए अब चलते अगले topic पर जिसका नाम है algal bloom अब यह क्या होता है जब आपका algae एकदम से बहुत जादा population में growth कर रहा है मतलब आपको nutrient इतना मिलने लग गया है कि आपका जो water system है कुछ इस तरह का हरा हो गया है अब यहां पर आपको याद रखना है कि यह जो algal bloom है यह आपको ना केवल fresh water में देखने को मिलता है बलके marine ecosystem में भी देखने को मिलता है इंडिया में चार ऐसे hot spot है जहां पर हमें यह देखने को मिलता है पहला है North Eastern Arabian Sea उसके लावा केरल कोस्ट के आसपास, गल्फ आफ मननार के आसपास और साथ में गोपल पूरा coastal water जो है वहां पर भी हमें यह देखने को मिलता है अब यह जो आपका algal bloom है यह दो कारणों से हो सकता है पहला या तो nutrient आपके ज़्यादा हो गए हो water body के अंदर या दूसरा आपके water का temperature increase हो गया हो देखिए enrichment के बारे में तो मैं आपको अभी अभी बता के हटा हूँ और warming के बारे में भी मैंने थोड़ा बहुत तो आपको बता दिये है बट एक बार इसको भी थोड़ा detail में देख लेते हैं देखिए होता क्या है जैसे ही आपके water का temperature increase होगा तो यहाँ पर आपकी dissolved oxygen कहीं न कहीं कम होने लगेगी अब dissolved oxygen कम होने लगेगी तो आपके जो अंदर aquatic animals हैं उनकी death होने लगेगी अब अगर उनकी death होगी तो यहाँ पर biological oxygen demand increase होगी अब धीरे धीरे यहाँ पर oxygen की और कमी होने लगेगी और ज़्यादा organisms आपके मरने लगेगी अब organisms की dead body ज़्यादा हो गई और यहाँ पर आपके inorganic content भी बन चुके हैं अब इन्हें भी तो dissolve करने के लिए oxygen चाहिएगी तो इस वज़े से आपकी chemical oxygen demand भी और ज़्यादा increase हो जाती है अब यहाँ पर आपके पास इतनी sufficient oxygen बचती नहीं है और इसके बाद आपका जो ecosystem है वो बिलकुल collapse कर जता है यानि death of the aquatic ecosystem तो यहाँ पर आपको इस चीज को याद रखना है अब यहाँ पर सबसे पहले हम समझते हैं कि harmful algal bloom होता क्या है देखिए जब आपके algis जुंड में आके या कह सकते colonies बनाकर यहाँ पर रहने लग जती हैं और वो एक surface पर बहुत जल्दी grow कर रही हैं अनकंट्रोल में में वो grow कर रही हैं तो इसके बाद वो produce करते हैं टॉक्सिक्स अब यह जो टॉक्सिक्स यहाँ पर release कर रही है यह आपके algae यहाँ पर आपको याद रखना है कि यह harmful है लोगों के लिए भी मश्लियों के लिए भी जो आपके marine mammals हैं उनके लिए भी और birds के ल अब यहाँ पर हम देख लेते हैं कि क्या negative aspect है आपके algal broom के तो आपको यह याद रखना है कि oxygen level यहाँ पर आपका deplet करेगा अब क्यूंकि आपका oxygen level deplet करेगा तो आपके जो organisms हैं यहाँ पर वो मरना start हो जाएंगे suffocate होंगे अब इससे क्या होगा कि यहाँ पर neurotoxins produce होंगे मतलब कहीं न कहीं यह जो toxins हैं आपकी food chain या food web के अंदर जाने लगेंगे क्योंकि अब माल लीजिए मचली मरी हुई है अब कोई इसे पका के खा लेगा या कोई bird इसे खा लेगा तो यह toxic उसमें जाएगे तो कहीं न कहीं यह जो toxins हैं यह आपके bio magnification कर सकते हैं यहाँ पर अगर bio magnification होगी तो इससे आपकी जो food chain है वो पूरी तरह से disrupt हो सकती है उसके लावा कई बार यह जो toxins होते हैं यह airborne हो जाते हैं जिससे जो भी लोग इनके आस पास सांस लेंगे उनको problem हो सकती है तो यह चीज़े आपको याद रखनी है अब जानते हैं कि dead zone क्या होता है अब नाम से यह आपको पता लग रहा होगा कि ऐसा zone जो मरा हुआ है अब यह मरा हुआ क्यों है सबसे पहले तो हमें यह जानना होगा कि जहां पर आपकी aquatic life survive नहीं कर सकती क्योंकि oxygen का level बहुत ज्यादा कम हो चुका है और newton का level आपका बहुत ज्यादा increase हो चुका है तो generally उस area को हम कहा देते हैं dead zone जहां पर आपको harmful algal bloom देखने को मिलता है उसके लावा Baltic Sea के आसपास की coastline है वहां पर यह चीज़ देखने को मिलती है जपान, Korean Peninsula इन सभी area में आपको यह चीज़े देखने को मिलती है उसके लावा Gulf of Mexico और Baltic Sea area जो है वहां पर आपको खासकर यह जो Gulf of Mexico यह वाला area है वहां पर आपको seasonal hypoxic zone देखने को मिलता है later half of the summer में मतलब एक temporary condition जहां पर dead zone create होता है I hope यहां तक आपको सभी चीज़े clear हो आईए अब बात करते कि wetlands क्या होते है देखे रामसर convention के under wetland की definition यह दे रखे कि कोई एक ऐसा area जहां पर आपको पानी खड़ा मिले चाहे वो मार्शी area हो ठीके जी यह pitland हो यह water जहां पर आपका log हो रखाओ अब यह जो आपकी water वाली condition है मतलब जो water log हो रखाओ यह आपका natural भी हो सकते है ठीके जी और artificial भी हो सकते है अब ऐसा भी हो सकते है कि water permanent हो या temporary हो ऐसा भी हो सकते है कि यह water static हो या flowing हो ऐसा भी हो सकते है कि यह water fresh हो, barkish हो या salty हो कोई फरक नहीं पड़ता कहने का मतलब यह है कि अगर किसी area में आपको पानी खड़ावा मिल रहा है चाहे वो permanent हो या temporary हो या वहाँ पर पानी flow कर रहा हो या खड़ा हुआ हो fresh हो, barkish हो या salty हो कुछ फरक नहीं पड़ता अगर पानी मिल रहा है तो वहाँ पर आप देखेंगे wetlands को अब यहाँ पर आपको एक चीज जो याद रखने है कि marine life में भी हम wetlands को count करते हैं बट यहाँ पर हमें यह देखना होता है कि जो depth है at low tide वो exceed नहीं करनी चाहिए 6 मीटर से जादा otherwise वो coastal area में आजेगा वो हम वहाँ से eliminate कर देंगे अब यह आपको एक और चीज यहाँ पर मैं बता दूं कि यह आपका एक तरह का transition zone है ecotone area है between deep water and terrestrial habitat अब यहाँ पर हमें क्या समझ में आ रहा है कि भहिया यहाँ यहाँ पर एक तरह से bio diversity बहुत भर भर के मिलने वाली है तो इसी वज़े से इन्हें conserve करने की जूर्थ है अब bio diversity conserve करना तो main motive है ही है उसके इलावा यह आपके carbon sinks भी है जिसकी वज़े से इन्हें maintain करना थोड़ा important हो जाता है अब अगर बात कीज़े रामसर convention की तो इंडिया ने इसे कब join किया था तो इंडिया इसका part बना था 1st febco 1982 को यहाँ पर आज की date में अगर बात कीज़े तो भारत की 47 wetlands है जो लगबग 10 लाख hectare का area को represent करती है recently 2021 में हमने 5 wetlands को include किया है इस list में अब यहाँ पर कुछ important fact है जो आपके prelims में आ सकते हैं काम दिखिए आपको यह याद रखना है कि एशिया में जितना भी area cover होता है wetland के under उसके according countries में हम तीसरे number पे आते हैं South East Asia में अगर बात कीज़े तो हम पहले number पे आते हैं साथ की साथ आपको यह याद रखना है कि world wetland day 2 feb को हम मनाते हैं अब बात कीज़े इसके functions क्या है wetland के तो कहीं न कहीं यह जो wetlands हैं आपके sediments को filter करने में काम आते हैं उसके लावा habitats हैं various species के लिए अब bio diversity यहाँ पर जादा मिलती है कहीं न कहीं disaster management में आपको help करते हैं pollution को control करने में आपकी help कर सकते हैं उसके लावा nutrient recycling में आपको help कर सकते हैं water को recharge जनी जो आपके ground water level deplet कर रहा है उसको maintain करने में help कर सकते हैं अब क्योंकि आप यहाँ पर देखते हैं कि पानी stagnant या आपका flowing हो सकता है तो यहाँ पर कहीं न कहीं soil erosion को prevent करने में भी यह helpful हो सकते हैं उसके लावा आजपास के area के climatic condition को भी stabilize करने के लिए बहुत important है अब बात किज़ें कि यह deplet क्यों होने हैं तो आपको यह याद रख रहे हैं कि जो आज की date में population है वो बहुत ज़्यादा increase हो रही है अब यहाँ पर आप इस चीज़ को population से link कर रहे हैं तो आपको यह याद रखना है कि population increase होने की वज़े से आपकी food की demand increase हो गई है अब food के लिए चाहिए हमें land अब land के लिए हमें wetland के ऊपर क्या करना पड़ता है कब जाब अब क्योंकि population ज़्यादा है तो आपको यह भी याद रखना होगा कि घर बहुत ज़्यादा चीएंगे हमें अब घर बनाने के लिए या infrastructure बनाने के लिए हमें चीएगी sand, rita तो इसके लिए भी यह ज़रूरी हो गया अब क्योंकि आपकी population ज़्यादा है तो आपको dairy product भी ज़्यादा चीएंगे अब इसके लिए आपको चीएंगे animals अब animals को खाना भी खिलाना होगा तो कहीं न कहीं इन area में overgrazing भी देखने को मिलती है अब land आपको रहने के लिए भी चाहिए मतलब घर बनाने के लिए भी तो land चाहिए न और furniture बनाने के लिए भी land चाहिए तो उसकी वज़े से होगी deforestation तो यहाँ पर भी आपके wetlands क्योंगे खतम होते जाएंगे तो कुल मिलाके population एक major कारण है उसके इलावा आप देखे domestic waste increase हो रहा है अब यहाँ पर एक तो technology development एक reason है जो हम नहीं कर पाए नहीं तो यह waste कहीं न कहीं हम अच्छे से dispose off करते उसके इलावा climate change agriculture run off hazardous industries से जो कूड़ा कबाड़ा आ रहा है और जो आपका aquaculture हम perform कर रहे हैं उसकी वज़े से हम यह देख रहे हैं कि यह wetland का ecosystem बिलकुल तबाह होता जा रहा है अब इसको ठीक कैसे कर सकते हैं पहला तो हमें utrophication को रोकना होगा जैसे यह agriculture run off sewage वगएरा का जो problem है उस चीज को solve करना होगा उसके लावा हमें लोगों को यह बताना होगा कि environmentally कितने important है यह ecosystem क्योंकि wetland नहीं होंगे तो आने वाले समय में बहुत problem हो सकती है उसके लावा हमें promote करना चाहिए eforestation, soil conservation हमें weeds को control करना चाहिए artificial regenerate करने की कोशिश करनी चाहिए इन areas को और साथ की साथ हमें local people को कहीं न कहीं इन में involve करने की जरूरत है क्योंकि अगर यह bottom up plan होगा तो कहीं न कहीं इसके successful होने की chances ज़्यादा है otherwise तो यह floppy होगा जैसा कि हम सभी जानते है आईए अब बात कर लेते है रामसर convention के बारे में यह जो रामसर convention है यह 1971 में आया था 2nd Feb को अब यह जो रामसर है यह एक city है आपके इरान में यहाँ पर यह convention स्टार्ट हुआ थो तो इस वज़े से इस convention का नाम पढ़ गया रामसर convention अब इसमें हम सब कुछ include करते हैं जैसे lake, river, estries, swamp area, mangroves, coral reefs, oasis pitlands, wetlands, delta, tidal flats, fish ponds, river paddies, reservoirs, salt, सब कुछ अब यहाँ पर आपको यह याद रखना है कि यह इस ecosystem के लिए इकलौती यह सी ट्रीटी है अब इस convention में कुछ important organization भी involved है जैसे आपकी IUCN, BirdLife International, International Water Management Institute, Wetland International, Wild Foul and Wetland Trust और WWF International तो यह कुछ important organization है जो इसके साथ deal करती है अब यहाँ पर आपको मैं एक चीज बता रहा हूँ कि मैं आपको एक list दूँगा जहाँ पर मैं आपको यह बता रहा हूँ कि किन criteria के basis पर हम यह decide करते है कि ecosystem, कौन सा ecosystem, wetland की category में आ सकता है रामसर साइट के under बट यहाँ पर मैं आपको एक चीज और बता दूँ कि यह जानना आपके लिए इतना important नहीं है प्रलिम्स के लिए although means के लिए है बट एक overview रख लेना आपको अगर पूछा भी गया कभी गलती से तो आप इसके बारे में जान सके अब यहाँ पर एक overview रखना इनके बारे में इसलिए important हो जाता है क्योंकि 1971 में यह आपका start हुआ था तो 2021 में इसको 50 साल complete हो चुके हैं तो इस वज़े से हो सकता है कि आने वाले paper में यानि 2022 में आपको इससे related कोई question मिल जाए देखिए यहाँ पर आपको एक चीज पता होने ची कि लेक और wetland के बीच में क्या फरक होता है तो दोनों की minimum depth तो सेम ही है लगवग 3 meter के आसपास बट यहाँ पर जो origin source है lakes का वो multiple हो सकता है बट जो आपके wetlands है यह geomorphic process के through ही form होते है अब यहाँ पर जो आपका water level है उसमें minor सा change देखने को मिल सकता है बट यहाँ पर जो आपके wetlands है इनमें हमें major change देखने को मिल सकता है over a period of time अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि किसी भी तरहां के waste की treatment नहीं हो सकती क्योंकि lakes में आपको fresh water मिल रहा है विरस wetland में आपके waste की treatment हो सकती है अब यह जो आपके lakes है यह इतनी ज़्यादा productive नहीं है biodiversity भी कम मिलेगी ऐसा क्यों? अब आपको पता होगा कि nutrient अगर lake में कम मिलते हैं तो यहाँ पर productivity कम होगी productivity कम होगी तो biodiversity कम हो जाएगी अब क्योंकि wetland आपके ecotone area है तो यहाँ पर productivity ज़्यादा होगी productivity ज़्यादा होगी तो biodiversity हाई होगी अब अगर इसे categorize करना हो lakes को तो आप oligotrophy में count करते हैं इसे बट wetlands को हम utrophic status देते हैं अब यहाँ पर एक चीज़ याद अखने कि lake से आप कभी भी flood को control नहीं कर सकते हैं बट wetland से floods की control करने की probability थोड़ी increase हो जाती है क्योंकि यह एक तरह का buffer का काम करते हैं बाकी इसके लावा हम कुछ important facts के बारे में बात कर लेते हैं जिसे अगर सुंद्रबन की बात करें तो यह largest ramsa site है इंडिया की उसके लावा रेनुका जी आपकी सबसे छोटी ramsa site है इंडिया की चिलका लेक सबसे पुरानी और oldest ramsa site है जहाँ पर हमें इरावडी डॉल्फिन मिलती है चिलका लेक की युए flagship species है उसके लावा जो आपका national waterway 3 है यह past करता है अस्टमुडी wetland area से इसके लावा ब्यास आपका जो wetland area है यहाँ पर आपको indus river dolphin मिलती है जो की endangered category में आती है अब यहाँ पर एक और आपको लेक जो recently add की गी है महराष्ट्र से lunar lake इसके बारे में पता होना चाहिए यह आपके pink color की होती है क्योंकि यहाँ पर एक salt loving microbes आपको मिलता है bacteria मिलता है जिसका नाम है helloarchia उसके लावा वुलार lake जो है आपकी वो largest fresh water lake है लोकटाक lake आपकी largest fresh water lake है नौर्थिस्ट की जिसे हम के व्यू लाम जो नेशनल पार्क में देखते हैं जो हमारा floating national park है वर्ल्ड का एकलौता floating national park है जो नाल्स रोवर वर्ट सेंचरी जो है वहाँ पर आपको highest population मिलते है नियर थ्रेटेंड इंडियन वाइल डैस की इसके इलावा यहाँ पर आपको याद रखने है कि जो आपकी सामबर lake है वो इंडिया की largest inland salt water lake है और वेम्बेनाट कोल wetland area जो है वो second largest area है after सुंदर्मन अब यहाँ पर मैं आपको एक list प्रोवाइट कर दूँँगा wetlands की आपको एक काम करना है यहाँ पर तकि काम आपका सिर्फ यह है कि यह जो 47 आपके wetlands है इनको आपने तीन हिस्सों में डिवाइट करना है मतलब आपको हर एक के आगे ऐसे लिखना है जैसे यह माल लीजे अगर natural है तो natural site A for artificial उसके लाबा आपको यह पता होना चाहिए कि यह fresh water की है brackish water की है यह saline water की है तो उसमें आप यूज़ कर सकते FBS तो यहाँ पर आप जैसे माल लीजे सुन्दरवन की बात करें तो सुन्दरवन आपका एक ऐसा एरिया है जहाँ पर brackish water मिलता है और naturally मिलता है तो NB हो गया अब वुलार लेक है fresh water है ठीक है जी natural है तो NF हो गया तो कुछ ऐसे codes को use करके आपने इस list को update करना है अब इससे benefit क्या होगा माल लेजे UPSC कभी आप से पूछ लेती कि which of the following is an artificial wetland ecosystem तो उसमें आपको option को eliminate करने में मदद हो सकती है तो कुछ ऐसे आपको चीज़े पूछी जा सकती है तो अपने notes कुछ इस तरह से update कर लेना आईए अब बात करते हैं Montex record की अगर बात कीज़ें Montex record की तो आपको यहाँ पर एक चीज़ याद रखने है कि इन में हम उन areas को important areas को include करते हैं जो रामसर sites के part है और जहाँ पर आपको कुछ changes देखने को मिल रहे है अब माल लिजे कोई area है जहाँ पर घने जंगल मिलते थे बट क्योंकि human activity की वज़े से वहाँ पर deforestation कर दी गई पास में बहुत large scale में तो इन area को भी हम Montex record में include करते हैं उसके इलावा जिन area में ये changes हो रहे हैं जैसे western ghat वाला area ले लीजे आप अब यहाँ पर बहुत ज़्यादा changes देखने को मिल रहे हैं इंडस्ट्री वगरा लग रही है तो इन area को भी हम इस site में include कर सकते हैं Montex record में उसके इलावा जहाँ पर हमें ऐसा लगते है कि possibility है कि आने वाले समय में कुछ changes देखने को मिल सकते हैं तो उन area को भी हम Montex record में include करते हैं अब यहाँ पर आपको एक चीज जो याद रखनी है वो यह है कि यह जो आपकी Montex record है इसको maintain करते है रामसर list ठीक है यह पार्ट है आपकी रामसर list का ही रामसर convention के अंडर ही आता है अब यहाँ पर आपको एक जो चीज याद रखनी है कि इंडिया में Montex record के अंडर तीन साइट साती थी पहले पहले थी चिलका लेक जो आपको 1993 में हमने इस list में डाली थी और 2002 में इसे हमने इस list से remove कर दिया था अब कारण क्या था कि यहाँ पर जो इसका mouth है ना lake का वो कहीं ने कहीं chalk हो गया था जिसकी वज़े से यह ecosystem खतम हो रहा था लेकिन अभी हाल फिलाल में हमने इसे recover कर लिया है पत्ब लगबग 19 साल पहले 2002 में हमने इस list से इसे बाहर निकाल दिया था और इसी कारण क्योंकि हमने यहाँ पर conservation effort बहुत अच्छे लिये थे और इसी वज़े से हमें मिला था राम सर वेटलेंड conservation award 2002 में अब उसके लावा लॉक्टाक लेक जो है मनीपूर की वो इस list में 1993 से अब यहाँ पर यह area क्यों है पिकाज लॉक्टाक लेक के आसपास आपको deforestation बहुत जादा देखने को मिलती है और pollution भी जिसकी वज़े से यह जो area है काफी खत्रे में है इसके लावा तीसरा है आपका क्यो लादियो मिलती है animals की तो इस वज़े से यह जो आपका area है काफी stress में है इन सब के इलावा आने वाले lecture में हम बात करेंगे Montreal Protocol के बारे में भी थोड़ा नाम similar है तो इस वज़े से यहाँ पर मैंने इसे mention कर दिया है आपको यह याद रखना है कि यह ozone से related एक treaty है जो 16 September 1987 को करी गी थी अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि यह force में आई थी पहली January 1989 को अब recent time में इंडिया में कौन-कौन सी हमने wetland area को include किया है तो आपको याद रखना है कि हैदरपूर wetland area जो उत्तरपरदेश में है यह latest आपका addition है wetland site में इंडिया में अब यह एक human made wetland है जो 1984 में हमने हस्तिनापूर wildlife century में बनाया था इसके इलावा चार और sites को include किया गया था अगस 2021 में एक है सुल्तानपूर national park जो गुरगाओं में है उसके इलावा भिंडावास wildlife century जो की जजजर में है थोल लेक wildlife century जो की आपकी एहमदाबाद एरिया में आती है वादवा wetland जो की आपको वडोधरा में देखने को मिलती है अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज बता रहा हूँ जो की बहुत important है देखिए इस sites अभी भी बहुत कम है as compared to जो आपको इस लिस्ट में और ज्यादा इजाफा देखने को मिल सकता है तो आप पेपर की तियारी करते रहिएगा और इन लिस्ट को अपडेट करते रहना उसके लावा 2020 में भी कुछ sites आपकी एड़ की गई थी जैसे Soker Wetland Complex जो की आपका जम्मू कश्मीर में है जहाँ पर आपकी दो lakes आती है जो आपस में connected है और ये दोनों ही lakes आपकी लद्दाग में placed है उसके लावा महरास्टर की Loner Lake जिसको मैंने बताया था कि पिंक वाटर मिलता है यहाँ पे उसके लावा सुर्ष रोवर जो की कीथम Lake भी कहा जाता है ये located है आपके आगरा में असन बराच जो कि आपका उत्राखंड में है कनवर लेक जिसे हम काबल ताल भी बोलते हैं विहार में located है और कॉलकता का आपका सुन्दरबन एरिया इन सभी को हमने recently ही add किया है अब इसके लावा एक global initiative है Cities for Forest Global Campaign इस campaign में हम लोगों को कही न कहीं जागरुक करने की कोशिश कर रहे है जो cities के आसपास रहते है कोशिश यह कि जो cities के आसपास आपका forest area, wetland area मिलता है हम उनके benefits को लोगों को समझा सकें साथ की साथ इससे हम climate change को भी रोक सकें अब कहीं न कहीं आपकी cities को इससे connect करने का ही प्रोग्राम है Cities for Forest Global Campaign इसके लावा आपको याद रगने की 2017 में एक आपका rule आया था जिसका नाम था wetland conservation and management rule 2017 यहाँ पे यह कहा गया था कि जो आपकी noodle agency है wetlands के लिए वो है state और इनी का काम रहेगा कि किस तरह से रूल को applicable करना है उसके लावा किसी भी तरह की आप industry या expansion नहीं कर सकते है industrial site का जो exist करते हैं ऐसे area में साथ की साथ जो waste आप dump कर रहे हैं या solid waste हो चाहिए जैसा मर्जे discharge water हो आपको उसकी बकायदा treatment करके ही उसे वहाँ पर dump करना होगा अगर आप direct dump करेंगे तो कहीं न कहीं ये violation है उसके लावा आपको ज़रूरत है encroachment रोकनी कि अब यहाँ पे सभी states और UT को ये जिम्मेवारी दी गई है कि आप एक integrated management plan मराईए ताकि आप इन wetland area को ढंक से conserve कर सकें उसके लावा यहाँ पर fines का भी प्रावधान है अगर कोई भी इन rules का violation करता है तो उनके उपर fine लग सकता है इस rule के according अब ये तो बात हो गई आपके wetlands, fresh water से related जो भी ecosystem थी उनकी आईए अब बात करते ocean ecosystem की या marine ecosystem की तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि fresh water के comparatively ये जो आपका marine ecosystem में ये काफी stable है chemically भी और physically भी वैसे भी अब ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो आपके factors जैसे dissolved oxygen light temperature इनका aspect थोड़ा जादा बेटर है अब क्योंकि यहाँ पर आप देखते हैं कि wide area में distributed है तो sunlight एक problem नहीं रहेगी साथ की साथ जो आपकी temperature है इसको regulate करने के लिए ocean currents है तो इस वज़े से यहाँ पर इतनी ज़्यादा दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी अब यहाँ पर आपको सबसे पहले जानना होगा इनके producers के बारे में जिन्हें हम autotrops भी बोलते हैं इनकी responsibility क्या होती है कहते हैं जिस sunlight को trap करना और अपने chlorophyll के थूँ या pigments के थूँ खाना बनाना अब यह जो आपके producers हैं यह अलग-अलग zones में मिलते हैं अलग-अलग depth में for example जो आपके phytoplankton's हैं यह microscopic seaweeds हैं और यह आपके brown और red दोनों color के हो सकते हैं अब इसके बाद आते हैं consumers अब दिखिए phytoplankton's का काम क्या है खाना मनाना अब इस खाने को खाने के लिए भी तो कोई चीए ना तो यहाँ पर आपके heterotopic micro consumers आते हैं जैसे पहले आते हैं आपके primary consumer अब यह primary consumer क्या होते हैं देखिए जो आपके छोटी-मोटी fishes होती है मुलाकस होते हैं या आपके crustaceans होते हैं इस सभी आपके क्या आते हैं primary consumer की category में और यह herbivorous हैं अब इसके बाद आते हैं आपके secondary consumer जो carnivorous हैं जो इन छोटी-छोटी fishes के उपर feed करते हैं अब यहाँ पे आप shark को नहीं लेकाएंगे क्योंकि shark तो आपका terrestrial consumer में आता है जो top predator है यहाँ का इसके लावा यहाँ पर आपको decomposers भी देखने को मिलते हैं जो कि आपके bacteria और fungi हो सकते हैं अब इन सब के बारे में यहाँ पर मैंने detail से mention कर रखा है तो थोड़ा पढ़ लेना वैसे तो इसके लावा आपको जानना कुछ important नहीं है अब बात करता है histories ecosystem की अब यह एक बार फिर से एक ऐसा area है जिसे हम ecotone area बोलेंगे अब इसे ecotone area क्यों बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर आपका fresh water जो है वो meet करता है कि इससे ocean water से, saline water से तो इस वज़े से यहाँ पर आपको बहुत जादा biodiversity देखने को मिलेगी अब generally इसके examples है जहाँ पर भी आपकी rivers समुद्र में आके मिलती है यह coastal base वगएरा जहाँ पर आपको देखने को मिलते है tidal marshes जहाँ पर देखने को मिलते है जहाँ पर आपके water bodies barrier के पीछे हैं जैसे beach trees वगएरा के आसपास यहाँ पर आपको sand bars वगएरा देखने को मिल रहे हैं अब यह जो आपके histories हैं यह majorly चार टाइप के हो सकते हैं एक तो है drowned river valley उसके लावा bar built, tectonic और frijots अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि क्या conditions हैं जिसकी वज़े से आपके histories form होती है तो यह चार major conditions है या तो आपका sea level rise कर गया है मालनेजे आपकी कोई water bodies थी यहाँ पर पहले delta form हो रहा था बट अगर आपका sea level rise हो गया है तो यह आपका intrude कर गया आपके land part पे अब जैसे यह land part पे intrude कर गया तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि आपके histories form हो जेंगे उसके लावा जो आपकी sand bars है या sand है इसकी movement की वज़े से भी histories form हो सकती है और साथ की साथ आपके glaciation process से भी histories form हो सकती है अब मालनेजे एक दम से आपकी water का content या concentration increase हो जाता है water की concentration increase होगी तो speed increase होगी अब speed increase होगी तो इससे क्या देखने को मिलेगा कि जो पहले delta form हो रहा था उसकी जगापे अब क्या form होने लग जाएंगी histories उसके लावा tectonic activities के थूँ भी आपको ये देखने को मिल सकता है कि आपकी जो plate है उसकी upliftment हुई है या down fall हुआ है और इसकी वज़े से भी histories की formation देखने को मिल सकती है अब बात किज़े इनके characteristics की तो आपको याद रखना है कि इनकी जो salinity है वो between 0 to 35 के बीच में हो सकते हैं कहीं भी काफी ज़ादा populated area है biodiversity बहुत ज़ादा ये मिलेगी यहाँ पर क्योंकि ये एक आपका ecotone area है उसके लावा ये आपके जो enclosed coastal area है या coastal bodies है उनको कहीं न कहीं open ocean से connect करती है यहाँ पर आपके resources का या आपके minerals का कहीं न कहीं filtration होता है एक तरह से filter का काम करते हैं अब इसके benefits भी बहुत ज़ादा है अब benefits क्या होंगे एक तो पहली बात तो ये fishing के लिए use हो सकते है आप यहाँ पर ports बगना सकते है travel and tourism यहाँ पर ज़्यादा promote कर सकते हैं आप उसके लावा water purification के लिए काम आ सकते है soil erosion को कहीं न कहीं कम करने के काम आ सकते है और nutrients जो हैं आपके उनको recycle करने के काम आ सकते है अब यहाँ पे यह biologically most productive area है आपका अब ऐसा क्यों क्योंकि यहाँ पर आपको nutrient मिलते हैं दोनों area से चाहे वो fresh water हो चाहे आपका marine water हो अब अगर बात कीज़ें इंडिया specific तो आपको याद रख रहे हैं कि major histories आपको देखने को मिलती है east coast पे अब यह आपकी geography के हिसाब से histories और delta को अलग नहीं कर रखा है environment में यह दोनों एक जगा ही count होते हैं तो इस चीज को थोड़ा ध्यान में रखना इसके लावा आपको west coast पे भी histories मिलती हैं बट वो थोड़ी small होती हैं छोटी होती हैं जिसे for example अगर west coast पे भी हम बात करें तो मांडवी, जोरी यह आपकी histories ही हैं बट कहीं न कहीं यहाँ पर जो histories form होती हैं वो बहुत छोटी होती हैं इंडिया में लगबग 14 major, 44 medium और 162 minor rivers मिलती हैं अब यहाँ पर जो major rivers हैं यह आपकी histories form करती हैं Bay of Bengal region में उसके लावा जो आपकी west flowing rivers हैं यह generally बहुत fast हैं और इसी वज़े से यहाँ पर आपको histories formation देखने को मिलती हैं अब histories और lagoon में क्या फरक होता हैं तो मैं आपको बता दूँ जिसे lagoon हैं, उनमें जो water का flow है वो थोड़ा sluggish है, बहुत अराम से चलते हैं यहाँ पर पानी उसके लावा यहाँ पर जो depth है वो ज़्यादा नहीं देखने को मिलती हैं और एक और बात जो आपको याद रखनी हैं कि histories में जो आपका water flow है वो काफी fast है और strong है साथ की साथ जो आपके histories हैं वो ज़्यादा deep देखने को मिलती हैं और यहाँ पर आपको बहुत सारी endemic species भी देखने को मिल सकते हैं अब इंडिया में histories से related problem क्या हैं एक तो देखिए, catchment area में बहुत ज़्यादा changes आ चुके over a period of time क्योंकि population increase हुई है, इसके वज़े से land use pattern चेंज हुआ है और इसी वज़े से आप देखते हैं कि catchment area में भी बहुत ज़्यादा बदलाव देखने को मिले उसके लावा pollution एक बड़ा कारण है जिसकी वज़े से आपको histories के ecosystem में problem देखने को मिलती है यहाँ पर भी आपको algal bloom की problem देखने को मिल सकती है उसके लावा tourism जो है यहाँ पर unsustainable हो चुक है लोग कुड़ा बहुत गेर के जाते हैं तो इस वज़े से भी problem रहती है shipping मगेरा ज़ादा होने लगी है यहाँ पर तो इस वज़े से भी problem देखी जाती है उसके लावा जो land use pattern है वो तो unsustainable है ही है fishing और aquaculture अपने आप में एक problem है अब इंडिया में जो fishing होती है वो old techniques से होती है जाला फैका और आपने सभी fishes को भार निकाला अब चाहे आपको fish चाहिए हो या ना चाहिए हो आप सब को मार देते हैं बट कोशिश ये करनी चाहिए कि हम sustainable fishing के ओपर focus करना चाहिए उसके लावा जो आपके climate change है वो भी एक बड़ी problem है इन चीजों के लिए आईए अब बात करते हैं mangroves की अब mangroves क्या होते हैं लेकि ये आपके tropical trees हैं या आप shrubs भी बोल सकते हैं जो grow करते हैं आपके swampy area में अब इनकी जो roots हैं वो specially designed हैं ताकि वो सास ले सके even swampy conditions में भी अब यहाँ पर इनमें दो खास्याद देखने को मिलती है पहले ये कि ये hellophytes हैं hellophytes मतलब high salinity को adapt कर चुके हैं उसके इलावा जो oxygen की कमी है water locked conditions देखने को मिलती है वो भी ये सहन कर सकते हैं अब यहाँ पर आपको इनकी roots की एक खास्याद देखने को मिलती है पानी के नीचे चाहें ये roots हो पट यहाँ पर आपको ये देखनी की branches उपर भी निकली हैं पानी के तो यहाँ पर आपको nemoto forest करके roots मिलती है जहाँ पर ये oxygen की exchange को promote करती है roots में by growing against the gravity मतलब originally ये roots को नीचे जाना चाहे था पानी की तरफ जाना चाहे था बट यहाँ पर ये negative geotrophic को represent करती है जहाँ पर ये मच से बाहर निकल के कहीं न कहीं oxygen की entry को promote करती है इन सब के लावा mangroves में एक और special feature देखनी को मिलता है वीवी पेरे अब ये क्या होता है वीवी पेरे एक ऐसा phenomenon है जहाँ पर आप ये देखते हैं कि पेड के उपर ही जो आपके seeds होती है उसमें germination देखनी को मिल जाती है अब इसके पीछे कारण है adaptation क्योंकि आप सभी जानते हैं कि यहाँ पर water locked condition है अब अगर एक बार आपका seed पानी में गिर गया तो उसके बाद इसे इतनी air mil नहीं पाएगी तो कहीं न कहीं वो germinate नहीं हो पाएगा तो इस वज़े से यहाँ पर germination हमें tree के ऊपर ही देखने को मिलती है उसके लावा यहाँ पर एक और type की roots मिलती है that is silt roots यह कुछ इस तरहां से लटकी हुई सी roots दिखती है हमें अब यहाँ पर आपको कुछ example दे देता हूँ जो इंडिया में मिलने वाले common आपके mangroves हैं जैसे सुंदर, सुंदरी, रेजोफोरा और सौनेरेटा तो इन सभी को आप याद रख सकते हैं इसके लावा आपको याद रखना है mangroves के benefit अब benefit क्या है यहाँ पर सबसे पहले तो आपको यह याद होना चाहिए कि जैसे tidal floods होते हैं इसके लावा जैसे आपके साइक बचाव में भी इक important role play करते हैं आपके mangroves साथ के साथ जो सुनामी होती है सुनामी से बचाने में भी एक important role play करते हैं आपके mangroves उसके लावा जो आपके local community है उनको firewood प्रोइड करने की आपके जिम्मेवारी होती है इस mangrove की, साथ के साथ कुछ medicinal plants यहाँ पर मिलते है कुछ edible plants मिलते है local people को तो यह सभी इसके benefits है आईए अब बात करते कि इंडिया में mangroves हमें कहां कहां मिलते है लेकि आपने coastal area तो देखा होगा इंडिया का, लगबग 75-100 km का आपका coastal area है, कुछ इस तरह से दिखने वाला तो यहाँ पर आपको गुजरात, महराष्टरा, गोवा, करनाटका में थोड़ा कम, फिर केरला, तमिलनाडू, आंदरपरदेश, उडिसा, और यहाँ पर West Bengal, इन सभी area में आपको देखनी को मिलते हैं mangroves बट सबसे ज़्यादा density आपको दो area में देखनी को मिलते हैं सबसे ज़्यादा मिलता है आपका Kolkata, West Bengal वाले area में और उसके बाद गुजरात वाले area में इसके बाद आपका अंडेमाने निकोबार area आ ज़ता है, अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि West Bengal में सबसे ज़्यादा mangrove area हमें देखनी को मिलता है तो यहाँ पे आपको याद रखने है सुन्दरवन area, यहाँ पे आपको Royal Bengal Tiger भी मिलते हैं और Crocodile भी मिलते हैं उसके लावा यहाँ पर आपको याद रखने है जहाँ पर आपको mangroves मिलते हैं अब यहाँ पे एक चीज़ जो आपको याद रखने है कि यह Odisha से स्टार्ट होकर लगबग Tamil Nadu area तक सभी area आपका mangroves से cover होता है मतलब East Coast पे लगबग यह पूरा area यह जो आप देख पा रहे हैं Green area यह पूरा area आपका कैसा है mangroves area उसके लावा जो गुजरात है गुजरात में आपको गल्फ आफ कच से लेकर आपको कोरी क्रीक तक mangroves area मिलता है उसके लावा अंडेमान और निकोबार आइलेंड्स में भी हमें बहुत सा mangroves देखने को मिलता है अब recent trend की बात करें तो इंडिया के जो state of forest report है जो अभी recently publish हुई थी उसके according हमने लगबग 54 square kilometer का area increment देखा है कहां पर mangroves में जो की लगबग 1.10% है आपके total area का अभी जो आपको increment देखने को मिला है अब इन में सी जितना भी area आपका increase हुआ है उसमें सी 37 square kilometer आपको देखने को मिलता है सिर्फ और सिर्फ गुजरात में उसके लाबा जितना भी भारत में आपको mangrove area मिलता है उसमें सी लगबग 41% आपको सिर्फ और सिर्फ 24 प्रांगना area जो है वेस्ट मिंगॉल का वहाँ पर देखने को मिलता है अगर बात कीज़ए mangrove cover की तो वेस्ट मिंगॉल लगबग 42% या साड़े 42% mangrove area को cover करता है उसके बाद आता है आपका गुजरात area जो 30% लगबग contribute करता है और फिर आता है आपका अंडे माने नीकोबार area जो लगबग लगबग साड़े 12% contribute करता है आईए अब एक बार जान लेते कि क्या advantages हैं आपके mangrove area के देखिए यहाँ पर आप देखते हैं कि इनकी जड़े कुछ difference ही है तो जैसे ही आपका पानी का flow यहाँ पर आ रहा होगा तो यहाँ पर sediments को कही न कहीं deposit कर लेता है तो आपके जो nutrient recycling है उसमें important भूमी का निबाता है उसके लावा मचली पालन या आपका फोना है उसकी development में भी एक important role है इसका coastal area को protect करता है कहीं न कहीं fishes और फोना के production में भी बहुत important role play करते हैं कि देखिए यहाँ पर जो आपके fishes हैं वो easily आके breed कर सकती है तो इस वज़े से यह important हो जते है fishes की development के लिए साथ के साथ जो यह आपके coastal area है उसको protect करता है अब यहाँ पर मालनेजिए किसी तरह का आपका तुफान आ जता है कोई high tide आ जती है यह tsunami ही आ जता है तो उन से जो आपके coastal area उसको protect करेगा साथ के साथ coastal erosion को protect करेगा आपके जो sea shore line है उसको protect करेगा उसके उपर like hurricanes का waves का impact कम करेगा उसके इलावा यह आपके fishing के लिए भी बहुत important है जैसे commercially आपको fish को पालना हो तो that you can do over this part उसके इलावा जैसे किसी breed को develop करना हो तो उसके लिए nurseries और डवलप करने के लिए भी यह area काफी उम्दा है आईए आप बात करतें mangroves for future की जो की आपके IUCN और UNDP का एक collaborative program है यह एक तरह की unique partnership है जहाँ पर हम promote कर रहे investment for the development of ecosystem coastal ecosystem को कहीं न कहीं conserve और sustainable बनाने के लिए हम investment लाने की कोशिश कर रहे अब यहाँ पर आपके different agencies sectors और countries मिलकर जो आपके coastal ecosystem के challenges है और वहाँ पर रहने वाली population के जो livelihood से related issues है उनको कहीं न कहीं sort out करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर अब यहाँ पर हम promote कर रहें एक integrated ocean wide approach जहाँ पर हम focus कर रहें coastal area की management पर साथ के साथ यहाँ पर कोशिश यह है कि जो आपके coastal ecosystem है ज़्यादा resilient बन सके ताकि यह communities जो यहाँ पर रह रही है उनके उपर आने वाले समय में climate change का ज़्यादा impact ना पड़े अब यहाँ पर इस flagship initiative में हम cover कर रहे हैं सभी तरह के area जैसे आपके coral reef होगे इस्ट्रीज होगे लगून्स होगे sandy beaches होगे sea grasses होगे और wetland इन सभी areas को हम इसके undercover कर रहे हैं beside mangroves तो इस चीज को आपको याद रखना है आईए अब बात करते है coral reef की अब आपने recent time में बहुत news में सुना होगा कि Australia में coral bleaching देखने को मिली है तो आईए उसके बारे में जान लेते है देखे coral क्या है coral एक तरह का आपका living organism है ठीके जी जो symbiotic relationship में रहता है zoosanthelin के साथ अब यहाँ पर आपको समझना होगा कि symbiotic relation क्या होता है जहाँ पर एक species दूसरी species के ऊपर dependent होती है that is symbiotic अब कल के lecture में या आपको मैंने पहले lecture में बताया होगा कि symbiotic relation तीनचा type क्यों होते है तो आपको comment box में बताना है कि वो तीनचा type कौन से होते है अब यहाँ पर आपको एक और चीज याद रखने है कि corals दो तरह के होते है एक होते hard और एक होते soft generally जो hard corals होते है वो reef को बनाते है अब यह आपको किस area में देखने को ज़्यादा मिलेंगे यह आपको tropical और subtropical waters में ज़्यादा देखने को मिलेंगे because यहाँ पर जो temperature है वो suit करता है इनकी living condition को क्योंकि जैसे ही आप higher latitude पे जाएंगे तो आपका पानी बहुत ज़्यादा थंडा हो जता है अब थंडा होने की वज़े से यहाँ पर वो appropriate condition नहीं मिल पाती जिनमें यह corals develop हो सके तो इस वज़े से इने tropical rainforest भी का जाता है आपके oceans का तो यह याद रखना है कि इनकी productivity बहुत बहतरी इन है अगर आप aquatic ecosystem की बात करते है अब यहाँ पर आपको सबसे पहले समझना होगा कि zoosantheline क्या करता है तो जो zoosantheline है इसका काम है photosynthesis करना अब यह आपके nutrient प्रोवाइड करता है जैसे carbon compounds या आपकी calcification के लिए आपकी help करता है जिससे यह corals क्या करते है अपने structure को develop करते है जिससे यहाँ पर आपको रंगीन pictures दिख रही है तो यहाँ पर आप देख रहे है corals को और zoosantheline को एक साथ वैसे तो आपके corals white color के होते हैं यह रंगीन color इनका एक बार देख लेते हैं कि coral वो कैसे करते हैं मा लीजे यह एक polyps है coral polyps अब यह यहाँ पर calcium screed करेगा अपने जीवन में जितना भी कर सकते हैं करेगा इसके बाद जो next speed होगी इसके उपर ही develop होगी फिर उसके बाद अगली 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 तो इस तरह से यह जब मरते जाते हैं तो एक structure draw कर देते अब यह जो structure यह draw करते हैं या बनाते हैं इसमें आके zoosantheline रहता है अब यह zoosantheline को कहीं न कहीं आपके जो animals हैं उनसे बचाते हैं जैसे fish वगएरा से अब coral इन्हें shelter provide करते हैं तो इन्हें in return भी कुछ देना पड़ेगा तो यह तो आपके zoosantheline होते हैं यह photosynthesis करते हैं और photosynthesis से जो nutrient आता है वो corals की help करता उनकी food need में तो कुछ इस तरह की आपको यहाँ पर detail दे रखिए color की वज़े क्या है zoosantheline polyps जो हैं वो आपको structure देते हैं polyps मैंने आपको बताया कि यह protect करते है zoosantheline को और साथ की साथ carbon dioxide की supply करते हैं whereas zoosantheline nutrient provide करता है आपके coral को अब बात करते हैं अलग-अलग location पे हमें किस तरह के corals देखने को मिल सकते हैं सबसे पहले जानते हैं कि fringe reef क्या होता है मान लीजी यह coastal line है इसके आसपास इस area में आपके coral develop करते हैं यह continuous होते हैं तो इन्हें कह देते हैं fringe reef जादा तर आपको यह अंडे मान और निको बार के आसपास देखने को मिलते हैं अब उसके इलावा दूसरा होता है आपके patch reef अब patch तो नाम से पता लग रहे हैं ना कि छोटे छोटे patches में मिलेंगे तो यह isolated हैं, discontinued है लेकिन मिलते हैं यह भी shore के आसपास ही हैं जैसे यहाँ पर मिलगे थोड़े छोटे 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 patches ऐसे कुछ इस तरह से अब यह देखने को मिलते हैं हमें आपको देखने को मिल जाता है एक reef अब यहाँ पर क्या होगा कि यह बीच में एक area डवलप हो गया है जहाँ पर आपका water है और यहाँ पर आपका ocean है तो यह इसको हम कहाँ देंगे lagoon और यहाँ पर यह जो आपके दोनो water bodies के बीच में reef बना है इसे कहाँ देंगे barrier reef कहीना कहीं यह इस water को जो ocean water है इसको अंदर नहीं आने दे रहा और इसको बाहर नहीं जाने दे रहा है तो कुछ इस तरह का जो आपका structure है that is barrier reef और यह आपको मिकोबार और लक्षदिप आरलंड के आसपास देखने को मिलता है अब इसके लावा एक और होता है at all at all क्या होता है माल लीजए आपके reef है यह circular यह semi circle में बन जाते हैं ऐसे कुछ इस तरह से अब यहाँ पे क्या होगा कि आपके beach में पानी आ गया यह भी all the lagoon सी है beach में पानी आ गया और side में आपके ocean है यह ocean है तो यहाँ पे आपको यह जो beach में structure मिल रहा है यह circular shape में that is at all यह आपका at all है यह आपको देखने को मिलता है निकोबार और लक्षदिप एरिया में अब advantages क्या है क्या फाइदा क्या है हमें in coral reefs से तो एक तो आपकी medicinal value बहुत ज़ादा है इसकी ठीक है इस चीज को भी आप ध्यान में रखना कि food के लिए भी बहुत important role play करता है तो यही कुछ details मैंने यहाँ पर इस paragraph में दे रखिये जिसको आप read भी कर सकते हैं बट major major आपकी यही points है अब coral bleaching क्या होती है दिखे कई बार कुछ ऐसी conditions develop होती है जहाँ पर आपके जो zoosantheline थे ना यह coral का साथ छोड़ कर भाग जाते हैं अब जैसे कई बार होता है ना कि खत्रा आया दोस साथ छोड़ कर भाग गया तो कुछ ऐसा ही होता है बिचारे coral के साथ अब इसका जो दोस थे zoosantheline वो कुछ कारणों के वज़े से इने छोड़ के चला जाता है जिसकी वज़े से यह white color के या pale color के हो जाते है और इसके बाद इने disease का खत्रा बहुत जादा बढ़ जाता है और even कई बारी तो यह जो corals हैं यह भूखे भी मर जाते हैं अब क्यों होता है कि ऐसा कि यह जो density है zoosantheline की यह कम हो जाती है अब पहला कारण तो यही हो गया कि आपका global warming भढ़ रही है अब global warming के कारण क्या हो रहा है कि एक तो dissolved oxygen कम हो रही है एक आपके sea surface का temperature increase हो रहा है अब यह चीज तो गलत है ना कहीं ना कहीं वो corals को भी harm कर रहा है उसके लावा जितना भी हमारा waste होता है वो dump होके कहां पर जाता है oceans में तो वो आपके coastal area में देखने को मिलेगा coastal area में देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आपको corals नहीं मिलेगे क्योंकि उतनी ही sunlight काम हो जएगी जितना आप यहाँ पर waste increase कर देगे अब जैसे आप जानते हैं कि जहाद से कई बारी तेल रिसाव हो जता है या कुछ और problem हो जती है जैसे हम plastic bottles होगर affect देते हैं coral reef में decline देखने को मिल रहा है उसके लावा habitat destruction तो है ही इसके लावा यहाँ पर मैंने आपको कुछ important facts लिख के दिये हैं जिसे फीजी में लगबग 4000 माईल का coral area अब खतम हो चुका है यह आपका third mass bleaching है जो की great barrier reef में देखने को मिला है अब बात करते हैं कि किन चीजों पर आपके यह coral reef depend करते हैं सबसे पहले तो आपको यह याद रखना है कि जो temperature है इसके उपर बहुत ज़्यादा dependent है आपके coral reef अब अगर आपसे prelims या interview में पूछ लिया जाए कि एक ऐसी species का नाम बताओ जो climate change की वज़े से आप यह कह सकते कि indicative species है तो answer होगा मेरा coral reef अब ऐसा क्यों माल लिजे अगर आपका temperature एकदम से भढ़ जाता है या एकदम से घट जाता है तो दोनों ही cases में आपको coral bleaching देखने को मिलेगी उसके लावा अगर आपका जो area है वहाँ पर sunlight अच्छे से penetrate नहीं कर पा रही है अब क्योंकि sunlight वहाँ पर नहीं है तो photosynthesis नहीं हो पाएगा उन cases में भी आपको coral bleaching देखने को मिल सकती है उसके लावा माल लिजे आपका कोई surface है ये submerge था water के अंडर माल लिजे ये पानी के अंदर ये surface submerge था अब क्योंकि आपका ये area uplift हो गया उपर की तरफ उठ गया तो इस area में अब आपको corals देखने को नहीं मिलेंगे उसके लावा माल लिजे आपके surface runoff से या आप ये कह लिजे कि rivers के साथ जहाँ पर भी आपको ज़्यादा sediments आ रहे हैं water में जिस भी वेस है चाहे rivers के थूँ चाहे आपके surface runoff के थूँ जैसे भी उन area में आपको corals देखने को नहीं मिलेंगे तो generally जहाँ पर भी आपके deltic plains बनेंगे जैसे सुंदर्मन वाला area तो उन area में आपको क्या नहीं देखने को मिलेंगे corals देखने को नहीं मिलेंगे इस चीज को आप याद रखना क्योंकि कई बारी हो सकते कि UPSC इस तरह के facts आपको mix करके दे दे उसके लावा जहाँ भी आपको ज़्यादा fresh water का dilution देखने को मिलता है मतलब जहाँ पर भी आपकी river enter कर रही है ocean के अंदर तो उस area में भी आपको coral reef देखने को नहीं मिलेंगे अब ऐसा क्यों क्यों क्योंकि fresh water की कारण जो salinity है water की वो decline करेगी अब अगर water की salinity decline करेगी तो इसकी वज़े से इनको suitable condition नहीं मिल पाएगी क्योंकि इन्हे saline water चाहिए होता है उसके लावाद जितना inorganic content increase करेगा उतनी ही ज़्यादा आपको bleaching देखने को मिलेगी अब आप कहेंगे कि ऐसा क्यों यह जो आपके zooxantheline है इनको nutrient की इतनी requirement नहीं होती यह अपने nutrient को recycle करते रहते हैं करते रहते हैं मतलब sustainable way में यह अपने resources को manage कर सकते हैं जैसे ही inorganic content increase होगा तो इनको problem हो जाती है वहाँ पर algae grow करने लग जाती है अब algae grow करेगी तो उसकी वज़े से sunlight वगारा कम हो जाएगी देखिए sunlight नहीं मिल पाएगी आपकी corals को तो उस वज़े से यह मर जाएंगे बुखेई उसके लावा xenobiotics भी एक कारण है जिसकी वज़े से आप देखते है coral bleaching को जिसे आपके chemical है जिसे copper हो गया oil के अंदर lead है इसकी वज़े से भी zoosanthelin को problem हो जाती है और जिस वज़े से वो coral को छोड़ के चले जाते है epizoonotics कई भार कुछ pathogens है वो आपके coral को हो जाते है या आपके zoosanthelin को हो जाते है इसकी वज़े से भी आपको coral bleaching देखने को मिल सकती है आईए अब बात करते है National Plan for Conservation of Aquatic Ecosystem यानि NPCA की अब ये आपके wetland और lakes दोनों के लिए है आपको ये याद रख रहे हैं कि ये Ministry of Environment का program है जिससे launch किया गया था 2015 में यहाँ पर हमने merge कर दिया है National Lake Conservation Plan को with National Wetland Conservation Plan के साथ यहाँ पर हम कोशिश कर रहे हैं कि जो हमारे resources है हम उन्हे better way में utilize कर सके इन सभी चीजों से deal करते हुए तो aquatic ecosystem में इतना ही आईए अब बात करते हैं बायो diversity की अब यह जो biodiversity है यह दो term से बनी है एक है bio और दूसरे diversity मतलब living beings में आपको variety देखने को मिल रही है that is biodiversity अब यह तो crude form में हो गई कुछ important definition वैसे भी देख लेते है United Nation क्या कहता है इसके बारे में तो United Nation Earth Summit 1992 में इसे define क्या गया था the variability among living organisms from all sources including terrestrial, marine and other aquatic ecosystem the ecological complexes of which they are part this includes diversity within the species between the species and of the ecosystem मतलब diversity यहाँ पर तीन टाइप से आपको explain की गई है जहाँ पर हम सभी animals को count कर रहे है पहला एक species के अंदर किस तरह की variety देखने को मिल रही है जैसे white tiger आपका normal tiger, golden tiger जो भी हो ठीक है जी that is species के अंदर variety जैसे African cheetah, Asiatic loin African loin यह सभी क्या है एक species के अंदर ही variety अब उसके बाद आपने between species variety देखने है मतलब loin है, cheetah है, wolf है बहुत सारी variety है और उसके बाद आपने यह देखने है कि ecosystem के अंदर किस तरह की आपको variety देखने को मिल रही है अब यहाँ पर जितने भी आपको animals वगरा या plants वगरा, जितनी भी आपको biodiversity मिल रही है उसमें सी 70% तो आपको देखने को मिलती है सिरफ और सिरफ animals में और animals में भी 70% आपकी category में आ जाते insects माल लीजे, आपके कुल 100 living organisms थे उसमें सी 70 animals है और उसमें से भी लगबग 49 आपके क्या है आपके सिरफ और सिरफ insects है तो that is what I am talking about उसके इलावा आपको यह याद रख रहे हैं प्लांट्स के अंदर हम include करते हैं algae, fungi, bryophyte, gymnosperm, angiosperm सबको अब इसके बारे में detail में आपने जानना हो तो आप 9-10 की किताब उढ़ा सकते हैं bio की, 8-9 की आपके यह जीजे मिल जाएंगी कि gymnosperm क्या होता है जैसे जो आपके like flowering plant होते है non flowering plant होते हैं उनको उस हिसाब से देखते हैं gymnosperm और angiosperm में इसके detail में नहीं जाओंगा क्योंकि UPSC perspective से इतना important नहीं है बट फिर भी आपके basic understanding के लिए flowering and non flowering plant अगर basic term में आप समझना चाहो तो यह कहते हैं अब यहाँ पे यह जो आपके सभी चीज है यह plants और सब कुछ यह लगबग लगबग आपका 22% total biodiversity का हिस्सा है तो इस चीज को आपने याद रखना है अब all over world जितनी भी biodiversity मिलती है अगर इंडिया की बात करें तो 7% biodiversity इंडिया में भी मिलती है मतलब world में अगर सॉस्पिशिस मिलते हैं तो उस में सी 7 species इंडिया में भी मिलते हैं अब इंडिया इसी कारण से one of the mega biodiverse country में सी एक है अब यहाँ पे आपको जो चीज याद रखने है कि सबसे जादा largest biodiversity हमें Amazon rainforest में देखने को मिलते हैं उसके लावा आपको पता होना अच्छे कि endemism क्या होता है मतलब माल लीजे आपने नीलगिरी ताहिर के बारे में सुनाओगा अब नीलगिरी ताहिर आपको नीलगिरी range के आसपास देखने को मिलती है तो यहाँ पे आपको याद रखने है कि जो माल लीजे एक geographical location में particular geographical location में species मिलती है that is endemic अब pattern क्या है अगर बात करें किस तरह से bio diversity आपकी distributed है all over the world तो यहाँ पे आप माल लीजे यह अर्थ है और यह आपका equator यह आपका pool तो जो pool है यहाँ पर harsh condition देखने को मिलती है अब harsh condition में तो हम इंसान नहीं रहते तो जानवर क्या रहेंगे तो कहीं न कहीं उनकी कोशिश रहेगी कि इस harsh condition को वो avoid करें तो यहाँ पर आपको bio diversity सबसे कम देखने को मिलेगी पूल के पास अब यहाँ पर आपकी बारिश वगरा खूब है खाने पीने की भरमा रहा है इंसेक्ट्स वगरा सब कुछ मिल रहे है तो आपको equator के पास ज़्यादा bio diversity देखने को मिलेगी मतलब यह increase करेगी अगर हम move करते हैं पूल से towards the equator अब ऐसा मत सोचना सर ने गलत पढ़ा दिया है क्योंकि यहाँ पर मैंने बात की है कि अगर आप equator से पूल की तरफ जाओगे तो आपकी bio diversity कम होगी अब दोनों वे में मैंने इसलिए पढ़ा दिया है क्योंकि paper में आपको किसी भी वे से पूछा जा सकता है कई लोग super talented होते हैं और वो क्या करेंगे गलती करेंगे कि मैंने यहाँ पर increase बता दिया पोल से आप equator की तरफ जा रहे हो अब एक तो reason बता दिया है मैंने आपको कि यहाँ पर बारिष वोरिज जाद है बट उसके लावा speciation का भी phenomenon यहाँ पर work करता है अब जैसा कि आप जानते हैं कि पोल के आसपास आपको सूरज इतना देखने को नहीं मिलेगा तो यहाँ पर cold area है cold area है तो जब glaciation या ICH चल रहे थी तो यह तो पूरा snow से cover होगा area अब अगर यह area snow से cover है तो relatively काफी time से यहाँ पर कोई species exist ही नहीं करती होगी और जो आपका equator वाला area है वहाँ पर आपको गर्मी मिलती है तो वहाँ पर तो इतनी ज़्यादा बरफ होगी नहीं तो वह काफी time तक undisturbed area रहा तो इस वज़े से यहाँ पर बहुत सी species आपकी develop हो पाए तो पहला कारण तो यह होगा speciation उसके लावा जो tropical area है वहाँ पर जो आपका climatic condition है वो climatic condition more or less आपकी constant रही है अब ऐसे क्यों ना तो वहाँ पर seasonal आपको इतना ज़्यादा temperature में variation देखने को मिलता है overall आपको वहाँ पर 25-26 degree Celsius के आसपास temperature मिलता है humidity high मिलती है बारिश मिलती है तो काफी predictable है आपका climate तो यह भी एक तरहां से promote कर गया आपके यहाँ पर NIST specialization मतलब इस area को develop करने में climatic condition का भी एक important role रहा उसके लावा solar वाला point तो मैं आपको बताई चुका हूँ तो यही दो-तीन कारण है जिसकी वज़े से आपको ज़्यादा biodiversity देखने को मिलती है tropical areas में आईए अब जानते हैं कि diversity किन-किन type की हो सकती है पहले है genetic diversity अब यहाँ पे आपको variation देखने को मिल रहे है genes में particularly एक species है जैसे आपके African चीता है और आपका Asian चीता है दोनों एक species है बट genes में कहीं ने कहीं आपको variety देखने को मिल रहे है अब यह genetic diversity क्या करती है basically एक species को particular environment में adapt करने की like power देती है आप मान लिएशे आप Africa में रहते हैं तो आपको certain other challenges है आप Asia में रहते हैं तो आपको कुछ अलग challenges है तो इस वज़े से genetic difference उन्हें कहीं न कहीं उस environment में adapt करने की ताकत देती है उसके लाबा यह ensure करते हैं कि जो आपकी species है वो एक दम से आते हैं कि आने वाली generation में दिखे तो इसके लिए मैं आपको example दे चुका हूँ वैसे तो चीता का उसके लावा और भी बहुत से जैसे butterfly अगरे के example मैंने आपको दे रखे हैं यहाँ पे जैसे आपको rose के बारे में पता होगा अभी valentine week भी चल रहा है तो आपने सुना ही होगा कि rose day होता है तो वो pink rose होता है कुछ white rose होता है red rose होता है yellow होता है तो वो भी क्या है वो एक तरह से genetic variety देखने को मिलती है हमें अब उसके बाद आती है आपकी species diversity अब यहाँ पे आपको याद रखना है कि variety जो आपको living organism की अर्थ के ओपर मिलती है जैसे आपको अलग-अलग type के जानवर मिलते हैं वो सभी आपकी species diversity में आ जाती है अब आपको कैसे पता लगएगा कि वो different species से हैं एक तो उनकी जैसे genetic makeup उनका बिलकुल अलग होगा जैसे उनके jeans वगरा अलग होंगे उसके लावा वो interbreed नहीं कर सकते although closely जो आपकी related species होती है उनमें बहुत कुछ common मिल सकता है जैसे बंदर और हम में बहुत कुछ common मिलता है but फिर भी यहाँ पर आपको याद रखने की बंदर और हम में बहुत सारे differences है उसके लावा यह एक तरहा की ratio है जहाँ पर हम एक species की population को divide करते हैं सभी species से अब माल लीजे एक बायो में जितनी भी species मिल रही है उसको हम नीचे रखेंगे particular एक species की जितनी individual मिल रहे हैं उसे उपर अब यहाँ पर अगर आपका zero आ जाता है answer तो मतलब infinite biodiversity है whereas अगर one आ जाता है तो यहाँ पर मतलब यह है इसका कि सिर्फ और सिर्फ एक ही आपकी species exist करती है उसके लावा ecosystem और community diversity भी होती है जहाँ पर हम यह देखते हैं कि कितने different type के आपके habitats मिल रहे हैं जो depend करते हैं आपके climate के उपर vegetation के उपर, geography of the area के उपर example है आपका coral, grassland, wetlands, deserts, mangroves so many type of community diversity is there उसके लावा pattern biodiversity भी देखने को मिलती है अब यह जो आपकी biodiversity है यह अलग-अलग factors की कारण हो सकती है ठीक है जी जैसे food web में कुछ अलग देखने को मिला zonation में कुछ अलग देखने को मिला अलग-अलग zones में चीज़े मिल रही है या आपके habitat condition में कुछ difference देखने को मिल रहा है तो उसकी वज़े से जो changes देखने को मिलते हैं that is pattern diversity अब यहाँ पे हम कुछ terms के बारे में बात करेंगे जो आने वाले exam में शायद आपके लिए important हो सकती है उसके इलावा हम बात करेंगे उन species की जिनके बारे में frequently news में बात हुई है तो आईए शुरुआत करते हैं आज के lecture की दीकिए सबसे पहली term है आज की biopiracy अब biopiracy के लिए मैं आपको एक example देता हूँ माल नीजे आपकी एक company है ABC अब यह जो आपकी ABC company है इसने कुछ product पनाए और इसके लिए local knowledge और यह कह लिजे nature को use करा माल नीजे एक आपकी कोई tribe है उसके पास एक ऐसी knowledge है जिससे cancer cure हो सकता है अब आपकी ABC company ने इससे करोड़ों रुपे कमाए अब होता क्या है कि आप अपने profit में सी कुछ भी नहीं देते हैं इस tribe को तो that is biopiracy जहां पर इस local tribe को कुछ ने कुछ compensation मिलना चाहिए था इनकी knowledge के लिए बट वो नहीं दिया गया that is biopiracy अब अगली term है bioprospecting अब यह क्या होता है माल लिजे आप systematically या organized manner में कुछ search करते हैं ठीक है कुछ useful product को और वहाँ पर आप biosource को use करते हैं माल लिजे आप किसी plant के कुछ हिस्से को use करें microorganism को use करें या किसी animal से कुछ या आप कह सकते हैं गाय के urine को use करते हैं तो वैसा कुछ मतलब animal का कुछ part भी हो सकता है वो जैसे Chinese medicines में हम देखते है frequently animal bones ये चीज़े use होती है तो आप ये कह सकते हैं कि कुछ ऐसा part आप use कर रहे हैं तो यहाँ पर आप अगर इससे कुछ overall society के लिए benefit drive कर रहे हैं और या आप उस चीज को commercialize कर रहे हैं that is bioprospecting मतलब एक तरहां से वो research work है आप वहाँ पर ढून रहे हैं कि कुछ ऐसा मिल जाए जिससे मैं कोई like बिमारी ठीक कर सकूँ या ऐसा कुछ अब अगली term है bio mining अब bio mining क्या होती है माइनिंग तो आप सभी ने सुना होगा जैसे coal की mining होती है iron की mining होती है ऐसे सभी तरहां के आपके metal की mining होती है but what do you mean by bio mining then अब देखी जब आप किसी micro organisms को use कर रहे हैं जहां से आप किसी economic interest like आपके कोई mineral है उसको extract कर सके rock से या mine के waste से that is bio mining अब ये जो technique है generally हम उन areas में use करते है जहां पर आपकी soil polluted है और यहां पर आपको ज़रूरत किस चीज की है कि आप soil में इसी कुछ metal को भार निकाल सके अब एक तो वो आपके metal economic use में आ सकते है और दूसरा वो pollution को भी खतम कर सकता है अब now what is bio essay आप इसको ऐसे समझ सकते हैं आपने bio indicator समझाना तो सेम चीज यहां पर देखिए यह detect करता है किसी भी चीज में जिसे environment में ecological environment में किस तरह की disturbance आईए चाहे वो physical factor हो चाहे वो chemical factor हो अब यह जो आपके bio essay हैं इन्हें हम use करते हैं pollution की study में मान लेजे किसी lethal chemical का कोई रिसाव हो गया है और हमें यह देखना है कि यह कितना हो रखा है तो उसमें हम bio essay को use करते हैं क्योंकि वो आपको physical और chemical state बता सकते हैं जिसकी वज़े से ecological disturbance आई है किसी particular area में इसके बाद आते हैं आपके botonical garden अब यह botonical garden क्या होते हैं दिखें मान लीजे आप एक scientist है आप plan कर रहे हैं कि आप various tree, herb, climber इनको आप save करके रखेंगे तो यह है botonical garden मतलब आप कई बार देखते हैं कि एक particular area होता है आपकी city में ठीक है जी यहाँ पे आप कुछ plant और tree को उगाते हैं जो आपको ऐसा लगता है कि बार इनको खत्रा है और इस area में मैं species को conserve कर सकता हूँ तो that is botonical garden इसके बाद आता है आपका zoological park अब यह जो आपका zoo है ना यह stationary भी हो सकता है, mobile भी हो सकता है मतलब ऐसा हो सकता है कि चलता फिरता हो या एक जगा रुका हो अब इसमें हम include कर लेते जैसे circus को भी और आपके rescue center को भी यहाँ पर हम उन animals को include नहीं करते हैं जो किसी license dealer के पास हो मालने जिए किसी के पास permission है captive animal रखने की तो उस animal को यहाँ पर include नहीं किया जाएगा अब हमने इतनी ज़्यादा बात कर लिया biodiversity की तो आईए अब समझ लेते हैं कि किस तरह से हम इस biodiversity को conserve करते हैं तो पहला तरीका है XC2 XC2 मतलब आप बाहर ले जाकर X मतलब बाहर जैसे कहते हैं ना कि मेरी X है मेरा X है तो X मतलब जिन्दगी से बाहर यहाँ पर मतलब जहाँ पर हो मिलता है उस area से बाहर अब देखिए आपने कई बार देखा होगा कि zoo में कुछ animals को रखा जाता है यह captive breeding में कुछ animals को रखा जाता है यह कुछ plant species हैं उन्हें हम seed banks में रखते हैं यह botonical garden होगे horticals से sites होगी recreational gardens होगे तो यहाँ पर आप जो यह animals और plant की species को conserve कर रहे हैं यह इनके natural habitat से दूर है तो इस वज़े से इस तरह की conservation effort को आप क्या कह देते है exe to conservation अब कई बार आप सुनते हैं कि हमने किसी जानवर को captive breeding में रखा उसकी जब population फिर से viable हो गई तो हमने उसे reintroduce कर दिया तो यहाँ पर जिसे हम बात करें कि जैसे vultures की population की बात करें यह गिर रही है तो हम इने captive breeding में रख सकते हैं यहाँ पर इनकी population माल लेजे 1000 या 500 हो गई है जब इतनी हो गई है कि sustainable है अब इनको कोई खत्रा नहीं है extension का at that case हम इसे क्या करते हैं exe to conservation अब in-situ conservation क्या होता है जहाँ पर आप animal को conserve करते हैं बट लेकिन उसके खुद के घर में मतलब उसके natural habitat में जाकर आप उसे conserve करने की बात करते हैं that is in-situ conservation अब इसके भी बहुत सारे example हैं आपने कई बार frequently news में सुना होगा wildlife centuries, national park, biosphere reserve, reserved forest, protected forest यह सभी आपके example किसके हो गए in-situ conservation के लेकिन देखिए in-situ में हम सिरफ और सिरफ focus करते हैं major species पे बड़ी species पे और उसके चलते बाकी सभी species भी आपकी conserve हो जाती है तो वेराज यहाँ पर x-situ में आपका focus हो सकते हैं कि एक या दो main species पे हो but in-situ में आप overall पूरा biosphere reserved या natural habitat ही save कर रहे है अब कई बार आपने news में एक term सुनी होगी dieback what is dieback? यह एक ऐसा phenomenon है जो plant यूज करते हैं माल लेजे यह पेड़ है अब यहाँ पर इसकी जो tip है ना इस tip से यह मरना start होगा ठीक है जी? starting from the tip और फिर आगे चलकर जैसे इसके बाकी जो parts है उसके उपर impact देखने को मिलेगा अब यह एक तरहां की adaptation है to the adverse condition अब इसमें होगा क्या? तीक है tip से अगर यह मरना start होगा तो जब तक इसके actual में parts के उपर बात आएगी जैसे stem वगरा तब तक हो सकता है कि जो adverse condition है वो reverse हो चुकी हो तो इससे benefit क्या होगा? माल लिजे tip से यह start हुआ था पत्ता है एक उसकी tip से यह start हुआ अब यह जो पत्ते की tip से start हुआ धीरे-धीरे करते हो यह fail रहा है माल लिजे और यहाँ पर आते-आते condition reverse हो गई तो क्या होगा? सिर्फ impact इस area में ही देखनी को मिलेगा plant के, बाकी area तो बच गया तो यहाँ से plant आपका फिर से grow कर सकता है तो adverse condition जब भी होती है तो आप देखेंगे कि यहाँ पर die back mechanism को follow करते है plants जहाँ पर impact tip से बाकी portion की तरफ move करता है आईए, अब बात करते हैं इंडिन प्रस्पेक्टिव की देखेंगे आप सभी जानते हैं कि इंडिया जो world का area है landmass के अगर बात करें तो इसके 2.4% area को represent करता है बट एक चीज मैं बता दू, इस 2.4% area में हम लगभग दुनिया की 7 से 8% इंडिया में प्रजातियों को रखते हैं मान लेजे अगर दुनिया में 100 species मिल रही हैं तो उसमें सी 7 से 8 species इंडिया में भी मिलती हैं अब इसमें आप include कर सकते लगभग 45,000 प्रांट्स की species उसके इलावा लगभग 91,000 आपकी एनिमिल्स की species अब अगर आपसे पूचा जाए कि इंडिया में बायो diversity कहाँ कहाँ मिलती है तो आपको याद हना है कि इंडिया में बायो diversity जो है वो दो एरिया में मेजर ली आप कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है एक है आपका वेस्टन घट और दूसरा है आपका नॉर्थ इस्टन इंडिया अब ऐसा क्या हुआ कि आपके इंडिया में इतनी ज़्यादा आपको बाओ डिवर्स्टी देखनी को मिलती है अगर आप इंडिया के क्लामेटिक कंडिशन को दिखे न तो यहाँ पर आपको बहुत विरियेशन मिलती है उसके इलावा अगर बात किये जाए इंडिया के फिजिकल फीचर की जिसे आपको नॉर्थ में हिमाल्याज मिलते हैं ठीक है जी इस साइड पेनिसुलर इंडिया होने के गार्ण यहाँ पर अलग फीचर मिलते हैं यहाँ पर वेस्टन घाट है यहाँ पर इस्टन घाट है फिर यहाँ पर आपका डेजर्ट एरिया आ जता है यहाँ पर पुर्वान्चल वाला पार्ट आ गया तो इन सब भी विरियेशन के कारण ना इंडिया की जो बायो डिवरस्टी है वो बहुत जादा देखने को मिलती है हमारे यहाँ पर फॉरस्ट भी है, विट्लेंड्स भी है, ग्रास्लेंड, डیजर्ट, कोस्टल और मरीन इको सिस्टम तो इस वज़े से इंडिया में जो वराइटी है वो कहीं नि मिलती और कई species तो इंडिया में ही मिलती है और कहीं भी नि मिलती जैसे नेलगिरी ताहिर की बात करें मालाबार कवीट की बात करें ठीक है जी शंगाई डियर की बात करें तो ये species जो हैं पर्टिक्लरली इंडिया में ही मिलती है अब यहाँ पर एक चीज बता दूँ की बायो डिवर्स्टी होट स्पॉट क्यों होते है देखिए ऐसे एरिया जहां पर आपको बहुत ज़्यादा बायो डिवर्स्टी मिलती है बट कहीं न कहीं थोड़ा एरिया फरजाइल है अब ऐसे होट स्पॉट चौनतीस है अल ओवर दो वर्ल इन में सी चार इंडिया में आते हैं अब कौन कौन से हिमाल्याज, वेस्टन घाट, नौर्थ इस्टन इंडिया, निकोबार अब ये आपके चार बायो डिवर्स्टी होट स्पॉट है जो इंडिया में भी मिलते हैं इसके लावा जैसे आप जैसे कभी सुनते हैं इनके बारे में तो आप ऐसे सुनेंगे ये आपके पार्ट है बायो डिवर्स्टी होट स्पॉट के उसके लावा स्पीसिस रिचनेस क्या होता है आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है क्योंकि कल मैंने आपको पढ़ाया था अब यहाँ पर इंडिया मैमल्स की रैंकिंग में 7 आता है बोर्ड की रैंकिंग में 9 और रेप्टाइल्स की केसिज में हम 5 उसके लावा आपने कई बार कई जगा पर लिखा होगा कि इंडिया सत्रा मेगा बायो डिवर्स कंट्रीज में सी एक है तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यह कहा किस ने था UNEP यानि United Nations Environmental Program के अंडर इन्हों ने यह कहा था कि सत्रा मेगा बायो डिवर्स कंट्रीज हैं और उन में सी एक इंडिया भी है अब बाकी के बारे में भी जान लेते हैं जादतर कंट्रीज आपको एक्वेटर के आसपास देखने को मिलेंगी तो इस चीज का थोड़ा ध्यान रखना उसके लाबा हो सकते कि कुछ कंट्रीज एक्वेटर के परे भी मिलें जैसे आप यहाँ पर देखते हैं कि ट्रॉपिकल कंट्रीज कौन कौन सी जैसे इंडिया, अस्ट्रेलिया, डॉमिनिक एकल उसके लाबा यहाँ पर एक चीज जो आपको याद रखनी है कि भारत ने इतनी वराइटी ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स हमारे यहाँ पर मिलते हैं हम इतने ज़्यादा बायो डिवर्स है तो इस वज़े से एक नेशनल जीन बैंक बनाया है अब यह जो बैंक है यह बनाया कि इसने नेशनल ब्यूरो आफ प्लांट जिनेटिक रिसोर्स ने अब यहाँ पर इसको रिस्पॉंसेबिल्टी दी गई है कि आप कंजर्व कीजे जितने भी यूनीक आपको प्लांट स्पिशिस मिलते हैं आप सीड्स वगरा कह सकते हैं जितने भी आपको यूनीक सीड्स वगरा इंडिया में मिलते हैं आप उसको कंजर्व कीजे फॉर दा लॉंग टर्म बेसिस मतलब ऐसा हो कि कलको हमारे यहाँ पर प्लांट की कोई स्पिशिस डिस्ट्रक्ट हो जती है तो उस चीज में भी हम इसको कंजर्व कर सकें उस सिचोईशन में भी हम इस चीज से रिकवर कर सकें तो इसके लिए हमने जीन बैंक बना रखा है उसके लावा बायोम्स की बात करी जाए इंडिया में तो आपको यह याद रखना है कि पांच मेजर बायोम्स इंडिया में मिलते हैं अब बायोम्स क्या होते हैं यह तो मैं आपको बता चुका हूँ कि एक definite climate pattern मिलता है आपको जहां पर आपके कुछ certain plant और animals ही grow कर पाते हैं मतलब एक particular climatic condition में किस तरह क्या आपको plant और animal मिल रहे हैं that is why अब यह plant और animal आपस में किस तरह से interact करते हैं यह भी इस biome में हम देखते हैं अब यहां पर पांच major biome जो इंडिया में मिलते हैं that are tropical humid forest, tropical dry deciduous forest, warm desert या semi arid area बोल सकते हैं और इसके इलावा है coniferous forest और alpine meadow लीगे यह जो आपका tropical humid forest है यह आपको western ghat वाले area में मिल जाएगा इस area में ठीक है जी यह area जो है यहां पर आपको dry deciduous यह पूरे पार्ट में ही मिल रहा है लगबग थोड़ थोड़े patches छोड़ कर जो आपका desert वाला पार्ट है वो आपको यहां पर मिल रहा है उसके इलावा जो आपका कौनी forest forest है वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा mountains area में और alpine meadow भी आपको कहाँ पर मिलेगा इसी area में मिलेगा जहां पर आपकी mountain की उचाई कुछ certain height से उपर होगी अब यह 5 biomes है जो आपको इंडिया में देखने को मिलते हैं इसके लावा एक aspect है geography का जो deal करता है कि किस तरहां से plant animal और वहां की geography आपस में interlinked है तो इस study को आप क्या कह देते हैं बायो geography अब phyto geography क्या होती है जहां पर आप plant के बारे में बात करें मतलब जो आपका plant की origin से deal करता है और वो कैसे अपने environment से interrelated है यह क्या होगी आपकी photography अब ऐसे ही आपकी geozography भी होती है जहां पर आप बात करें animal की distribution migration इन सभी चीजों की आईए अब इन 10 zones के बारे में भी बात कर लेते हैं देखे 25 provinces तो बहुत जादा हो जाएंगी but मैं आपको यह 10 bio geographical zones के बारे में बता देता हूँ जिसे map तो आपको मैंने यहां पर दे ही रखा है but आईए एक बार इनके बारे में थोड़ा-थोड़ा जान लेते हैं जिससे हमें थोड़ा idea मिल जाएं कि यह 10 bio geographical area हमें कहां मिलते हैं तो पहला है आपका Trans-Himalian Zone यह आपको तिब्बत वाले area में मिल जाएगा cold desert वाले लॉल्स पीती वाला area और यह लगभग आपके इंडिया के landmass का 5.7% है अब यहां पर आपको करा कोरम range लदाग जसकर कैलाश mountain यह सभी मिल जाती हैं इसके लावा important यहां पर क्या-क्या देखने को मिलता है जैसे आपको लदाग mountain तिबतन प्लेट्यू और यहां पर Trans-Himalians जो भी आपको सिक्किम वाले पार्ट में मिल रहा है वो भी सिक्किम से अबव या उसके आसपास वो भी इसमें include होता है इसके बाद आ जाता है दूसरा आपका Himalayan zone अब Himalayan zone में आपको लगबग 2400 किलोमेटर की mountain मिल रही है Starting from the नंगा परवत और आपके नामचा बरवा तक जो भी है वो सभी इसमें included होगा कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि कश्मी से शुरू हो जाइए आप और अरुनाचल परदेश तक सभी कुछ इसमें included है अब यहाँ पर आपकी entire North Western India की जो भी mountains से वो आ रही है तिल आपकी North Eastern part of India अब यहाँ पर यह हमारी country का 7.2% area को represent करता है और इसमें हिमालिया आता है आपका North Western हिमालिया West हिमालिया, Central हिमालिया और East हिमालिया इन सभी को हम इसमें include करते हैं अब इसके बाद आते हैं आपके desert zone अब यह तो आपको पता होगा कि mostly आपको कहां देखने को मिलेगा राजिस्थान में बट इसके इलावा आपको हरियाना, पंजाब और गुजरात वाली एरिया में भी देखने को मिलता है desert area यहाँ पर आप अरावली hills के North Eastern पार्ट से start होंगे और run-off कच तक जाएंगे उसके इलावा alluvial plain जो भी आपको इंडिस्री रिवर के west में मिलता है that is also included in this अब यह जो area है यह इंडिया का 6.6% को represent करता है अब यहाँ पे आप थार और run-off कच इन दोनों को include करते हैं इसके बाद आता है आपका semi-arid zone अब यह जो है ना आपका, यह peninsular इंडिया में भी देखने को मिलता है जैसे आपका यह western घाट है और इस सेड़ आपको देखने को मिल रहा है मान लिजे desert area तो इसके बीच का जो transition area है that is semi-arid zone अब यहाँ पे आप अब यहाँ पे आप इंडिया का major part देखते हैं जैसे आप देखते हैं अब यह लगबग आपके इंडिया का 5.6% area को represent करता है और यह आपका पंजाब का plains area है या आपका गुजरात का राजपताना area गुजरात और राजपताना area है जो आपका इन सभी को include करेगा अब अगला part है आपका western घाट देखें western घाट के area में आपको कई बार देखने को मिलता है कि पहाड भी है, plain area भी है जो coastal area है, वो भी है तो यहाँ पर आप तापती river से नीचे जो भी आती है आपका area that is under western घाट अब यहाँ पे हम उन area को include करते हैं जो आपकी तापती river है ना गुजरात के आसपास के area में आपने देखी होगी तापती river से जितनी भी आपकी south में hills पड़ती है that is western घाट का पार्ट अब यहाँ पे आपको जो चीज याद रखने है कि इंडिया के geographical area है उसके 5.8% को represent करता है इसमें मालाबार पे अब इसमें हम include करते हैं मालाबार plains होगे western घाट की जितनी भी mountains है उन सब को इसके लावा decan plateau अपने आप में भी एक अलग से zone है जो आपकी लगबग 4.3% area को represent करता है country के अब यहाँ पर जितनी भी आपको vegetation मिलती है ना जादा तर deciduous है यह आपको south और central part of plateau में देखने को मिलता है peninsular plateau में और यहाँ पर आप कह सकते कि जो आपके central highland है छोटा नागपूर plateau यह eastern highland है यह आपके central plateau यह decan south है इन सभी area को आप इसमें include करते हैं देखिए यह जो मैं आपको बता रहा हूँ ना side में यह आपके bio geographical provinces है इन चीजों को ध्यान रखना हो सकता है paper में आपसे पूछा जाए तो इस चीज को थोड़ा आप mind में रखके चलना है मैं इसकी detail में नहीं जा रहा हूँ bio geographical provinces की क्योंकि exam perspective से वो इतना important नहीं है अगर आपको नाम भी पता है तो भी आपके लिए sufficient है उसके बाद अगला आता है आपका gangtic plane जो country की लगभग 11% landmass को represent करता है और शुरू होता है दिल्ली से और खतम होता है कॉलकता में अब यहाँ पे आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट पंगोर इस सबी आपका area आता है सबसे ज़्यादा densely populated area में सी एक है और यहाँ पर आपकी बायो डिवस्टी के उपर सबसे ज़्यादा impact भी पड़ा है अब इसमें आप दो तरह के provinces देखते है एक है आपका upper gangtic planes और दूसरा है आपका lower gangtic planes उसके लावा यहाँ पर आपको याद रखना है कि यह north eastern zone जो है आपका अलग से एक province है अगला zone है हमारा north eastern zone यहाँ पर आप जो आपकी non-himalian mountains है जिसे हम provincial भी कहते हैं उसको आप इसमें include करते हैं जैसे उसके आज़ पास के plains को भी इसमें include करते हैं और यह लगबग आपका 5.2% country की land mass को represent करता है अब यह एक तरह का transition जो हुआ है एक तरफ आपको चाइना मिल रहा है एक तरफ आपको इंडो मलायन मिल रहा है और एक तरफ आपको इंडिया वाली जो हिमाल्या वाली range है वो दिख रही है तो यह तीनों आकर यहाँ पर meet करते हैं मिलते हैं तो इस वज़े से यहाँ पर bio diversity बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है उसके लावा rainfall भी एक factor है इसमें आप include करते हैं भरंपुत्रा वैली को और साथ की साथ नॉर्स इस्टिन इंडिया की hills को अब बात करते हैं आइलेंड्स की देखे आपको पता ही है कि Bay of Bengal में हमें कौन सा आइलेंड मिलता है अन्यमान है निकोबार बहुत ज़्यादा bio diversity देखने को मिलती है बट यहाँ पर जो आपका land mass है वो बहुत छोटा है लगबग लगबग आपके country के 0.03% है land mass अब यहाँ पर आपको दो प्रोविंस देखने को मिलती है एक अंडेमान और एक निकोबार अब लास्ट जोन है आपका coast अब यहाँ पर आपको east और west दूनू साइड में coast देखने को मिलते है उसके लावा लक्षदीप area को भी आप इसमें include करते है तो प्रोविंसेज में क्या क्या आजेंगे west coast, east coast और लक्षदीप अब यह कुछ आपकी important information थी about bio geographical areas या zone कह लिए आप आईए अब बात करते है florist या botonical regions आफ इंडिया की आमोमन हमने इंडिया को 9 हिस्सों में divide कर रखा है ऐसे florist region में जहां पर आपको plant की या flora की variety बहुत ज़्यादा मिलती है अब यहां पर आपका पहला region आज़ता है western हिमालियास उसके बाद eastern हिमालियास उसके इलावा जो western part में हमारे को desert मिल रहा है वो गैंगिटिक प्लीन्स, असम, सेंट्रल इंडिया, मालाबार, डेकन और अंडेमा यह आपके 9 important botonical regions है दीखे बायो डेवरस्टी के बारे में हम जान ही रहे हैं तो आईए यह भी समझ लेते हैं कि algae, fungi, bacteria या आपके bryophyte, gymnosperm, angiosperm यह क्या चीज़े होती हैं एक बार इन्हें भी समझ लेते हैं सबसे पहले अगर बात किज़े algae की तो यह एक तरह के plant ही है, इनमें भी chlorophyll होता है बट यह non-differentiated type के हैं मतलब यहाँ पे आपके जो organs हैं जिसे root होगी, stem होगी, leaf होगी यह चीज़े develop नहीं होती बट क्यूंकि इनके अंदर chlorophyll है इस वज़े से यह photosynthesis को perform कर सकते हैं इसके बाद second आते हैं आपके fungi अब यहाँ पर आपको किसी तरह का कोई chlorophyll नहीं मिलता मतलब chlorophyll बिलकुल absence है अब यह जो आपके bacteria होते हैं saprophytic और parasitic होते हैं parasitic मतलब आपके ऊपर यह आपकी body के ऊपर dependent हैं होस्त हैं आप इनके और saprophyt में आपको पता होगा कि यह थोड़े बहुत कई बार beneficial भी हो सकते हैं बट most of the time जो आपके bacteria है वो pathogenic है अब इसके बाद आते हैं आपके lichens अब lichens क्या होते हैं देखें यह एक तरह का symbiotic relation है आपका दो चीजों के बीच में algae और fungus के बीच में यह एक दूसरे को benefit देते हैं और एक साथ रहते हैं इन दोनों को मिला कर combination को क्या कह देते हैं lichen अब इसके बाद आते हैं आपके bryophyte bryophyte वो है इसके बाद आते हैं आपके taridophyte अब यह taridophyte क्या है इनके अंदर आपको सब कुछ well defined part मिलेंगे जिसे इनकी roots अलग होंगी इनकी stems अलग होंगी इनके leaves अलग होंगी सब कुछ आपको देखेगा और यहाँ पर इनके पास vascular bundles मतलब जहाँ पर आपके xylem phylum की बात करते हैं वो भी exist करते हैं जैसे हमारी body के अंदर नस होती है न तो plant के अंदर होते है xylem phylum जहाँ पर से उनका जैसे food material या water transport होता है तो इस चीज को थोड़ा ध्यान में रखना gymnosperm क्या होते हैं gymnosperm वो आपके organisms हैं या वो plants है NGO sperms आपके वो plants हैं जिनके seeds जो हैं वो कहीं न कहीं closed रहते हैं इसके लावा एक type का plant आपका ओर होता है जिसके नाम है insectivorous अब जहाँ भी आपको soil के अंदर nutrition value इतनी नहीं मिलती मतलब मान लीजे एक ऐसी soil है जहाँ पर leaching हो चुकी है जहाँ पर आपको minerals वगेरा इतने नहीं मिल रहे हैं तो ऐसे harsh condition में आपको देखने को मिलते हैं insectivorous अब यहाँ पर क्या होता है कि यह trap कर लेते हैं insect को अपने किसी भी like plant के part के अंदर जिससे वो nutrition को drive करते हैं मतलब यह कहीं न कहीं आपके छोटे मोटे insect को खाने वाले plants है अब देखे एक बार यह जान लेते कि आपके किस area में कितने endemic plants हमें मिल रहे हैं ठीक है जी अगर floral endemism के बारे में बात करें तो सबसे ज़्यादा हमें देखने को कहाँ पर मिलते हैं हमें देखने को मिलते हैं Penisular India में जहां पर हम include कर रहे हैं Western घाट और Eastern घाट को लगबग 2600 species आपकी flora की ऐसी हैं जो endemic है वहाँ पर उसके लावा इसके बाद आता है आपका North Eastern part of India जहां पर लगबग आपको 2500 ऐसी species देखने को मिलती हैं जो endemic है particularly उसी एरिया की उसके लावा आपका North Western part of हिमाल्या जहां पर आपको पंजाब, हर्याना वगएरा जम्मू, कश्मीर, हिमाचल वगएरा देखने को मिलता है तो यहां पर भी 800 ऐसी species हैं जो वहाँ पर particularly endemic हैं लास्ट में आता है आपका अंडेमाने निकुपार वाला एरिया जहां पर आपकी 200 species endemic है अब एक बार detail में समझ लेते हैं insectivorous plants के बारे में ताकि आगे से आपको कभी इसके बारे में कोई दिक्कत ना हो दीकिए यह जो आपके plant दिख रहे आपको यहां पर मालीज़े अगर कोई मक्खी या insect आके बैठेगा तो इसका यह जो जार है या इसका यह जो माहत है यह बंध हो जाएगा तो आपके जो plant strap करते हैं इस तरह से insect को that are insectivorous अब इंसानों को खाने वाले पेड नहीं है यह छोटे होते काफी size में अगर बड़े size में होते तो शायद हमें भी खा सकते थे अब यहां पर आपको याद रखना है कि दो तरह के आपके insectivorous plant होते हैं एक होते active एक होते passive अब जहां पर आप इस तरह का जाल देखते हैं जहां पर आपके leaf के अंदर आप insect को trap करते हैं that are active insectivorous plant अब इसके लावा जो passive है इसमें आप क्या देखते हैं यहां पर आपको कुछ जग शेप का दिखेगा plant के अंदर और इसके अंदर आपके insect आके गिरता है और यहां पर वो eventually digest होते हैं अब भारत में मिलने वाले insectivorous plants के बारे में मैंने यहां पर लिखा हुए जैसे दोरसेरा या संड्यू या आपकी नेप्थनिंस इस सभी आपके example किसके हैं insectivorous plant के अब यहां पर मैंने आपको नाम तो दे दी है इन्ही याद करने की जिम्मेवारी आपकी रहेगी अब कल हमने बात की थी invasive alien species के बारे में एक बार फिर से हम इनके बारे में जान लेते हैं और इनसे होने वाले impact को भी समझ लेते हैं although जो आपकी invasive alien species है इसकी definition तो हमने कल की क्लास में भी देखी थी आज थोड़ा detail में समझते हैं कि होता क्या है यहां पर लेकि कई बार ऐसा होता है कि कोई आपकी species होती है जैसे आप catfish का example ले लीजे अब catfish इंडिया के water bodies में मिलती है तो इससे problem क्या है लेकि जो catfish है उसका predator जो है न वो इंडियन water में available नहीं है अब क्योंकि इसका predator यहां पर available नहीं है तो होगा क्या अब इसकी population ग्रो करेगी अब इसकी अगर population ग्रो करेगी जो native fish है इंडिया की उसके लिए problem हो जाएगी अब ऐसा क्यों देखिए यहां पर इनका तो predator present है इनको तो predator खाएगा इनकी population चेक भी रहेगी और साथ की साथ दूसरी मार इनके उपर यह पड़ेगी कि shelf in catfish या जो आपकी catfish है यह इनके food के उपर भी attack करेगी मतलब कहीं न कहीं आपके खाना आधा हो गया या उससे भी कम हो गया आपके पास और साथ की साथ आपके predator वहां पर मौजूद है अब क्योंकि आपके जो normal fish इंडिन वाटर में मिलती थी यह सारी खतम हो जाएंगी मालेज़े कुछ भूग के मारे मर गही और कुछ को इनके predators निखा लिया मतलब आप एक यह बात समझे कि catfish उसका food नहीं है अब यह यहाँ पर करेंगे क्या अब जैसे इनका food खतम यानि यह जो normal fish आपके मिल रही थी यह खतम इसके बाद जो आपकी बड़ी fish होगी big fish वो मरना स्टार्ट होगी उसके उपर dependent जो आपकी अगली fish होगी वो मरना स्टार्ट हो जाएगी और क्यूंकि आपकी catfish की population outgrow हो रही थी तो इसके वज़े से जो माल लेजे अगर ये छोटे मोटे plants या आप कहलेजे other fishes पे dependent है खाने के लिए तो कहीं न कहीं उनकी भी population के उपर impact बढ़ सकता है क्योंकि इनकी population अगर भड़ेगी तो यहाँ पर आप ये देखेंगे कि जो food availability है वो automatically कम हो जाएगी जैसे human population आज की date में बहुत जादा वढ़ रही है इस वज़े से आप ये देख रहे हैं कि दुनिया में भी food की कमी देखने को मिल रही है अब ये तो मैंने आपको पूरा mechanism समझा दिया definition में आपको बता चुका था तो इस चीज को थोड़ा याद रखना मतलब ये example आपको दुरुस्त example है जिससे आप इस चीज को अच्छे से समझ सकते हैं अब यहाँ पे हमें समझना होगा कि क्या impact पड़ता है invasive alien species का अब जैसा कि मैंने आपको बता है कि आपके increase हो सकते हैं आपकी जैसे marine ecosystem है वो degrade हो सकते हैं fresh water ecosystem है वो भी degrade हो सकते हैं अब यहाँ पे मैंने आपको कुछ examples दे रखें आपको इनको याद करना है पक्का से और इनके इलावा जो आपकी current affair में रहेंगे उनको भी आपने लिख के याद करना है और किन एरिया में ये मिलते हैं आपको ये भी देखना होगा जैसे needle bush, black vertley, goat weed और prickly poppy इन सभी को आप याद रख सकते हैं और इनके नीचे भी आपको मैंने और भी बहुत से दे रखें आप इन सभी को याद रख सकते हैं मैं आपको एक और example दे देता हूँ जिससे आपको थोड़ी और clarity होजे आपको पता होगा कि ये एक grass है Congress grass ये इंडिया में कैसे आई देखे, actual में Congress government की starting make scheme थी PL480 जहाँ पर हम USA से wheat को import कर रहे थे अब जो ये wheat हम import कर रहे थे तो हुआ क्या कि USA से कुछ आपके जिसी ये जो Congress grass वाले जो वो थे ना seeds वो भी wheat के साथ आगे अब क्यूंकि हम तो इस seeds को साफ करके खाते हैं उसको लगक पूरा धोध हूँके तो हुआ क्या कि ये जो आपके Congress grass के seeds हैं ये जो गिहूं के साथ आए थे ये आपके land में ये आपके अलग-अलग area में फैल गे अब जैसे ही ये आपके seeds अलग-अलग area में फैल गे तो ये खर्पतवार बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी तो इस वज़े से इन्हीं क्या नाम दे दिया गया Congress grass क्योंकि Congress के time पे आई थी और उस time Congress बहुत ज़्यादा फैली हुई थी बड़ी party हुआ करती थी although अब तो बहुत different scenario इनके लिए but इस तरह कि आपकी जो grass ये फैली थी तो इन्हें local भाशा में नाम दे दिया गया था Congress grass तो इस चीज को याद रखना अब कुछ plants होते हैं आपके medicinal plants अब ये कौन से होते हैं आपने कई बारी सुना होगा कि तुलसी के बहुत फायदे हैं अलोवीरा के बहुत फायदे हैं मिंट के बहुत फायदे हैं गार्लिक के बहुत फायदे हैं तो इस आर सम medicinal plants उसके लावा यहाँ पर मैंने आपको नाम और भी बहुत से दे रखे जैसे ब्लू वैंडा रेड वैंडा ट्री फर्न्स आपके elephant's foot ये सभी आपके किसके एक्जामपल हैं medicinal plants के तो एक बार आप इन्हें देख सकते हैं उसके लावा Animal Discovery 2019 एक annual basis पे हम magazine चापते हैं जिसे चापता है कौन Zoological Survey of India उसके लावा Plant Discovery 2019 इसे पब्लिश किया था Botanical Survey of India ने अब इन दोनों organization के बारे में हम थोड़ी detail में पढ़ेंगे लेकिन जब हम organization से deal कर रहे होंगे या Indian Act और Law से deal कर रहे होंगे तब अभी के लिए हम इसकी detail में नहीं जाएंगे बस आप ये याद रख लीजे कि ये दो organization है और इनके बारे में मैं आपको detail में बताऊंगा जब हम Indian Laws के बारे में बात करेंगे आईए अब बात करते हैं हिमालियन फोटिल पे किस तरह का हमारे को flora और fauna मिलता है तो देखिए आपको generally यहाँ पर evergreen या semi evergreen type of forest मिलेंगे जिसमें आपके salt, bamboo, silk cotton tree tall, grassy meadow savana type के area आपको tri region में देखने को मिल जते हैं तो ये सब कुछ आपको देखने को मिलता है हिमालियन फोटिल्स में यहाँ पर आपको animals मिलते हैं जैसे elephant, sambar, swampy deer cheetal, hawk deer, barking deer जंगली sewer, tiger panther, hyena इस सब ही आपको मिल सकते हैं इनमें सी कुछ important है जैसे आपके golden langur और ग्यंक्ते घर्याल इन दोनों को आप याद रखना इसके बाद बात कर लगते हैं western हिमालिया में semi-evergreen आपको rhododendron देखने को मिलते हैं यहाँ पे hills पे आपको bamboo, bridge, alpine इस तरह के trees देखने को मिलते हैं अब यहाँ पे आपको दो-तीन important जानवर हैं जिनके बारे में जानना ज़रूरी है एक तो Tibetan wild ash जैसे हम kang बोलते हैं उसके लावा wild goat जो यहाँ पर हिमालिय इबिक्स मिलती है उसको याद रखना इसके लावा चीरू या आप यह कह सकते antilope जो यहाँ पर blue ship देखने को मिलते है that is very important उसके लावा यहाँ पर आपको एक deer की category मिलती है कश्मीर स्टाक जो आपके कश्मीर का जम्मो कश्मीर का state animal जब वो state हुआ करती थी तो state animal भी हुआ करता था अब ut animal बोलते हैं कि नहीं मेरे को पता नहीं बढ़ हाँ उस समय पे यह state animal था किसका कश्मीर का उसके लावा आपको सिक्किम स्टाक भी देखने को मिलते है golden eagle यह आपकी कुछ important species है जो आपको यहाँ पर देखने को मिलती है आईए अब बात करते हैं eastern हिमाल्यास की यहाँ पर आपको किस तरह के पेड़ पौते देखने को मिलते है तो आपको आर्टिक, सब आर्टिक टेंपरेट, सब टॉपिकल वाम टॉपिकल इस सबीड तरह के आपको trees देखने को यहाँ पर मिल सकते हैं उसके लावा आपको salt forest भी देखने को यहाँ पर मिलता है और evergreen trees भी देखने को मिलते हैं जो आप अगर बात करें इसके foot hill के आसपास यहाँ पर आपको salt forest और evergreen forest देखने को मिलता है सब ट्रॉपिकल फॉरस्ट आपको लगबग 2000 मीटर तक की अलिवेशन पर देखने को मिलता है उसके लावा यहाँ पर आपको देखने को मिलता है हायर आलिटिटूट पर मॉस्स और इंफर्न, ब्रीच भी देखने को मिलती है उसके लावा कौनी फॉरस्स फॉरस्स भी देखने को मिलते हैं यहाँ पर आपको मिलते हैं जिसे पाइन, फिर, यान, जुनिपर्स यह सभी देखने को मिलते हैं इसके लावा और भी बहुत से आपको यहाँ पर प्लांट्स और ट्रीज देखने को मिलते हैं तो इनके बारे में थोड़ा रीड कर लेना अब बात किजे जानवर यहाँ पर किस तरह के मिलता है और कौन से इंपोर्टन्ट है तो रेड पांडा आपको बहुत ज़्यादा इंपोर्टन्ट है यहाँ पर उसके लावा वन हॉन राइनो यहाँ पर बहुत इंपोर्टन्ट है और एलिफिंट वगरे तो आपको नॉर्मली पता ही है यहाँ पर मिलते है एक यहाँ पर wild water buffalo मिलती है that is very important उसके लावा swamp deer जिसे हम dancing deer भी बोलते हैं वो भी मिलते हैं यहाँ पर और snow leopards यहाँ पर important है उसके लावा clouded leopard भी यहाँ पर important है आईए अब जानते हैं peninsular India के बारे में अगर बात किजिए peninsular India की तो यहाँ पर आपको दो तरहा के trees देखने को मिलते हैं एक जहाँ पर dominant species है आपकी salt tree दूसरा वो जहाँ पर आपकी dominant species है teak देखिए जो आपके eastern side है या northern side है वहाँ पर आपको salt tree में देखने को मिलते हैं because वहाँ पर बारिश जादा होती है whereas अगर बात किजिए southern plateau की तो यहाँ पर बारिश कम है तो यहाँ पर dominant करता आपका teak although आपको western ghat area में evergreen type of vegetation मिलती है ठीक है जी आपको राजस्थान वाले area में thornish scrub forest देखने को मिलते हैं तो यह चीज़े अलग है बट आपको यह चीज़े याद रखनी है और यहाँ पर आपको याद रखना है कि कुछ species तो आपकी common ही है जैसे elephant, जंगली sewer, deer जिसे हम चीतल भी बोलते है बट यहाँ पर एक important species है भूरा दा बारा सिंगा बारा सिंगा यहाँ पर ही देखने को मिलते है हमें उसके लावा barking deer हो गए आपके wild dog जिसको ढोल बोलते है वो भी इसी area में देखने को मिलते है लगबग पूरे आपके peninsular इंडिया में उसके लावा यहाँ पर कोई important species नहीं है सिवाए loin के क्योंकि loin आपके सिर्फ गुजरात वाले area में मिलते है तो इस वज़े से gir forest में इस वज़े से इसे याद रखना आईए अब बात करते हैं इंडियन desert की जहाँ पर आपको देखने को मिलते है बबूर, बीर, खेजरी, ट्रीज उसके लावा cactus भी देखने को मिलते है इन सभी में एक बात common है कि इनोंने heat के against अपने आपको कही न कहीं tolerant बना रखा है इसके लावा यहाँ पर आपको देखने को मिलते है अब देखे कुछ बच्चे इसे bastard पढ़ लेते हैं तो bastard नहीं बोलना है इंटर्वियों में गलती हो जाएगी और गलत इतना impression जाएगा कि कभी selection नहीं हो पाएगी तो bastard है इसका नाम उसके लावा crackle, rodents, asiatic wild ass, जंगली घदा यहाँ का उसके लावा desert cat, red fox, reptiles यहाँ पर जैसे lizard, sneaks, tortoise सब मिलते हैं यहाँ पर आपको एक ऐसी lizard भी मिलती है जो आपको सिरफ desert area में देखने को मिलती है और इसे नाम दियागे geekos वैसे तो lizard की common परजाती का नाम होता है geekos बट इसे भी याद रख लेना उसके लावा tropical rainforest आपको देखने को मिलते है वेस्टन घाट और डॉर्थिस्टन पार्ट अफ इंडिया में अब यहाँ पर आपको घने घने जंगल भी मिल सकते हैं और grassland भी मिल सकते हैं अब जो आपके temperate type of forest है जो आपको वेस्टन घाट में मिलते हैं निलगरी एरिया में उन्हें हम कह देते हैं शोलाज इसके लावा यहाँ पर आपको moises, fern, epiphytes, orchards यह सभी देखने को मिलते हैं यहाँ पर आपको evoni, indian rosewood, malibar kino यह सभी तरह के trees देखने को मिलते हैं अब यहाँ पर भी जो आपके animals हैं जनरली सभी common types हैं यहाँ पर आपको याद रखने हैं एक तो hulog gibbon को जो की आपका इकलोता ape है जो इंडिया में मिलता है उसके लावा असम मौस्की के बारे में आपको जानना जरूरी है ठीके जी, pill tail, macao के बारे में जानना जरूरी है loin tail, macao के बारे में जानना जरूरी है नेलगिरी लंगूर, नेलगिरी मंगूस यह आपके endemic species हैं जो इसी एरिया में देखने को मिलती है तो माला बार कुईट इन सभी के बारे में आप यहाँ पर लिख सकते हैं इसके इलावा अगला है आपका mangroves जो आपके सुंदरबन एरिया में देखने को मिलते हैं यहाँ पर आपको सुंदरी ट्री देखने को मिलता है जिसके वज़े से सुंदरबन एरिया का नाम सुंदर पड़ा था इसके इलावा यहाँ पर आपको spotted deer, pigs, lizards, monkeys, royal bengol tiger देखने को मिलते हैं और कई बार salt water crocodile भी देखने को मिलता है इन एरिया में अब यहाँ पर मैंने कुछ animal species के बारे में आपको लिखके दिया है जैसे pigmy hog है यह आपका छोटा सा pig है, जंगली सूर जो कि आपको grasslands वाले एरिया में देखने को मिलती है और यह एक तरहां कि indicative species है जो आपको grassland की health के बारे में बताता है अब यहाँ पर आप याद रखना कि यह जो grassland है यह बहुत ज़्यादा important है आपके इंडियन राइनोसोर्स के लिए सैम डियर के लिए, बफैलोस के लिए आपके हिस्पिड हेर और बंगॉल फ्लॉरिकन इन सब के लिए यह important है अब यह जो आपको pygmy hog है कहां देखनी को मिलते है दीकि तराइ एरिया में आपको देखनी को मिलते है जहां पर आप मालनेजे यह हिमालिया है हिमालिया की जो foot hill है इन एरिया में आपको तराइ रीजिन देखनी को मिलते हैं तरहाई region वो होते हैं जहां पर आपकी जो river है जो उपर हिमालिया से उतर रही है वो कहीने कहीन रिमर्ज करती है और वहाँ पर आपको swampy और dam condition देखने को मिलती है इसके लावा ये पहले पूरे के पूरे आपको हिमालियन फुटेल में देखने को मिलता था पर प्रॉब्लम ये हुई कि हमने habitat इतना डिस्ट्रक्ट कर दिया कि इसकी वज़े से ये अब थोड़े कम देखने को मिलते हैं अब ये सिरफ और सिरफ मानस वाइल लाफ सेंचरी के एरिया में देखने को मिलते हैं और 1996 में हमने captive breeding program के under species को रखा था अब यहाँ पर आपको comment box में मुझे ये बताना है कि captive breeding program होता क्या है और government ने इसे कब start किया था इसके लाबा यहाँ पर आपको ये पता होना चाहिए कि असम में हमने इस captive breeding के थ्रू सुनाई रूपई जो आपकी एरिया है वहाँ पर इसे reintroduce किया था 2009 में इसके बाद आप बात कर सकते हैं माला बार क्वीट की ये endemic है आपके इंडिया में ही आपको केरला वाले पार्ट में देखने को मिलती है rare species है यहाँ पर आपको याद रखने है कि ये जो plain area है या hill slopes है या evergreen forest जो आपका मिलता है वेशन घाट में उन area में ही आपको देखने को मिल सकता है नेक्स है आपके समात्रन राइनोस ये आपके smallest और most endangered species है पांचो राइनोस species में सी अब इंडिया में सी तो ये extent हो चुकी मतलब regionally अब इंडिया में नहीं मिलते although पहले आपको हिमालिया के foot hill में और north eastern part of India में ये देखने को मिलते थे बट अब नहीं मिलते उसके लावा बात कीज़े जावन राइनोस की ये भी आपके इंडिया से extent हो चुकी है हाँ थोड़े बहुत इनके numbers आपको जावा और वियतनाम में देखने को मिलते हैं तो इस चीज को आप याद रखना next है आपका कश्मीर stack जिसे हम red deer भी बोलते है इंडिया कहीं native है ये आपको generally आपकी high valleys में देखने को मिलते है mountain area में देखने को मिलते है खास कर कश्मीर और चंबा वाले area में ये पहले आपका state animal हुआ करता था जम्मू कश्मीर का अब मैं आपको एक बात तो पहले बता चुका हूँ कि मुझे नहीं पता अब ये जम्मू कश्मीर UT हो चुकी तो इससे state animal कहेंगे या नहीं इसके उपर थोड़ी दुईदा है आने वाले time में थोड़ा clarity मिलेगी तब इसको देख लेंगे बट एक चीज याद रखना कि एक समय पे ये state animal हुआ करता था जम्मू कश्मीर का उसके लावा इन्हें threat क्या है देखे जिस तरह से urbanization चल रहा है जिस तरह से construction चल रहा है तो उस वज़े से इनके habitat destruction हो रही है उसके लावा जो domestic animals इतने ज़्यादा मिलते हैं इंडिया में हम कहते हैं न लाव स्टोक इंडिया में सबसे ज़्यादा है all over the world तो उसके वज़े से over grazing भी होगी तो इनको भी खाना कम मिलेगा फिर उसके लावा लोग इने मार के बेचते भी हैं अब next important animal है आपका डुगाउं अब ये जो आपकी sea cow है ये आपको मिलती है इंडियन ओशन में खासका 27 degree north latitude के आसपास और यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ जैसे इंडियन ओशन की यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ इंडियन ओशन की उस coastal area की जो आपके East Africa को टच करता है और खासकर आपके इंडिया में अन्नेमान एं निकोबार, लकदीप, आइलेंस वगारा को टच करता है अब जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ कि इसे Sea Cow भी कहते हैं और यह आपके Coastal Water में मिलता है जहाँ पर जैसे आपको Mangroos वगज़रा मिलते हूँ या आपको Sea Grass मिलती हूँ, उन एरिया में देखने को मिलता है अब इंडिया में कहां-कहां देखने को मिलता है है हमें Gulf of Manar, Gulf of Kach और अन्यवाने निकोबार एरिया में इसके लावा अगला है आपका Fresh Water Dolphin या River Dolphin भी बोलते हैं इनका Habitat आपको कहां देखने को मिलता है जनरली इंडिया में, बांगला देश में, निपाल में, पाकिस्तान में जहां भी आपको Ganga River या Indus River मिलती है इन दोनों में ये आपको देखने को मिल सकते हैं अब Ganga River Dolphin आपको कहां-कहां मिलेगी देखें, आप Ganga की बात कर रहे हैं तो आपको Indus, Ganga, Bhramputra, Megna, Karanphuli, Sangu इन सभी River सिस्टम में ये आपको मिल सकते हैं इसके लावा यहां पर इसका Habitat आपको देखने को मिलता है बांगला देश, इंडिया और नेपाल में Ganga और Bhramputra ऐसी दो Rivers हैं जिसमें ये आपको देखने को मिलती है अब यहां पर आपको याद रखने हैं कि ये इंडिया का National Aquatic Animal भी है इसके बाद बात कीजए इंडियस रिवर डॉल्फिन की तो ये वैसे तो आपको पाकिस्तान में देखने को मिलेगी पर उसके अलावा इंडिया में दो रिवर सिस्टम में देखने को मिल सकती है व्यास और सतलोज नेक्स है आपका Bengal Florican अब ये आपका Rare Bustard है जो आपको यहां पर इस एरिया में देखने को मिलता है और इसकी खास बात यह है कि जब भी ये मेटिंग करने वाला उतना तो उससे पहले मेटिंग डायंस करता है मतलब नाचता है अब यहां पर आपको यह याद रखना है कि जहां पर इंडिया में सवाना टाइप आफ फॉरस्स आपको देखने को मिलते हैं उनी एरिया में यह बंगॉल फ्लॉरिकन आपको देखने को मिलता है इसके लावा आपको एक चीज याद रखने हैं कि यह नेटिव है तीन कंट्रीज का कमबोडिया, इंडिया और नेपाद अब इंडिया में कहां कहां मिलता है यह उत्तर प्रदेश, असम और अनाचल वाले एरिया में इस वज़े से यह थोड़े important species हुजती है अगली आपकी species है white ballad hirons की अब यह आपको 5-6 एरिया में देखने को मिलता है जिसे असम और अनाचल प्रदेश में उसके लावा आपको भुटान और कुछ जगा पे महिनमार में भी यह देखने को मिलता है यह आपको generally river के आसपास देखने को मिलेगा या lakes के आसपास देखने को मिलेगा तो इसके बारे में इतना ही जानना था आईए बात करते है pink head duck की जो यहाँ पर आपके male species होती है उनकी जो color है वो pink color का होता है around उनके head के और neck के आसपास का जिसके वज़े से इनका नाम पढ़ा था pink head duck अब यह आपके like still water area में मिलते है यह आपको lake वगएरा इस area में देखने को मिलते है marshes area में देखने को मिलते है swamp area में देखने को मिलते है और उन area में भी देखने को मिलते है जहाँ पर tall grass हो हाल फिलार में यह इंडिया के लावा bangladesh और महिनमार में भी देखने को मिलते है और खासकर इनकी population सबसे ज़्यादर देखने को मिलते है north eastern part of India में आईए अब बात करते है Siberian crane की जो आपका migratory bird है और आपको देखने को मिलता है क्योलादियो नेशनल पार्क में जो की राजिस्थान में है यह wetland area में आपको देखने को मिलता है आईए अब बात करते हैं Chinese pongaline की यह generally आपको हिमालिया के foothill में देखने को मिलती है और यह आपको जैसे Eastern Nepal, Bhutan, North Eastern India और बांगलादेश की area में देखने को मिल सकती है generally यह आपको उन area में देखने को मिलती है जहाँ पर आपको limestone forest मिलते हो, bamboo forest मिलते हो या tropical forest यह grassland और agriculture field में भी आपको देखने को मिल सकती है उसके लावा एक बात जो important है यहाँ पर वो यह है कि यह night के time पर ज़्यादा active होतने है इस वज़े से इन्हे nocturnal भी बोला जाता है अब आप सभी यह सोच रहे होंगे कि sir ने किसी भी species का IUCN status या इंडिया के इसाब से status नहीं बताया है तो मैं यहाँ पर यह चीज बता दूँ कि आप सभी ने यह homework करना है लेकि इन में सी कुछ species होंगी जो आपकी endangered होंगी कुछ endemic होंगी कुछ आपकी particularly indicative species होंगी तो इन सभी के बारे में यह important fact आपने अपनी notebook में लिखने है दरसल problem यह होती है कि कई बार आप notes में लिखीवी चीजों को धंग से पढ़ते नहीं है और मैं यह चाहता हूँ कि आप अपनी notes खुद थोड़े बहुत बनाएं जो important चीज़े हैं वो आपको खुद को लिखनी चाहिए इस वज़े से यहाँ पर जान बूझ कर मैंने IUCN status इनका mention नहीं किया अब आपको इन सभी के बारे में Google करके इनके IUCN status को देखना है और अपनी note book में यह चीज़े लिखनी है आगे बात करते हैं Indian gasoline की जिसे हम चिंकारा भी बोलते हैं यह animal species आपको western और central इंडिया में देखने को मिलती है उसके इलावा पाकिस्तान और अफगानिस्तान में भी इसकी stronghold है अब यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि यह आपको plains में थोड़ा बहुत hilly area, sandy area, arid area या light forest area जहाँ पर ज़्यादा घने जंगल नहीं है उन area में भी देखने को मिल सकती है अगली species है आपकी clouded leopard अब यह कहाँ पर देखने को मिलती है हमें यह हमें देखने को मिलती है हिमालिया के foot hill में जैसे निपाल वाले area में भी और आपको south east asia में भी देखने को मिल सकती है और उसके लावा चाइना में भी जनरली आपको evergreen type of forest में देखने को मिलेंगे उसके लावा dry deciduous forest में भी हमालियाज में यह आपको देखने को मिल सकती है अब बाद कर लेते हैं कुछ और important animals के बारे में जिनके बारे में आपको पता होना जैसे इंडियन गौर यह जो आपका इंडियन गौर है यह आपको forest के उपर ज्यादा impact नहीं देखने को मिल रहा है humans का उसके लावा यहाँ पर आपको water के availability ठीक ठाक मिलती है और जो grasses हैं वो ज्यादा nutritious होती है तो इस वज़े से आपको यह चीज़े याद रखने है क्योंकि यहाँ पर आपको temperate grassland type of area मिलता है इसके लावा आपको याद रखना है golden लंगूर के बारे में जो आपको भुटान और नॉर्थ इस्टन पार्ट specially असम वाले पार्ट में देखने को मिलते हैं अब यह आपको generally moist evergreen forest में देखने को मिलते हैं river के आसपास वाले area में और moist decidus area में देखने को मिल सकते हैं अगला है आपका हिमालियन ibex जो की आपका distributed है जो की बहुत widely distributed है जिसे अफगानिस्तान वाला area हो गया आपका चाइना वाला area हो गया या इंडिया हो गया आपका इंडिया में कहां कहां जैसे जम्मू कश्मीर हिमाचल परदेश, हिंदू कुश्री इंच कराकोरम और ट्रांस हिमालिया वाले पार्ट में आपको हिमालियन ibex देखने को मिल सकते हैं यह mountains में देखने को मिलते हैं जहां पर आपको alpine meadow type of forest देखने को मिलते हैं उसके लावा होलोग गिबन के बारे में जान लेते हैं लेकि होलोग गिबन्स जो हैं यह आपको दो तरह के मिलते हैं western और eastern part में north eastern इंडिया आगया, bangladesh आगया उसके लावा इंडिया में अरुनाचल, परदेश, अशम, मनिपूर, मेगाले, तृपुरा, मिजुरम, नागालें यह सभी आजेंगे अप टू जहां पर आपको ब्रह्म पुतरा देखने को मिलती है उसके लावा east में आगर हम बात करें तो eastern extent है इसकी दिहांग के आसपास यह आपको species avargan type of forest में देखने को मिलती है इसके बाद आती है आपकी eastern hulwok given अब यह आपको मतलब world के हिसाफ से east में जाना है, इंडिया के हिसाफ से नहीं यहां पर यह आपको देखने को मिलती है South China में, चिंदवीन जो कि आपको like Myanmar वाले एरिया में देखने को मिलती है उसके इलावा यह आपको वहाँ पर भी mountain area में देखने को मिलती है pyro जो आपको महाँ काड़ dominant forest है, उस area में यह देखने को मिलती है और यहाँ पर इंडिया में यह नहीं मिलती है उसके लावा अरुनाचल परदेश में थोड़ा बहुत देखने को मिल सकती है अब बात करते हैं रेड पांडा के यह जो आपके रेड पांडा है यह हमें मिलता है निपाल, इंडिया, भुटान, मेहनमार, साउथ चाइना इन सभी एरिया में अब बात किजाएं इंडिया में particularly कहां मिलता है तो मिगालियन प्लैट्यू और नॉर्थ इस्टन इंडिया में यह देखने को मिलता है यह जनरली आपको टेमपरेट एरिया में देखने को मिलता है जहां पर आपको बैंबू ट्री देखने को मिलती है इसके लावा loin tail macaw बहुत important species है जो आपके endemic है सिरफ और सिरफ western घाट में यह आपको देखने को मिलते है करनाटिका, केरला और तमिलनाडो वाले एरिया में यह आपको tropical evergreen forest type of area में देखने को मिल सकते है इसके बाद आते हैं आपके नीलगिरी ताहर, जो के आपके केरला तमिलनाडो वाले एरिया में देखने को मिलते है western ghard में नीलगिरी biosphere reserve उसी एरिया में यह देखने को मिलते है यहाँ पर आपको यह high elevation मतलब जहाँ पर आपको temperate grassland देखने को मिलते है उन एरिया में देखने को मिलते हैं यह तमिल नाडू का कहीं न कहीं स्टेट एनिमल भी है इसके बाद बात करते हैं हिमालेन मस्क डियर की बहुत important species है जो आपको हिमाल्याज में देखने को मिलते है खासकर आपके भुटान, इंडिया में सिक्किम, नेपाल और चाइना वाले एरिया में यह आपको अल्पाइन एरिया में देखने को मिलते हैं खासकर जो आपके बैरन प्लैट्व है इस एरिया में या अल्पाइन मिड़ों हैं इन एरिया में आपको देखने को मिल सकते हैं इसके बाद अगली important species है आपकी One Horned Rhinos जिसे हम Great One Horned Rhinos भी बोलते हैं अब यह जो Rhinos है आपको दो पार्ट में देखने को मिलते हैं जिसे Northern पार्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको Indus River के आसपास गंगा रिवर के आसपास भरंपुत्र बेसिन के आसपास देखने को मिलते हैं और इसमें आप include करते हैं नेपाल और भुटान वाला एरिया को भी अब यह जो जितने भी आपके तरही रीजिन होते हैं जहाँ पर आपको Swampy Dam Forest मिलते हैं इसके लावा अगले हैं आपके Swamp Deer जो कि आपको Northern और Central इंडिया में देखने को मिलते हैं उसके लावा यह आपको Indo-Gangetic Plain वाले एरिया में भी देखने को मिलते हैं अब जादे तर आपको Indo-Gangetic Plain में Sal Forest देखने को मिलते हैं या Grassland देखने को मिलते हैं तो इन एरिया में ही आपको ये Deer की प्रजाती मिलती है इसके बाद बात करते है Tibetan Gaslay की जो कि आपको Tibetan Plateau में मिलती है उसके लावा लगदाक और सिक्किम वाले एरिया में भी देखने को मिलती हैं High altitude जितने भी आपके Plains हैं Grasslands हैं उन एरिया में ये आपको देखने को मिलती है अब बात करते है Tiger की जो कि distributed है आपके South West Asia में Central Asia में उसके बाद बात करते है Tiger की जो कि आपको Tropical Asia में आईए अब बात करते है Tigers की ये आपको जनरली Tropical Forest वाले एरिया में मिलती हैं और ये आपको बांगलदेश, बुटान, कंबोडिया, चाइना, इंडिया, इंडोनेशा, लाओस, मलेशिया, मैनमा, नेपाल, रश्या, थालंड और वेतनाम जैसे एरिया में देखने को मिलती हैं आईए अब जानते है स्नू लियोपोड के बारे में जो कि आपको हाई माउंटेंज में मिलते हैं जैसे पामीर वाले एरिया होगया, आपका कराकॉरम वाला एरिया होगया, हिंदु कुष और आपके हिमालियन रेंज वाला जो एरिया होगया जम्मू, कश्मीर, हिमाचल, परदेश, सिक्किम, उत्राखन, उन एरिया में यह आपको अल्पाइन और सब अल्पाइन एकोसिस्टम में देखने को मिलते हैं इसके लावा हम बात कर लेते हैं घड़ियाल की भी, जो कि आपको चंबल वाले एरिया में देखने को मिलती है UPSC ने इसके उपर कोशिन भी पूछा था कि नेचरली आपको घड़ियाल कहां देखने को मिलते हैं तो चंबल रिवर, घिरवा रिवर, सोन रिवर, इन एरिया में आपको देखने को मिलते हैं इस्टिल पार्ट में जहां पर यह सिरफ फ्रेश वाटर में ही रहते हैं उसके लावा ओली, रिडली, टर्टल, काफी बार आप इनका नाम सुनेंगे अब यह आपको थ्रूआउट ट्रॉपिकल वाटर देखने को मिलते हैं इन में एक चीज है यह अरिबाड़ा प्रफार्म करते हैं आपके उडिशा के कोस्ट के आसपास घृमाथा वाले एरिया में इस वज़े से आपको यह फ्रिकुंटली न्यूज में दिखेंगे अब क्योंकि यह मास नेस्टिंग करते हैं तो इस वज़े से इनको थोड़ा धेंजर है खत्रा है तो इस वज़े से गौर्मेंट इन्हें भी बचाने की कोशिश कर रही है उसके लावा नील गाए इसके बारे में इतना जानना इंपॉर्टन नहीं है बट आप एक चीज याद रखना है कि यह क्रॉप की डिस्ट्रिक्शन वगरा करती है तो कई बार इनको मारने की पर्मीशन दे दी जाती है गौर्मेंट द्वारा यह आपको जनरली एरेड, स्क जानते हैं कि माइग्रेशन में क्या होता है कि एक परसन दूसरी प्लेस पे जाने की कोशिश करता है चाहे वो रेगुलर बेसिस प्यों जैसे आपने टांस हूमन के बारे में सुना होगा वह जैसे ही बारिशे जैसे थंड पड़ती है तो उपर के इलाकों से जहां पर सकते हैं तो इस तरह के आपकी जो moment है that is migration ये थोड़े छोटे distance के लिए भी हो सकती है और कई हजार किलो मीटर के लिए भी हो सकती है जैसे साइबेरियन क्रेन की बात की जए तो वो कई हजार किलो मेटर तै करके भारत के राजिस्थान एरिया में आता है अब यहाँ पर क्या reason से जिसकी वज़े से आपके कोई bird migrate करता है या shift करता है पहला reason climatic condition particularly कुछ हार्श हो सकते किसी condition उतनी अच्छी नहीं रही हो या फिर उन्हें ऐसा लगता हो कि किसी particular area में nest बनाना काफी अच्छा रहेगा तो उन cases में आपके जो birds है वो migrate करते है अब यह दो तरह की migration हो सकती है एक होते है वो जो सर्दियों के time पर है एक वो जो गर्मियों के time पर है तो यहाँ पर आपक आपको इनके नाम के बारे में एक बरी रीड करना है ताकि अगर कोई ऐसा question आ जहें तो आप उसे eliminate कर सकें साथ की साथ आपको याद रखना है कि Asian call या आपकी black crowned night here on यह सभी वो birds हैं जो summer के time पर migrate करते हैं अब यहाँ पर एक चीज के उपर गौर करना इनके उपर इतना ज देखने हैं ताकि अगर गलती से UPSC आपसे ऐसा कोई question पूछ लेती है या कोई ऐसा effect दे देती है जहाँ पर elimination में help कर सकते हैं सिर्फ उसी point of view से इनके बारे में पढ़ना है अब ऐसा नहीं है कि आप हर रोज सुबह उठकर इसका रटा लगाए मैं आपको कहूंगा कि आप एक बड़ी नाम देख लीजे थोड़ा familiar रहेगा तो आप easily चीजों को eliminate कर सकते हैं अगर आपको चीजों के बारे में पता हो आएए अब बात करते हैं schedule of wildlife protection act 1972 की जिसे हम wildlife protection act 1972 के अंडर देखते हैं अब यहाँ पे आपके 6 schedule हैं जहाँ पर आपके like poaching, smuggling और illegal trade उन animals की आप नहीं कर सकते हैं जो schedule 1 से 4 के अंदर है उसके लावा 5-6 में कुछ और चीज़े हैं उनके बारे में भी हम जान लेते हैं लेकि जो आपका schedule 1 है या part 2 है schedule 2 का इन सभी में आप उन चीजों को या उन जानवरों को रखते हैं जहां पर जिनको absolute protection दी गई है मतलब अगर आप इन और काफी आप यह कह सकते की particularly एक एरिया में ही मिलते हैं इस तरह के अनिमल्स हैं उसके लावा schedule 2 में हमने कुछ ऐसे अनिमल्स को रखा हुआ है जैसे आपके धोल हो गया जो आपको हर जगा मिलता है फिर भी इनके conservation को थोड़ा monitor करने की ज़रूरत है flying squirrel हो गया himalian brown bear हो गया यह सभी इसमें आते हैं schedule 3 और 4 में वो animals आते हैं जिनको protection तो दी गई है बट यह protection कम है as compared to जो हमें यहाँ पर animals मिलते हैं अब यहाँ पे आपके animals आ जाते हैं जैसे नील गाए गोरल, barking deer या आपके vultures वगरा आगे यह सभी आपके schedule 3 और 4 में आते हैं इसके बाद schedule 5 में cat को मार सकते हैं flying fox को मार सकते हैं तो यह सभी को मारना आपको allowed है इसके लावा छेवे schedule में हमने उन चीजों को रखा हैं जैसे आपके red venda है blue venda है जो आपके plants हैं जिनका like cultivation collection और extraction या trade आप कर नहीं सकते हैं आपको prohibited हैं जैसे माल लेजिए आपने सुना होगा कि यह अफीम क paid होते हैं या पौधा होता है तो उसको आप उगा नहीं सकते हैं वो आपके schedule 6 के अंडर ही mention है तो यहाँ पर आपको इन चीजों को याद रखने हैं आईए एक बार बात कर लेते हैं IUCN की classification की देखिए यह book इन्होंने first time publish की थी 1966 में और उसके बाद से लगातार यह book publish होती अब यहाँ पर कुछ pages के बारे में मैं आपको बता देता हूँ जैसे pink pages होते हैं यह वो pages होते हैं जहाँ पर आप critically endangered species को mention करते हैं उसके लावा कुछ green pages भी होते हैं जहाँ पर आप उन species को रखते हैं जो पहले endangered थी पर अब recover कर चुकी हैं अब यहाँ पर आपको कुछ categories के बारे में मैं बता देता हूँ जो बहुत important आपके exam point of view से जब भी आप किसी animals के बारे में पढ़ें तो आपको special focus करना इन 3-4 categories पर जैसे आपके extinct जो आपको अब मिलते ही नहीं मतलब इनका जो last individual था वो भी मर चुका है that is extinct उसके लावा दूसरे आते extinct in wild मतलब इनकी जो surviving population ह वो हो सकता है किसी capital breeding center में मिलती हो या zoo वगरा या किसी ऐसे area में मिलती हो बट जहाँ पर यह naturally मिलते थे वहाँ पर इनकी population अब खतम हो चुकी है इसके इलावा जो आपके critically endangered वो species होते हैं जिनकी last 10 सालों में लगबग 90% population खतम हो चुकी है लगबग इनका population size 50 individual से कम है और आ आने वाले सालों में यह extent हो सकते हैं बहुत ज्यादा खत्रा है इनको तो यहाँ पर मैंने इसके कुछ criteria लिखे हुए although एक बड़ी read कर रहे ना ज्यादा detail में जाने की जूर्थ नहीं है पट फिर भी थोड़ा बहुत आपको पता होना चाहे कई बार prelims में आपको कुछ से कम हुई है अभी लगबग इनके धाइसों से जादा mature individual मिलते हैं और 20% probability है कि आने वाले 20 सालों में यह गायब हो सकते हैं मतलब extent हो सकते हैं कोई भी species इस category में हो तो आपको उसके बारे में जरूर से याद करने हैं देखिए आप एक page पे 3-4 column बना लेना उसके ऊपर आप आप vulnerable को भी add कर सकते हैं अब यहाँ पर जो भी आपकी species एक साल में न्यूज में रही है जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए आप इस चार्ट के अंदर fill कर देंगे अब कई बार होता क्या है कि जो आपके notes होते ना या आप यह कह लिजे जो आपको newspaper cuttings वगरा मिलते ह उनमें एक problem रहते है कि वो आपको एक जगा नहीं देते कि endangered species यह हैं या आपकी critically endangered species यह हैं तो आप कई बार उनमें confused रहते हैं बट अगर आप systematically इन चीजों को पढ़ोगे तो आपके दिमाग में यह रहेगी उसके लावा wonderable वो population है जहां पर हमार पास evidence यह है कि इनकी population last 10 सालों में लगबख 50% तक कम हो गई हैं अभी हाल फिलाल में इसके 10,000 से ज़्यादा mature individual मिलते हैं और 10% probability है कि आने वाले 100 सालों में यह accident हो सकते हैं बट फिर भी इने considerably बहुत अच्छी protection दी जाती हैं इसके बा आपको threatened category में देखने को मिल सकते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि यह threatened category क्या होती है तो vulnerable, endangered और critically endangered जो आपकी species होती है इस सभी आपकी threatened categories में आती हैं उसके लावा least concern जिनके उपर हम परवान ही करते हैं जैसे चूहे वगएरा होगे यह सब चीजे जिनकी population बहुत जादा है तो इसके बारे में हमारे पास इनके लिए हमें चिंता करने की जुरूरत नहीं अब एक species होती है data deficient जिसके बारे में हमारे पास data नहीं है अभी तक हमें नहीं पता कि इनका क्या status है उसके लावा एक species होती not evaluated मतला अभी इन्हें analyze नहीं किया गया है तो यही कुछ चीजे है आपको बायो diversity में जो याद रखनी है अब यहाँ पे आपको दो-तीन काम दे रहा हूं मैं जिसे आपको करना ही होगा हर हाल में पहला काम तो यह है जितनी भी आपकी species हाल फिलहाल में न्यूज में रही है आपको जैसे मैंने बताया वो चार्ट बना के आपको वो करना है उ आप ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जब आप नेशनल पार्क या वाइड लैफ सेंचरी के बारे में लिख रहे हैं तो कुछ भी पॉइंट लिखोगे आपने यहाँ पर सिर्फ तीन पॉइंट जो मैं आपको बता रहा हूं वो लिखनी है पहला किस स्टेट में है किस एरिया मे यह आपको पता होना चाहिए आप जब इसे शॉट लिस्ट कर रहे तो आपने स्टेट वाइस किया जैसे मैंने आपको कहा अब पहला पॉइंट तो यह था दूसरा पॉइंट आपको याद रखने है किस तरह का फ्लोरा और फौना यहाँ पर मिलता है खासकर किस तरह के इंडिंजर स्पीशिज है यह कोई ऐसी स्पीशिज है जो यहाँ की की स्टोन स्पीशिज है उनके बारे में आपको पता होना चाहिए तीसरी चीज यहाँ पर से कोई अगर रीवर पास होती हो तो आपको उस रीवर का भी पता होना चाहिए और चौती चीज एक आपको के area को include करके question पूछ लिता है जैसा एक बार नीलगरी ताहिर जैसा एक बार नीलगरी biosphere reserve के बारे में पूछा था और भी बहुत से reserve के बारे में पूछा हुआ ऐसे तो आपको यह चीज़े पता हो नीची अगर आपने यह 4 point एक साल के जितने भी आपके biosphere reserve से उनके बारे में लिख लिए तो मैं guarantee देता हूँ कि biosphere के ऊपर आपका कोई question आया गलत नहीं होगा species के ऊपर कोई question आया गलत नहीं होगा अगर आप इस तरह से अपने notes को बनाएंगे आईए अब बात करते है pollution की अब pollution क्या होता है देखिए जब भी ऐसा होता है कि आपको किसी की आवाज नहीं पसंद और जैसे ही वो आपके कमरे में घुसता है तो आपको irritation होने लगती है तो वो भी आपके लिए एक तरह का pollution हो सकता है या आप ये कह सकते हैं कि आपके जो रिष्टेदार है के लिए that is environmental degradation अब pollution की कारण क्या है देखिए एक सबसे बड़ा कारण तो ये है कि हम humans की population बहुत ज़्यादा बढ़ गई है दूसरा कारण हमने industrialization इतने rapid pace पह किया है कि हमने environment की परवाब बिलकुल भी नहीं कि उसके इलाबा हमारा जो greed है लालज है उसकी वज़े से भी urbanization, volcanic eruption, radio activity इस सबी आपके कुछ कारण है जिसकी वज़े से आपको pollution देखने को मिलता है अब pollution के बहुत अलग-अलग type हो सकते हैं आज हम mainly deal करेंगे air pollution से उसके लाबा water pollution, radioactive pollution और soil and plastic pollution भी देखने को मिलते हैं अब अगर बात कीज़े pollution कितने type के होते हैं तो अगर यहाँ पे हम देखें कि कितने time के लिए आपका pollution रह सकता है environment में तो आपके pollution दो type के हो सकते हैं एक होता है bio degradable, एक होता है non bio degradable माल लिजए मैंने केली का छिलका फैका तो हो सकता है कि आने वाले time में वो आपके केली के छिलका वहाँ पर ना मिल या आप बात कीज़े sewage waste की केली का छिलका तो छोड़िए sewage waste best perfect example है अब यह जो आपका sewage waste है microbial action के साथ यह खतम हो सकता है तो यह आपका bio degradable waste हो गया मतलब यह ऐसा waste है जिसको हम कही न कहीं खतम कर सकते है या आपका bio degradable pollutant है waste छोड़िए pollutant भो लिए उसके लावा non bio degradable waste भी हो सकते है या pollutant भी हो सकते है अब यह ऐसे pollutant है जिनको कोई भी decompose नहीं कर सकते है जितने भी आपके naturally occurring microorganisms हैं उनके बसकी बात नहीं जैसे aluminium का can हो गया DDT हो गया pesticide, vedicides जो हम use करते हैं यह सभी आपके या plastic हो गया यह सभी आपके non bio degradable क्या है objects है या pollutants है इसके बाद किस तरह से यह exist करते हैं नीचर में उस हिसाब से भी हम देख सकते हैं कि pollutant कितने type के होते हैं अब एक होते है quantitative pollutant अमाल लीजे quantity के उपर depend कर रही है quantitative है ना अब carbon dioxide की अगर बात करें तो क्या carbon dioxide pollution है नहीं क्योंकि carbon dioxide एक छोटी मोटी amount में हमें चाहिए होता है अब क्यों चाहिए होता है photosynthesis को perform करने के लिए तो इस वज़े से थोड़ा बहुत तो carbon dioxide desirable है बट अगर carbon dioxide की मात्रा जरूरत से ज़्यादा भढ़ जाए तो that time it is a pollutant तो यह depend करेगा concentration के उपर कि यह pollutant है की नहीं अब यहाँ पर quality के उपर भी depend कर सकते है अब material की या chemical की क्या आपकी quality है उसके उपर depend करता है जो that is qualitative pollutant for example plastic है यह DDT है यह humans ने बनाया उसकी quality की वज़े से क्योंकि वो environment के उपर बहुत negative impact कर रहा है तो इस वज़े से वो आपका कौन साथ pollutant हो गया qualitative pollutant अब यहाँ पे आपके दो और type के pollutant हो सकते एक होते primary pollutant मतलब जो अपनी natural form में मतलब जैसे DDT है प्लास्टिक है अगर यह environment में as it is भी पड़ा है तो भी वो pollutant है बट एक होते secondary pollutant मतलब initially उनसे कोई problem नहीं थी लेकिन कुछ environmental reaction के कारण यह आपके secondary pollutant form होते हैं और यह pollution problem करते हैं for example आपने O3 के बारे में सुना है ozone जो आपको troposphere में मिलती है अब यह usually आपको जो volatile carbon compounds होते हैं उनसे मिलती है अब यहाँ पर जो आपकी light पड़ती है volatile organic compound के उपर यानि VOC के उपर इसकी वज़े से ozone form होती है तो इस वज़े से यह आपकी कौन से pollutant होगे secondary pollutant यह directly आपके environment में exist नहीं करते थे इसके लावा आपको याद रखना है कि natural pollutant भी होते है जैसे volcanic eruption से बने या forest fire से या grasses में आग लगने से उसके लावा anthropogenic भी हो सकते है जैसे factory की chimney से निकलने वाला धुआ vehicle से निकलने वाला धुआ और भी बहुत tribe के आपके pollution हो सकते है जो anthropogenic हो सकते है अब बात करते है air pollution की जब आपकी air की quality degrade कर जते है that is air pollution यानि कि आपकी air क्या हो चुकि है contaminated हो चुकि है यह आपका चौथा सबसे बड़ा factor है जिसकी वज़े से early death हो सकती है लोगों की अब ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ ऐसा कहना है state of global air report जो 2020 में publish हुई थी अब इसमें सी अगर तीन major कारणों के बारे में बात कीज़ए that is industrial pollution 51% उसके बाद आपका vehicle से निकलने वाला धुओ 27% और last है आपकी crops की burning का pollution जो की 17% है तो यह major आपके causes है air pollution की याद रख सकते हैं क्योंकि यह report अभी हाल फिलहाल में publish हुई है तो हो सकता है इसके उपर question आजए अब यहाँ पर भी आपके अलग-अलग type के pollutant होते है primary pollutant जो environment में होते है directly यह आपके environment में जाते है जैसे particulate matter उसके लाबा कुछ secondary pollution या pollutant जैसे कि आपके ozone लिया जो chemical reaction के through जो primary pollutant है उनकी chemical reaction के through form होते है इसके लाबा अगर हम यह देखें कि air pollution मिल कहा रहा है तो उस basis पे भी हम इसे दो हिस्सों में बाढ़ सकते है एक है आपके indoor air pollution दूसरे हैं आपके ambient या outdoor air pollution अब यहाँ पर आपको याद रखना है तो उस समय जो आपका pollution होता है that is indoor air pollution उसके लाबा कई बार ऐसा होता है कि जो आपका भार के area में आग लग जती है या आप यह कह लिजए volcanic eruption या उसके लाबा इंडस्ट्रिस से निकलने वाला धुआ यह सब ही आपके किसमें आ जते हैं outdoor air pollution में अब यह natural भी हो सकते है anthropogenic भी हो सकते है depending upon the situation अब इनका impact क्या है एक तो पहली बात यह आपके जो pollutant होते हैं इनकी वज़े से photosynthesis के उपर negative impact पढ़ सकता है तो इस चीज को आपको याद रखने है दूसरा sulfur dioxide यहाँ से produce होती है जिसकी वज़े से acid rain हो सकती है उसके इलावा आपके यहाँ पर ozone को damage कर सकती है chlorine कायमा जैसे बिमारी कर सकते है और plant में बहुत से impact और भी देखने को मिल सकते है जैसे उनकी leaf ज़ड सकती है fruits खतम हो सकते है उसके लावा कई बार plant के उपर ऐसे food लगे होते हैं जिसके बाद इससे fruit बनता है तो वो जो flower buds होते हैं वो भी गिर सकते हैं तो यह कुछ नुकसान है आईए कुछ बात कर लेते है major pollutants के बारे में although मैंने यहाँ पर table में बहुत detail में दे रखा है आपको बट मैं आपको कुछी चीज़े इसके बारे में बताऊँगा बाकी चीज़े आप read कर सकते हैं तो कि सारी चीज़े यहाँ पर factual है तो इनके बारे में मेरे को समझाने लायक कुछ नहीं लग रहा बट कुछ important points है जिसे मैं आपको बताना चाऊँगा जिसे अगर बात कीज़े carbon monoxide की तो यह colorless, odorless, tasteless gas है यह तो आपको पता ही है बट यह short lived है मतलब कुछी महीने atmosphere में रहती है और जब भी आपका incomplete combustion देखने को मिलेगा वहाँ से produce होगी carbon monoxide उसके लावा आपको volcanic eruption forest fire और photochemical reactions के थ्रूँ भी यह carbon monoxide मिल सकती है उसके लावा cigarette smoking के थ्रूँ भी carbon monoxide produce होती है उसके लावा आपको यह याद रखने हैं कि यह weak greenhouse gas है साथ के साथ यह ground level पे ozone formation में help करती है तो इन चीज़ों को आपको याद रखने हैं यह बहुत important चीज़े है अब यहाँ पे आपको carbon monoxide के बारे में एक बात याद रखने है देखिए जो carbon monoxide है न आपकी यह आपके हुमोग्लोबिन के साथ बहुत easily combine कर जबती है ठीक है जी माल लिजे एक जगा आपको oxygen मिल रही है और दूसरी जगा आपको carbon monoxide तो हुमोग्लोबिन की tendency होगी कि वो carbon monoxide के साथ attach करे rather than oxygen अब अगर यह आपका हुमोग्लोबिन के साथ attach होता है तो इससे बंदा suffocate होके मर सकता है reflexes में कमी देखने को मिल सकती है थोड़ा daisiness, confusion देखने को मिल सकती है और साथ के साथ इनसान की मौद भी हो सकती आपने कई बार सुना होगा की घर में इंगिठी जला के सोया था परिवार सुबह नहीं उठा तो basically carbon monoxide के कारण ही होती है जब limited oxygen supply में कोई चीज़ आपकी burn करती है तो वहाँ पर produce होती है carbon monoxide इसके लावा आईए बात करते है या gyres उनमें से भी देखने को मिल सकती है इसके लावा anthropogenic activity में यह आपको देखने को मिलती है coal power plant से ठीक है जी coal की burning से आप कह सकते है और उसके लावा आपको natural gas की burning से भी यह देखने को मिल सकती है अब यहाँ पर यह चीज़ याद रखने है कि यह water soluble है और जैसी यह water के साथ react करता है तो यह बनाते थे carbonic acid जिसकी कारण हलकी फुल की acid rain भी हो सकती है तो that is it उसके लावा health के उपर असर की बात करें तो कहीं न कहीं यह आपको suffocate कर सकती है आपको daisiness हो सकती है आपको सिर में दर्द हो सकता है और आप subconscious भी हो सकते है आईए अब बात करते है chlorofluorocarbon की जो कि आपका एक organic chemical है जिससे आपके ozone के उपर impact पड़ता है अब यहाँ पर मैंने इसको बता तो रखा है इसके बारे में discuss करेंगे हम कल की class में आज की class में नहीं कल हम Montreal protocol के बारे में पढ़ेंगे तो उसके बारे में हम वहाँ पर discuss करेंगे लेकिन आपको बताना था तो इस वज़े से यहाँ पर बता दिये अब यह जो आपके chlorofluorocarbons है यह आपके ozone को deplet करते है that you have to remember air conditioner और refrigerator में use होते है यह आपको याद रखने है वो गंदी है ठीक है जी जो आपको stratosphere में मिलती है वो अच्छी है क्योंकि वो हमें UV rays से बचाती है अब जो ozone आपको stratosphere की जगा troposphere में मिलती है उसके बारे में जान लेते हैं कुछ चीज़े अब जो ozone आपकी troposphere में मिलती है वो आपके आखों में जलन कर सकती, आपको like cold हो सकता है, निमूनिया हो सकता है, उसके लावा यहाँ पर आपको एक चीज याद रखने हैं कि जितने भी आपके volatile organic compounds हैं और carbon, monoxide, nitrogen, dioxide, यह important role play करते हैं जिसकी वज़े से आपकी oxygen, ozone में convert होती है, अब यहाँ पर इतना ही जानना important इसके बारे में आईए बात करते हैं nitrogen oxide के बारे में, अब यहाँ पर आपको याद रखने हैं कि यह nitrogen की सभी चीजों को count करता है, चाहे nitrogen oxide हो, dioxide हो, कुछ भी हो, उसके लावा यह आपके agriculture waste से, या आप यह कह सकते कि agriculture में जो हम fertilizer use करते हैं उससे nitrogen fixing plant से, और lightning से भी produce होती है, इ यह जो आपकी nitrogen है, इसकी वज़े से problem क्या होती है, nitrogen oxide की वज़े से, आपको smoke देखने को मिलती है, और smoke होती क्या है, smoke plus fog, इसके बारे में detail में बात करेंगे कल, जब हम air pollution को और ज़्यादा detail में जानने की कूशिश करेंगे, जहां पर हम इनकी remedies के बारे में भी बात करेंगे तब हम इसके बारे में अच्छे से समझेंगे, बट हाल फिलाल के लिए आप यह जानिए कि, यहां पर यह photochemical smoke को form करने में help करती है, और साथ की साथ, आपकी जो ozone, ground के आसपास form होती है, तो उसके लिए भी responsible क्या है, कौन है आपकी nitrogen oxide, इसके लावा यह आपके lungs में infection कर सकती है, breathing problem दे सकते है, asthma कर सकते है, और bronchiotis जैसी problem दे सकती है, अब इसी के साथ की एक gas है, आपकी sulfur dioxide, अब यह भी आपकी जैसे pungent gas है, जिसमें आपको थोड़ी like smell बड़ी गंदी सी आती है, irritating से smell है इसकी, अगर natural source की बात करें तो volcanic activity से वो release होती है, thermal power plant, आपके जो sulfide ores होते उनसे produce होती है, तो यह सबी चीज़ें जहां से produce हो सकती है, अब health के उपर अगर impact की बात करें तो यह आपको बहुत बिमार कर सकती है, respiratory disease कर सकती है, उसके लावा smog और acid rain, दोनों के लिए ही कारगर साबित, दोनों में ही help करती है आपकी sulfur dioxide, उसके लावा बात की जाए, volatile organic compound की, तो यह generally आपको उन चीज़ों में मिलते हैं, जो बहुत जल्दी evaporate हो जाती है, जैसे आपने thinner देखा है, paint घर में करते हैं, तो उसमें हम thinner का use करते हैं, या लड़कियों ने nail polish, nail paint remover सुना होगा, जिससे नाखून के उपर जो paint लगाते हैं, आप लोग, nail paint, उसे remove करने क करते हैं, वहाँ पे भी use होते हैं आपके volatile organic compounds, उसके लावा perfumes होगारा में, glue में, और जितने भी आपके repellent होते हैं, इन सभी में हम VOCs कर यूज करते हैं, अब इनसे आखों में problem हो सकती है, nose में problem हो सकती है, गले में problem हो सकती है, और उसके इलावा, आपको सिरदर्द और particulate matter की, PM, यह प्रधान मंतरी नहीं है, इनका नाम है particulate matter, अब यहाँ पे आपको याद रखने हैं कि particulate matter जो है, उस solid particle है, aerosol particle है, जिसे solid particle, liquid droplets में जो आपको मिलते हैं, that is PM, अब यह आपके vehicle से भी निकल सकते है, construction activity से भी निकल सकते है, oil refinery से, या railway yard से, जहाँ पर coal की mining चल हैं आपके, बट फिर भी तीन variant आपको जाननी चाहिए, एक होते particulate matter 10, एक 2.5, एक होते आपके particulate matter 1, अब यहाँ पे जो चीज आपको याद रखने हैं, वो यह है, कि particulate matter 10 का size, जो है, वो 10 micrometer से कम होता है, particulate matter 2.5 का size, 2.5 micrometer से कम होता है, बस इतना ही आपको जानना के बारे में भी, यह आपका by product है, coal power plant का, जितने भी thermal power plant है, उनमें से यह निकल के सामने आता है, यह भी आपका air pollution कर सकता है, और water pollution कर सकता है, क्योंकि जो आपकी fly ash है, इसमें बहुत सारे heavy material होते हैं, अब आपको अपनी copy के side में लिखना है, कि fly ash में आपको कौन कौन से important heavy material मिलते हैं, अब इस तरह की question UPSC ने पहले भी पूछे हुए हैं, तो इसी वज़े से यहाँ पर मैंने यह जान बूज के छोड़ा है, ताकि आपके और मैं अपनी tuning same कर सको, अब यहाँ पर tuning same करने का मतलब यह है, कि आपको पता होना चाहिए कि क्या चीज important है, तो उसको आ साथ के साथ stromata के ऊपर भी negative impact पड़ेगा, जहां से gaseous exchange होती है आपके किसी भी plant में, उसके लावा आएए बात करते है lead की, जो आपको petrol, diesel, battery, paint, hay dye, इन सभी में देखने को मिलता है, अब यहाँ पर आपको याद रखने है कि lead अगर पानी के साथ mix हो जाए, तो यहाँ पर यह poisoning कर सकता है, उसके लावा nervous system को break कर सकता है, आपके साथ के साथ digestion से related problem और cancer जैसे बिमारियां कर सकता है, आईए, अब बात करते है metal oxide की, जिसे आपके iron oxide होता है, aluminium oxide होता है, magnesium oxide होता है, manganese oxide, zinc oxide, इस सब भी आपके metal oxide है, अब कई बार यह dust की form में deposit हो जाते हैं, जिसे mining area औ होती हैं, और dust की form में deposit हो जाते हैं, तो इससे plants के अंदर जिसे कई तरह के disorder develop हो सकते हैं, जिसे physiological या chemical disorders, और उसके लावा plant के reproductive system के ऊपर भी बहुत negative impact पड़ता है इनसे, environmental pollution topic को start किया था, हमने जाना था कि pollution होता क्या है, फिर हमने जाना था कि environmental degradation क्या होता है, फिर causes जाने थे pollution की, और types जाने थे pollution की, फिर इन types के बारे में हम एके करके discuss कर रहे थे, बट उससे पहले हमने जाना था कि pollution किस किस category में हम classify कर सकते हैं, जिसे हमने primary, secondary pollutant के बारे में प पढ़ा, बायो डिग्रडेशन और नॉन बायो डिग्रडेशन के बारे में पढ़ा और नेच्रल और अंत्रोपोजेनिक पलुशन के बारे में पढ़ा अब यहाँ पे आपको याद रखना है कि हमने एर पलुशन में यह जाना था कि विश्ट्री में 25% जो देथ होती है वो उसके लावा इंडोर और आउटडोर साथ के साथ हमने क्या वेजटीशन के ऊपर इंपक्ट पड़ता है एर पलुशन का उसे भी जानने की कुशिश की थी फिर हमने मीजर पलुटेंस के बारे में जाना था जिससे कार्बन मॉनोकसाइड, कार्बन डायोकसाइड, क्लोरो इसके बाद हमने जाना था फ्लाई एश, लेड, मटैलिक ऑक्साइड के बारे में अब यहां पर हम इसी के आगे अपने टॉपिक को कंटेन्यू करेंगे जहां पर हम जानेंगे नैनो पार्टिकल्स के बारे में लेकि नैनो का मतलब क्या होता है नैनो मेटर आपने सुना हो अब यह जनरली दो सोर्सिस से आपको मिल सकता है एक तो होता है नैच्टरल सोर्स और एक होता है एंथ्रोपोजैनिक सोर्स anthropogenic में आ जाते हैं आपके वो industrial और mechanical processes जहां पर minerals या आपके ores की cutting हो रही है या उन्हें powder form में change किया जा रहा है तो ऐसे जो आपके processes होंगे या industrial mechanisms होंगे आप उन सब को इसमें डाल सकते हैं उसके लावा natural way में भी यह हो सकते हैं जैसे forest fire, volcanic eruption, weathering और dust storm के कारण अब यह जो आपके dust है यह बहुत जरूरी भी है क्योंकि जब भी हम बात करते हैं cloud formation की तो उसमें हम कहते हैं कि हमें nucleus ही होता है या nuclei भी बोलते कही बार अब यह जो nuclei है यह कौन बनेगा या आपके nanoparticles ही तो बनते हैं तो कहीं न कहीं cloud formation में एक important role है इनका बट अगर यह आपका धुआ या आप यह कह सकते nanoparticles बहुत दूर तक फैल जाते हैं या आप यह कह सकते कि बहुत दिनों तक हवा में लटके रहे तो suspended रहे या लटके रहे तो इससे भी बहुत ज़्यादा problem हो सकती हैं जैसे ozone है, ozone में depletion देखने को मिल सकता है उसके लावा जो आपका stratospheric temperature है उसमें change देखने को मिल सकता है तो यह कुछ कारण है जिसकी वज़े से यह जो आपके nano particle है खतरनाक हो सकते हैं आपके environment के लिए अब अगला है आपका shoots and dust अब यहाँ पर आपको याद रख रहे हैं कि यह impure carbon particle है और जैसे आपने सुना होगा black carbon और brown carbon तो यह कुछ उसी तरह के है अब यह आपकी blood stream में भी जा सकते हैं और इसकी वज़े से आपको बहुत सारी परेशारियां देखने को मिल सकती हैं अगर blood में चलेगे तो कहीं न कहीं blood clot वगरा या veins का block होना वगरा कुछ चीज़े ऐसी भी देखी जा सकती हैं तो यह problem रहेंगी अब यह जो आपके shoots and dust हैं यह South Asia या East Asia में एक अलगी नाम से जाने जाते हैं अब यहाँ पर यह आपके brown cloud form करते हैं जैसी यहाँ पर आपको दिख रहे हैं अब यह जो brown clouds हैं इनसे एक major problem है problem यह है कि आप सभी को पता होगा कि third pole कहाँ पर exist करता है आपके हिमालिया वाले area में अब हिमालिया में third pole है तो यहाँ पर बहुत सारी बरफ होगी snow अब snow है तो वहाँ पर आपको albedo high मिल रही होगी अब अगर albedo high मिल रही है और वहाँ पर जाके यह shoots and dust deposit हो जाए क्योंकि यह South Asia में आपको देखने को मिल रही है तो यहाँ पर हिमालिया वाले part में देखने को मिलती है मतलब उसके आसपास के plains में अब अगर यह dust आपके हिमालिया के glacier पर settle down होती है तो आपको देखने को मिलेगा कि albedo value आपकी क्या हो जाएगी decrease हो जाएगी अब albedo value decrease होगी तो वहाँ पर क्या होगी heat जादा absorb होगी यानि यहाँ पर आपको global warming देखने को मिलेगी plus आपके glacier melt होंगे अब glacier अगर आपके जल्दी से melt होंगे तो इससे flood की situation आएगी और इंडिया तो आपको पता हिया flooding के लिए कितना ज़्यादा मशूर रहता है हर टाइम तो यहाँ पर कहना मेरा यह है कि यह shoots and dust ना केवल आपकी global warming के कारण बन सकते हैं बलकिन बहुत सारे natural disaster के भी कारण बन सकते हैं उसके लाबा glacier के melting का भी एक major कारण बनेंगे यह अब बात करते हैं fog की तीकि fog आपके cloud है जो ground level के आसपास बनते हैं यहाँ पर आपको smoke भी देखने को मिलता है water droplets भी देखने को मिलते हैं और यह सबी air में suspended होते हैं एक चीज याद रखना है यह clouds ही है बट यहाँ पर यह ground level पर फॉर्म हो रहे हैं height पर ने इसके लाबा यहाँ पर आपको humidity लगभग 75% से ज़्यादा चे जब भी आपको fog की formation करने हैं इसके लाबा यह environment की visibility को कम करता है जिसके वज़े से बहुत सारे accident भी होते है अब देखिए ऐसा है कि fog तो पहले की बात हुआ करती थी जब आपकी industries वगएरा इतनी नहीं होती थी अब बात होते है smoke की अब यह smoke क्या होता है कल मैंने आपको पताया था कि smoke plus fog that is equal to smoke अब यहाँ पे आपको एक चीज़ याद रखनी है कि यह जो smoke है यह बहुत harmful है क्योंकि इसमें आपको fog भी मिल रहे है dust particle भी मिल रहे है बहुत सारे pollutants जैसे nitrogen oxide और volatile organic compounds अब यहाँ पे मैं आपको example देना चाहूँगा डेली का आप देखतें कि डेली में हर टाइम बहुत सी धुन्द रहती है बट यह धुन्द नहीं होती बेसिकली यह smoke है मतलब एक तरह से आपका धुआ प्लस fog अब इसके impact क्या होते है ति कि आपको itching हो सकती है आपकी eyes में burning हो सकती है उसके लावा आपके lungs के उपर बहुत गहरा असर पड़ सकता है और आपको heart से related कुछ problems भी देखने को मिल सकती है उसके लावा respirator disorders तो देखने को मिलते ही है अगर बात की जाए plants के उपर किस तरह का impact पड़ेगा तो यह plant के लिए इतने dangerous हो सकते की plant की मौत भी हो सकते इनके कारण अब यहाँ पर आपको याद रखने है कि यह जो smoke है यह दो type का होता है एक होता है sulfurous smoke और एक होता है photo chemical smoke अब sulfurous smoke क्या होता है इसे हम कई बार London smoke भी भोलते है मतलब London वाले area में यह पहली बार देखने को मिला था तो इसलिए London smoke अब आपको पता होगा कि London या British type of climate आपका temperate type of climate है बट temperate type of climate भी दो तरह के होते है एक Mediterranean में आपको hot climate मिलता है और British type में आपको cold climate मिलता है तो यहाँ पे यह cold humid condition में जो आपकी fog बनती है उसको represent करता है London smoke अब यह एक तरह का reducing mixture है यानि कि आप यह कह सकते कि reducing smoke है और यह और भी बहुत से नाम से जाना जाता है जैसे winter smoke या classical smoke अब सर्दियों में जो भी आपका smoke form होता है दल्ली के आसपास उसे भी हम London smoke से ही आप कह सकते compare कर सकते एक तरह से उसके लावा आता है आपका दूसरा photochemical smoke अब यह आपको Los Angeles के आसपास देखने को मिला था पहली बार और इसे कई बार summer smoke भी कहते हैं अब यह गर्मी में देखा जाएगा अब यहाँ पर क्या होता है देखें जो आपका Los Angeles smoke है इसमें आप देखतें कि sunlight के साथ आपके काफी सारे chemical react करते हैं जैसे nitrogen oxide या volatile carbon compound तो generally आपको Los Angeles smoke brown haze की form में दिखेगा और यह एक तरह का oxidizing agent है अब जिनको यह नहीं पता कि oxidization और reduction क्या होता है तो मैं उन्हें बता देता हूँ मालेजे कोई आपका compound है जैसे मालेजे Fe2O3 है Fe2O3 में सी अगर मैं oxygen को remove कर दूँगा that is reduction अब जिसके पास ये आपकी oxygen जाएगी उसे हम कह देंगे उस reaction को हम कह देंगे oxidization तो यहाँ पर इन चीजों को याद रखना और agents के cases में ये reverse होता है मतलब जो आपका जिसकी reduction हुई है वो कहीं न कहीं oxidizing agent है क्योंकि oxygen वो supply कर रहा है और जो आपके reducing agent होते हैं वो आपके वो होते हैं कि जहां से आप या जो आपके oxygen को छीन रहा है अब अगर आपको समझ नहीं आया है तो मैं आपको example देता हूँ जिसी ये substance है AO ये O मतलब oxygen है ये कोई भी metal हो सकता है आपका plus B is equal to A plus BO अब यहां पे ये जो reaction है ये है redox reaction क्योंकि यहां पर oxidation और reduction एक साथ हो रही है आमोमन ये हमें एक साथ ही देखने को मिलती है अब यहां पे जो आपका AO है ये आपका oxidizing agent है क्योंकि ये B को oxygen supply कर रहा है उसके लावा यहां पर आप B को देख रहे है BAO से आपकी oxygen चीन रहे है तो ये आपका क्या हो गया reducing agent तो कुछ इस तरह से आप इस चीज़ को समझ सकते हो कि ये जो आपके sulfur oxide है या आपका London smoke है ये किस तरह से work करता है अब यहां पर इस चीज़ को याद रखना कि कौन से आपको smoke में nitrogen मिलता है nitrogen मिलता है photo chemicals में या Los Angeles में अब यहां पर आप याद रखना कि nitrogen N यहां पर L.O.S. में आपको क्या नहीं दिख रहा N नहीं दिख रहा whereas London में आपको N दिखते है तो वहां पर आपको S नहीं दिखेगा तो यहां पर आप याद रखना कि इसके initial three words में या इसके initial three words में जो alphabet मिल रहा है वो वहां पर नहीं मिलेगा जैसे Los Angeles L.O.S. है ना तो यहां पर आपको sulfur नहीं मिलेगा और London के starting award L.O.N. है तो यहां पर आपको क्या नहीं मिलेगा nitrogen नहीं मिलेगा तो अगर आप ऐसे ध्यान में रख सकते हैं तो अच्छा है आपके लिए उसके लावा कई बार यह photochemical smoke के कारण bad ozone भी form होती है अब बात कर लेते है aerosol particles की तीको aerosols क्या होते हैं aero मतलब air और soul मतलब solid तो यह combination है दो words का जहां पर हम देखते हैं कि air के अंदर कुछ solid particles मिल रहे हैं जैसे यहां पर हो सकते हैं आपके black carbon brown carbon उसके लावा dust particles वगएरा जो भी minerals वगएरा air में suspended हैं वो सभी आगे आपके aerosols में चाहे आपकी water droplets की हो अब यह आपकी ना केवल scattering में help करती हैं जैसे light आती है उसको scatter करने में help करती है बलकिन absorb करती है solar radiation और infrared radiation को भी अब यह जो आपके aerosols particles है इनकी वज़े से ही आप यह देखते हैं कि earth के उपर life possible हो पाती है इसके लावा कई बार यह बहुत ज़्यादा तादात में मिल जाए तो इससे micro physical या chemical property में change आ सकता है आपके cloud की और इन aerosols में हम सभी तरह के particles को include करते हैं चाहे वो आपके PM1 के size के हो या आपके nano particles हो या आपके PM2.5 हो या PM10 लेकिन एक चीज याद रखना है कि जितने भी amount के आपके fine particles या minerals मिलते हैं उनको हम 2.5 particulate matter बोलते हैं और ये post industrial revolution आपको 60% जादा देखनी को मिल रहे हैं अब इसके पीछे कारण क्या है देखिए जिस तरह से human fossil fuel को burn कर रहा है उसके इलावा यहाँ पर हम ammonia के fertilizers को use करें industrial processes जो हमारे चल रहे हैं इसकी वज़े से aerosol की जो आपकी frequency है वो बहुत जादा बढ़ चुकी है इसके लावा एक बात और याद रखना ये जो aerosols हैं ये काफी दूर तक फैल सकते हैं काफी kilometer तक और इसके लावा ये आपको upper level की air circulation जो आपको troposphere में मिलती है वहाँ पर भी देखने को मिल सकते हैं जैसे यहाँ पर आप example देख रहे हैं ये industry से निकला और ये aerosol का plume लगबग आपको कहां तक जाते हुए दिख रहा है troposphere तक अब यहाँ पर ये sunlight को वापिस reflect कर रहा है क्योंकि यहाँ पर इसने cloud formation में मदद किये बट कही बार ये acid rain का कारण भी बन सकता है तो इस वज़े से ये थोड़े important हो जते हैं अब इन में से एक के बारे में बात करते हैं black carbon के बारे में देखे ये fine particulate matter है आपके जो ज़्यादा तर आपको fossil fuel की burning से मिलते हैं उसके लावा biofills और bio mass की burning से भी आपको मिलते हैं इनकी life बहुत छोटी है लगबख एक से दो हफ़तों तक ये आपके air में suspended रह सकते हैं अब जो आपके shoot से हैं ये इसका major type है अब इनसे problem ये है कि ये sun की light को ज़्यादा absorb करते हैं और इसकी वज़े से आपको glacier की melting देखने को मिलती है आईए अब जानते हैं brown carbon के बारे में देखिए brown carbon का जैसे नाम से ही पता लग रहा है कि इसका color brown रहेगा जहां भी आपके organic compound air के अंदर enter करते हैं मतलब aerosol particles को form करते हैं महां पर आपको brown carbon देखने को मिलेगा ही अब एक चीज जो याद रखनी है आपको biomass जो है उसकी burning से जो आपका brown carbon produce होता है वो major source है आपके brown carbon का कई बार इन्हें greenhouse gases भी बोला जाता है और इनकी भी impure burning से या आप कह सकते कि ये भी black carbon की तरह result है आपके improper combustion का आईए अब बात कर लेते हैं acid rain की भी क्योंकि air के अंदर जब आपकी नमी के साथ ये metallic content आपका rate करेगा खासकर nitrogen oxides and sulfur oxide तो इसके बाद आपको देखने को मिलती है acid rain although carbon dioxide की भी concentration increase हो तो उससे भी आपको acid rain जैसी चीजे देखने को मिल सकती है बट यहाँ पर ये जो acids है ये दो ज़्यादा खतरनाक है क्योंकि normal आपकी जो rain का pH होता है वो होता है 5.6 ठीकिना वो आप ये नहीं कह सकते कि वो acidic नहीं होती है क्योंकि air में आपके nitrogen और sulfur तो मिलते ही हैं तो आमूमन जो हम बारिश देखते हैं तो उसका pH 7 नहीं होता देखिए आपको ये पता होना चाहिए कि pH level वो कैसे करता है मालीजी ये एक scale है यहाँ पर ये जो आपका center point है that is 7 उसके लावा अगर आप 7 से इस सेट चले जाएंगे नीचे की तरफ तो आप acidic compound की तरफ जा रहे हैं और अगर आप इस सेट चले जाएंगे तो आप basic compound की तरफ जा रहे हैं अब यहाँ पर एक चीज याद रखना कि जब भी आप ज़्यादा left की तरफ चले जाएंगे मतलब 7 से towards नीचे की तरफ 6, 5, 4 तो आप acidic content ज़्यादा increase कर देंगे अब यहाँ पर rainfall में भी क्या हो रहा है कि आमोमन जो हमारी rainfall आती है वो slightly acidic होती है वो होती है 5.6 के आसपास pH लेवल में अब अगर यह आपका 5.6 से pH नीचे चला जाए मतलब around 4.2 या 4.4 के आसपास तो उसे कह देते हैं हम acid rain अब यह तो मैंने आपको बताई दिया है कि आपके जो nitrogen है और sulfur है यह react करते हैं आपके water के साथ जैसे माल लिज़े यह आपकी cloud है अब यह जो आपकी gases है यह आपके industry से निकली और यह आपकी cloud के साथ क्या करेंगी interact करेंगी अब यहाँ पर यह cloud के अंदर form कर देंगी क्या H2SO4, HNO3 अब यह दोनों ही आपके acid है और इनसे बहुत ज़्यादा impact देखने को मिलता है जब भी ऐसी rainfall होती है अब किस तरह का impact देखने को मिलता है यहाँ पर आपको जो microorganisms मिलते हैं कही न कहीं उनकी death हो सकती है क्योंकि वो इतने ज़्यादा acidic medium में रही नहीं सकते उसके लावा अगर वो मर जाते हैं तो nitrogen fixation में कमी देखने को मिलेगी तो soil की fertility भी poor हो सकती है उसके लावा aquatic ecosystem के ऊपर भी negative impact देखने को मिलेगा क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे कि ocean के अंदर acidification हो जाएगी मतलब जादा acid मिलने लग जाएगा अब इससे ना किवल आपके plant की growth के ओपर impact पड़ेगा बलकिन जब plant मर जाएगे आपके तो food chain के ओपर भी impact पड़ेगा और इससे आपकी पूरी aquatic ecosystem की death हो सकती है उसके इलावा जितने भी आपको metal की cruising वगएरा की cases देखने को मिलते है या stones की weathering देखने को मिलती है वो थोड़ी ज़्यादा तेज हो जाएगी अब ऐसा क्यों देखे मान लिजे यह H2SO4 है यह acid है अब मैंने एक लोहे का statue बना रखा है मान लिजे हम बात कर रहे है statue of unity की अब यहाँ पे इस लोहे के साथ iron के साथ आपका यह जो acid है वो react करेगा अब अगर यह acid react करेगा तो इससे आपको erosion देखने को मिलेगी अब अगला है आपका topic fly ash अब आप लोग सोच रहे होंगे कि कल भी sir ने fly ash के बारे में पढ़ाया था लेगिन बच्चों मैं आप सभी को जानता हूँ आप मेंसी बहुत कम ने इसकी composition के बारे में लिखा होगा और आप मेंसी कई ही लोग इस चीज से सहमत नहीं होंगे कि sir ने मेर को ये बताया क्यों नहीं बट फिर भी मैं आपकी जानकारी के लिए थोड़ी चीज़े बताना चाहता हूँ क्योंकि ये important है आपके paper के लिए तो यहाँ पर आपको major component में मिलते हैं जैसे silicon oxide aluminum oxide और calcium oxide उसके लावा minor concentration में आपको arsenic beryllium, boron, cadmium, chromium, hexavalent chromium, cobalt, lead, manganese, mercury, molybdenum, selenium, stentonium, thelenium, vendanium और unburnt carbon भी मिलता है अब ज़्यादा तर इंडिया में जितनी भी fly ash आपको देखने को मिलती है वो कहीं न कहीं thermal power plant से निकलती है अब देके आपको सभी को पता होगा कि हमारा majority part जो electricity का generation का है वो produce होता है coal और thermal power plant से क्योंकि ना तो अभी हमारा पास इतना पैसा है कि हम solar power plant को हर जगा लगा सके ना हमारा पास इतनी technology है कि हम इस चीज़ को और किफाईती बना सके तो इस वज़े से ज़्यादा तर हम energy किसे produce करते है thermal power plant से और इसकी वज़े से इंडिया में यह fly ash की problem बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है यह एक तरह का आपका bio product है जब भी आप coal को burn करते हैं अब इससे negative impact क्या पड़ता है देखिए इसमें कुछ तरह के आपके acids होते हैं कुछ toxic होते हैं और कुछ radioactive आपके materials भी होते हैं तो इसके कारण ना केवल आपके air के उपर बलकिन water के उपर भी impact पड़ सकता है अब देखिए यह जो आपके fly ash है कहीं न कहीं deposit होगी या तो वो land पे होगी या आपके water bodies पे अब यह जो toxic है या आपके acids हैं यह कहां पर जाएंगे land और water में ultimately तो water में ही जाएंगे तो यहां से आपके दोनों ही system के उपर impact पड़ सकता है terrestrial और aquatic उसके लावा यह जो आपके fly ash है यह cancer causing है मतलब अगर यह किसी की food chain में enter करती है तो कहीं न कहीं यह cancer कर सकती है उसके लावा nervous system को भी damage कर सकती है और साथ के साथ development में delay ला सकती है बच्चों की और respiratory disease जैसी चीज़े भी हो सकती है बच्चों, बोडों और सभी में अब इसके लावा आपको याद रख रहे हैं कि यह जो आपकी fly ash है इसमें सरफ और सरफ harmful impact नहीं देखने को मिलते है कुछ important चीज़े हैं जो हम इस fly ash से perform कर सकते हैं अगर इन्हे properly collect किया जाए तो यहाँ पर हम Portland cement के अंदर इसे as a component यूज़ कर सकते हैं उसके लावा हम brick making में भी इन fly ash का इस्तिमाल कर सकते हैं अब इससे फायदा क्या है अब देखे अगर हम brick इससे form करेंगे एक तो हमारा waste management हो गया और दूसरा brick formation में हम आमूमन मिट्टी का यूज़ करते हैं अब यह जो मिट्टी हम यूज़ करते हैं यहाँ पर यह उपजाओ मिट्टी है तो कहीं ने कहीं हमारी उपजाओ मिट्टी खतम ना हो इसके लिए हम fly ash से बनी इट्टो का इस्तिमाल कर सकते हैं उसके लावा जैसे माल लिज़े soil की porosity इंप्रूव करनी हो water holding capacity इंप्रूव करनी हो तो उनमें भी आपकी fly ash मदद कर सकती है अब महराष्टर आपकी पहली ऐसे state थी जिन्होंने fly ash utilization policy बनाई थी और government ने fly ash के use को और ज़्यादा improve करने के लिए ash track करके एक mobile app डिजाइन किया है देखे वैसे तो major major सभी तरहां के आपके pollutants को हमने पढ़ लिया है बट फिर भी कुछ ऐसे pollutants हैं frequently आपको news में सुना ही दे सकते हैं जैसे benzene के अगर बारे में बात की जाए तो naturally यह आपको crude oil में देखने को मिलता है या आप यह कह सकते हैं कि petro chemical industries में देखने को मिलता है अब जब भी हम बात करते हैं कि petrol की जो performance है या petrol vehicle की जो performance है उसे improve करना है तो हम केरते हैं कि उसमें हमें high octane चीए मतलब जो आपका patrol है वो withstand कर सके high compression को वो explode ना करें तो इसके लिए high octane चीए होता है बट यहाँ पर एक चीज याद रखना कि अगर benzene आपके शरीर में चला जाता है तो इससे आपको cancer जैसी बिमारी होने का खत्रा है और आप बहुत ज़्यादा बिमार हो सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आपके bone marrow के उपर भी impact देखने को मिल सकता है इवन bone marrow का failure तक देखने को मिल सकता है आईए अब बात करते हैं इथिलिन की अब यह जो इथिलिन है यह आपको chemical industries में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है खासकर polythene से related आपकी जितनी भी industries है अब यह आपके plant के hormones के उपर impact तो करता ही करता है बलकि इंसानों के उपर भी impact करता है जैसे सर में दर्द, चक्कर आना, daisiness, unconsciousness चक्कर खाके गिर जाना और इसके इलावा cancer जैसे बिमारियां भी कर सकता है एस्बेस्टॉर्स के बारे में बात कर लेते recently ये news में इसलिए था एस्बेस्टॉर्स क्योंकि जो आपके टेलकम powder होता है खासकर बात करें Johnson & Johnson की उसके अंदर एस्बेस्टॉर्स देखने को मिला था अब देखे अगर इसे आप जादा लंबे समय तक inhale करते तो lungs के उपर असर पढ़ सकता है देखे एस्बेस्टॉर्स एक ऐसी problem है जहां पर आपके lungs के उपर बहुत जादा deep impact पढ़ चुका है अब क्योंकि बच्चों के साथ ये powder यूज करते हम Johnson & Johnson का तो इससे बच्चों के health के उपर बहुत जादा negative impact पढ़ सकता था क्योंकि ये आपके बहुत जादा जो आपके flavorous material उते ना उनमेंसी एक है ऐसे 6 material है जिनके नाम मैंने यहां पर mention कर रखे आप इनके नाम पढ़ सकते है उसके लावा एक आपका pollutant है rendon ये naturally आपको soil में भी मिलता है जब आपके घर में poor ventilation होती है तो तब ये आपके लिए एक problem create कर सकता है अब जैसे आपका मानने जिए घर चारों तरफ से बंध है और rendon आपके घर के अंदर मिलता है तो इससे problem ये हो सकते है कि lungs की बहुत ज़्यादा infection देखने को मिल सकती है आईए अब बात करते है Delhi specific अब जैसा कि आप सभी जानते है कि दुनिया की सबसे polluted cities में सी डैली आपकी topmost में आती है मतलब अगर बात कीजाए capitals की अलग अलग countries की तो उनमें सी सबसे ज़्यादा pollution आपको डैली में देखने को मिलता है और ये जो आपकी problem है कई बार आपको कुछ seasons में ही particularly देखने को मिलती है और कई बार आपको throughout year भी देखने को मिलती है अब इसके पीछे variety of reasons है जैसे अगर बात कीजाए geography point अगर बात कीजाए geographical point of view से तो कुछ चीजे हैं आपको बता दू जैसे wind की direction है winter में वो north westerly होती है और इसकी वज़े से आप देखते कि डेली वाले area में आपके pollution content high हो जता है उसके लावा सर्दियों के time पे जो आपका pressure difference है वो कही न कहीं इतना नहीं रहता जिसकी वज़े से आपकी जो wind speed है वो कम हो जती है उसके लावा gulf countries में dust storm भी एक major region है जिसकी वज़े से आप ये देखते कि डेली में smoke की problem और ज़्यादा बढ़ जाती है साथ के साथ क्योंकि आपका डेली region एक landlock area है जहां पर आपको आसपास कोई ocean या open water नहीं दिखता तो इस वज़े से यहां पर आप देखते हैं कि ज़्यादा pollution हो जाता है साथ के साथ वेकुलर emission और fire cracker जो दिवाली के season में फोड़े जाते हैं वो भी एक major कारण है जिसकी वज़े से आपको डेली में pollution देखने को मिलता है उसके लावा डेली की जो energy need है उसे fulfill करने के लिए हम dependent है thermal power plant पे इस वज़े से भी आप ये कह सकते कि जो डेली NCR area है वो आपका industrial hub है और इस वज़े से आप ये कह सकते हैं कि उस area में आपको बहुत सा pollution देखने को मिलता है अब last reason है जो आपका one of the most important reason है जिसके उपर government बहुत सा focus कर रही है that is double burning मतला आप देखते हैं कि जैसे ही आपकी धान की खेती खतम होती है उसके तुरंद बाद wheat उगानी होती है अब ये wheat उगाने के लिए आपको खेत साफ चाहिए तो इसके लिए किसान क्या करते हैं कि बचे हुए भूस को या आप stubble कह सकते हैं जिसे उसे आग लगा देते हैं अब आग लगाने के कारण उससे बहुत सा pollution generate होता है और ये भी एक major कारण है जिसकी वज़े से Delhi NCR area की आपकी air quality बहुत जादा decline कर जाती है अब इस चीज को ठीक करने के लिए government ने बहुत अलग-अलग measures लिए हैं इससे आपने अभी सुना होगा मुझसे कि हमने BS6 norm को introduce किया है vehicle or emission में अब इससे क्या होगा आपका vehicle का emission कम होगा तो यहाँ पर कई न कई आपकी air quality भी improve होगी उसके लावा electric vehicles को हमने introduce करने की कोशिश किये और साथ की साथ हमारा focus है और even schemes पर भी जब आपकी air quality बहुत जादा decline कर जाती है तो इससे आप vehicle or emission को बहुत जादा कम कर सकते हैं मतलब उससे होने वाले pollution को आप decrease कर सकते हैं अब यह मैंने आपको यहाँ पर बताया कि Delhi आपकी first city है जहाँ पर हम BS6 fuel को introduce कर चुके हैं उसके लावा hydrogen CNG को उसके लावा public vehicles में हम hydrogen CNG को भी परमोट कर रहे हैं उसके लावा जब भी आपके Delhi की air quality decrease करती है तो हम graded response action plan को implement करते हैं और साथ की साथ आजपास के nearby area में जैसे पंजाब, हर्याना और उत्तर परदेश में turbo happy seeder और happy seeder machines को हम किसानों को subsidies पे बेचने की कोशिश करें जिससे stubble burning की problem को हम दूर कर सकें उसके लावा torrification एक ऐसा process है जहाँ पर आप convert करते हैं biomass को अब यहाँ पर आप generate करते हैं coal like material जो की better fuel है आपके original biomass से अब अगर आप torrified biomass को use करते हैं तो इससे आप energy generate कर सकते हैं अब दीखे इससे benefit क्या होगा माल लीजे आप 100 ton coal को burn करके energy produce कर रहे थे तो अब उस coal को burn करने की जगा अगर आप इसको burn करेंगे दीखे pollution तो लगबग उतना ही होगा बट कहीं न कहीं आप यह देखिए कि आपकी जो दो अलग-अलग चीजे burn हो रहे थी एक तरफ आप stubble को burn कर रहे थे और दूसरी तरफ आप coal को burn कर रहे थे तो यहाँ पर आप दोनों चीजों का impact देख रहे थे बट यहाँ पर अगर आप इस torrification के बाद बायो मास को burn करते हैं इससे आप कहीं न कहीं जो coal की requirement है उसको कम कर सकते हैं क्योंकि अब double emission नहीं होगा तो इसकी वज़े से अब air pollution भी कम हो जाएगा उसके लावा हमने national air quality index डवलप किया है ताकि हम public में information दे सके air quality से regarding और इसके लावा government ने एक initiative स्टाट किया है जिसका नाम है Great Green Wall of Arawali अब आपको पता होगा कि एक Great Green Wall आपकी एफरिका में बन रही है सिहाल वेले रीजन में और एक आपकी यहां पर इंडिया में भी हम बनाने की कोशिश कर रहे है यह पोरवंदर से शुरू होकर दिल्ली तक जाएगी जिससे हम desertification की problem को भी रोकेंगे climate change वाली problem को भी रोकेंगे और साथ की साथ ecosystem को improve करने के भी कोशिश करेंगे because plant से आपकी air quality और ज़्यादा improve होती है तो इससे एक तीर तीन निशाने करने की कोशिश में हैं आईए अब हम बात करते है HCNG की आपको यहाँ पर यह याद रखने हैं कि आप जब CNG के अंदर hydrogen को डालते हैं that is HCNG यह fuel आपका clean है safer है as compared to traditional आपके जितने भी sources हैं fuel के और उसके इलावा यह आपका economical भी है as compared to other sources यहाँ पर मैं बात करूँ diesel and petrol की CNG गलती से लिखा गया है यहाँ पर उसके लावा जितने भी आपके hydrocarbon emission होता है देखे unburned carbon हमारा produce होता है जब भी हम किसी fuel को burn करते हैं तो यहाँ पर उसकी जो percentage है वो काफी reduce हो जाती है इसके लावा जो आपकी carbon monoxide produce होती है CNG को burn करने से वो भी यहाँ पर लगबग 70% कम produce होती है तो यह इसके मुखे benefit थे अगर बात कीज़े क्या concern है यहाँ पर तो मैं आपको बता दू यहाँ पर आपका जो infrastructure है वो इतना अच्छा नहीं है इंडिया में अब क्योंकि इंडिया में इतना बहतरीन infrastructure नहीं मिलता तो इस वज़े से इन्हें implement करना भी थोड़ा मुश्किल रहेगा उसके लावा क्या आपकी best possible hydrogen और natural gas का combination होना चीए जिससे output आपकी increase हो सके वो भी एक मुश्किल चीज है जानना साथ के साथ जो CNG की cost है वो काफी कम है as compared to आपके hydrogen enriched CNG के तो यहाँ पर आप उस चीज को कैसे cater कर पाएंगे कैसे आप behavioral change लेके आप आएंगे जनता में यह भी एक सवालिया निशान है तो यह कुछ तीन problem है जिसके बारे में आपको पता होना चीए आईए अब बात करते हैं Great Green Wall of India की या अरावली की यह लगबख 1400 किलोमेटर की आपकी एक stretch है जहाँ पर आप गुजरात को connect कर रहे हैं डेली से यह लगबख 5 किलोमेटर चौड़ी होगी जहाँ पर हम कोशिश कर रहे हैं एक ऐसा जंगल क्रियेट कर सके एक ऐसी बेल्ट क्रियेट कर सके जिससे हम desertification को फर्दर आपके और एरिया में intrude ना करने दे यहाँ पर यह commitment हमने की थी COP14 में जो की आपकी United Nation Convention to Combat Desertification का पार्ट थी और यह COP हुई थी इंडिया में अब मेरा सवाल आपसे यह है कि यह जो COP meeting थी यह कहाँ पर हुई थी 2019 में इंडिया में इसका जवाब आपको comment box में लिखना है उसके इलावा हमारी कोशिश यह है कि जो आपकी land degradation है थार एरिया की उसे हम और आगे बढ़ने ना दे उसके लावा जो आपके dust है उसके लिए एक तरह का barrier create करना चाते है ताकि जो dust storm है उसकी वज़े से यह जो आपकी sandy dust है यह बाकी एरिया को impact ना करे आप जानते है National Clean Air Program के बारे में जिसे launch किया था आपकी Ministry of Environment ने 2019 में यह पहला आपका ऐसा effort है जहां पर हमने National Framework को design किया था और time-bound manner में हमने कोशिश यह किये कि हम air quality को improve कर सके इंडिया की अब इस framework को हम implement कहा कर रहा है पहले इसे समझते है तेकि आपके एक NAC standard थे जिसके बारे में हमने अभी थोड़ी देर पहले बात किये जहां पर हम कहते है कि air quality की जो index को हम standards को हम देख रहे है अब जिन-जिन area में यह जो आपके standards है यह fulfill नहीं हो पारे उन area में हम इस program को run करेंगे especially उन cities में अब यहां पर कोशिश यह है कि हम particular matter की जो concentration है उसे 20 से 30% तक कम कर सके उन 102 cities में जो इन standards को fulfill नहीं कर पा रहे है और इन्हें हमने achieve करना है 2024 तक और यहां पर हमने baseline लिये 2017 की जहां पर हमें करना क्या है माल लिजे अगर 2017 में X amount थी या आप कहले लिजे 100 amount थी हमारे particular matter की तो इसको 20 से 30% तक हम इन 102 cities में decrease करने की कोशिश करेंगे environment में बहुत large quantity में मिलती है air में पर कही बार यह pollutant का काम भी कर सकता है जैसे nitrogen products की बात की जाये तो कही बार यह organic compound के साथ react करके आपकी ozone form करते हैं अब यह ozone form होते है troposphere में और इसकी वज़े से कई सारी problem हो सकते जिसके बारे में हमने पहले भी बात की हुई है उसके इलावा यह cause करते है आपकी acid rain और eutrophication जैसी problem भी अब यहाँ पर इसके major source है आपकी agriculture activities fossil fuel और sewage अब यहाँ पर United Nation Environment एक आपकी agency है इन्होंने Colombo declaration निकाली थी अब इस declaration में हमारा काम यह है कि जितना भी हमारा nitrogen waste है उसको हम 50% तक reduce कर देंगे by 2030 ऐसी कुछ commitment करने की कोशिश की गई है उसके इलावा यहाँ पर एक और initiative लिया गया है आपकी United Nation Environment और Global Environment Facility द्वारा इसका नाम रखा गया है International Nitrogen Initiative अब यहाँ पर भी अब इसके दो तरह के sources हो सकते है एक होता है point pollution source और दूसरे होते हैं आपकी non point pollution source अब point pollution source कहन से होते है जो आपके well defined है माल लेजे एक जगां से आपका pollution like seaweed आ रहा है और आके आपकी water body में enter कर रहा है तो that is point source आपको exact location पता है उस pollution की non point sources वो होते हैं आपके जहाँ पर आपको पता ही नहीं कि pollution आ कहां से रहा है और इनको ठीक करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है अब इसके इलावा यहाँ पर आपको याद रख रहे हैं कि इनके causes हैं जैसे agriculture sources जहां से आपके agriculture runoff के कारण बहुत सा pollutant water bodies में एंटर करते हैं उसके इलावा शहरों में मिलने वाले sewage water that is also one of the biggest problem क्योंकि आपको पता इंडिया की population बहुत जल्दी increase हो रही है और साथ की साथ आप rapid urbanization भी बात करते हैं उसके इलावा government केती सुच भारत अभ्यान में कि आप public toilets या toilets का इस्तिमाल कीजी तो कहीं न कहीं इस sewage water को dispose off करना अपने आप में आने वाले समय में एक बड़ा challenge बनने वाला है क्योंकि अभी तक तो हमारे यहां पर इतने अच्छे standards नहीं है पर अगर आने वाले समय में भी ऐसे ही चलता रहा तो पीने योग्य पानी नहीं बचेगा देश में उसके लावा industries के अंदर भी इतने ज़्यादा standards नहीं देखे जाते वो अपने waste को सिधा ही dump कर देते है water bodies में उसके लावा thermal power plant में भी एक major problem है कि वो गरम पानी सीधा direct आपकी water bodies में release कर देते हैं इससे भी बहुत सारी problem देखने को मिलती है उसके लावा oil spill हो गई जो आपके economic activities है जो जैसे ships लेके जाते हैं उसके अंदर से तेल निकलता रहता है तो उससे भी बहुत सारी problem देखने को मिलती है हमें अब जैसे हम बात करें कि हम within India मतलब इंडिया के interior में भी ships को use करेंगे आपने waterways के बारे में सुना होगा बट उससे कही न कहीं जो आपकी aquatic ecosystem है जो पानी में मिल रहा है आपको inland के उसके उपर बहुत जादा impact पढ़ सकता है because उससे ships से निकलने वाला pollution कहीं न कहीं इन water bodies के उपर deep impact कर सकता है तो यहाँ पर इन सभी चीजों के उपर हमें focus करने की जूरत है अब इनका impact क्या होगा देखे dissolved oxygen तो मैं आपको बताई चुका हूँ कि आपके water के अंदर oxygen की जो dissolve होने की tendency वो वैसे ही कम है पर जैसे ही temperature increase होता है water body का तो वो tendency और ज़्यादा कम हो जती है उसके लावा biological oxygen demand के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ यह यह बताती है कि आपकी water body में organic pollution कितना मिलता है उसके लावा chemical oxygen demand के बारे में भी आपने सुना होगा जहां पर हम organic और inorganic compound को oxidize करके breakdown करने की कोशिश करते है तो इन तीनों के ऊपर आपको impact देखने को मिलता है जब भी हम बात करते है water pollution की अब इनका relation तो मैं आपको समझा चुका हूँ पहले भी लेकिन यहाँ पर मैंने आपको एक table form में इसे एक बार फिर से explain करने की कोशिश की है जिससे आप इस चीज को और बहतर तरीके से समझ सके अब बात की जए आपके major कौन-कौन सी industries है जिससे water pollution होता है तो that is your mining industry iron and steel, pharma, paper and pulp and chemical industries अब देखिए यहाँ पर आपको मैंने ये भी बता रखा है कि किस तरह के pollutant in industries से मिलते है देखिए UPSC कई बार off the track आपको question पूछ लेता है तो इनको एक बार आप read कर लेना रटा लगाने की जुर्त नहीं अगर आप इनको रटा लगाने बैट गेना तो आपका environment topic कभी खतम नहीं होगा बस आप एक तरह से ये दिमाग में रखे कि इनको अगर एक बार रीट कर लेंगे ना तो आपको थोड़ा अंदाजा रहेगा और कभी अगर कोई ऐसी statement आ जाती है तो option eliminate करने में आपको help हो सकती है तो इस चीज को याद रखना है कि यहाँ पर इन चीजों के रटे नहीं लगाने है उसके लावा agriculture runoff से भी आपको बहुत सारे pollutants देखने को मिलते है thermal pollution, groundwater pollution तो यहाँ पर मैंने आपको इन सभी के बारे में बताया है थोड़ी थोड़ी information दीए आप इसको read कर लेना, समझाने जैसा इसमें कुछ भी नहीं है बस इसमें एक चीज याद रखना है कि रटा नहीं लगाना है बहुत ज़्यादा deep में नहीं जाना है अब बात करते है marine pollution की दीए ultimately जितनी भी आपकी water body से कूरवा खच्रा निकल रहा है वो जाता कहाँ पर आपके oceans में तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको जैसे savage waste हो आपका dumping हो सब कुछ यहाँ पर देखने को मिलते है detergent, grease, oil सब कुछ यहाँ देखने को मिलता है आपको oceans में आपने 1970-80 के दशक में भी अगर कोई plastic यूज किया होगा न तो वो भी आपको ocean में मिल सकता है अब यहाँ पर आपको यह याद रखना है कि जो आपके plastic है और यह micro plastic है micro plastic जो आपके cosmetic वगरा में मिलते हैं जो यह makeup वगरा होता है, creams वगरा होता है इसमें filler के तोर पर यूज होते हैं तो यह आपके major cause है या major pollutant है आपके marine water के अब यह जो micro plastic है यह आपके enter कर सकता है food chain में और जिसकी वज़े से आपको bio accumulation और magnification जैसी problem देखने को मिल सकती है अब यहाँ पर एक आपका international convention है that is convention on dumping waste at sea और London conventions भी बोलते हैं इसे इसके इलावा convention on prevention of marine pollution इसका एक protocol आया था 1996 में जिसे amend किया गया था 2006 में यह भी आपके marine pollution से deal करता है और यहाँ पर एक United Nation की agency है जो आपके seas से deal करती है that is United Nation Convention on Laws of Seas इसको भी आप याद रखना कि यह तीनों agencies या conventions आपके deal करते हैं किस से marine pollution से और दिखें यहाँ पर दो तरह के impact देखने को मिल सकते हैं health पे पहला है आपका aquatic ecosystem की health पे जहाँ पर हम बात करते हैं कि यह dissolved oxygen को कम कर देंगे इससे plankton के उपर असर पड़ेगा और ultimately जो भी आपके water organisms है इन planktons के उपर dependent हैं तो आपको पूर aquatic ecosystem के उपर impact देखने को मिल सकता है उसके लावा problem यहाँ पर यह भी हो सकते हैं कि जो heavy minerals मिलते हैं आपके waste में उससे aquatic ecosystem के उपर बहुत negative impact पढ़ सकते हैं उसके लावा अगर hot water को आप discharge करते हैं तो इससे भी आपके aquatic ecosystem पे बहुत जादा negative impact पढ़ सकता है आईए अब बात करता है human health की दीकिए यहाँ पर आपको कई तरह के pathogens मिल सकते हैं जिसकी वज़े से humans में बहुत ज्यादा बिमारियां देखने को मिल सकते हैं जैसे john days, cholera, typhide इन सभी तरह की problem से इनसान जूज सकता है अगर पानी आपका ठीक ना हो अब यह majorly आपके bacteria, parasites और protozoa के कारण होते हैं तो इस चीज को आप याद रखना है इसके लावा अगर जैसे mercury आपको water में मिलता है तो इससे बहुत अलग अलग तरह की बिमारियां हो सकती है जैसे mental challenges हो सकते हैं person को limbs और lips में problem आ सकते हैं tongue में problem आ सकती है आपको इन सब में numbness फिल हो सकती है जैसे होतों न कि जबान सुन होना वो चीज फिल हो सकती है जैसे हाथ पाउं सुन होना वैसे से चीज फिल हो सकती है उसके लावा अगर cadmium आपके water में जाता है और इस water को कोई use करता है तो इससे इटाई इटाई जैसे बिमारी हो सकते हैं जिसे आउच आउच भी बोला जाता है और इसके इलावा लेड अगर आपके वाटर में एंटर करता है तो इससे भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है जैसे अनीमिया और कैंसर जैसे बिमारी है अब इन सब के इलावा जैसे अगर आपको वाटर बॉडिस में नाइटरेट ज़्यादा मिलने लग ज़े तो इससे भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है आपको बॉड बेबी सिंडरॉम जैसी बिमारियां देखने को मिल सकते है बच्चों में अब ब्लू बेबी सिंडरॉम में क्या होता है कि आपके बच्चे का शरीर क्या और निला पड़ने लग ज़ता है इसके लावा अगर fluoride आपको ज़्यादा मिल रहे हैं water bodies में तो इसकी वज़े से ना केवल दातों में problem आ सकती है, हड्यों में problem आ सकती है और intestine में भी problem आ सकती है इसके लावा अगर आप ground water को बहुत ज़्यादा exploit करते हैं तो इसकी वज़े से arsenic मिलता है आपको पानी के अंदर और इसे black food disease हो सकती है अब देखे bio magnification के बारे में तो मैं already आपको पहले भी बता चुका हूँ terrestrial part में तो यहाँ पर भी यह same रहने वाला है अगर आपको coral reef में किसी तरह से chemical मिलने लगते हैं मतलब इनकी food chain में एंटर करता है तो इससे छोटी fish उससे बड़ी fish और उससे top carnivores में भी यह एंटर कर जाएगा और इससे आपको नाकेवल bio accumulation देखने को मिलेगा बलकि बायो magnification भी देखने को मिलेगा इसके लावा आपको यहाँ पर एक warm के बारे में बताया गया है जिसका नाम है to be fix warm जिससे आप sludge warm भी कहते हैं यह generally आपको polluted ecosystem में मिलती है खासकर aquatic ecosystem में अब जब भी आपको यह कहीं भी मिले तो समझ जाना कि वो पानी बहुत जादा खराब है तो कहीं न कहीं यह एक indicative species भी है या indicative species भी है जो आपको polluted water के बारे में बताती है तो यही सब को जाना ज़रूरी था आपको water pollution के बारे में आईए अब बात करते हैं ocean acidification के बारे में आप सभी जानते हैं कि acidification क्या होता है जब आपके किसी चीज का pH level 7 से नीचे जाने लगे जैसे 6.56 ये तो मैं आपको lecture में बताई चुका हूँ अब माल लीजे आपके pH level ocean के water का decline करने लग जाए तो इससे क्या impact मिलेगा जितने भी आपके coral से वो भाग जाएंगे biodiversity के ओपर इससे negative impact पड़ेगा और इससे food chain भी आपकी कहीं नगाई थम जाएगी रुक जाएगी इसके लावा यहाँ पर इस table में मैंने आपको कुछ disease के बारे में बता रखा है तो इसको ध्यान रखना जैसे मेने माटा क्या होता है अब यहाँ पर मैंने आपको कुछ disease के बारे में बता रखा है बट यहाँ पर इसके साथ एक चीज missing है और यह miss मैंने जानभूज की की है आपको यहाँ पर एक table बना रहा है ठीक है जी यहाँ पर एक और चीज एक line add करनी है और आपको side में लिखना है कि किस element के कारण किस element के या किस pollutant के presence के कारण यह particular बिमारी होती है जिसे अगर बात की जाए blue baby syndrome की तो आपको पता होगा nitrogen के कारण होती है उसके लिए लावा florios, skeleton fluoresces आपको florian के कारण होती है अब tracheoma आपको किस के कारण होती है मेंने माटा किस के कारण होती है इन चीजों को भी आप अपने इन notes में add कर लेंगे तो जब भी आपको इस तहां की कोई statement आते है UPSC में तो आपके लिए helpful हो सकती है आईए अब जानते हैं कि water pollution को कैसे रोख सकते हैं पहले तो आप water bodies में inflow रोख दीजे इन pollutant का अब अगर आपके ये जैसे sewage waste को आप properly treat करने लग जाएं industrial waste को आप properly treat करने लग जाएं तो आदी से ज़्यादा problem तो आपकी वेसी solve हो जागी और माल नीजे जिन water bodies में अभी आपको बहुत ज़्यादा pollution मिलता है तो वहाँ पर कोशिश कीजिए bio remediation की और phyto remediation की bio तो पता है ना living organism को add करेंगे हम वहाँ पर और phyto मतलब किसी plant को उगा देंगे वहाँ पर अब अगर आपको फिर भी नहीं समझ में आ रहा तो आईए एक बाद detail में बात कर लेते हैं bio remediation की यहाँ पर आप micro organism को introduce करते हैं किसी degraded environment में अब यहाँ पर यह या तो genetically आप design करते हैं इन micro organisms को या तो यह आपको nature में ही मिलते हैं अब यहाँ पर आप genetic engineering का इस्तिमाल करकर कोशिश यह करते हैं कि जो environment में आपको pollution मिल रहा है उसको कही न कही आपको कम करने में यह मदद करें अब bio remediation दो तरीके से हो सकती है एक होते in-situ जहाँ पर आपको कच्रा मिल रहा है आप वहीं पर उसको ठीक करेंगे तो that is in-situ अब दूसरा आपका ex-situ मतलब यहाँ पर आप जो pollutant है या आप माली जी इस soil है थोड़ी लेके जाऊंगा और इसे ठीक करके वापस यहाँ पर restore कर दूँगा that is ex-situ दो तरहां की आपकी bio remediation है अब in-situ में आती है आपकी जैसे bio venting अब bio venting क्या होते है जहाँ पर आप air और nutrient को increase करते है contaminated soil में जिससे आपके बेक्टीरिया वहाँ पर ज्यादा grow करें और इससे आपके pollutant वहाँ पर कम हो जाएंगे उसके लावा दूसरा है आपका bio sparging यहाँ पर आप एक injection देते हैं अपने underground water table में जिससे oxygen की amount उसमें increase होती है अब जैसे यह oxygen की amount उसमें increase होगी तो यहाँ पर biological degradation start हो जाएगा आपके contaminated water का क्योंकि bacteria वहाँ पर naturally मिलने लग जाएंगे आपके क्योंकि जितनी ज़्यादा oxygen होगी उतनी ज़्यादा आपकी biological oxygen demand को वो fulfill कर पाएंगी और आपकी biological decomposition वहाँ पर start हो जाएगी next है आपका bio augmentation जहाँ पर हम micro organisms को import करते किसी दूसरी जगह से और उस contaminated zone में उन्हें डालते हैं ताकि हम degradation process को और ज़्यादा enhance कर सकें next है आपका XE2 bio remediation technique अब यहाँ पर आप technique यूज़ कर सकते हैं जैसे bio reactor, wind rose, bio piling तो इन चीजों को आप यूज़ कर सकते हैं अब यहाँ पर होता क्या है, जैसे bio reactor है यहाँ पर आप क्या करते हैं कि एक specifically designed container में आप waste को डालते हैं और वहाँ पर उसकी bio remediation होती है आप wind rose में क्या होता है, आप periodically उस pile को बार बार कच्रे को ऐसे उठा कर गुमाते रहते हैं जैसे माल लिजे मैंने crane यूज़ किया, उस कच्रे को upside down turn कर दिया अगर बात की जाए, bio piling की तो यहाँ पर आपका एक composite system होता है एक land farming system होता है, आप इन दोनों को एक साथ यूज़ करते हैं अब इनके advantages क्या है, पहली advantage तो यही होगी, कि यह less expensive है ठीक है जी काफी effective treatment देता है आपके waste management को और साथ की साथ, यहाँ पर आपको wide variety मिलते हैं किस तरह के आप contamination को remove कर सकते हैं इसके लावा आप on-site ही treat कर सकते हैं, normal activities के साथ ही उसके लावा आप on-site treat कर सकते हैं अपने waste को अब disadvantage क्या है, देखिए जो भी आपके biologically degradable materials होंगे, यह उनी के लिए फायदे मनद इसके लावा यहाँ पर आपको highly specific bacteria या enzymes को introduce करना पड़ता है मालिजे कुछ आपके bacteria होंगे, वो certain type of waste के लिए effective हैं, कुछ दूसरे type के तो इस तरहा की चीज़े देखने को मिल सकती हैं, इन में काफी लंबा समय भी लग सकता है और उसके लावा कई बार बिमारी फैनने का खत्रा भी रहता है इन से क्योंकि use तो ultimately आप bacteria वगरा को ही कर रहे हैं, तो कहीं न कहीं इस चीज़ का भी खत्रा रह सकता है उसके लावा यहाँ पर आपको oil zapper या olivirus s के बारे में पता होना चाहिए जो आपके तेरी ने design किया है, जिसका पूरा नाम है the energy and resource institute अब यहाँ पर आपको इनी चीज़ों के बारे में जानना ज़रूरी था तीकि अगर बात करें water pollution की, तो UPSC इससे बहुत simple question पूछता है अगर कोई चीज़ आपके news में रही है, उसके बारे में पूछेगा माने जी कोई नया remediation का method इजाद किया है या ऐसी चीज़े, या बिमारी के बारे में, या certain type of impact के बारे में बात करेगा इससे ज़्यादा आपकी detail में नहीं जाता है UPSC इनके बारे में उसके लावा कुछ चीज़ों के बारे में और discuss कर लेते हैं जैसे coagulation क्या होता है, अब यहाँ पर आप aluminum sulfate यानि alumina को use करते हैं, या ferric sulfate जब इन्हें आप polluted water में डालते हैं, जितने भी छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं पानी में जो मिलते हैं, छोटे छोटे डर्ट पार्टिकल्स यह आपके एक जगा कठे हो जाते हैं मतलब एक तरह से गुच्छा बना लेते हैं तो इस गुच्छे को आप easily remove कर सकते हैं, तो इस तरह के process को क्या कहते हैं, Cogumulation, अब इसके बाद आते है phytoremediation मतलब कई बार होता है कि आप देखते हैं कि हम mangroves और istries को बहुत जादा promote करने की कोशिश करते हैं जो istries में vegetation मिलते हैं अब promote करने के पीछे कारण यह है कि यह phytoremediation में बहुत helpful हैं जहां पर आप plant को use कर रहे है as a part जिससे आप pollution को remove करने की कोशिश कर रहे हैं उसके लावा disinfection को आप use कर सकते हैं, pollution को mitigate करने के लिए आपने सुना होगा कि पानी के अंदर chlorine डालते हैं या ozone gas को हम pass करवाते हैं जिससे हम उसमें मिलने वाले बिमारियों को खतम करने की कोशिश करते हैं बिमारी in the sense, pathogens या parasites जो भी आपके मिलते हैं उन्हें मार देते हैं उसके लावा हम pH correction के उपर भी work करते हैं नहां पर हम lime add करते हैं जिससे हम pH level को adjust करने की कोशिश करते हैं जिससे आपको पता होगा कि hard water, soft water ऐसे pH correction के भी कुछ measures हैं अगर acidic water है तो हम basic content को add करेंगे अगर basic है water तो हम acidic content को add करके pH को balance करने की कोशिश करते हैं उसके लावा जिससे sustainable agriculture, conservation of wetland और industries को ढंक से manage करना इस सभी आपके वो तरीके हैं जिससे आप water pollution को कम कर सकते हैं आईए अब बात करते हैं इंडिया ने इसमें क्या किया है इंडिया में 1974 में हम एक act लेके आये थे जिसका नाम था Water Prevention and Control of Pollution Act 1974 यहां पर हम कोशिश के करें कि हम water pollution को prevent भी करें और control भी करने की कोशिश करें और हम water bodies की wholesomeness को मतलब जितने इन water bodies की purity पहले थी उसी को हम maintain कर सके इसके उपर हमारा focus है इसके लावा इस act के अंडर ही आपका Central Pollution Control Board बना था जिसका काम है आपके water quality को maintain करना इसके लावा गंगा action plan को हमने launch के था 1985 में अभी recently भी गंगा के उपर कई committees वगरा बनी है जिसके बारे में आप पढ़ सकते हैं क्योंकि ये committee आपकी 2014 में बनी थी और recent time में ये इतनी news में है भी नहीं तो इस वज़े से मैं तो skip कर रहा हूँ बट आपको एक बार उसके बारे में हलका फुलका पढ़ लेना चाहिए जैसे नमामी गंगे प्रोजेक्ट है और भी आपके गंगा से related जो भी प्रोजेक्ट है आप उनके बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लेना हो सकता है कि इसके बारे में mains में कूशन आजे प्रिलिम्स में तो क्योंकि ये topic news में नहीं रहा तो इस बज़े से probability थोड़ी कम है इसके लावा आपको याद रखने कि water high synth है ये भी आपका help करता है water purification में जैसे कुछ toxic आपके minerals मिलते है या heavy metal मिलते है water में उनको absorb करने में ये help करता है उसके लावा किसी water body के ऊपर से oil spill को हटाने के लिए हम use कर सकते है saw dust को जो की आपकी paper industry का कहीं न कहीं bio product है उसके लावा oil zapper को जो की एक तरह का microorganisms है जिसके बारे में मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ थोड़ा बहुत उसके लावा eucalyptus आपका ऐसा tree है जिसे आप सफेदा भी कहते हैं जो surplus water को absorb कर लेता है और उन्हें pure करके आपके atmosphere में release करता है आईए अब बात करते है soil pollution की दीकि soil pollution आपको सभी को पता है जब आपकी soil की quality और quantity दोनों में आपको depletion देखने को मिलता है that is soil pollution अब एक तरह से आपकी soil की quantity या quality पे कोई भी impact पड़ता है जिससे उसकी fertility के उपर impact पड़ता हो that is soil pollution चाहे उसमें कोई toxic add हो गया हो चाहे उसमें से important nutrient निकल गया हो that all comes under the soil pollution अब ये दो तरह से हो सकता है natural और anthropogenic reasons से अब जिसे agriculture और livestock practices हैं इंडिया में वो इतनी अच्छी नहीं है agriculture में हम water की flooding कर देते हैं खेतों में जिसकी वज़े से आप देखते हैं कि run off देखने को मिलता है आपको soil का यही एक कारण है जिसकी वज़े से soil में problem देखने को मिल सकती है उसके लावा आपके जो solid waste management skills हैं वो अभी इतने अच्छे नहीं है इंडिया में और यह भी एक कारण है जिसकी वज़े से इंडिया में soil pollution बढ़ता जा रहा है उसके लावा जो आप nuclear waste generate कर रहे हैं या आप hazardous chemical को जिस तरह से store कर रहे हैं वो भी एक बड़ा issue है जिसकी वज़े से soil pollution होता है साथ की साथ आपका urban area का infrastructure हो गया या transport infrastructure हो गया इसकी वज़े से भी soil pollution बढ़ रहा है लास्ट है आपका natural wave that is यह जो आपकी land slides और floods आते हैं इनकी वज़े से भी आपका soil pollution increase हो रहा है अब इनका impact क्या है देखिए इससे एक तो air pollution होता है मालने जो dust आपकी उड़ेगी तो dust की वज़े से क्या होगा air pollution होगा particular matter मिलेगा तो इस वज़े से उसके लावा आपके plant के metabolic rate के उपर और crop की yield के उपर भी इससे impact पड़ता है साथ के साथ आपको biomagnification जैसी problem देखने को मिलते है soil erosion की वज़े से utrophication जैसी problem देखने को मिल सकती है nitrogen fixation में आपको कमी देखने को मिल सकती है और cancer जैसी बिमारियां हो सकती है इन soil pollution की कारण अब इसके major sources की बात करें तो 3-4 major sources हैं इसके तो सबसे बड़ा source तो आपके industries है जहां से आपके pollutants वगएरा release होते है उसके इलावा एक major source है आपका agriculture जहां से आप ये nitrogen वगएरा extra add कर देते हैं fertilizer pesticides तो उसके वज़े से तीसरा important कारण है आपका plastic जिसे आप सभी जानते कि plastic से बहुत सारी harmful gases वगएरा निकलती है तो ये आपके soil को कहीं न कहीं खराब कर सकती है उसके इलावा जो आपके pollutant air और water में मिलते हैं वो कई बार आपके soil का भी part बन जाते हैं जिसे हमने air pollution के बारे में पढ़ा था acid rain के बारे में तो ये acid ultimately deposit तो आपके land पे होगा land से water bodies में जाएगा तो एक दोरान पे जब ये lithosphere पे acid आपका गिरता है तो कहीं न कहीं उससे भी तो असर पढ़ता है ना तो वो आजाते हैं आपके other sources में अब यहां पर मैंने कुछ substances के बारे में बात की है और वो कहां से आते हैं as a pollutant उनके बारे में बता रखा है जिसे आपका lead हो गया आपको इसे याद रखने हैं कि ये जिसे paint वगरा mining investors वगरा में मिलता है उसके लावा mercury हो गया arsenic, herbicide, insecticides, nickel ये सभी आपके major pollutants है जो आपको soil में मिलते है अब बात करते हैं कि insect क्या impact मिलता है आपको soil के उपर तो पहला तो soil की fertility कम हो जाएगी उसके लावा nitrogen fixation का जो आपका process है जो की बहुत ज़्यादा dependent है आपके microorganisms और plant पे उसमें कमी देखने को मिलेगी soil erosion ज़्यादा increase हो जाएगी deforestation की वज़े से आपको runoff देखने को मिलेगा क्योंकि उसके लावा soil में सी nutrient कम हो जाएगे और साथ के साथ कई बार आपको ये flooding जैसी problem भी दे सकता है अब ऐसा क्यों देकि मान लीजे ये एक river है मान लीजे ये आपकी water body है irrigation है ये river है वहाँ पर ये आके गाद जम जाए तो होगा क्या मान लीजे ये 100 metric ton water को handle कर सकती थी अब घटके ये 70 ही रह गया क्योंकि 30% तो यहाँ पर गाद आ गया गारा आ गया तो इसकी वज़े से इसकी जो holding capacity कम होगी अब जैसे ही excessive rainfall देखने को मिलेगी तो उसकी time पे आपको flooding देखने को मिलेगी तो उस time पे आपको flooding देखने को मिलेगी तो इस चीज को भी आपको याद रखना है आईए अब बात करते है noise pollution की कई बार आपको horn सुनाई देते हैं बहुत जादा बड़ी-बड़ी metrosities में बहुत जादा common है आपको horn की आवास सुनाई देती है आपको कई बार ऐसा होता है कि आसपास industries की आवास सुनाई देती है जब भी आप excessive और unwanted noise को सुनते हैं that is pollution जिसका adverse impact पढ़ सकता है human health पे भी, wildlife पे भी, environment पे भी अब यहाँ पर एक example है आपके relatives जो आपको UPSC preparation में हर बारी पूछते है कि आपका result कैसा रहा तो आप उनको भी इसमें include कर सकते हैं अब बात किज़े इसका impact क्या है आपकी health पे तो आपको heart की बीमारी हो सकती है health की बीमारी हो सकती है stress आ सकता है hypertension मतलब BP वगरा की problem आपको सुनने की शमता में problem आ सकती है sleeping disturbance या disorder हो सकता है आपको और behavior में भी change आ सकता है आपके अब control major क्या है आप उस noise को control करने की कुशिश कीज़े source पे मालने जे industries से निकल रही है तो कहीं न कहीं industries के उस part में चाहे machine हो चाह industrial कोई भी part हो उसमें उस sound को दबाने की कुशिश कीज़े उसके लावा आप acoustic को use कर सकते हैं इन sounds को दबाने के लिए जो tiles आती हैं जिन से आप ये कह सकते कि sound बाहर नहीं जाती कोई उसके लावा आप sound insulation को भी use कर सकते हैं construction stage पे साथ के साथ आप आसपास के area में बहुत सारे plant लगा सकते हैं जिसकी वज़े से आप sound को रोक सकते हैं आईए अब बात करते हैं radioactive pollution की ये आज का second last topic है इसके बाद एक last topic पढ़ेंगे अब देखे जब भी आपके radioactive substance अपने radiation को emit करता है environment में that is radioactive pollution अब ये तीन तरह के हो सकते हैं आपने सुना होगा alpha particle, beta particle और gamma particle अब यहाँ पर आपने Captain America के बारे में सुना होगा most of you ने अब आप मेंसी maximum बंदों ने Captain America के बारे में सुना होगा तो Captain America को हमने alpha serum दिया था मतलब वहाँ पर जो उसके skills को enhance करने के लिए जो चीज दी गई थी that is alpha अब आपको Hulk भी पता होगा अब उसको जो radiation मिली थी that was gamma तो इन दोनों को तो आप Avenger movies से relate कर सकते हैं beta का मेरे पास कोई example तो नहीं है पर जितने भी आपके nuclear power plant होते हैं उनमें आप इनी को यूज करते हैं beta particles को तो ये आपके वो substance होते हैं जो highly unstable होते हैं बहुत जल्दी अपने energy को emit करने लगते हैं अब ये radiation ऐसा नहीं है कि कोई element release कर रहा है तो वो constantly करता ही रहेगा या regular phenomenon नहीं है ये अब माल लेज़े जितनी उसके अंदर surplus energy है या जितनी energy वो emit कर सकता है वो तब तक ही करेगा उसके बाद वो energy emit करना बंद कर देता है तो इसकी duration frequency vary कर सकती है आईए थोड़ा बहुत इन alpha, beta, gamma के बारे में जान लेते हैं जिससे अगर बात कीज़े alpha की तो generally ये penetrate नहीं कर सकते आपके skin के आरपा मतलब ये ज़्यादा dangerous नहीं है until or unless ये आपकी body के अंदर ये lungs के अंदर ना पहुँचे तब तक ये आपको impact नहीं कर सकते उसके लावा अगर बात कीज़े बीटा particles की तो ये बहुत dangerous है ये penetrate कर सकते है skin के थूँ उसके बाद अगर बात कीज़े बीटा particles की तो ये आपकी skin के थूँ तो penetrate कर सकते है but ये आपके tissues को damage नहीं कर सकते है हाला कि ये आपकी skin को damage कर सकते है और आखों को इसके लावा आती है आपकी gamma radiation gamma radiation आपकी penetrate कर सकते है body से भी और उनके थूरू पास भी कर सकती है और ये damage भी कर सकती है आपके cell के structure को अब इसके इलावा आपकी एक आयाती है X-rays X-rays आमोमन आप कराती ही रहते हैं अब यहाँ पर यह याद रखना है कि यह bones को पास नहीं कर सकती बाकी सभी material को यह पास कर सकती है तब ही तो X-ray में आपकी bone की shape वहाँ पर दिखती है आपको अब यहाँ पर इन radioactive materials से दो तरह की problem है लेकिए एक तो accidental leakage की problem है और दूसरा इनकों dispose of करना जो हम waste को generate कर रहे हैं वो भी एक बड़ी problem है अब यहाँ पर मैं आपको तीन example देता हूँ आईए अब बात करते हैं कि क्या causes हैं आपकी radioactive radiation की जैसे जो आपकी radiation therapy है X-ray हो, chemotherapy हो इसकी कारण भी बहुत बार आप देखते हैं कि radiation atmosphere में release होते हैं उसके लावा जितने भी आपके power reactors हैं वहाँ से भी आपकी radiation निकलते हैं जो आपके defense test conduct होते हैं बंब बनाने के और कुछ तो यहाँ से भी आपके radiation release होती है साथ के साथ जो nuclear waste को हम dump करते हैं जब हम उन्हें nuclear power plant में use कर चुके हैं उसके बाद जो waste generate होता है उसको dump करते हुए भी बहुत सी radiation release होती है उसके इलावा space से भी बहुत सारी आपकी radiation आती है अर्थ के interior से भी हमें बहुत सारी radiation देखने को मिलती है उसके लावा जब भी हम mining करते हैं तो उससे भी radioactive pollution generate होता है अब यहाँ पे आपको याद रखने हैं कि इसके impact के हैं पहले चीज़ तो आपको genetic mutation देखने को मिल सकता है cancer देखने को मिल सकता है उसके लावा अलग-अलग जगाह से खून निकलने की problem हो सकती है अनीमिया हो सकता है आप वक्त से पहले बुढ़े हो सकते हैं अब क्योंकि इसकी जो durability है या life span है इन materials का बहुत ज़ादा है तो अगर यह food chain में enter करा तो कहीं न कहीं आपके food chain को disrupt कर सकते हैं आईए अब बात करते हैं आज के दिन के आखरी topic की that is light pollution अब आपको यह याद रख रहे हैं कि अभी जो urbanization का concept चल रहा है worldwide इस urbanization के कारण आप देखते हैं कि बहुत सारी light energy रात को जलती है जैसे street lights होगी घरों की light होगी तो इसके वज़े से बहुत सारा pollution जनरेट होता है जिसे हम कहते है light pollution अब इसके consequences क्या है देखे कई बार आपके जो birds हैं उनको navigation में problem हो सकती है उसके इलावा यह आपकी night sky में जो star light होती है उसके साथ interfere करती है यानि कि जो आपके astronomy से related research है उसको कहीं न कहीं disrupt कर सकती है अब ना केवल यह birds को impact करती है उसके लावा यह plants की health के भी उपर impact करती है जिसकी वज़े से आपके ecosystem के उपर बहुत negative impact पढ़ता है उसके लावा आपकी health के उपर भी impact पढ़ता है उसके लावा आप energy को भी waste करते हैं जब भी आप इस तरह से, जैसे आप इस city को देख पा रहे हैं, इस city में ये आपको बहुत सारी light जली भी दिख रही होंगी, तो जब आप इस तरह को कुछ करते हैं, तो इससे बहुत सारी energy waste भी होती है, और इससे ecology और environment पे भी बहुत negative impact पड़ता है, आज की इस lecture में हम बात क करने वाले हैं pollution topic के बारे में, और साथ की साथ हम बात करेंगे, उन acts के बारे में जिससे government ने control करने की कोशिश की है, इन environmental related challenges को, अब यहाँ पर आज के lecture में हमारा सबसे पहले focus होने वाला ozone layer पे, या आप ऐसा कह सकते हैं की ozone pollution पे, लिखे अर्थ पे दो जगा आपको ozone मिलती है, एक मिलती है stratosphere में, जिसके बारे में आपने geography में पढ़ा होगा शाए, और दूसरा आपको मिलती है troposphere में, अब इन दोनों में फरक क्या है, देखे जो stratosphere में आपकी ozone मिलती है, वो कहीं न कहीं humans के लिए बहुत अच्छी है, क्योंकि वो हमें ultraviolet rays से बचाती है, अब यह ultraviolet rays क्या होती है, निकि sun से कई radiation आती है, उनमें से एक होती है UV rays, अब यह जो UV rays है, यह आपके environment में, या आप यह कह सकते के earth के surface पे जब पहुंचती है, तो इसके बाद यह human skin के उपर deep impact कर सकती है, ना केवल सिरफ human skin के उपर, बलकिन plants के उपर भी इसका negative असर देखा गया है, अगर यह UV rays अर्थ पे पहुंचने लग जाएं, तो इससे human में skin cancer जैसे बिमारियां और ज़्यादा भढ़ सकती है, तो इससे बचाने के लिए हमें चाहिए होती है, स्टैटोसफेयर में एक layer, जिससे हम कहते है ozone, अब यह तो होगी यह आपकी good ozone, मतलब यह तो आपकी इक चीज समझने है कि कोई भी चीज अच्छी या बुरी, वो relative है, तो यहाँ पर आपकी जो position है, उसके relationship में ozone का भी अच्छा और बुरा होना तैय होता है, अब यही ozone जो हमें स्टैटोसफेयर में बहुत अच्छी लग रही है, अगर यह ट्रॉपोसफेयर में मिलने लग तो बहुत बड़ी problem create कर सकती है, ना केवल आपको eyes में irritation बलकिन आपकी chest में congestion जैसी problem देखने को मिल सकती है, और खासी लग सकते है लोगों को, गले में infection या irritation महसूस हो सकती है, उसके लावा जो lungs की functioning है, वो कम हो जाएगी, और किसी को अगर अस्तमा जैसी problem है, या bronchiotis है, तो उसकी ये problem और जादा भड़ सकती है, इसके लावा plants में photosynthesis की कमी देखने को मिलेगी, और उनकी जो carbon dioxide को absorb करने की capability है, वो कहीं न कहीं कम हो जाएगी, इसके लावा आपको photosynthesis में decrease देखने को मिलेगा, तो ये सब कुछ जानना जरूरी था आपका ozone के बारे में, आईए अ आप सभी को पता होगा कि जब concentration आपकी ozone की stratosphere में कम होने लगती है, उसे हम कह देते है ozone depletion, अब यहाँ पर होता क्या है, कि आमोमन आपके जो chlorofluorocarbons होते हैं, या bromocarbons होते हैं, या आपके react करते हैं ozone के साथ, जिसकी वज़े से आपकी जो ozone है, वो वापस oxygen में convert हो जती है क्यूंकि आप सभी को पता होगा, जिन्होंने chemistry पढ़ी हुई है, और जिन्होंने नहीं पढ़ी है, मैं उन्हें बताना चाहूँगा कि आपकी chlorine एक highly reactive gas है, अब यह जैसे ही आपकी ozone के साथ react करती है, यहाँ पर chlorine oxide बना देती है, अब जैसे ही यह chlorine और oxygen आपस में एक compound form करते हैं, तो इससे आपकी ozone के आउज़ते breakdown, यानि तूट जाएगी, अब इसके तूटने की वज़े से आपकी ozone की concentration है atmosphere में, वो कम होने लगती है, और इस वज़े से आपकी जो UV rays हैं, वो Earth के atmosphere में enter करने लगती है, अब यहाँ पर एक सवाल है मेरा आपसे, आपको मुझे comment box में chemical reaction बतानी है वो, जिससे आपकी ozone layer की formation होती है, कहने का मतलब यह है, कि ozone की formation कैसे होती है, यह आपका एक geographical concept है, आपको यह concept मुझे comment box में नीचे बताना है, उसके लावा आने वाली doubt class में भी, मैं आपसे इसके बारे में कोशन जरूर पूछूँगा, तो इसके लिए तयार र यह है, कि जो आपकी UVC rays हैं, वो बिल्कुल भी अर्थ पे पहुंचती नहीं, उसके लावा partially आपकी UVB rays अर्थ के उपर पहुंचती है, और UVA rays अर्थ के उपर completely पहुंच सकती है, जितने भी आपके ozone depleting substances होते हैं, यानि ODS, इन सभी substances में एक चीज common देखी गई है, कि जैसे यह sunlight के आगे आते हैं, यानि sunlight के सामने आते हैं, तो यह free radical form करते हैं आपके chlorine के, अब यह जो आपके chlorine या fluorine है, यह react करते हैं आपके ozone के साथ, जिसकी वज़े से यह depression देखने को मिलती है, अब बात करते हैं कि कौन कौन से substances में ऐसी capability होती है, तो जो आपके hello carbons होते हैं, जो refrigerants में मिलते हैं, इनमें ऐसी capability देखने को मिली हैं, solvents, propolents और जितने भी आपके जैसे shaving forms औगेरा, यह DOs औगेरा हो गए, उनमें भी ऐसी चीज़े देखने को मिलती हैं, उसके लावा chlorofluorocarbons जो हैं आपके hydrochlorofluorocarbons और hydrobromofluorocarbons इन सभी में आपके जिसमें fluorine आ गय उनसे ozone की depletion देखने को मिलती हैं हमें, fire extinguisher में जो helons यूज करते हैं, उसके कारण भी ozone की depletion होती है, उसके लावा methyl bromide, carbon tetra chloride और methyl chloroform इन सभी से आपकी ozone की depletion देखने को मिलती हैं, अब यहाँ पर हमें substances के बारे में तो पता लग गया, अब इस चीज़ को समझते हैं कि वर्ल्ड में किस तरह से इस ozone depletion को रोकने के लिए हम effort कर रहे हैं, 1960-70 की दशक की जब हमें पता लगा था कि ozone की depletion हो रही है, अब जैसे हमें पता लगा तो वर्ल्ड डेवल पे debate चलने लगी कि ozone को हम कैसे protect करें, इस ozone को बचाने के लिए सबसे पहला global effort किया गया था 1985 में जहां पर आपका वियाना convention शुरू होता है, मतलब एक तरह का convention आपका start होता है ozone layer को protect करने के लिए और वर्ल्ड के कई लीडरों ने इसमें दिल्चस्पी दिखाने की कोशिश की थी, अब यहां पर एक चीज जो आपको याद रखने हैं कि जितनी भी आपकी global level पे ozone की monitoring होनी थी, उसके लिए इसे establish किया गया था, मतलब एक तरह से हम यह देखने की कोशिश कर रहे थे कि ozone का क्या star है world level पे और कितना यह डपरीट हो रही है, किस तरह से इसकी working चल रही है अभी, उसको monitor करने के लिए वियाना convention बनाई गयी थी, अब एक चीज यहां पर जो याद रख में भी एक वियाना convention है, जो आपका deal करता है कि किस तरह से immunity वगयरा मिलती है किसी भी राजदूत को, तो वो एक अलग चीज है, यह वियाना convention आपका deal कर रहे है किस से, सरफ ozone से, अब यह binding तो है नहीं, उसके लावा यहाद रखने वाली बात यह भी है, कि यह पहली बार एक ऐसी कोशिश थी, जिसमें हमने framework डवलप करने की कोशिश की थी, जिससे हम बचा सके अपनी अर्थ को, अब यहाँ से निकल के आता है आपका एक legally binding protocol, जिसका नाम रखा जाता है, Montreal Protocol, अब यह Montreal Protocol क्या था, अब इसमें सभी countries, चाहे वो developing countries हो, developed country हो, या आपकी least developed countries हो, इन सभी को कहा गया था, कि भीया, आपको एक certain time limit दी जा रही है, इस time limit के अंदर, आपको जितनी भी आप ozone depleting substances को use कर रहे हैं, आपको उन्हें eliminate करना होगा, यह convention agree किया जाता है 1987 में, अब यहाँ पे आपको मुझे यह बताना है, कि यह जो आपका agreement है, या protocol है, यह enforce में कब आया, इस उन्हें eliminate करने की जुरत है, अपने सभी तरह के industrial और domestic processes में सी, इसके लावा यहाँ पर, अलग-अलग deadlines दी गई थी, जैसे आपकी developed countries की जो deadline थी, वो अलग थी, और developing countries की जो deadline थी, वो अलग थी, क्योंकि developing countries के अंदर इतनी capability थोड़ी होगी, कि यह अपने आप इतनी जल्दी इस target को achieve कर सकें, तो इस वज़े से यहाँ पर developed countries के पास, क्योंकि अच्छी technologies हैं, तो इस वज़े से आपके developed countries के उपर ज्यादा pressure था, ताकि वो जल्दी से जल्दी अपने इस Montreal Protocol के under commitment को achieve कर सकें, अब यह आपके इकलौती ऐसी global environmental treaty है, जिसमे 197 प्लस देशों ने participate की है, मतल तो universal ratification वाला यह आपका पहला और इकलौता शायद protocol है, इसके लावा यहाँ पर कोशिश यह की जा रही है कि जो Antarctic Ocean के उपर या Antarctica वाले area में, Southern Hemisphere में, जो हमें hole मिलता है पोल पे, हम कहीं न कहीं उस hole को और ज़्यादा बढ़ने से रोकें, उस process को हम slow down करें, और साथ की हम उसे recover करने की भी कोशिश करें, अब यहाँ पर कई projection के accordingly, यह माना जा रहा है कि 2050 से 70 के बीच में, यह जो आपका ozone hole देखने को मिलता है, अंटार्टिका पे, यह almost उतना recover हो जाएगा, जितना 1980 के दशक में इसे देखा जाता था, अब देखे, world पूरी तरहां से track पे था, इन ozone gas के elimination के लिए, मतलब हमने यह वियाना convention 1985 में start किया, इसके बाद आपका 87 में Montreal protocol, बट Montreal protocol से एक नई परिशानी हमारे सामने आई, हमने कुछ ऐसी gases को use करने लग गए, जिसकी वज़े से आपकी ozone के ऊपर तो कोई खतरा नहीं था, बट इनका global warming potential बहुत high था, एक तरह से आप ये समझिए, आप कुवे में से निकले हैं, और आप खाई में गिर गए हैं, मतलब आप ozone depletion तो रोक देंगे शायद, बट climate change जितना हो जाएगा इन gases से, उसको reverse कर पाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, अब इस वज़े से हम एक Montreal protocol में amendment लेके आए, जिसे कहा जाता है किगाली amendment, अब ये amendment लाई गई गई 2016 में, अब बात किज़े, यहाँ पर ये कहा जा रहा है किगाली amendment में, कि हम hydrofluorocarbons की concentration को और कम करेंगे, लगबग 80-85% तक, मतलब अगर आप अभी 100 unit को use कर रहे थे, इसको reduce कर देंगे आप, और सिरफ अब 15-20 unit तक आने की कोशिश कर करना है 2045 तक, अब इसमें भी एक बात बता दूं कि developed countries के लिए 2030 या 40 का target है, चाइना के लिए 2040 का है, और इंडिया ने ये चीज अचीज अचीव करने 2045 तक, हर एक के लिए according to उसकी capacity, ये target line अलग है, अब यहाँ पर कोशिश ये की जा रही है, कि जो आपके hydrofluorocarbon है, इन ज्यादा छेट-छाट करें, तो इस वज़े से Montreal Protocol की तरह ही, ये भी आपका एक legally binding agreement है, जहाँ पर जितनी भी parties इसे sign करेंगी, उनके ऊपर ये legally implement करना जरूरी हो जाएगा, इसके लावा ये force में आएगा 1st January 2019 से, अब ये तो बात हुई कि stratosphere की ozone को किस तरह से हम ठीक करें, इसके बारे में क्या effort लिये गए हैं, अब ground level पे जो आपकी ozone मिलती है, उसके लिए भी एक protocol आया था, उसका नाम था Grottenbergs Protocol, अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, इस protocol को वैसे तो implement किया जा रहा है 1999 से, और यहाँ पर हम कोशिश ये कर रहे हैं कि जो आपकी ground level पे acidification देखने को मिलती है, और ground level पे ozone मिलती है, हम उसको कही ना कही eliminate करने की कोशिश करेंगे, यह कं तो करने की short shot कोशिश करेंगे ही, इस protocol को कही बार multiple effect protocol भी कहा जाता है, इस protocol में national emission के उपर एक ceiling लगाई गई है, जहाँ पर हम कोशिश करें कि 2010 से 20 के बीच में हम इस emission level को कही ना कहीं कम कर सकें, मतलब एक तरह से baseline ली गई है, आपकी 2010 के आसपास, यहाँ पर चार pollutant के उपर ज्यादा focus किया गया है, sulfur dioxide, nitrogen oxide, volatile organic compound और ammonia, इसके लावा यहाँ पर कोशिश यह की गई है कि आपके जितने भी large या long range trans boundary air pollutant हैं, उनको आप कैसे handle करें, उसके उपर focus किया गया है, उसके ल बहुत पुराना हो चुका है, लगबग 21 साल हो चुके हैं इसे, तो इसके बारे में ज्यादा detail में जाना जरूरी नहीं है, बस एक चीज को याद रखना कि यहाँ पर अभी recently 2019 में एक बार फिर से amendment की गई है, यह rule आपके आये थे, Environment Protection Act 2000 के अंडर, यहाँ पर इन rules में हम क्या गया है, 2001 में पहली बार, 3 में, 4 में, और 2005 में, उसके लावा और भी बहुत सी चीज़े यहाँ पर मैंने mention कर रखी है, जो आपको पता तो होनी चाहिए, बर ज्यादा detail में जाने की ज़रूरत नहीं है आपको, अब जैसे आपको पता हो नहीं है, अब जैसे आपको पत इतने भी किसी भी तरह के licenses थे, Hydro-Cloro-Floro-Carbons 141B के साथ जुड़े हुए, उन licenses को अब बंद कर दिया गया है, तो यह एक important point है, तिकि ozone से related जो भी चीज़े आपकी currently news में रही है, उन सब के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ, अब एक बार concept समझते हैं कि ozone depression होती कैसे हमें chemical reaction के बारे में तो पता लग चुका है, बट क्यों ये pole पे ही ज़्यादा देखने को मिलती है, आईए इसे समझ लेते हैं इक बार, होता क्या है कि माल लीज़े ये आपका earth है, ये आपकी pole है और ये आपका equator है, अब यहाँ पर जितनी भी आपकी gases है वो heat up होंगी और क अपर atmosphere में, अब यहाँ पर आप एक चीज़ देखेंगे कि ये air धीरे धीरे करके जैसे यहाँ पर आपकी 30 degree पे sink करेगी, फिर 60 degree पे फिर rise करेगी और फिर वापिस pole के उपर यहाँ पर आके sink करेगी, तो यहाँ पर जो आपकी इस तरह की air की moment है, ये rise up and down करते हुए, तो होती ही यहाँ पर, अब जैसे ही यहाँ पर आपकी air कठी होगी, तो इसमें थोड़ा बहुत moisture भी होगा, अब moisture होगा यहाँ पर तो यह इस area में cloud form करेगी, अब क्योंकि यहाँ पर आपके troposphere के height 34 km और यहाँ पर height 9 km के आसपास, तो आप यह देखेंगे कि इन area में यह जो आपकी layer है, जो आपकी cloud बने हैं, यह stratosphere में भी intrude कर जते हैं, घुस जाते हैं, जैसे यह cloud आपके stratosphere में intrude करते हैं, चले जाते हैं, तो इसके बाद आपको देखने को मिलता है कि यहाँ पर यह जो आपके chloro-fluorocarbon, इवन जो equator के आसपास generate हुए थे, वो कहाँ पर पहुंच करके free chlorine और fluorine बनाते हैं, अब यह जो आपके chlorine और fluorine है, यह react करते हैं ozone के साथ और जिसकी वज़े से आपको ozone depletion देखने को मिलती है, तो कुछ इस तरह से होता है आपका ozone depletion polar area में, अब देके ozone depletion के बारे में तो बहुत detail में बात हो गई है, इससे ज़्यादा concept आपके important नहीं है, उस चीज को लेके, आइए अब बात करते हैं solid waste management की, अब जैसा कि आप सभी जानते कि सवच भारत अभ्यान जब से start हुआ है, तब से इंडिया में कुछ ranking की जाते कि किस तरह से आप solid waste को manage करते हैं, बट actual में यह solid waste होता क्या है, आइए सबसे पहले इसे समझते है जैसे जितना भी आपका municipal solid waste होता है, इसमें वो भी आता है, electronic waste यानि e-waste जो होता है वो भी आता है, और biomedical waste जितना भी generate होता है, यह सभी आपका solid waste की category में आता है अब यहाँ पर solid waste management में हम कुछ activities को include करते हैं, जैसे आपको सबसे पहले collect करना होगा material को, जितना भी आपका waste है, उसकी segregation करनी होगी, उसको transport करना होगा, उसमें सी जो reprocess हो सके हैं, उसकी reprocessing करनी होगी, recycling करनी होगी, और बचे हुए समान को हम dispose of करते हैं, एक proper environment friendly manner में अब यहाँ पर आपकी एक waste minimization cycle होती है, जिसको, जो की help करती है आपकी small medium industries की, और उन clusters की, ताकि वो minimize कर सके अपने industrial plant के अंदर wastage को अब यहाँ पर waste minimization circle में assistance दे रहा है आपका कौन, world bank, और इनके साथ है ministry of environment, बतलब nodal agency है इंडिया की तरफ से ministry of environment, लेकिन इसे implement करेगा आपका national productivity council, जो की new daily में located है, अब यहाँ पर objective क्या है, लेकिए हमारी एक policy है, Abitment of Pollution 1992, अब इस policy के अंडर हमने बहुत सी commitment कर रखी है, हम उन्हें fulfill करने की कोशिश करेंगे, जिससे सबसे पहले तो हम educate करेंगे अपने citizens को, environment से related risk के बारे में उन्हें बताएंगे, जागरूप करेंगे, ताकि वो और बढ़ चड़ कर इसमें participate कर सके, उसके लावा जिस खत्रा वगारा है, उसको हम कहीं न कहीं कम करने की कोशिश करेंगे, और natural resources के true economic cost को हम achieve करने की कोशिश करेंगे, जिसमें हम minimum wastage को achieve करने की कोशिश करेंगे, अब बात किजाएंगे जो आपके solid wastage, इसको आप कैसे manage कर सकते हैं, या कैसे आप इसे dispose off कर सकते हैं, तो इसके ल कोड़े का, तो that is open dumping, यहाँ पर आप एक uncurved area में dump कर देते हैं सारा solid waste, लेकिन यहाँ पर problem यह रहते हैं कि यहाँ पर आपको बहुत सारी मक्हेया देखने को मिलते हैं, चूहे देखने को मिलते हैं, और और बहुत सारे जानवर देखने को मिलते हैं, तो इसकी वज़े से क अब यहाँ पर आपके चूहे नहीं इतने होंगे, ना आपको मक्हेया इतनी देखने को मिलेंगी, पर problem यह है कि यहाँ पर भी land के अंदर सीपिंग देखने को मिल सकते हैं, बारिस का जो पानी आएगा उससे percolation होगी, percolation की वज़े से आप यह देखेंगे कि जो heavy material है वो जिससे हम जो आपकी soil के अंदर leaching हो रही है, उसको हम रोक सके, यहाँ पर हम कोशिश करते हैं कि हम एक impermeable, मतलब एक ऐसी layer जिससे water pass ना कर सके, ऐसी layer को बनाने की कोशिश करते हैं, soil के उपर, जिससे आपके metals के heavy content है, उनकी leaching ना हो soil के अंदर, चौथा method है आपका incineration, ज मतलब उसे जलाते ही है, बट यहाँ पर जो आपके residue है न, वो बहुत कम बसता है, मतलब उसे इतने जादा degree centigrade पर हम burn करते हैं, जिसकी वज़े से जादा आपकी poisonous gas release नहीं होती यहाँ पर, सरफ आपका कुछ ash पिछे रह जाता है, और कुछ burnt material, इसके बाद आता है आपका priolysis अब यह भी आपका एक तरह का combustion process है, अब यहाँ पर क्या होता है, कि आप combustion कर रहे हैं in absence of oxygen, मतलब यह एक तरह का alternative है इसी process का, बट यहाँ पर आप oxygen supply नहीं करते हैं, और यहाँ पर generate होती है आपका कुछ gases और कुछ liquid और जिसे आप use कर सकते हैं as a fuel, इसके लाबा आप composting और vermiculture को भी use कर सकते हैं, बट यह दोनों ही आपके bio degradable processes हैं, मतलब उन substance के लिए कारगर हैं, जो bio degradable हैं, अब देखे, जो आपके waste है, solid waste वो दो तरह के हो सकते हैं, एक होता है bio degradable, जो आपके जानवर वगेरा, या आपके micro organism easily process कर सकते हैं, जिनको वो degrade करके, उनके constant particle में तो नहीं सकते, या breakdown जिनका नहीं कर सकते, तो diet is non-bio degradable, अब जो भी आपके bio degradable substances हैं, उनके लिए हम micro organisms को use करते हैं, खासकर fungi और bacteria को, ताकि हम उन्हें decompose कर सके in presence of oxygen, इसे कह देते हैं composting, अब जब हम earthworm को add कर देते हैं compost में, तो इसे कह देते हैं vermiculture, तो यही चीज़े आपक के एक sub component के बारे में बात कर लेते हैं, that is electric waste, जहां पर हम e-waste या electronic waste इसे नाम देते हैं, यहां पर इंडिया में हमने पहला e-waste clinic खुला है भोपाल में, अब आपको मैं बता दूँ बहुत सारे आपके sources हैं, और बहुत सारे impact देखनी को मिलता है in e-waste का, जैसे अगर बात कीज़े, lead की, तो lead से nervous system के उपर impact पड़ता है, kidney के उपर impact पड़ता है, brain के उपर impact पड़ता है, तो यह सभी चीज़े आपको पता होंगी, तो यहां पर मैंने आपको कुछ उधारन दे रखे हैं, जैसे sources के बारे में बता रखा है, जैसे PCBs हैं, आपके glass panels हैं, या computer के monitors हैं वहां से lead generate होता है, ऐसे ही cadmium है, यह आपकी kidney के उपर असर कर सकता है, liver के उपर damage कर सकता है, और आपका nervous system को भी damage कर सकता है cadmium, जादा तर यह आपको resistor और semiconductor में देखने को मिलता है, इसके लावा relay और switches होते हैं आपके, जो mercury release करते हैं, और mercury से आपके दिमाग के उपर, respiratory system क और skin के उपर impact पड़ता है, अगला है आपका chromium, जो generate होता है आपके galvanization of steel के कारण, यहाँ पर यह आपके lungs के उपर impact करता है, जिसकी वज़े से bonky otis जैसी विमारी आपको हो सकती है, इसके बाद cables और से generate होता है आपका plastic और PVC, जिसको अगर आप burn करते हैं, तो इससे release होता dioxin, अब यह जो dioxin है ना, यह बहुत खतरनाक है, ना केवल यह reproductive organs के उपर impact करता है, बलकिन इसका असर आपको देखने को मिलता है, mental development में भी, bromides होगरा के कारण, endocrine system पे impact देखने को मिल सकते हैं, और यह आपको circuit board में commonly देखने को मिल सकते हैं, इसके लावा bromium, phosphorus और heavy material आप या आपके नहीं तो आपके ममी पापा के बच्पन में होगा, वो बड़ा सा टीवी होते है, जिसकी बहुत बढ़ी सी back होती है, चोड़ा सा बैक होते है, वो थे आपके cathode ray tube वाले टीवी, वहां से जो rays वगरा emit होते हैं, या आपके particles वगरा निकलते हैं, उससे heart और liver के उ मिल सकता है, इसके लावा nickel, जो कि आपको nickel cadmium batteries में देखने को मिलता है, इनसे skin allergy और estima जैसी problem हो सकती है, अगला है आपका lithium, जो कि आपके lithium ion battery से निकलता है, और ये lithium pass कर सकता है mother से बच्चे को, through breastfeeding, उसके लावा computer के motherboard से निकलता है beryllium, जिसकी कारण cancer तक हो सकता है, अब इनी चीजों को ठीक करने के लिए 2016 में हम एक rule लेके आये थे, जिसका नाम था e-waste management rule 2060, अब ये जो rule थे ये लेके कौन आया था, ministry of environment, और यहाँ पर हमारा focus था कि हम कैसे इंडिया में बढ़ते होए e-waste को रोक सके, अब इसमें पहली बार आपके CFL, जो आप घर पे बल तो यहों आपके tube shape में बलब आये थे CFL, उनको भी include किया गया है e-waste में, और जो भी lamp में आपको mercury मिलती है, उनको भी include किया गया है इस e-waste category में, इसके लावा यहाँ पर आपको याद रखना है कि extended producer responsibility के बारे में बात की गई है, और साथ के साथ producer responsibility organization को भी setup करने की बात की अब इस organization का काम क्या है, यहाँ पर यह organization ensure करेगी जितना भी आपका e-waste generate हो रहा है, उसे environmentally sound manner में हम dispose off कर रहे हैं, उसे ढंक से हम collect कर रहे हैं, और इसके इलावा यह आपके rules focus करते हैं, deposit refund scheme के उपर भी, अब यह deposit refund scheme क्या है, तेकिए मान लीजे आपने एक laptop खरीदा, अब ज जैसे ही आप मुझे यह laptop जब आपका खराब हो चुका है, बिल्कुल dead हो चुका है, आप मुझे देंगे, तो इसके बदले में आपको 3000 रुपे आपके लोटा दूँगा, ना केवल आपके 3000 रुपे आपको लोटाओंगा, मान लीजे आपने 10 साल इस laptop को use किया है, और जो उस समय बैंक का interest rate चल रहा होगा, उसके according मैं यहाँ पर आपको interest भी पे करूँगा आपके deposit money के उपर, तो कुछ इस तरह की है आपकी deposit refund scheme, उसके लावा state government को और जादा role दिया गया है, जहाँ पर उनका काम यह है कि वो ensure करेंगी safety और health और skill development उन workers का जो involved होते हैं आपके dismantling and recycling operations में, जो आपके bulk consumers हैं, उनको file करना होगा एक annual return, annual return क्या है, माल लिजे आप 100 unit waste को generate करते हैं एक साल में, तो आपको करना क्या है, कि आपको 30% अपना waste को collect करना है, और over a period of 7 years हमें इसे 70% तक लेके जाना है, मतलब 7th year में हमारा जो waste collection होगा, almost 70 unit हो जाएगा, जितना भी हम waste generate कर रहे हैं, अब अगर आप कुछ भी तरह की violation करते हैं यहाँ पर, तो आपको कुछ fine के प्रावधान भी हैं यहाँ पर, अमाल लिजे बाकी अगर आपको कोई product बच जता है, तो उनको dispose of करने की जिम्मेवारी, उनने collect करने की जिम्मेवारी, आपकी urban local bodies की, अब यहाँ आप सोच रहे होंगे कि पंचायती राज institution को क्यों नहीं आड किया गया, अब एक चीज बताइए, टीवी या electronic components आपको शहर में ज़्यादा देखनी को मिलते हैं, या गाओं में, अभी इनकी penetration village level पे इतनी नहीं देखी जाती, तो इस वज़े से यहाँ पर ये चीजे include नह की गई है, जैसे प्लास्टिक की तरह ये भी और जगा में मिलने लग जाएगा, तो कहीं न कहीं इन्हें भी हम add कर देंगे फिर पंचायती राज institution के लिए भी, आईए अब बात करते हैं, international convention to regulate waste disposal, यहाँ पर मैं बात करूँ स्टॉक होम convention की, जो की deal करती है आपकी persistent organic compound से, यानि P.O.P. से, अभी यहाँ पर मैं आपको दो-तिन convention बताने वाला हूँ, लेकिन इनके बारे में हम detail में जानेंगे, जब हम convention topic को cover कर रहे होंगे, मतलब international bodies वगरे को जब cover कर रहे होंगे, तो इनके बारे में और detail में समझेंगी कि कब यह आए, किस तरह से इन्हें implement किया अभी मैं आपको सिरफ एक छोटा सा overview दे रहा हूँ, देखे इस treaty में हम कोशिश कर रहे हैं कि हम eliminate कर सके या restrict कर सके आपके उन products को जिन में हमें persistent organic compounds मिलते हैं, अब persistent organic compound वो compound हैं आपके, जो environment में काफी लंबे समय तक रह सकते हैं, जिसकी वज़े से आपको food web में bio accumulation देखने क मिलती हैं और इनके बहुत जादा adverse impact देखने को मिल सकते हैं human health पे और environment पे, तो इस वज़े से इस convention में हम कोशिश कर रहे हैं कि इन P.O.P.s के distribution को हम रोक सके हैं, अब अगला है आपका basal convention, अब यहाँ पर हम रोकने की कोशिश करते हैं, trans boundary जितने भी आपके hazardous waste हैं उनकी moment क अब इस convention में हुआ क्या था मैं आपको यह बताता हूँ जिससे आपको थोड़ा idea मिल जेगा, देखे कुछ rich countries थी, बहुत जादा pollution create कर रही थी, बहुत जादा waste generate कर रही थी, तो वो क्या करती थी कि वो poor countries में जाके अपने waste को dump कर देती थी, और यह waste ऐसा waste नहीं था कि जैस आपके ऐसे chemicals या ऐसा hazardous waste जिससे बहुत जादा बिमारी फैल सकती थी, लेकिन इसमें एक चीज जो आपको याद रखनी है कि वो radioactive waste को include नहीं करते इसमें, तो यहाँ पर क्या किया जाता था कि जो आपकी developing countries हैं या आपकी least developed countries हैं, उनको यह rich countries कुछ पैसे दे देती थी, खास जहाँ पर आप अपने waste को transfer नहीं कर पाओगे least developed countries में, अब यहाँ पर आपने कुछ examples के बारे में सुना होगा, एफ्रीका की कुछ countries का, जहाँ पर यूरोप की एक country अपने waste को dump करने की कोशिश कर रही थी, अब कौन सी country है, कैसी country है, इसके बारे में आपको सोचने की ज़् इस चीज़ से related है, और इसके बारे में further कहाँ पर इसकी COP meeting last हुई है, और कौन सी हुई है, वैसे तो इनकी BRS की जो आपकी conventions होती है, वो होती Geneva में ही है, अब सिरफ और सिरफ आपको Geneva में ही इनकी convention होती हुई दिखेंगे, बट फिर भी इसके बारे में अगर कुछ recent update आई हो तो हम organization chapter में उसे देख लेंगे, बट हाल फिलाल के लिए इतना ही जानना आपके लिए important है इस Basal Convention के बारे में, अब अगला है आपका Rotterdam Convention, अब यहाँ पर क्या होता है, दिखेंगे आपने किसी भी समान को किसी दूसरी country में भेजना है, तो इससे पहले आपको उस country की consent ले देने के लिए आपको information share करने पड़ेगी उस product से related, अब यहाँ पर हम include करते है कुछ chemicals को, जो बहुत जादा हजाद है, कुछ pesticides को, जिसकी international trade को हम रोकने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब regulate करने की कोशिश कर रहे हैं, यह एक तरहां कि आपकी multilateral treaty है, जहाँ पर हम कोशिश यह कर करें, safely handle करें, और जो भी country इन्हें परचेस कर रहे हो, उन्हें पहले से ही पता हो कि अगर उन्हें किसी country में restrict कर रखा है या ban कर रखा है, जो भी इसके signatory nation है, वो खुद decide करेंगे कि whether they want to allow this kind of chemical in their state or want to ban it, लेकिन यहाँ पर आपको एक proper information दी जाएगी कि यह chemical कितने खतनाक हो सकते हैं, अब बात करते हैं, प्लास्टिक वेस्ट की, अब जैसे कि आप जानते हो कि प्लास्टिक के बहुत ज्यादा uses हैं, बट उतने ही आपका dangerous है यह प्लास्टिक, अब अगर बात कीज़ें इन प्लास्टिक की, तो जो प्लास्टिक आपका आज से 70-80 साल पहले भी generate हुआ था, वो भी आज तक आपको atmosphere में देखने को मिल सकता है, यह बहुत ही harmful है, और एक तरह के synthetic product हैं, जो human ने develop किये थे, अब यहाँ पर इंडिया का commitment है कि हम 2022 तक eliminate कर देंगे single-use प्लास्टिक को, उसके लावा 2018 में जो United Nation Environment ने World Environment Day बनाया था, उसकी theme थी, beat plastic pollution, अब sources हैं आपके plastic pollution के, तो जैसे आप घर में जो सबजी वगरा लेके आते हैं, तो उसके कारण भी pollution होता है, प्लास्टिक का, तो domestic use हो गया आपका, उसके इलावा आपके industries में जो आपकी packing वगरा होती है, या आपकी जो plastic की bottle जिसमें आप coldring पीते हैं, यह सब भी आपके plastic की हु यह, agriculture में भी हम storage वगरा में यूज कर सकते हैं, प्लास्टिक का, तो वहां से भी आपका plastic pollution generate होता है, fishing में net में यूज करते हैं, और उन्हें store करने के लिए container में यूज करते हैं, और काफी सारी marine activities में भी हम प्लास्टिक का यूज करते हैं, अब effect क्या है आपके plastic waste का, पहली बात तो यह कि जब भी आपका plastic कोई भी animal खाएगा, उसका बहुत बड़ा impact देखने को मिल सकता है आपको food chain पे, साथ के साथ यह problem कर सकता है human और animals दोनों के लिए ही, क्यूंकि यह impact करता है reproductive system पे, साथ के साथ जो आप जमीन पे ऐसे ही plastic के कच्री को fact देते हैं, इससे ना के आपको बहुत सी बिमारियां देखने को मिलती हैं, जैसे डेंगी वगेरा भी हैं, यह भी आपके पानी के रुकने के कारण होती है ना, तो पानी के रुकने के पीछे में कारण क्या है, यह plastic ही है, जैसे हम plastic containers को ऐसी चछत के ऊपर फैक देते हैं, यह खुले में फैक देते यहाँ पर बरसाद का पानी स्टोर होता है और इसकी वजे से भी आपके डेंगी और चिकन गुनियां जैसे केसिस देखने को मिल सकते हैं, इसके लावा जब आप इसे बर्न करते हैं, तो यहाँ पर डायाक्षिन जनरेट होती है, यह एक तरह का बाया प्रोड़क्ट है, ज यह जो आपका डायाक्षिन है, यह जनरेट कैसे होता है, जब भी आप प्लास्टिक को जलाते हैं, तो इसकी वज़े से यह डायाक्षिन आपकी जनरेट होती है, यहाँ पर यह बहुत सारे कैमिकल्स एक साथ हैं, लगभग एक डेंग से ज़्यादा, तो इसी वज़े से ड प्लास्टिक प्लूशन को रोकने के लिए एक भैतरीन कूशिश की है जहां पर रोड कंस्ट्रक्शन में हम प्लास्टिक वेस्ट को यूज करने की बात करते हैं अब यहां पर हम यूज करते हैं पॉली ब्लेंड को अब यह पॉली ब्लेंड के हैं आपके प्लास्टिक को जब हम रिसाइकल करके बहुत अच्छे से कूट शेट के मॉटिफाइ कर देते हैं so that वो एक फाइन पाउडर में कनवर्ट हो जए तो इसे कहते हैं हम पॉलिबले अब इसे हम ब्यूटिमन के साथ मिक्स करते हैं जब हम रोड बनाने की कुशिश कर रहे होते हैं उससे पहले अब जैसे हमने इन दोनों को मिक्स किया तो हम इसे जब भी रोड बनाएंगे तो उसकी लाइफ कम से कम नहीं तो तीन गुना ज़ादा होगी आपके पिछले रोड से विकॉज जो ब्यूटिमन है और ये पॉली ब्लेंड है ये एक तरह के आपके रिपेलेंट प्रॉपर्टि शो करते है वाटर के अगेंस्ट जिसकी वज़े से आप ये देखते है कि आपके रोड जादा देर तक सस्टेनिबल रह सकते हैं अब ये तो बात हो गई नॉर्मल प्लास्टिक की बट इससे भी बड़ा खत्रा है आपका एक माईकरो प्लास्टिक, आपको दिखते भी नही क्योंकि ये पांच ऐमेम के साइज से भी छोते होते हैं और जनरली इनगें आप एक अग्जाम्पल के तौर पर देख सकते हैं जैसे आपके माइक्रोबीड्स होते हैं इनके तोर पे अब यह आपकी कॉस्मेटिक, क्लोधिंग और इंडेस्ट्र प्रोसेस्स सभी में यूज़ होता है और जिसकी वज़े से यह नेच्रल इकोसिस्टम में भी एक्जिस्ट करने लग गया है अब होता क्या है कि मान लिज़े आप अपने फेश वाश को यूज़ करते हैं और इस फेश वाश में होते हैं माइक्रोबीड्स अब वैसे तो यह आपके फेश की सारी डर्ट को इकठा कर लेती है अब मान लिज़े जैसे ही यह वाटर में घुल जाती है आप मुह दोएंगे पानी में घुलेगी पानी कहां पर जाएगा ड्रेन में ड्रेन कहां जाएगा अल्टीमिटली वाटर बाडिज में अब जितना भी आपके आस पास का हलका हलका छोटा छोटा चोटा कूडा होगा जो आपके फेश वाश है उस कूडे को भी अपनी तरफ यह डर्ट को भी अ और यहां से आपकी food chain बिलकुल disrupt हो सकती है उसके लावा यहां पर impact भी देखा जा सकता है gastrointestinal tract में किसी भी living organism की अब यहां पर आपको एक global initiative को याद रखना है that is global tourism plastic initiative जो की आपका UNEP और world tourism organization का है यहां पर यह collaborate कर रहे हैं Alan MacArthur Foundation के साथ यहां पर हम कोशिश यह कर रहे हैं कि हम root cause पर act कर सके plastic pollution की और हम develop कर सके एक sustainable planet for tourism program अब यहां पर कोशिश यह है कि हम जो various stakeholders है tourism industries से related उनको एक साथ लाकर एक actionable commitment ला सके 2025 तक इस field में इसमें आप include करते हैं सभी business houses को और बाकी आपकी tourism से related industries को तो यही सब को जाना ज़रूरी था आपका pollution topic के बारे में अब हम बात करेंगे acts के बारे में उन acts के बारे में जो आपके deal करते हैं environment topic से जैसे हम start करेंगे fundamental right, fundamental duty और DPSP से तीकिए सबसे पहले बात करते हैं constitution में किस तरह के प्रावधान mention है आपके environment topic से related अब आप सभी ने article 21 पढ़ा होगा जिसमें हम बात करते है right to life की अब यहां पर right to life में आपको एक सवच environment में रहने की जरूरत होती है और इस चीज को right to life में inculcate किया गया है मतलब right to life में इस चीज को include किया गया है कि आपको सवच पानी मिले, सवच हवा मिले तो कहीं न कहीं आपका article 21 आपके environment topic से related है अब यह तो बात हुई आपके fundamental rights की DPSPs में भी आपके environment से related कुछ प्रावधान दिये गए है article 48A के under इस article के under यह कहा गया है कि जो आपकी state है इसकी यह responsibility है कि यह protect करे और improve करे environment को और safeguard करे forest और forest life को तो यहाँ पर DPSPs के under भी आपके यह प्रावधान environment से related mention किये गए है इसके लावा fundamental duties में भी इनके बारे में जिकर किया गया है जैसे article 51A clause G यह कहता है कि यह duty है सभी citizens की कि वो protect करे और improve करे natural environment को और यहाँ पर हम include करते हैं forest, lake, rivers और wildlife centuries को भी अब भारत दुनिया की पहली ऐसी country थी जिसने अपने constitution में environment को जगा दी अब इसका श्रेज आता है आपकी श्रीमती इंद्रा गांदी जी को जिनकी वज़े से fundamental duties और DPSPs में इस तरह के प्रावधानों को include किया गया अब जैसे ही आपकी Stockholm Conference होती है 1972 की इसके बाद इंद्रा गांदी जी इंडिया आती है और 1974 में आप देखते हैं कि इंडिया में एक major law आता है और इस law का नाम था Water Prevention and Control of Pollution Act 1974 इसका objective ये था कि हम भारत में भड़ते हुए pollution को control करें और कहीं न कहीं यहाँ पर special focus किया गया था water के उपर इस act का उदेशे ना केवल Water के pollution को control करना था बलकिन उसे prevent करना भी था यहाँ पर हम बात करते हैं कि हम maintain करेंगे और restore करेंगे अपने Water की purity को आप सभी को पता है कि कितना सारा sewage waste या industrial waste हम dump कर देते हैं rivers के अंदर तो यहाँ पर पहली बार कोशिश की गई थी कि हम अपने water bodies को pollute होनी से बचा सकें यहाँ पर ज्यादा तर आपकी regulatory power state pollution control board को दी गई थी और state pollution control board का का काम यहाँ पर यह था कि यह control करें sewage और industrial waste को जो भी आपकी industries और sewage का waste जा रहा है water bodies के अंदर उनको कही न कहीं control करना और रोकने के लिए इन्होंने प्रावधान बनाने थे मतलब इसको implement करने की जिम्मेवारी किसकी थी state pollution control board की उसके लावा जो आपका central pollution control board है इसको जिम्मेवारी यह दी गई थी कि यह same function perform करेगा जिस तरहां कि आपके state pollution control board कर रही है similar type के function perform करेंगे यह UTs के लिए उसके लावा जो आपकी policy है या coordination efforts है उनको कही न कहीं maintain करने की जिम्मेवारी भी आपकी CPCB की ही है इसके लावा SPCBs और CPCBs को यह जिम्मेवारी दी गई है कि वो sample ले सकते है analysis के लिए और इसके लावा वो test कर सकते equipment किसी भी industries के इस act को 1988 में amend किया गया था जिससे इन्हें power दी गई थी दोनों को ही कि यह किसी भी ऐसी industry जो default करते हैं इनके standards को उसे बंद तक कर सकती है इसके बाद 1977 में आता है आपका Water Prevention and Control of Pollution Sys Act इस act के अंडर हम text लिवी करते हैं कुछ certain type of industries के उपर उसके लावा local government जो आपकी होती है local authorities जो आपको पानी supply करती है उनके उपर भी यह text liability बनती है मतलब यह sys उनके उपर भी applicable है साथ के साथ यहाँ पर हम incentive create करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि जो आपकी industries हैं वो कम से कम pollution generate करें और जो आपकी local authorities हैं उनको भी incentivize करने की कोशिश की गई है ताकि वो भी इस तरह के discharge को regulate करें अब यहाँ पर जो आपकी central government है उसके उपर कुछ responsibility दी गई है जैसे text को collect करना उनके जिम्मेवारी है और इसमें सही आपकी जो center और state boards है उनको कितना पैसा देना है कितनी उनको जरूरत है इसको भी decide करने की power आपकी central government के पास है अब यहाँ पर industries को कैसे encourage किया गया है देखिए जो भी industries अपने pollution को control करने के लिए capital investment करेगी उन्हें 70% तक rebate दिया गया है इस CES के उपर तो कहीं न कहीं यह एक तरह का incentive है इन सभी industries के लिए अब यह तो बात होगी कि water से related हमने क्या कुछ किया है और देखिए इसके लगबग 4 साल बाद एक बार फिर से government जागती है उन्हें लगता है कि कहीं न कहीं इंडिया में एर pollution बहुत जादा होने लगा है तो इस Stockholm Conference के अंडर जो भी हमने commitment की थी उसको fulfill करने के लिए Parliament ने 1981 में एक act बनाया जिसे नाम दिया गया Air Prevention and Control of Pollution Act 1981 अब यहाँ पर उदेश्य ये था हमारा कि हम इंडिया में air quality को improve करेंगे ना केवल हम pollution को control करेंगे बल्किन उसे prevent करेंगे और कोशिश करेंगे कि हम pollution होने ही ना दे तो कुछ इसी तरह की power जो हमें Water Act में देखने को मिलती है यहाँ भी same power हमें दी गई है साथ के साथ इस act से Central और State Board की power को enhance कर दिया गया है और air pollution को control करने की power भी उनकी ambit में ला दी गई थी अब जहाँ भी जिन भी states में आपके Water Pollution Control Board नहीं है उन्हें यह कह गया था कि आपको Air Pollution Control Board को establish करना पड़ेगा जितनी भी आपकी industries हैं उन्हें consent या permit लेने की जूर्थ पड़ेगी उन State Board से जहाँ पर वो operate कर रहे हैं मालने जे अगर कोई West Bengal में operate कर रहा है तो वहाँ के State Board से State Pollution Control Board से उन्हें permission लेनी होगी otherwise वो operate नहीं कर सकते हैं इसके लावा यहाँ पर कुछ emission के targets को standardized करने की कोशिश की गई थी और साथ के साथ कुछ power दी गई थी आपके State Pollution Control Board को कि वो test कर सकते हैं किसी भी equipment को और साथ की साथ वो sample ले सकते हैं किसी भी industry की chimney से fly ash से और dust से अगर वो देखते हैं कि यहाँ पर वो violation कर रहे हैं तो वो fine तक लगा सकते हैं उसके लावा जैसा कि मैंने आपको बताया था कि 1988 में इन्हें power दी गई थी कि कोई भी industry इनकी बात ना माने तो उसे यह close तक कर सकते हैं मान लिजे कोई XYZ company का plant है यह पानीपत में operate कर रहा है और state government नहीं या आपके State Pollution Control Board ने इन्हें कहा कि अपने pollution standard को आप कम कर लीजे अब वो इस जीज को fulfill करने में कामयाब नहीं हो पाते तो इस plant को कही न कहीं बंद करने की भी ताकत है इनके अंडर लेटर ओन इस act को air act को फिर से एक बार amend किया गया था जहां पर इसमें include किया गया था noise pollution को भी तो noise pollution के लिए इंडिया में कोई अलग सा act नहीं है इसी act के अंडर इसे maintain किया जाता है अब बात करते हैं Wildlife Protection Act 1972 की देखिए जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Stockholm Conference आपकी 1972 में हुई थी तो इसकी कई major outcome थे जैसे 42nd Constitutional Amendment Act में आप देखते हैं कि environment को constitution में जगा मिली 1974 के आपके water act में हमने pollution को control करने की कोशिश की तो Wildlife Protection Act के अंडर हमने कोशिश की कि हम किस तरह से अपने wildlife birds, plant और इन सभी material को या matter को किस तरह से interconnect करके बचा सकते हैं हम इसके उपर focus करेंगी अब यहाँ पर आपको याद रखने हैं कि इस act के अंडर कई appointment के बारे में कहा गया है जैसे आपका Wildlife Advisory Board है उसके लावा Wildlife Warden को भी यहीं से appoint किया जाता है इस act के अंडर साथ के साथ आपकी Central Zoo Authority और National Board for Wildlife यहीं से ही आते हैं तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि इन चारों के बारे में mention किया गया है आपके Wildlife Protection Act 1972 के अंडर इसके अंडर आप National Park, Wildlife Century Conservation Reserves और Community Reserve और Tiger Reserve को भी Establish करते हैं आपको किसी भी Wildlife Species के अंडर Trade करना है तो उसके लिए License देने के काम भी यही करेंगे साथ के साथ किस चीज के Trade को बंद करना है या बैन करना है इसके लिए भी इनी के पास Power है यह ना केवर Institute बलकि एकसिटू Conservation के उपर भी Focus करते हैं अब जैसे कि Zoo हो गया आपका तो यह हो गया एकसिटू वेराज National Park हो गया Institute तो इन दूनों तरीकों के उपर यही Focus करते हैं कि किस तरहां से हम अपनी Wildlife को Protect कर सकते हैं अब इसके बाद मैंने आपको 6 Schedule के बारे में पहले ही बता रखा है बट एक बार फिर से आपको बता देता हूँ यहाँ पर मैंने इस Slide में भी इसे Include किया है यहाँ पर अब पहले और दूसरे Schedule में हमने Highest Protection और Penalities का प्रावधान रखा है तीसरे और चौते में हमने Protection कम दी है और यहाँ पर Fine वगेरा भी कम लगते हैं इसके लावा पांचवे में हम Include करते हैं Vermins को जिनको Hunt करने की Permission मिलती है For example, माल लेजे किसी एरिया में नील गाये बहुत जादा कहर मचा रही है मतलब नील गाये आपकी फसल को बरबाद कर दे तो उस एरिया में हम नील गाये को मारने की Permission देते हैं इसी Act के अंडर साथ के साथ आपको ये भी याद रख रहे हैं कि Endemic Plant से Related Six Schedule में आपके मेंशन किया गया है अब 2006 में इसे Amand किया गया था जहां पर इनको पावर दी गई थी कि ये National Tiger Conservation Authority को इसके अंडर Establish करेंगे और साथ के साथ Wildlife Crime Control Bureau को भी इसके अंडर ही Establish किया गया है ये दोनों ही बाडी आपकी बहुत Frequently News में रहती है तो आपको पता होना चाहिए कि इन दोनों के बारे में Wildlife Protection Act 1972 के अंडर बात की गई है इसके बाद 1980 में आया था आपका Forest Conservation Act अब यहां पर एम हमारा ये था कि हम Forest को conserve करेंगे या protect करेंगे साथ के साथ उनको बरबाद होने से भी रूखेंगे तो कहीं न कहीं ये दो इसके प्राइम objective थे इसके लावा Central Government से आपको permission लेनी यहाँ पर mandatory है अगर आप किसी भी Forest Land को non-forest purpose के लिए use करते हैं साथ के साथ यहाँ पर deforestation को रोकने की कोशिश की गई है और A forestation को promote करने की कोशिश की गई है अब आपको पता होना चाहिए कि National Forest Policy 1988 में आई थी हमारी जहाँ पर objective हमारा ये था कि हम ensure कर सके environmental sustainability और ecological balance इंडिया के अंदर यहाँ पर हमें conserve करना है अपनी natural heritage को soil erosion को रोकने की बात की गई है और साथ की साथ forest cover को increase करने की बात की गई है यहाँ पर इसके लिए A forestation और social forestry के उपर हमें बहुत सा focus करना पड़ेगा साथ के साथ इंडिया के जो forest area है उनकी productivity को increase करने की बात की गई है ताकि हम अपनी national need को fulfill कर सके और यहाँ पर focus यह किया गया है कि हम efficiently utilize करेंगे forest produce को जिससे की हम wood के use को और ज़्यादा optimum कर सके साथ के साथ यहाँ पर focus इस चीज पे भी क्या गया था कि जितनी भी आपकी women's हैं जो dependent है forest area पे उनके लिए work opportunity डिवलप करेंगे हम और 1952 की जो हमारी policy थी forest policy इसमें ये कहा गया था कि हम 33% जो हमारा geographical area है इसे forest area के under लेके आएंगे अब यहाँ पर 60% area आपके mountain region में maintain करने की बात की गई थी और 25% area आपके plain areas में maintain करने की बात की गई थी और दो इतने सालों में यानि 1952 से लेके अब 2022 चल रहा है अभी तक भी हम इस चीज को fulfill करने में नाकाम्याब रही है इसके लावा government ने हाल फिलाल में एक बार फिर से focus किया है National Forest Policy को एक बार फिर से develop करने के लिए तो इसका मैंने draft आपको इस PPT में दे रखा है आप उसको एक बार ही देख सकते हैं बट क्योंकि draft के उपर UPSC इतना ज़्यादा question पूछता नहीं है तो मैं इसके बारे में आपको ज़्यादा information नहीं दूँगा आप खुद से read करना चाहते हैं वो आपका खुद का decision है मैं आपको data provide करना हूँ उससे related अब अगला act है आपका Environment Protection Act 1986 अब ये act 1986 में इसलिए आया क्योंकि 1984 में वोपाल gas tragedy होती है अब इस industrial accident में बहुत से innocent लोगों ने अपनी जान गवा दी अब यहाँ पर इंडिया में उस समय ऐसा कोई law नहीं था जिससे हम इस तरह की problem को handle कर सकें अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि इसका objective क्या था यहाँ पर हम protect करना चाहते थे improve करना चाहते थे environment को और साथ की साथ reduce करना चाहते थे pollution को भी अब इस act के अंडर आपकी central government को power दी गई है कि वो control करेंगे और reduce करेंगे pollution को सभी sources से इसके लावा emission से related standards को भी develop करने की बात की गई है इस act के अंडर अब आपको याद रख रहे हैं कि एक Indian forest act है था 1927 में और यह act अभी तक बदला नहीं है यह act तब से ही continue कर रखा है हमने मतलब यह आपका pre-colonial era का एक act है जिसे आज तक हम use कर रहे हैं यहाँ पर बात की जाती है आपके forest को conserve और protect करने की इसमें आपके forest को 3-4 categories में divide किया है पहला है reserve forest, दूसरा है protected forest और तीसरा है village forest यहाँ पर कुछ offenses को भी बताया गया है अगर आप किसी act को perform करते हैं और वो violate करता है इस act को reserve forest category में तो आपको उसके लिए कुछ सजा का प्रावधान भी इसके under mention किया गया है अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक draft policy आई है आपके national forest policy 2018 में तो इसके बारे में मैंने आपको बहुत कुछ mention कर रखा है आप इसे पढ़ सकते हैं लेकिन अभी भी इसके उपर कोई concrete decision नहीं आया है तो इस वज़े से मैं आपको ये कहूँगा कि आप इसके उपर ज़्यादा time waste मत करना because जो draft policies होती है उनके उपर इतने ज़्यादा question पूछता नहीं है UPSC बहुत rarest of the rare cases है जब ऐसे draft policies के उपर question आया हो although mains में ऐसे question आते हैं but prelims में इनके आने की probability almost 0.01% है इसके लावा जो आपका schedule tribe and other traditional forest developer recognition of forest right act 2006 है ये आपके UPSC का hot favorite topic है इसके उपर लगभग UPSC ने 3-4 question already पूछे हुए है तो इसे एक बार देख लेते हैं यहाँ पर इसका objective ये है कि जो भी आपके deprived rights हैं जो भी आपके like schedule tribe के deprived rights हैं सालों से जिनको recognize नहीं कर रही थी government उनको restore करने की बात की गई है इस act के अंडर यहाँ पर इंडिया के जो traditional forest developer community है उनको कुछ rights दिये गए हैं और इन rights को आप ये कह सकते कि legally recognize भी क्या गया है अभी rights दिये गए हैं उन्हें national park के अंदर wildlife centuries के अंदर reserved forest के अंदर और protected forest के अंडर भी इस act के अंडर हमने define किया है कि आप किस area को critically wildlife habitats बोल सकते हैं देखे अगर UPSC आप से पूछ ले कि which of the following act defines critical wildlife habitat तो आपको पता होना चीए इस तरहां के question UPSC पहले भी पूछ चुका है और आने वाले time में भी पूछ सकता है अब यहां पर कुल मिलाके 3-4 right दिये गए हैं पहला right है title right जहां पर आपको forest के अंदर 4 एकर तक की land देने की बात की गई है अब यह rights उनी family को दिये जाएंगे जो traditionally उस area में cultivation कर रहे थे मतलब यहां पर किसी तरह के new rights नहीं दिये जाएंगे उसके लावा जो भी आपके non timber produce हैं उसके उपर भी आपको अधिकार दिया गया है साथ की साथ जो आपकी community है उन्हें यह अधिकार दिया गया है कि वो protect कर सकते है regenerate कर सकते है, conserve कर सकते है और manage कर सकते है forest को अपने sustainable uses के लिए एक तरह से उन्हें governance में include करने की बात की गई है यहाँ पे अब बात करता है eligibility criteria की लेकिन जो भी यहाँ in forest area में तीन generation से रह रहा है उन सभी को इस तरह के forest right मिल सकते है अब तीन generation अगर आपको समझ नहीं आ रही हो तो 25 साल into 3 एक generation के 25 साल और तीन generation है तो into 3 that is equal to 75 years लेकिन ऐसा है कि यह आपके 75 year count कब से होंगे देखें 2005 में जब यह act आया था आप इससे पहले अगर forest के अंदर 25 साल से दे रही हैं तो इस तरह के rights आपको मिल सकते हैं इसके लाबा अगर आपका livelihood in forest land के उपर बहुत ज़्यादा dependent है आपको तब भी यह rights मिल सकते हैं अब यह rights देता कौन है तो rights के लिए gram सभा को बहुत ज़्यादा responsibility दी गई है चुकि आपके जो primary beneficiary हैं उनको identify करने का काम है gram सभा का इसके बाद आपकी screening committee है दो level पे एक तालू का या अब डिविजनल लेवल पे और दूसरी डिस्टिक लेवल पे अब यहाँ पर तीन-तीन government officials हैं जो इन committee में screening करते हैं जैसे आपके forest department से revenue department से और tribal welfare department से लोग आएंगे screening committee में उसके लावा तीन elected member होंगे आपके local bodies से अब इनको एक तरह का ये भी प्रावधान दिया गया है कि अगर किसी ने appeal करनी हो किसी decision के खिलाफ तो यहाँ पर वो appeal कर सकते हैं अब बात करता है biological diversity act 2002 की अब इस act को बनाने के पिछे मकसद क्या था देकि हम चाते थे कि हम अपने जो bio diversity है उसे conserve करें उसे protect करें और साथ की साथ जो हमारे bio resources है मतलब जो biological diversity इंडिया में मिलती है इसे हम sustainably use कर सकें ताकि इसे preserve करा जा सके future generation के लिए भी अब मान लिजे किसी तरह का आपका benefit निकल के आ रहा है इन biotic resources से तो किस तरह से हम इसे equitable way में एक fair way में सभी के साथ बाठ सकते है तो इसके बारे में भी बात करता है आपका biological diversity act 2002 अब इस act को बनाने की ज़रूरत क्या पड़ी देखिए हम part है United Nation Convention on Biodiversity के तो इस वजे से हमें ये act बनाने की ज़रूरत पड़ी इस act में सबसे important बात ये कही गई है कि किसी भी तरह का Indian genetic material को आप India से बाहर नहीं ले जा सकते बीना approval की मतलब किसी भी तरह का transfer यहाँ पर prohibit किया गया है साथ के साथ आपको prior permission लेनी पड़ेगी अगर आप intellectual property right के अंदर कोई भी claim establish करने की बात करते हैं यहाँ पे उसके लावा national level पे state level पे और local level पे साथ के साथ यहाँ पर एक biodiversity management committee भी बनाने की बात की गई है जो कि आपके village या local level पे deal करेगी उसके बाद state level पे आपका state biodiversity board आ जाएगा और national level पे आपका national biodiversity authority आ जाएगी मालने जो कोई Indian citizen है अगर उसको कोई permission लेनी है तो वो state biodiversity board के पास जाएगा बट अगर कोई NRI या foreigner है तो उसके लिए उसे national biodiversity authority के पास जाना होगा तो इस सीज को भी यहाँ पे ध्यान में रखना आईए अब बात करते है national green tribunal act की जो की 2010 में आया था अब देखिए आप सभी जानते हैं कि इंडिया में environment से related cases post जब से ये आपकी बहुत सारे convention स्टार्ट हुए international level पे तो बहुत ज़्यादा increase हो गए थे तो यहाँ पर इन cases को बहुत जल्दी जल्दी handle करने के लिए हमने एक national green tribunal बनाया जिसको जिम्मेवारी ये दी गई कि आप effective wave में 6 महिने में सभी application या appeal को dispose of करोगे अगर आप में से किसी को भी इसके decision से related कोई issue है तो आप directly supreme court में जा सकते हैं अब यहाँ पर कोशिश ये है कि हम जो आपका litigation से related burden है judiciary के उपर या higher courts के उपर उसे reduce कर सके एक तरह से यहाँ पर insure करने की कोशिश की गई है अब यहाँ पर इनकी jurisdiction है सभी तरह के civil cases के उपर जो भी आपके environment से related चीजों से deal करते हैं उसके लावा यहाँ पर इनके पास power है civil court की बट यहाँ पर आपके जो normal procedure होते court के वो follow नहीं किये जाते हैं यहाँ पर principle of natural justice को follow किया जाता है जिससे कोशिश यह रहती है कि हम जल से जल decision दे सकें अब वैसे तो मैं आपको बता चुका हूँ कि इसके decision binding है और आप इसे challenge कर सकते supreme court में बट इसे challenge करने के लिए आपके पास सिरफ 90 दिन का time होता है इसके लावा इसकी जो main head office या आप कह सकते है principal branch है वो new Delhi में इसके लावा चार और शहरों में भी छोटी छोटी branches इसकी मिल जाती है जैसे पूने में, भोपाल में चिन्ने में और कॉलकता में तो इस चीज को याद रखना है कि मुंबई में कोई भी इसकी branch नहीं है पूने में है साथ की साथ NGT का जो chair person होता है वो हमेशा एक retard judge of supreme court होगा उसके लावा जो भी यहाँ पर benches बनते हैं उसमें एक judicial member होता है और एक आपका expert member होता है जिसे knowledge हो environment से related cases की अब यह जो आपका NGT है यानि National Green Tribunal यह deal करता है आपके Water Act 1974 से Forest Act 1980 से Air Act 1981 से Environmental Protection Act 1986 से Public Liability Insurance Act 1991 से और Biodiversity Act 2002 से इन सभी से यह deal कर सकता है बट जहाँ पर बात होते है Wildlife Protection Act 1972 तो इसके पास power नहीं है उसके अंडर कोई case आता है तो उसे handle करने की उसके लावा Indian Forest Act 1927 के अंडर भी अगर कोई case register होता है तो उनसे भी यह deal नहीं कर सकते है साथ की साथ जो आपका Forest Right Act 2006 है उसके अंडर भी कोई case mention हो तो उनके लिए भी आप NGT में नहीं जा सकते है तो यही सब कुछ जानना आपके लिए important था National Green Tribunal के बारे में आईए अब बात करते है ozone depleting substance rule 2000 के बारे में although मैंने आपको पहले भी कहा था कि यह rule इतने जादा important नहीं है क्योंकि यह लगबग 21 से 22 साल पुराने हो चुके हैं पर फिर भी थोड़ा बहुत इनके बारे में देख लेते हैं सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि इसका objective क्या है तिकि जितनी भी आपके ozone depleting substances produce होते हैं हम उसे use करते हैं उन सबको phase out करने की बात की गई है यहां पे इसके लावा इस rule को notify क्या गया है आपके Environment Protection Act 1986 के अंडर यहां पर CFCs के use को कही न कहीं रोकने की कोशिश की गई है सिरफ आप इसे medical purpose के लिए use कर सकते हैं वैसे आप इसे use नहीं कर पाएंगे उसके लावा hydro chloro fluorocarbons को भी use करने से रोका गया है यहां पे उसके लावा इस rule के अंदर यह भी कहा गया है कि जो आपके hydro fluorocarbons है यह एक तरह के end trim substances है जो CFCs को replace करने में हमारी मदद करेंगे और इन CFCs को हमें replace करने है 2040 तग उसके लावा जो भी इंसान ozone depleting substances के साथ deal कर रहा है चाहे वो producer हो चाहे वो seller हो, importer हो या stockist हो उन सब को register करना पड़ेगा government के साथ अब इसे amend किया गया था 2019 में और यहाँ पर यह बताया गया था कि इंडिया ने completely phase out कर दिया है आपके hydro fluorocarbon 141B को उसके लावा अब इस तरह के substance को आप import भी नहीं कर सकते हैं इंडिया में तो यह important information है recently news में रही है तो आपको पता होना चाहे आज का पहला topic है हमारा the protection of plant variety and farmer right act 2001 देखे सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहे कि यह act बनाया क्यों गया आप सभी जानते हैं कि नई नई variety हमें develop करनी पड़ती है plants की ताकि हम अपनी yield को improve कर सकें over a period of time आप चाहते हैं कि आपकी जो एक खेट से पैदावार आ रही है वो increase हो तो इसके लिए आप नई नई variety develop करते हैं तो यहाँ पर उनको protect करने की कोशिश की गई है मतलब जो भी आपके farmers हैं, breeders हैं या researchers हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा new variety develop करें इस चीज के लिए यहाँ पर encourage किया जाता हुने अब इसे encourage करने के लिए सबसे पहले तो protect करना पड़ेगा जो भी plant variety है हमारे पास उसके लावा हम कोशिश करेंगी जो आपके farmers हैं और breeders हैं जो उनके rights हैं इन seeds को लेके, इन varieties को लेके हम उसे भी protect करें तो कहीं न कहीं आपके farming sector में intellectual property right का का काम कर रहा है इस चीज को याद रखना अब farmers को किस तरह के rights देगे हैं जैसे उनको recognition मिली है rewards देते हैं जो भी आपके conserve करते हैं plant genetic resources को मालज़े एक किसान है वो कोशिश कर रहा है कि एक particular type of rice है इसको वो कहीं न कहीं conserve करने की कोशिश कर रहा है तो उसको कहीं न कहीं इसके लिए पैसे दिये जाते हैं और उसके इस काम को recognize किया जाता है उसके लाबा अगर किसी farmer ने नई variety develop की है तो वो उसको register कर सकता है और साथ की साथ उस registered seed को कहीं न कहीं protection देने की बात की गई है इस act के under अब मान लीजे कोई ऐसी variety है जो government ने मान लीजे एक आपका agriculture organization है या आपकी agri universities है इन्होंने कोई seed develop किया उन्होंने कहा कि भाई आप इस seed को लेके जाए ABC seed का नाम है आप इसे लेके जाएए और अपने खेतों में हो गई है अब मान लीजे इस seed को जब वो grow कर रहे हैं तो इससे कुछ अच्छी पैदावार नहीं हुई तो इस case में उन्हें compensation देने की भी बात की गई है इस farmer right के अंडर उसके लावा आपकी जो किसान है जो farmers है उन्हें किसी भी तरह की fee पे करने की जूर्त नहीं है अब यहाँ पर breeders को क्या आप कह सकते की फायदे दे गए हैं तो breeder को सबसे पहले तो exclusive right दे गए हैं किसी भी चीज को produce करने का मान लेजे कोई seed है अगर वो produce करता है तो उसके पास उसका exclusive right है मान लेजे यह ABC variety जो हम बात कर रहे थे एक XYZ university ने develop की है तो इस breeder के पास यह particularly seed grow करने का exclusive right है यह मान लेजे एक किसान है राम अली इस राम अली ने इस seed को develop किया है तो यहाँ पर इस seed के लिए इसी के पास exclusive rights होंगे चाहे वो इसे जैसे मर्जी produce करे sale करे, market करे, distribute करे या import करे या export करे यह इसके उपर है person के उपर कि वो इसी किस तरह से use करना चाहता है इसके बाद researchers के क्या rights है अब आप सभी जानते कि researchers को कई बार research conduct करना ही पड़ती है कोई भी आपकी seed variety के उपर तो क्या कर सकते हैं वो किसी भी registered variety मालिजे इस XYZ ने अपने seed को register करवाया था मैं जैसे आपको बता रहा था कि intellectual property rights यहाँ पर देनी की बात की गई है तो यह जो researchers हैं किसी भी registered variety के लिए apply कर सकते हैं मालिजे इने चाहिए XYZ company का ABC seed अब यह जो ABC seed है इसके उपर यह research conduct करना चाहते हैं कि क्यों इसकी जो yield है वो काफी अच्छी है as compared to other तो यहाँ पर यह research को conduct करने के लिए कर सकते हैं इस seed का इस्तेमाल उसके बाद investment R&D में भी कर सकते हैं जिससे वो new variety develop कर सके मालिजे एक researcher है जिसका नाम है XYZ अब यह XYZ जो researcher है यह चाहता है कि मैं कोई seed develop करूँ तो इसके लिए यहाँ पर R&D में भी पैसे invest यह कर सकते हैं उसके लावा यहाँ पर facilitate किया जा रहा है आपकी seed industry की growth को ताकि ensure किया जाए कि high quality के seeds या planting material हर time available हो सकें तो कुछ ऐसी बाते की गई है इस farmer's right act के अंडर अल्दो यह act बहुत पुराना हो चुका है लेकिन अगर आपके current affair में यह act के बारे में कुछ भी बात हुई है तो यह important act हो सकता है आपके prelims के लिए आईए अब बात करते हैं कैमपा act के बारे में इसके बारे में recently UPSC ने कोशन पूछा भी था और यह नया act आया था 2016 में आईए देखते हैं इसका objective क्या है तो यहाँ पर कहा गया है कि हम एक appropriate institutional mechanism डवलप करना चाते हैं जिससे हम utilize कर सके जो भी आपका A-forestation का fund आया है अब इस fund में कैसे पैसे आते हैं कहां से आते हैं पहले तो इस चीज को समझते हैं देखे मान लीजिए मैं एक industry setup कर रहा हूँ जिसका नाम है XYZ अब यहाँ पर यह एक state है मान लीजिए 36 गड़ और इसमें यह जंगल वाला इलाका है अब इस जंगल वाले इलाके में मैंने कहा कि गवर्मेंट को कि मुझे यह चोटा सा लैंड चाहिए आप मुझे से पैसे ले लीजिए और यह जमीन मुझे दे दीजिए बिकास यहाँ पर आसपास raw material मेरे को सस्ता पढ़ जाएगा अब गवर्मेंट ने सारी profit and loss statements वगरा देखी कि यहाँ पर क्या नुकसान हो सकता है ecosystem को किस तरह का like tribal के उपर impact बढ़ सकता है क्या यहाँ पर रोजगार मिलेगा लोगों को सब कुछ इन्होंने profit and loss इसका देखा और इन्होंने मेरे को का कि ठीक है यह land हमें आपको दे देते हैं बट क्योंकि आप forest area का land ले रहे हो तो आप हमें 10 करोड रुपे दे दीजे क्योंकि यहाँ पर यह land जितना आपके लिए कीमती है उतना ही कीमती ecosystem के लिए भी है तो हम क्या करेंगे कि हम इस पैसे को utilize कर लेंगे same उतना ही area या उससे ज़्यादा area as a forest develop करने के लिए किसी और side में मालेज़े यहाँ पर यहाँ आसफास कोई बंजर जमीन है यहाँ पर अगर मैं कुछ scientific technique को अपना हूँ तो यहाँ पर भी forest regrow कर सकता है तो मैं इस area में forest को regrow कर लूँगा तो मैं as a industrialist यहाँ पर यह 10 करोड रुपे इन्हें कहा देता हूँ कि ठीक है मैं आपको देता हूँ तो यह इस a forestation fund के अंदर चला जाएगा और बाद में इसे हम utilize करेंगे अपने इंडिया के forest cover को increase करने में अब यहाँ पर हमने इस act के under setup किया है किस चीज को एक compensatory a forestation fund management and planning authority को यह authority आपकी center और state दोनों level पे हमने establish की है अब center और state level पे हमें इसे develop करने की ज़रूरत क्यों पड़ी इस चीज को समझते हैं देखिए permission मेरे को कौन दे रही है national authority बट जगा कहा की जा रही है 36 गड की state की तो इस वज़े से ये fund को utilize करने के लिए सबसे ज़्यादा power किसको दी गई है आपके state government को मतलब जितना भी पैसा आएगा उसमें से सबसे ज़्यादा पैसा किसके पास जाएगा state government के पास जो center government है उसे minor सा share 10% तक का मिलेगा अब यहाँ पर हमने ये तो देख लिया कि authority center और state दो level पर बनी है एक है आपका national compensatory afforestation fund जो की आपके public account के अंडर बना है और दूसरा आपका state compensatory afforestation fund ये आपकी state के public account के अंडर बना है अब यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस national fund के अंदर 10% आपका share जाएगा जितना भी पैसा आता है अब जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर 10 करोड दिया था तो इस 10 करोड का 10% यानि 1 करोड रुपया national government के पास जाएगा यानि इस national compensatory afforestation fund के अंदर जाएगा और whereas जो 9 करोड है यह state के पास चला जाएगा अब यहाँ पर इस fund को utilize किया जाएगा उन activities में जिससे आप forest की quality को improve कर सकें जिससे afforestation या आपका regeneration of forest ecosystem पे wildlife को protect करने के लिए या उस area में infrastructure को develop करने के लिए इन सभी में हम use करते हैं इस Kempa Act के अंडर जो भी पैसा आता है उसको अब यहाँ पर आपको याद रख रहे हैं कि Forest Conservation Act 1980 जिसके बारे में हम पहले बात कर चुके हैं इस Act में यह कहा गया है कि माल नीचे जितना भी land आप divert करते हैं जिससे यहाँ पर मैंने land यहाँ पर लिया था इस एरिया में उतना ही land मुझे divert करना होगा non-forest land को divert करना होगा forestry के लिए अब या तो मुझे afforestation conduct करनी होगी वहाँ पर या उतना ही पैसे को मुझे deposit करना होगा अब अगला कोई Act नहीं है यह rule है आपका जिसका नाम है Coastal Regulation Zone Rules 2019 अब यहाँ पर इसका objective यह है कि हम sustainable development प्रमोट कर सके और conserve कर सके अपने coastal ecosystem को अब आपको पता ही है कि इंडिया की जो coastline है वो 7500 km के आसपास है वैसे तो 7516.5 km है लेकिन आप 75100 भी याद रखेंगे तो ठीक है आपके लिए अब यहाँ पर आपको यह पता है कि यह इतनी ज़्यादा आपकी coastline है तो इसको conserve करने की भी ज़रूरत पड़ेगी अब आने वाले time में जैसे जैसे global warming भड़ेगी तो आप देखेंगे कि coastline के उपर बहुत negative impact पड़ने वाला है तो इसे conserve करने के लिए भी उतने ही effort हमें लगाने पड़ेंगे अब यह तो हमें समझ में आ गया कि यह rule का objective क्या है और इन्हें frame क्यों किया गया है अब यह समझते हैं कि यह power आई कहां से तो यह power आई है आपके Environmental Protection Act 1986 के अंडर जहां पर हम कोशिश कर रहे हैं कि human activities और industrial activities को हम govern कर सके coastline area में Recently एक सलेश्ट नाय कमेटी बनी थी इस CRZ के उपर जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए UPSC कई बार इस तरह के question पूछ लेती है सलेश्ट नाय कमेटी is associated with आपको 3-4 option दे दिये और आपको select करना होता है correct option को तो इस तरह के question UPSC पूछता है तो आपको पता होना चाहिए अब यहां पर आपके coastal regulation zone को अलग-अलग parts में divide किया गया है अब इसे समझाने के लिए मैं आपको एक diagram बताता हूँ माल लिजे यह आपको coastal area है और इस area में बहुत ज़ादा पेड़ वगरा लगी हुए यह बहुत ज़ादा eco sensitive area है तो इस zone को हमने coastal regulation zone 1A के अंडर रखा है अब यहां पर एक जैसे आपका area है यह जैसे आपका low tide area है और यह आपका high tide area है तो इसके बीच का यह जो zone है इस zone को हमने coastal regulation zone 1B में रख लिया है इसके बाद आता है आपका coastal regulation zone 2 का area अब इसमें हमने उस area को रखा है जहां पर आपकी development की activities बहुत close पहुँच चुकी है coastal area की मतलब मालने जब पहले से ही वहाँ पर construction वगरा हो रखी है तो उन areas को हम यहाँ पर डालेंगे coastal regulation zone 2 में अब zone 3 में क्या होता है देखिए इस 3 में हमने दो हिस्सों में divide कर दिया है एक तो आपके वो area है 3A में जहां पर आपके no development zone आते हैं 50 meter तक अब यह वो area है जहां पर आपकी population density more than 2161 बंदों से जादा हो अब यहां पर जो आपका पहले no development zone था वो 200 meter तक था लेकिन अब government ने इसे घटा कर मात्र 50 meter तक कर दिया है अब यहीं पर ही आते हैं आपके coastal regulation zone 3B अब यह वो zone है जहां पर आपकी construction activities 200 meter तक नहीं कर सकते हैं अब यहां पर यह आपको याद रखना है कि इसके लिए population आपकी 2161 से कम होनी चाहिए जिन भी area की जो आपके आसपास के village वाला area है coastal area के वहां पर population 2000 से कम है तो उन में construction नहीं कर सकते हैं आप 200 meter तक उसके इलावा जितने भी आपके islands हैं उनके आसपास के area मालनीजे यह आपका एक island है इसके आसपास आपको यह छोटा सा area दिख रहा है तो इसमें आप 20 meter तक construction का कोई भी काम नहीं कर सकते हैं उसके लावा आप temporary tourism की facilities को develop कर सकते हैं जिसे washrooms को changing rooms को उन area में जहाँ पर आपको beaches मिलते हैं और यहाँ पर आपके no development zone जो पढ़ते हैं coastal regulation zone 3 के under अब यहाँ पर आप जो beaches के आसपास इन immunities को develop करेंगे यह temporary nature की होनी चीए कि जब चाहें आप इन्हें shift कर सकें उसके लावा यहाँ पर कोशिश यह की गई है कि हम grassroot level के जो persons हैं उनको भी include करें coastal zone की management के लिए तो यहाँ पर involve करने की बात की गई है coastal communities को for better management of for those areas जो बहुत जादा one-rable है माल लिए जे कोई एक ऐसा area है जहाँ पर ecosystem बहुत फरजाईल है तो उस area की development के लिए local community को भी हम include करेंगे ऐसी बात की गई है इसके under उसके लावा जो आपके CRZ1 वाला area है 1B वाला area जो मैंने आपको बताया था वहाँ पर आप treatment plants वगएरा लगा सकते ताकि आने वाले समय में हम marine pollution को कम कर सके अब यहाँ पर एक चीज़ जो आपको याद रखनी है CRZ4AB एक चीज़ होती है जहाँ पर हम include करते है 12 nautical mile तक का वो area जो low tide से शुरू होता है मालने जहाँ पर मैंने आपको बताया था कि यह low tide वाली line है ठीक है जी इसके बाद आपका समुद्र स्टार्ट हो गया मालने जी तो यहाँ पर 12 nautical mile तक जो area आएगा उसे हमने CRZ 4A के अंडर रखा है इसके लावा आपका एक CRZ 4B भी होता है इसमें आपकी वो water bodies को include किया गया है जिनके उपर influence आता है आपके tide guard मालने जो कोई stories होगरा है या delta area है तो उनको इसके अंडर CRZ 4B के अंडर रखा गया है अब यह जो rule थे यह लेके आई थी आपकी Ministry of Environment अब यहीं नहीं रुकते हैं इसके बाद आता है आपका एक important component जिसे हम कहते हैं कि Island Protection Zone 2019 अब यहाँ पर यह कहा गया है कि जितने भी आपके small islands है अब आपको पता है कि वहाँ पर area कम होता है तो वहाँ पर आप high tide line से 20 मीटर जगा छोड़ दीजे और उसके बाद आप एको टूरिजम की अपनी facilities को develop कर सकते हैं इसके लावब जो आपके बड़े islands है मालेजे एक बड़ा piece of island है तो यहाँ पर आप 50 मीटर की दूरी को छोड़ दीजे और उसके बाद आप एको टूरिजम की अपनी facilities को develop कर सकते हैं अप एको टूरिजम में क्या-kya चीज़े आती हैं जैसे आप यहाँ पर mangroves को grow कर सकते हैं walk कर सकते हैं आप पेड से बनी हुई huts को develop कर सकते हैं या आप ऐसी कुछ residential facilities को develop कर सकते हैं से आप नीचर को कम से कम डिस्टर्ब करें तो इन चीजों को आप डिवलब कर सकते कोस्टल जोन वन एक अंडर भी और इनके अंडर भी उसके लावा आपको एक बात याद रखने हैं कि इंटर टाइडल जोन में आपको कुछ नहीं एक्टिविटी करने की इजाज़त दी अब इसके इलावा एक चीज जो आपको याद रखनी है कि जो भी आपके सेंसिटिव एरिया है उनमें आप रोड की कंस्ट्रक्शन कर सकते हो अगर आपको डिफेंस परपस के लिए आपको लाइंड चाहिए पतलब आपको डिफेंस के लिए डिवलब करना है या कोई मेंगरूव को आप डिस्ट्वाइ करेंगे उनको आपको रिस्टोर करना पड़ेगा मतलब कंपंसेट्री प्लांटेशन करने पड़ेगी मेंगरूव की किसी और जगा पर अब माल लीजे आपने सौ एकड ऐसा एरिया खराब करते जहां पर मेंगरूव था तो आपको अब इस पीपीटी में मेंचन है कुछ चीजे जो मैं आपको पहले भी पढ़ा चुका हूँ जैसे यहां पर आपको वेटलेंड रूल्स के बारे में बता रखा है यहां पर आपके वेटलेंड को डिफाइन किया गया है देखिए वेटलेंड उन एरिया को कहा गया है जहां पर आपको या तो naturally पानी मिलता हो, या artificially पानी मिलता हो. अब natural in the sense, माल लिजे कोई natural lake है, river है, या water body है, जो nature की कारण फॉर्म हुई है, that is natural. Artificial means, मैंने अब एक dam बनाया, माल लिजे एक river थी, उसके उपर मैंने dam बनाया. अब यहाँ पर जब मैंने dam construct किया, तो यहाँ पर एक reservoir create करने की ज़रूरत महसूस हुई. अब जब reservoir create किया गया, तो वो artificially create हुआ, उसे कह देते हैं, artificial. अब यह जो आपका water है, permanent भी हो सकता है, temporary भी हो सकता है. अब माल लिजे, कहीं पर बर्साती नाले चलते हैं, या किसी area में बर्सात की कारण, काफी समय तक पानी इकठा हो जता है, और धीरे धीरे जब आपकी sunlight पढ़ती है, तो वो पानी evaporate होता है. तो यहाँ पर जो आपका पानी, temporary basis पे खड़ा हुआ है, जो एक particular time phase से ज़्यादा आपके growing season में, वहाँ पर stagnant रहता है, तो इसे कह देते हैं हम wetland, तो यहाँ पर आप permanent bodies को भी cover कर सकते हैं, और temporary को भी cover कर सकते हैं, अब यहाँ पर आपका पानी static भी हो सकता है, और flowing भी हो सकता है, static in the sense, जैसे आपकी lake वगएरा होती है, flowing का मतलब, जैसे आपकी rivers वगएरा हो गई, तो इन दोनों को ही इसके under हमने cover किया है, और इसके इलावा यहाँ पर आपका water fresh भी हो सकता है, brackish भी हो सकता है, और salt water भी हो सकता है, तो इन सभी चीजों को जब हम देखते हैं, किसी area में तो इसे हम कह देते है wetland, अब यह एक marsh area हो सकता है, fan area हो सकता है, pitland area हो सकता है, या एक ऐसा area भी हो सकता है, जहाँ पर आपको water locked मिले, अब यह जो आपके rules है, यह उनके उपर भी applicable है, जो wetland आपके international importance के हैं, चाहे वो रामसर convention के under आते हो, तब भी उनके उपर ये rules applicable होंगे, अब किसी area को wetland area कौन घोशित करता है, तो यहाँ पर आपकी center government भी कर सकती है, state government भी कर सकती है, और UT administration भी इसे कर सकती है, अब इन्हें manage कौन करता है, state में इसे state government manage करेगी, और UT में इसे UT administration हैंडल करेगी, उसके लावा यहाँ पर एक central wetland regulatory authority बनाने की बात की गई है, जो आपके entire India में जितने भी wetland मिलते हैं, उनको manage करने का काम ये करेगी, इसके लावा यहाँ पर restriction लगाएगी है, किसी भी तरह की encroachment पे in wetland area में, मतलब अगर आप इस कहने का मतलब ये है, कि अगर आप इन area में encroach करेंगे, तो fine और planties के प्रावधान है इसके under, आईए अब बात करते हैं Solid Waste Management Rule 2016 की, अब इससे पहले आपका 2000 का एक rule था, उसे हमने replace किया है और नया rule हम लेके आएं, पहला rule था हमारा Municipal Solid Waste Management and Handling Rule 2000, अब इसे हमने beyond आपके Municipal Areas के apply करना start किया है, तो इस वज़े से इसे हम कह देते हैं Solid Waste Management Rules, क्योंकि पहले सिरफ Municipal Areas में ही ये implement होता था, अब हर जगा होता है, चाहे आपका Census Town हो, Notified Industrial Township हो, या कोई urban area हो, उन सभी में आपको इन rule को apply करना है, तो इस वज़े से इस बार ही यहाँ पर Municipal Word आपको नहीं दिखता है, अब यहाँ पर focus यह किया गया है कि हम source पे ही waste को segregate करेंगे, अब यहाँ पर जो segregation की जिम्मेवारी है, यह जिम्मेवारी है waste generator की, उसके लावा जितने भी sanitary pad के manufacturers हैं, उन्हें यह कहाँ गया कि आप जो भी आपके sanitary pad हैं, उनको dispose of करने के लिए एक packing दीजिए, उसके लावा bulk generator को यह कहाँ गया है कि आपको user fee pay करनी होगी, क्योंकि हम आपके कूडे को collect कर रहे हैं, dispose of कर रहे हैं और उसे process कर रहे हैं, तो इस वज़े से आपको इसके लिए पैसे देने होंगे, अगर माल लीजे आप में से कोई waste को segregate नहीं करता, तो उसके लिए भी fine के प्रावधान है, कोई public में litter करता है, मतलब गंदगी फैलाता है, तो उसके लिए भी fine के प्रावधान है, अब यहाँ पर एक चीज कहिए है, कि जितना भी आपका bio-degradable waste है, आप उसको process कीजिए, उसको compost बनाईए, bio-methaneation जैसे process को use कीजिए, और उससे manure बनाईए, अब उसके बाद जो आपका residual waste बज जाता है, bio-methaneation और composting के बाद, आप उसे collecting agencies को दे सकते हैं, चाहे जैसे आपकी local authority है, वैसा भी आप कर सकते हैं, यहाँ पर compost को promote करने की बात की गी है, जिससे हम waste से energy generate कर सके हैं, उसके लावा यहाँ पर आपको central monitoring committee बनाने की बात की गई है, जिसके chairman होंगे आपके, जो secretary है, ministry of environment की, अब इनकी जिम्मेबारी यह है, कि यह monitor करेंगे कि किस तरह से, आप implement कर रहे हैं इन rules को, इसके लावा यहाँ पर जो legacy waste है, legacy waste मतलब, जो आपका दिल्ली का पहाड है, वो legacy waste है, वहाँ पर उसकी safe treatment के बारे में बात की गई है, इस rule के अंडर, जहाँ पर हम use करेंगे, bio remediation जैसे methods को, और bio mining जैसे methods को, अब ये दोनों ही methods मैं आपको पहले बता चुका हूँ, तो इस वज़े से, मैं इसको यहाँ पर repeat नहीं करूँगा, तो यही कुछ जाना important था, आपको solid waste management के बारे में, आईए, अब बात करते है, bio medical waste rule 2016 के बारे में, वैसे तो इससे पहले 1998 में इनके rules आए थे, उन्ही को हमने further enhance किया है, objective यह है कि कैसे हम भैतर तरीकी से manage कर सके, biological waste को, उसे हमने देखने हैं, अब यह bio medical waste होते क्या है, तेकि कई बार आपने देखा होगा, कि आप injection लगवाने जाते हैं, तो डॉक्टर आपको injection लगाने के बाद एक cotton देता है, तो वो भी एक तरहां का आपका bio medical waste है, जो syringe use की गई है, वो भी आपका एक bio medical waste है, उसके लावा, जैसे किसी भी तरहां के आपके equipments, या आपके gloves, mask, कुछ भी use होते हैं, medical surgeries वगएरा में, hospitals में, यह सभी आपके bio medical waste की category में आते हैं, अब यहाँ पर, पहले ऐसा होता था कि इसकी ambit में, सरफ hospitals वगएरा आते थे, बट इसकी कहीं न कहीं, 2016 में ambit को increase करनी की कोशिश की गई है, जैसे आपके vaccination camps को इसमें include किया गया है, जो blood donation camps हैं, उनको भी इसमें include किया गया है, surgical camps, और जितनी भी आपकी health related activities हैं, उनको इसमें include किया गया है, अब आप समझ रहे होंगे कि surgical camps कैसे चल सकते हैं, जैसे कहीं बारी आपने सुना होगा कि नस्बंदी के लिए government camp run करता है, तो उन camps को भी इसके under हम include करते हैं, अब यहाँ पर यह भी का गया है कि जितने भी आपके plastic bags होते हैं, खासकर जो आपके gloves वाले होते हैं, या आपके वो bags होते हैं जिसमें blood contain करते हैं, उसमें हम chlorine को use करते हैं, तो within two years, यानि 2018 तक हमें इन bags को, इन gloves को phase out करना था, मतलब कहीं न कहीं इनके use को हम dispose off करने की बात करने हैं, उसके लावा यहाँ पर यह भी का गया कि जितना भी आपका lab से waste generate हो रहा है, या microbiological waste है, जैसे कोई test अगरे conduct किया है, उसमें पता लगा कोई microorganisms है, या blood sample है, या आपके blood bags है, उनको आपको on site ही, मतलब कि hospital के अंदर ही पहले आपको disinfect करना होगा, जिस तरहां से आपको WHO या NACO ने promote किया है उस तरहां से, और तब ही आप उसे कहीं भी dispose off करेंगे, अब ऐसा करने के पीछे कारण ये है, कि माल लिजए किसी बंदे को HIV है, और उसका blood sample आप ऐसे ही थो कर देते हैं, तो कहीं न कहीं इससे और लोगों को परिशानी हो सकती है, तो इस वज़े से कहा गया है कि आपको जो भी waste generate कर रहे हैं हो, उसकी pre-treatment करके भीजी, साथ की साथ कई परी ऐसा होता है कि needle के ऊपर जैसे किसी HIV patient या किसी virus का strain है कोई, तो वहाँ पर problem ये हो जाए कि जो भी person waste collect कर रहा होगा, तो उसकी जान को खत्रा हो सकता है, तो इस वज़े से इन rules में pre-treatment को include किया गया है, साथ की साथ regular आपको training देनी चाहिए, और immunization करना चाहिए आपके health workers का, ताकि उन में infection की probability को हम कम कर सकें, उसके लावा जो भी जैसे आपके waste है, माल लिजे मैं XYZ hospital से waste लेके जा रहा हूँ, तो यहाँ पर barcode लगा होगा, जिसमें मुझे पता लगेगा कि किस तरह का waste waste में, और कहां से आ रहा है, कहां को जा रहा है, जिससे हम easily इस waste को manage कर सकते हैं, उसके लावा यहाँ पर categorization को ज़्यादा improve किया गया है, ताकि हम improve कर सकें अपने waste की segregation को, इसके लावा जो आपकी state government है, वो land provide करेगी, जहां पर हम biomedical waste को treat कर सकते हैं, और dispose of कर सकते हैं, अब यहाँ पर आपको एक चीज़ याद रखने हैं, कि आपके radioactive waste को यहाँ पर include नहीं किया गया है, e-waste को include नहीं किया गया है, और hazardous microorganisms को भी यहाँ पर include नहीं किया गया है, आईए अब बात करते हैं e-waste management rule 2016 की, जिन्होंने amend किया है आपके 2011 के rules को, अब इन्हें introduce किया गया है Environmental Protection Act 1986 के अंडर, इनकी embed में आप CFL और Mercury Lambs को भी ले आए हैं, although हम इसके बारे में एक बार पहले भी discuss कर चुके हैं, जब हमने e-waste के बारे में जाना था कल के lecture में, अब यहाँ पर आपको एक बार फिर से बता रहा हूँ, because आप इसे याद रखिए क्योंकि UPSC इस तरह के question आपसे पूछता रहता है, यहाँ पर आपको याद रखने हैं कि आपने CFL और Mercury Lambs को इसमें इंक्लूड किया गया है, उसके लावा यहाँ पर बात की गिये extended producer responsibility की, जहाँ पर जो आप product को बना रहे हैं, उनके उपर responsibility डाल रहे हैं कि वो अपने waste को collect करें, साथ के साथ state government के उपर ज़्यादा जिम्मेवारी दी गई है, कि वो safety ensure करें उन levers की जो इस field में work कर रहे हैं, और उनकी health के उपर भी पूरा focus करें, अब मैंने जब आपको e-waste के बारे में बताया था, तो मैंने आपको बताया था कि किस तरह की problem हो सकते हैं, e-waste से आप अगर उन्हें inhale कर लेते हैं, या आपके body के अंदर वो इंटर करते हैं, जैसे let's say cancer तक हो सकता है, तो इस चीज को avoid करने के लिए government को उनके skill development के उपर भी focus करना चाहिए, और साथ की साथ उनकी safety और health के उपर भी focus करना चाहिए, अगर कोई इन law को violate करता है तो उनको fine लगाने का प्रावधा नहीं यहाँ पर, उसके लावा आपकी urban local bodies को spot fee या user fee collect करने की जिम्मेबारी दी गई है, अब spot fee क्या होती है, उसके लिए आपके उपर fine लगाने का प्रावधा नहीं यहाँ पर, user fee क्या होती है, उसके लिए आपको पैसे देने होंगे, उसके लावा यहाँ पर objective क्या है इस rule का, objective यह था कि हम जितना भी इंडिया में e-waste generate होता है, उनको authorized manner में हम dismantle कर सकें, साथ के साथ उसमें सी जितना भी useful product निकले, उसे हम recycle करके फिर से reuse कर सकें, तो कहीं न कहीं आपके e-waste की recycling को क्या करना चाते हैं, हम formalize करना चाते हैं, अब यहाँ पर जिम्मेवारी यह दी गई थी कि जो extended producer responsibility है उसके अंडर, कि 2017 तक आपको 10% तक अपने waste को वापस collect करना है, और इसे हर साल आपको 10% से increase करना है by the year 2023, और यहाँ पर 23 आते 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 आपको 70% तक अपने waste को फिर से collect करना है, मतलब पहले साल 2017 में 10, फिर 20%, फिर 30, ऐसे करते करते 2023 तक 70% तक आपको आना है, उसके लावा जितने भी आपके producer responsibility organization है, उनको ज़रूरी है कि वो CPCB के साथ अपने आपको register करे, आईए, अब जान लेते हैं हजाडियस waste के बारे में, देखे, आप सभी जानते कि recent time में जो हजाडियस waste है, वो काफी जादा increase हो चुका है भारत में, आपको अलग-अलग chemicals देखने को मिलते हैं, प्लास्टिक देखने को मिलते हैं, तो इन सभी से निपटने के लिए हमने एक amendment rule लेके आए थे 2019 में, और यहाँ पर इसको objective यह था कि इंडिया में जो भी environmental practices हैं, हजाडियस waste को डील करने के लिए उनको हम और जादा strengthen कर सकें, ताकि हम environmentally sound manner में अपने हजाडियस waste को manage कर सकें, अब यहाँ पर इस rule के under एक important information यह है, कि जो भी आपके SCZ थे या export oriented units थे, यहाँ पर आप अब किसी भी तरह के plastic waste को अब import नहीं कर पाएंगे, उसके लावा इसमें exemption दी गई थी आपके silk waste exporter को, उसके लावा इंडिया में making India को promote करने के लिए एक चीज यहाँ पर introduce की गई थी, आपकी कोई भी electric या electronic assembly, अगर वो खराब हो जते within one year और उसको इंडिया में बनाया गया है, या वो export की गई है इंडिया से, तो उस case में उसे आप वापस इंडिया में import कर सकते हैं एक साल के अंदर, और इसके लिए आपको किसी भी तरह की कोई permission लेने की जूर्त नहीं, अब यहाँ पर आप इस चीज को समझिए कि आने वाले समय में हम यह चाहते हैं कि इंडिया electrical और electronic goods का एक major hub बने, मतलब यहाँ से हम दुनिया में यह चीज़े export करें, हमारे खुद के brand हो, तो इसके लिए इस चीज को लाना बहुत जरूरी था और जिसके कारण, यह जो आपके clause है कि एक साल तक आप defective goods को वापिस इंडिया में बुला सकते हैं, इस बात को इस rule के अंदर add किया गया, अब जिन industries को आपके water act 1974 के अंदर या air act के अंदर permission लेने की जूर्थ नहीं है, उसे hazardous and other waste rule के अंदर भी exemption दी गई है, यहाँ पर एक ये condition रखेगी है कि जो भी ये waste generate करेंगे, इसे ये waste collector को देंगे, अब इसके बाद आता है आपका plastic waste management rule, जिससे हमने amend किया है recently 2021 में, अब इसमें हमने ये कहा है कि जो हमारा single use plastic है, उसे हम by 1st July 2022 eliminate कर देंगे इंडिया से, मतलब इसी हिसाल हम इसे eliminate करेंगे, उसके लावा बाकी जो आपकी plastic commodities है, जो जिने future में हम ban करना चाते हैं, उनकी list दी गई है यहाँ पे, और government ने इन industries को 10 साल का time दिया है, जिसमें इन industries को अपने आप खुद को बंद करना होगा, इसके लावा जो single use plastic, आपको करियाना स्टोर में मिलते थे न, उनकी thickness अभी हाल फिलाल में 50 micron है, अब इसे बढ़ा कर इन्हों ने कहाए कि 75 micron हमने कर दिया है 2021 में, और आने वाले समय में, यानि कि दिसम्बर 2022 से पहले पहले हमें इसे 120 micron करना है, अब इसकी thickness increase करने से क्या फरक पड़ेगा, तिकि अगर ये चीज़ दुकानदार को महंगी पड़ेगी, तो दुकानदार इन plastic को use करने से एतराज करेगा, मतलब उसे इतना profitable नहीं लगेगा, अगर उसे बहुत ज़ादा पैसा invest करना पड़ेगा plastic में, कहीं न कहीं उनके जो profit margins हैं वो कम हो जाएंगे, तो इस वज़े से आप ये देखेंगे कि इंडिया में single use plastic, या वो plastic की पनियां होते हैं जिसमें आप दूद, राशन वगरा लेके आते हैं, उनका चलन थोड़ा कम हो जाएगा, इसके अलावा जो आपकी Central Pollution Control Authority है, वो और State Pollution Control Bodies, इन सभी को मिलकर इस band को monitor करना है, अब ये band किस act के अंडर हम लेके आएं, या आप ये कह सकते हैं कि रूल किस act के अंडर लेके आएं, तो आपको याद रखना है, Environmental Protection Act 1986 के अंडर हम इस rule को लेके आएं, इसके लावा यहाँ पर आपको एक और चीज़ याद रखनी है, इस act के अंडर जिकर किया गया extended producer responsibility के बारे में भी, मतलब जो भी आपके producers हैं, importers हैं या brand owners हैं, इनको कहीं न कहीं environmentally sustainable way में अपने waste को manage करने की जूर्त है, खासकर single use plastic के कीस में, आईए, अब बात करते हैं environmental impact assessment report की, अब देखें सबसे पहले आप ये समझें कि environmental impact assessment होता क्या है, माल लेजे आप एक company को उन करते हैं, इसका नाम है XYZ, अब इस company ने अपना एक project start करना है, और ये किस तरह के environment के उपर impact करेगा, या किस तरह से उस area की human health के उपर impact करेगा, culture के उपर impact करेगा, socio-economic aspect पे impact करेगा, इस चीज की assessment को हम कह देते हैं environmental impact assessment, अब यहाँ पर हम हर angle से देखते हैं, कि environment पे किस तरह का impact पढ़ेगा, socially किस तरह का impact पढ़ेगा, और economically आपका किस तरह का impact पढ़ेगा, किसी भी project का, देखें, जब भी हम environmental impact assessment करते हैं, तो हम उसके positive एक जगा लिखते हैं, और negative एक जगा लिखते हैं, उधारन के तौर पे, आप interlinking of river के project के बारे में सोचिए, अब इससे किस तरह के positive होते हैं, और किस तरह के negative आईए इने समझते हैं, माल लिजए मैं interlinking of river करता हूँ, तो इससे flood control करने में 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 कहीं न कहीं help मिलेगी, इससे मैं better way में irrigation practices कर सकता हूँ, इससे मैं water की supply को कहीं न कहीं manage कर सकता हूँ, खासका drinking water की, उसके लावा मैं energy generate कर सकता हूँ, electricity साथ की साथ आसपास के area में social development या economic development देखने को हमें मिल सकता है, उसके लावा इसके और भी बहुत से positive हो सकते हैं, बट आईए अब बात करते हैं negative की, देखिए जहां भी आप ऐसी चीज़े करते हैं, माल लिजए interlinking of river, तो यहाँ पर बहुत सा area आपको submerge करना होगा water के अंदर, अब जैसे पन्ना tiger reserve का आपको example देता हूँ, केन बेतवा linking के दोरान, वहाँ पर काफी area इस tiger reserve का कहीं न कहीं submerge हो जाएगा, अब इससे problem यह है कि habitat fragmentation देखने को मिलती है आपको कुछ species की, अब इससे बहुत negative impact पड़ेगा उन species की health पे, तो habitat destruction देखने को मिलता है, उसके लावा environment के ऊपर भी impact पड़ेगा, बिकास बहुत सारे trees आपके water के अंदर समर्ज हो जाएगे, तो इसकी वज़े से greenhouse gas के emission में और ज़्यादा इजाफा देखने को मिल सकता है, साथ के साथ, जितनी आप electricity यहाँ पर generate करेंगे, उसमेंसे लगबग 60-70% हम utilize कर देंगे इसे water को transfer करने में एक जगा से दूसरी जगा पे, उसके लावा interlinking में जब हम यह कहते हैं कि हम surplus water को एक जगा से दूसरे area में shift कर रहे हैं, तो मैं आपको बता दूँ कि जो आपकी Northern India की rivers हैं, उनमें monsoon time में आपको water surplus देखने को मिलता है, बट same time में तो आपको बारिश in Dickon Plateau या Peninsular Plateau की rivers में भी देखने को मिलता है, अब अगर surplus water आपका सिरफ monsoon के time पे है और बाकी time पे normal water चल रहा है, तो actual में यहाँ पर surplus water है ही नहीं, तो आप किस water को transfer करने की बात कर रहे हैं? उसके लावा navigation system में वैसे तो यह help करेगा, बट navigation system के कारण एक problem आ सकती हैं, जो भी यहाँ पर aquatic ecosystem आपको मिल रहा है, उसके उपर deep impact पढ़ सकता है, water supply, well and good, irrigation, well and good, अब अगर irrigation की बात करें, तो irrigation से आपकी crop की yield तो improve होगी, बट उससे एक problem है, अब अगर आप अपने irrigation system को effective way में या efficient way में develop नहीं करेंगे, तो इससे problem ये रहेगी, कि उस area में आपको soil के अंदर salinity देखनी को मिल सकती है, जैसे पंजाब और हरियाना के case में आपको देखनी को मिलती है, अब उसके लावा और भी बहुत से negative चीज़े हो सकती है, इन projects के बारे में, अब आपने एक जगा positive लिख लिए हैं, एक जगा आपने negative लिख लिए हैं, अब आप क्या करेंगे, इन दोनों को compare करेंगे, और जैसा आपको ठीक लगेगा, मालीजे ये project के लिए आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा लोगों की life के उपर असर पड़ेगा इससे, जैसे irrigation वगेरा की facility डवलप हो सकती अच्छी, तो वहां के किसानों को बहुत ज़्यादा help मिलेगी, वाटर सप्लाई अच्छी होगी, तो लोगों की quality of life पे improvement देखने को मिल सकती है, तो तब आप ऐसे project को start कर सकते हैं, और यहां पर भी आप काफी लोगों को displace करेंगे, जब आप water को submerge करेंगे, तो हो सकता है tribal population या rural population के उपर बहुत ज़्यादा impact पड़े, बट यहां पर हम ethics का एक principle अप्लाई करते हैं, utilitarianism, इस principle के अंडर ये कहा जाता है कि अगर 100 बंदों का भला हो रहा है और उसके लिए एक दो बंदों का नुकसान भी हो रहा हो, तो हम उस policy को अपनाएंगे, मतलब यहां पर majority के रूल के बारे में बात की गई है, तो इस बात को आप ध्यान में रखना, आईए, अब एक बाट textbook definition देख लेते हैं इनकी, लिएकि सबसे पहले तो आपको ये कहा गया है कि it is a process of evaluating the environmental impact of any proposed project, मतलब यहां पर आपको याद रखना है कि किसी भी project को start करने से पहले आप environmental impact assessment करते हैं, क्योंकि एक बार project start हो चुका, मालने जिए अगर किसी ने 100-200 करोड या 1000 करोड रूपे invest कर दिये हैं, तो उसके लिए अगर ये project बंद हो जाए, बहुत मुश्किल आ सकती है, तो ये आपको पहले ही करना होगा, अब यहां पर हम दिमाग में ये रखते हैं कि किस तरह का social economic impact होने वाला है उस project का, किस तरह का cultural impact होने वाला है, और human health पे क्या impact होने वाला है, इन सभी चीजों को हम ध्यान में रखते हुए इस environmental impact assessment को carry out करते हैं, और उसके बाद positive, negative लिख के हम ये बता देते हैं कि उस project को करना चाहिए या नहीं, अब UNEP यानि United Nation Environment ने भी इसके लिए एक definition दी है, यहां पर ये कहते हैं कि environmental impact assessment एक ऐसा tool है, जिससे हम identify करते हैं कि किस तरह के environmental, social और economic impact होंगे किसी project के before, हम उस project के लिए commit करें उससे पहले, अब यहां पर आपको याद रख रहे हैं कि इसका objective क्या है, objective यह है कि किसी भी चीज को शुरू करने से पहले, early stage में, हम उसका impact जान ले environment के उपर, जिससे UPSA preparation करने से पहले, आप सभी ने इसका impact जान ले होगा अपनी life पे, मतलब study के दोरान क्या आपकी life पे impact पढ़ना है, और उसके बाद आपकी life पे क्या impact पढ़ना है, उसी accordingly आपने इसकी study को choose किया, for example आपको पता होगा कि preparation के दोरान आपके बहुत कम दोस्त रह जाएंगे, लेकिन जब आप successful इंसान बन जाएंगे, तो आपको बहुत से नए दोस्त भी मिलेंगे, तो इस वज़े से यहाँ पर इस तरह का impact आप हर एक project के लिए conduct करते हैं, अब इससे benefit क्या होगा, अगर हमें ये पता होगा कि किस तरह का impact होने वाला environment पे किसी project से, माल लिजए एक XYZ industry है, और उसकी वज़े से कुछ ABC आपके environment के उपर impact पढ़ने वाले हैं, तो इस impact को reduce करने के लिए, इस adverse impact को कम करने के लिए, हम better way में इस project को shape कर सकते हैं, for example, हम latest technology को involve कर सकते हैं, जिससे emission level कम हो सकें, या वो pollution का level कम हो सकें, या जो impact पढ़ रहा है आपके environment पे हम वो कम कर सकें, ताकि जो decision maker हैं, वो बड़िया decision ले सकें इस चीज के रिगाड़े हैं, अब इंडिया में इस चीज के बारे में कब सोचा गया था, तो 1976-77 में पहली बार planning commission ने आपके कहा था, कि हमें इस तरह के impact को assess करना चाहिए, अब उस समय ये जिम्मेवारी दे गई थी Department of Science and Technology को, जहां पर इने का आ गया था कि river valley जितने भी project होते हैं आपके, dam वगरा के, इनके environmental angle को आप study कीजिए, इसके बाद, first time हमने notify किया था, environmental impact assessment को 1994 में, और तब से, इसे handle कर रही है आपकी ministry of environment, जो कि आज तक इस चीज़ से related, जो भी आपके issues हैं, उनसे deal करती है, इसके इलावा, ये जो आपके environmental impact assessment है, इसको किस act के under किया जाता है, तो आपको याद रखना है कि environmental protection act है, आपका 1986 का, इसके under, बहुत सारे provision दिये गए हैं, आपके environmental impact assessment के, अभी recently हमने, 2006 के जो हमारे rules थे, उनको कही न कहीं फिर से amend किया है, तो आईए उनके बारे में जान लेते हैं, अब यहाँ पे आपको ये कहा गया है, कि जितने भी आपके projects हैं, उनको decentralized clearance देने की बात की गई है, अब यहाँ पे आपके जो projects हैं, इन्हें दो हिस्सों में बाट दी हैं, एक है category A और एक है category B, A में आपके वो projects आ गए हैं, जो national level पे जिनके लिए आपको permission चाहिएगी, अब यहाँ पर इसको appraisal देंगे, आपके impact assessment agencies, या expert appraisal committee, अब इन दोनों का काम है, यहाँ पर category A के project को हाँ या ना करने में, इसके बाद आती है आपकी category B, जहाँ पर state level पे आपको appraisal चाहिएगा, और यहाँ पर आपकी state level environment impact assessment authority, जिससे CI भी बोला जाता है, वो और state level expert appraisal committee, यह दोनों मिलकर आपके clearance देंगे state level के projects को, इसके लावा यहाँ पर अलग-अलग stage को introduce क्या गया है, इन जनर्रल चार stage हैं आपकी किसी भी project की clearing के लिए, पहला है screening, अब यहाँ पर आप अपनी reports वगएरा submit कर सकते हैं, environment impact से related, उसके बाद scooping, जहाँ पर यह देखा जाता है कि किस तरह की कमिया है आपके environmental impact assessment में, फिर public hearing कि लोगों को किस तरह की परिशानी है इस project से, और फिर बाद में appraisal, जहाँ पर कोशिश यह की जाती कि project को लगाना है या नहीं, उसके बारे में decision लिया जाता है, तो यह चार आपके stages हैं, जिसके under आप किसी भी project को define कर सकते हैं, तब यह चार stages conduct होगी, उसी के बाद project की हाँ या ना होगी, इसके लावा जो आपकी category A के projects हैं, उनके लिए mandatory हैं, आपको environment clearance लेनी होगी, वेरास जो आपकी category B के project हैं, उनके लिए आपको screening processing करवानी होगी, अब यहाँ पे जो आपकी B category, इसे दो हिस्सों में बाटा गया है, एक है category B1, और दूसरी आपकी category B2, अब B1 के लिए आपको ज़रूरी है, EIA conduct करना, यानि environmental impact assessment, conduct करना ज़रूरी है, वेरास आपको दूसरे case में, यानि B2 के case में ऐसी requirement नहीं होती, अब इसके लावा कुछ ऐसी आपके projects हैं, जिनके लिए आपको clearance लेनी बहुत ज़रूरी है, जिसे mining industry को आप setup कर रहे हैं, या thermal power plant को आप setup कर रहे हैं, या river valley में किसी तरह के आप project को start कर रहे हैं, infrastructure से related आपकी कोई projects हैं, जिसे highway, port, harvards, या आपके airports, इन सभी project को develop करने से पहले आपको, environmental impact assessment को conduct करना होगा, और इसके बाद आपको permission या clearance लेनी होगी, environment ministry से, अब यहाँ पर मैंने आपको कुछ draft rules के बारे में बता रखा है, लेकि आपने करना कुछ नहीं है, इनको एक बारी read कर लेना, वैसे तो आपको prelims में कभी भी इस तरह के draft rules के उपर question नहीं आते हैं, बट फिर भी आपकी जानकारी के लिए मैंने यहाँ पर यह data रखा हुआ है, आप एक बड़ी पढ़ लेना, अगर गलती से UPSC आपको ऐसे question पूछ लेता है, तो आपके पास उनका भी जवाब हो, क्योंकि यह UPSC problems के लिए इतना ज़्यादा important नहीं था, तो इस वज़े से मैंने इसे यहाँ पर नहीं समझा है, आईए, अब बात करते हैं, organizations के बारे में, कि इंडिया में किस तरह की organizations हमें देखने को मिलती हैं, environment से related, अब सबसे पहले आपने सुना होगा, CPCB के बारे में, यह एक आपकी statutory organization है, जो Water Act 1974 के अंडर हमने बनाई थी, although इसकी जो power है, उसे enhance कर दिया गया था 1981 में, जब हम लेके आये थे, Air Prevention and Control of Pollution Act 1981, अब यह जो आपकी organization है, यह work करते हैं, Ministry of Environment के अंडर, और इसे यह जिम्मेवारी दी गई है, कि यह prevent करेगी, control करेगी, और रोकेगी हर तरहां से, Water और Air से related pollution को, उसके लावा जो आपकी, Ministry of Environment है, इसको technical services प्रुवाइड करती है, आपकी CPCB, और यह information को collect करती है, compile करती है, और publish करती है, जहां पर यह data show करती है, pollution से related India का, अब यह सारी information, मैंने आपको यहां पर दे रखी है, आएए अब बात करते हैं, Central Water Commission के बारे में, यह हमारी Apex Technical Organization है, in the field of water resources, यह आपकी Ministry of जलशक्ती के underwork करती है, और यह किसी भी तरहां के, आपके water से related project हो, उनको initiate और coordinate करने की जिम्मेवारी, इनी के उपर है, मतलब कहां से कैसे, आप control करेंगे, utilize करेंगे, और conserve करेंगे water resources को, यह सभी तरहा की जिम्मेवारी, आपकी Central Water Commission के उपर, मालनीजे आप एक project establish करना चाते हैं, या scheme लाना चाते हैं, जिससे आप water को conserve करने की कोशिश कर रहे हैं, तो उसको कहीं न कहीं monitor करना, या coordinate करना initiative को, इसी की जिम्मेवारी है, अब यहाँ पर जितनी भी आपकी schemes आते हैं, जैसे flood control से related, irrigation से related, navigation से related, drinking water की supply से related, या water से power development से related, तो उन सभी के बारे में, implement करने के लिए, आप coordinate करतें इस agency से, या commission से, अब जब भी आप किसी scheme को implement करते हैं, या execute करते हैं, तो आप तीन चाची जों के उपर focus करते हैं, पहले आप investigate करते हैं, कि आपको उस scheme की requirement है या नहीं, फिर आप उस scheme को, या उस project को construct करते हैं, और फिर उसका execution के उपर focus करते हैं, तो इन तीनो stages में, चाहे वो project की बात हो, या आपकी बात हो scheme की, help करते हैं आपकी कौन, Central Water Commission, अब यहाँ पर इसकी तीन wings हैं, पहली है आपकी river management wing, जिसे हम RM भी बोलते हैं, उसके बाद दूसरी है आपकी design and research wing, जिसे D&R wing भी बोला जाता है, और तीसरी है आपकी water planning and project wing, जिसे WP and P भी बोला जाता है, तो यह आपकी तीन major wings है इसकी, जो water से related अलग-अलग dimensions को cover करती हैं, अब यहाँ पे आपके Central Water Commission ने, water use को कुछ categories में classify कर रखा है, जैसे class A में आपके, वो drinking water आते हैं, जहाँ पर आप conventional तरीकों को इस्तिमाल नहीं करते हैं, बट disinfect करते हैं उस water को, class B में आपके outdoor bathing वाले area आ जाते हैं, जिन में आप conventional treatment को use करते हैं, उसके लावा इसमें भी आप disinfectant को use करते हैं, class D में आपके आते हैं, fish culture या aquaculture से related चीज़े, और wildlife propagation से related चीज़े, class E में आपके irrigation और industrial cooling में जो आपका water use होता है, वो आता है, आईए, अब बात करते हैं, Animal Welfare Board के बारे में, जिसे established किया गया था 1962 में, section 4 के अंडर, prevention of cruelty to animal act 1960 के अंडर, अब इसका जो headquarter है, वो हरियाना में है, बल्लब गड में, पहले ये चिन्नई में हुआ करता था, अब इससे एक important personality आपकी जुड़ी हुई थी, जिनका नाम था श्रीमती, रुकमनी देवी, अब ये आपके first chair person थी, इस Animal Welfare Board की, इसके लावा ये एक satelary body है, जो Ministry of Fishing के अंडर आती है, इसके total 28 member है, और जिनका tenure है आपका लगबग 3 साथ, अब इनका function क्या है, माल निजे, Animals के उपर किसी भी तरह का abuse conduct हो रहा है, किसी research program में, तो उस चीज के बारे में देखबाल यही करते हैं, अगर माल निजे, किसी entertainment industry में, जैसे circus हो, या आप देखते ना कि पहले हाथी की सैर कराई जाती थी लोगों को, हाथी पे बिठा के मतलब, और जैसे उट, भालू, इनका use किया जाता था, तो यहाँ पर भी किसी तरह की cruelty की जाती है, Animals के साथ, तो उनको रोकने की जिम्मेवारी इन ही की है, उसके लावा यह government को advice करते है, Animal के welfare से related सभी matters में, उसके लावा जितने भी आपके animal welfare organizations है, उनको recognize यह करते है, उनको कही न कही guidance यह provide करते है, और साथ की साथ जितने भी उनकी financial assistance से related matter है, मतलब जिनको इन्होंने recognize किया है, अगर उनको कुछ finances वगरा चाहिए, तो वो भी यह board ही देखता है, साथ की साथ यह suggest करता है किस तरह के law में changes आने चाहिए, और rules में changes आने चाहिए, जिससे आप better way में animal के welfare को ensure कर सकें, साथ की साथ इस board को यह भी जिम्मेवारी दी गई है, कि लोगों में awareness डवलप कर सकें, ताकि animals के welfare को हम ensure कर सकें, आईए अब बात करते हैं Central Zoo Authority की, अब क्या है यह Central Zoo Authority, इसे establish किया गया था 1992 में, और इसका headquarter है आपका New Delhi में, यह एक statutory body है, जो 1991 में बनी थी, यह एक statutory body है, जो 1991 की amendment के साथ आई थी, Wildlife Protection Act 1972 में जो amendment लाई गई थी, अब यहाँ पर आपको याद रखने हैं कि, ministry of environment के अंडर यह आती है, इसके chairman होते हैं, आपके minister of environment, जो ministry को hit कर रहे हैं, और यहाँ पर आपको 10 member मिलते हैं, और एक secretary, अब इसको बनाने के पीछे aim क्या था, तो पहला तो यह कि, जो आपकी zoo है, किस तरह से वो work कर रही है, इसके बारे में आपको पता होना चीए, तो वो देखने के लिए आपकी central zoo authority बनाई थी, अब zoo में किस तरह से development चल रही है, उसको देखने के लिए भी आपको, जरूरत थी एक central authority की, तो इस वज़े से आपकी central zoo authority बनाई गई है, अब इनके पास power किस तरह की है, पहला ये, ये zoo को recognize करते हैं, दूसरा, ये जितने भी animals को जिसे आप ले के आते हैं zoo के अंदर, तो उसके लिए permission इनहीं की चाहिए होती है आपको, captive animals को रखने के लिए, पर आप captive breeding के ऊपर focus करते हैं, या इनको एक पिंजरे में बंद करके रखते हैं, तो उसके लिए भी ये permission आपको कौन देती है, central zoo authority, उसके लावा किसी तरह के offenses के बारे में, क्या सरजा का प्रावधान होता है, या कुछ होता है, तो इसके बारे में भी कौन देखेगा, आपका central zoo authority, license वगेरा, इन सब को grant करने की permission भी आपकी central zoo authority की है, और इसके लावा ये आपकी ownership को certify भी करते हैं, अब यहाँ पर इनके functions के बारे में, थोड़ा detail में जान लिते हैं, पहला function तो ये है कि जो minimum standard है, जो housekeeping, veterinary services से related आपको zoo में चाहिए, उसके बारे में ये बताते हैं, अपना minimum उतना तो होना चाहिए, उससे ज़्यादा आप जो मर्जी कीजिए, उसके लावा किसी zoo को recognize करना है, या de-recognize करना है, इसके बारे में भी यही सोचते हैं, अब किस species को, मालने जिए कोई endangered species है, उसकी वहाँ पर interbreeding वगरा करवानी है, या आपको captive breeding करवानी है, तो इसके बारे में भी ये decide करते हैं, अब किस जानवर को आपने acquire करना है, exchange करना है, या loan के तोर पे आपने किसी जानवर को देना है breeding के लिए, तो इसके बारे में भी decision यही लेते हैं, तो ये भी इसकी functioning में ही आता है, उसके लावा जो stud book होती है, जहांपर हम endangered species के बारे में, मतलब ये समझते हैं कि किस किस को हमने रखा हुए यहाँ पे, तो ये stud book को maintain करने का काम भी Central Zoo Authority का है, उसके लावा research जो आप कंड़क्ट करते हैं, कैपटे ब्रेडिंग में उसके बारे में भी आपकी Central Zoo Authority ही decide करती है, ये एक तरह का educational प्रोग्राम के तौर पे आप समझी है, कि आप किसी species के अच्छे से समझने की कोशिश कर रहे हैं, कि कैसे हम उसके environmental threat को हम कम करें, ताकि उसकी जो population वो increase हो, तो इसके बारे में जब भी research कंड़क्ट की जाती है, या उसके reproductive behavior को जब समझने की कोशिश की जाती है, तो इसके लिए भी जिम्मेवार है आपकी Central Zoo Authority है, अब ये तो आपकी बात हो गई Central Zoo Authority की, आईए अब जानते हैं, Geological Survey of India के बारे में, वैसे तो इसे independence से पहले established किया गया था, 1916 में, और यहाँ पर इसकी आप history track कर सकते हैं, 1784 की Asiatic Society of Banguals है, जिसके founder थे Sir William Johns, अब यहाँ पर आपको याद रखने हैं कि, ये जो आपकी organization है, ये किसके अंडर आते हैं, Ministry of Environment के अंडर, मतलब ये एक subordinate organization है, Ministry of Environment के अंडर, यहाँ पर लगबग आपके, 16 Regional Station है, और इसका जो headquarter है, that is in Kolkata, पहले Kolkata बोलते थे, अब Kolkata, इसको establish करने का objective ये था, कि हम इंडिया का जितना भी फोना है, उसका survey conduct कर सके, ताकि जो हमारे पास knowledge base है, हम उसको और ज़्यादा advance कर सके, मतलब अभी मान लीजे, आप XYZ species के बारे में जानते हैं, अब इसके इलावा, और कितनी species इंडिया में मिलती है, उनका किस तरह से, क्या behavior है, उन सभी को हम समझने की कोशिश करते हैं, इसके थूँ, और साथ की साथ, हम ये भी जानने की कोशिश करते हैं, कि कितनी हमारे इंडिया में बायो-डिवर्स्टी मिलती है, अगर हम बात करें जानवरों की, उसके लावा, इसका function ये भी है, कि ये training, capacity building, इसके बारे में भी इस से related work में भी ये help करती है, इसके लावा ये publish करती है, आपकी red data book, आपने red data book, IUCN की भी पड़ी होगी, तो उसी की जैसे similar, animals के लिए एक red data book publish करती है, आपकी zoological survey of India, अब यहाँ पे ये बताते हैं कि, कि इंडिया में किस तरह का आपके जानवर मिलते हैं, कि स्टेट में किस तरह का फौना मिलते हैं, और conservation areas के बारे में भी ये बताते हैं, अब इसके बाद आपको याद रखना है कि, एक forest survey of India भी है, अब इसे establish किया गया था 1981 में, इसका headquarter है देरादून उत्राखंड में, अब इसे establish करने का purpose ये था कि, हम prepare कर सके statewide अपनी forest report को, मतलब माल लिजे उत्राखंड में किस तरह के और कितने जंगल मिलते हैं, फिर UP में किस तरह के और कितने जंगल मिलते हैं, तो इस तरह का हम statewide data create करना चाते हैं, और साथ की साथ all over India हम इस data को देखना चाते हैं, कि किस तरह का forest इंडिया में मिल रहा है, अब ये जो data publish होता है हर दो साल में होता है, अभी recently 2021 में भी इसकी report आई है, जिसके बारे में हम कल की video में discuss करेंगे in detail, आज की video का वैसे तो ये last topic है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूँ कि हर दो साल में इसके बारे में एक report publish होती, अब जैसे 2022 में नहीं होगी, तो 2023 में एक report publish होगी जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, अब ये एक तरह की inventory create करते हैं, forest और non-forest area की, जिससे हमें ये पता लग सके कि किस area में कितना forest हमें मिलता है और कितना नहीं, इसके लावा ये एक thematic map create करते हैं, of the scale 1 is to 50,000, उसके लावा ये एक nodal agency है, जो आपके forest से related database को create करती है, मतलब ये इस तरह की information को collect करते है, compile करती है, store करती है, और बाठती भी है, इसके लावा इसे इसमें support करते हैं, आपके UT और streets के forest department, जो की help करते हैं इसे, इस तरह के survey conduct करने में, mapping में और inventory में, अब ये जो आपकी forest survey report है, इसे publish किया जा रहा है, since 1987 हर दूसरे साथ, अभी जो आपकी recent report आई है, वो 2021 की आई है, जिसके बारे में हम कल जानेंगे, दीकि आज मैं आपको in general थोड़ी बहुत चीज़े बता देता हूँ, जिसके बारे में आपको पता होनुची है, यहाँ पर आपके इस report में न, कई categories में forest को divide करते हैं, जिसे very dense forest आपके वो आते हैं, जहाँ पर आपको per acre में 70% से ज़्यादा जंगल मिलें, moderately dense forest आपके वो आते हैं, जहाँ पर 40-70% के बीच में आपको forest मिलें, open forest आपके वो आते हैं, जो 10-40% के बीच में जहाँ पर forest cover आपको मिलता हो, उसके लाबा 10% से कम अगर आपका forest cover है, तो उसे आप scrub की category में डाल देते हैं, तो यह आपको पता होना चाहिए, अभी हाल फिलाल में जो आपकी report publish हुए है 2021 में, यह आपकी सत्रवी forest report है, इस बारे में भी आपको पता होना चाहिए, इस report का नाम होता है, इंडिया state of forest report, अब इसके पीछे साल लग जाता है, जैसे recently 2021 की यह है, इसे publish करती है आपकी ministry of environment, और इसे हम use करते है planning और formulation of policy के लिए, जिसमें हम यह देखते कि किस तरह से हम forest को manage करें, हम उसके उपर focus करते हैं, अब forest cover की definition की बात कीजए, तो मैं आपको बता दू, इसमें वो सभी land आता है आपका, जहां पर आपको एक hectare या उससे ज़्यादा के area में, 10% या उससे ज़्यादा canopy देखनी को मिलती है, canopy मतलब पेडो का जुन, अब यहां पे आप सभी land को include करते हैं, चाहे उसकी land की legal ownership कैसी भी हो, या वो किसी भी तरह के आपके land use में आ रहा हो, जिसे plantation के लिए आप यूज़ कर रहे हैं, बट स्टिल वहां पर अगर canopy 10% से ज़्यादा है, तो आप उससे क्या कह सकते हैं, आप उसे forest area कह सकते हैं, और ऐसे area को कहते हैं, recorded forest area, जो आपको government के record में मिलते हैं, अभी हाल फिलाल में, जो आपकी report publish हुई है, इंडिन स्टेट आफ फॉरेस्ट रिपोर्ट, इसमें पहली बार आपके tiger reserve, tiger corridors और gir forest को include किया गया है, अब यहाँ पर यह पाया गया है, कि जितने भी आपके tiger corridors थे न, इसमें लगबग आपका area 37.15% increase हुआ है, मतलब लगबग 37% आपका increase हुआ है, जो की 0.32% है आपके इस area का, जो आपके corridor के अंडर आते हैं, उसके इलावा यहाँ पर 22.6 square kilometer का area decline देखने को मिला हमें, tiger reserve में, जो की 0.04% है आपके tiger reserve area का, इसके इलावा यहाँ पर आपको यह भी याद रखना है, कि जो आपके tiger reserves हैं, total यह 52 है, इनमें सी 20 में आपके last 10 सालों में हमें forest cover बढ़ता हुआ दिखा है, whereas 32 में हमें यह forest cover decline होता हुआ दिखा है, अब भड़ा किस-किस में, जिसे boxa आपका West Bengal में वहाँ पर, अनम अलई जो तमिलनाडू में, इंद्रावती रिजर्व जो 36 गड़ में, इन सभी में हमने recently देखा है कि forest cover increase हुआ है, whereas कवल तिलंगाना में है जो भड़ा करनाटका में है, और सुन्दरबन जो West Bengal में है, यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत लॉस देखने को मिला है forest cover में, इसके लावा इस report में और भी बहुत सी detail है, जिसके बारे में हम कल के lecture में discuss करेंगे, तो आज के lecture के लिए इतना ही धन्यवाद, Forest Survey of India, अब यहाँ पे आपको याद रख रहे हैं कि इनकी एक report publish होती है, जहाँ पर यह बताते हैं कि इंडिया में forest की क्या condition चल रही है, हर दूसरे साल यह report publish होती है, अभी हाल फिलाल में जो report 2021 में publish हुई है, उसमें कहा यह जा रहा है कि इंडिया में जो forest cover है, वो लगबग 2000 स्क्वेर किलोमेटर से बढ़ गया है, मतलब पहले मालने जी जितना हमारे पास forest cover था, उसमें इतना increment देखने को मिला है, अब यह जो total forest cover है या आप यह कह सकते है total tree cover है, इंडिया में लास्ट दो सालों में बढ़ा है, सबसे ज़्यादा आपको बढ़ा हुआ दिख रहा है आंदर परदेश में, आंदर परदेश में लगबग 647 km2 आपका forest cover इंक्रीज हुआ है, तेलेंगाना में 632 km2 बढ़ा है, उडिसा में 537 km2 बढ़ा है, अब यहाँ पर आपको यह दो बता लगए कि किन-किन स्टेट्स में कितना आपका forest cover इंक्रीज हुआ है, इसके लावा आपको यह भी पता होना चाहिए, सबसे ज़्यादा area wise forest cover कहां पर मिलता है, तो यह मिलता है आपके मद्धे परदेश में, अगर बात किज़े, percentage wise सबसे ज़्यादा आपको forest cover कहां पर देखने को मिलता है, तो वो है मिजूरब, यह सभी facts यहाँ पर भी mention किये हैं मैंने, उसके लावा आपको यह याद रखना है कि जो हम अपनी forest policy में कहते हैं, कि 33% area हम forest cover के अंडर लेके आएंगे इंडिया का, तो इसमें आपको याद रखना है कि 17 states और यूटी ज ऐसी हैं, जहां पर आपको उनके area के according 33% cover मिलता है, उसके लावा कई states ऐसी भी हैं जहां पर आपको more than 50% area forest cover के अंडर मिलता है, और majority यह states आपकी north eastern states हैं, अब यह तो बात होगी कि forest cover कितना हैं, क्या हैं हमारे पास, आपको यह भी पता होना चाहिए कि इंडिया का जो carbon stock है वो कितना है, अगर बोले exactly तो यह है 7204 million ton आपका carbon stock है इंडिया में, और इसमें सी recently हमने add किया है 79.4 million ton, उसके लावा इंडिया का जो mangroove cover है वो लगभग 5000 square kilometer का है, और इसमें भी हमने recently 17 square kilometer को add किया है, मतलब यहाँ पर भी increment देखने को मिला है आपको, उसके लावा जितनी भी हमारी mountain states है न, जिसे आपकी जम्मू कश्मीर होगी, north east वगएरा, उत्राखन, इन एरिया में हिमालियन mountain states में आपको forest cover का decline देखने को मिला है, खासकर अगर बात किजए जम्मू कश्मीर की, तो यहाँ पर आपको dense forest की area के अंडर कमी देखने को मिली है, वेराज जो open forest है, जहाँ पर forest की density बहुत कम होती है, उस area में इजाफा देखा है आपने, उसके लावा जो north eastern states है हमारी, वहाँ पर भी कुछ ऐसा ही scenario हमें देखने को मिला है, अब इसके लिए major कारण क्या है, देखिए दो major कारण है, recently government ने हिमालियन states में development activities तेज़ कर दी है, देखिए border states हैं काफी तो इन में सी, जहाँ पर हमारे जो neighbors हैं वो बहुत hostile है, अगर बात कीज़े जम्मू कश्मीर की तो वहाँ पर आपके पास पाकिस्तान है, उसको cater करने की जूर्थ है हमें, उसके लावा बात कीज़े अरुनाचल परदेश की, सिक्किम की, या आपके उत्राखंड वाले एरिया की, तो वहाँ पर हमें danger है या खत्रा है आपकी चाइना से, तो इस वज़े से हमें इन states में development करने की जूर्थ है, और इसी वज़े से इन states में forest cover भी decline हुआ है, उसके लावा जो आपके forest cover हैं, खासकर loin conservation area में, गिर एरिया में, यहाँ पर भी आपको decline देखने को मिला है, almost 33 square kilometer का, अब इसके लिए major कारण है आपका habitat improvement majors जो आपने लिए हैं, उसके लावा दूसरा कारण है आपकी यहाँ पर invasive alien species, जिसका नाम है, प्रॉसिपिस जूलियो फ्लावर, अब यह आपको नाम याद रखने हैं, बहुत important हो जाता है, because यह आपकी report में publish हुआ है, तो यहाँ पर यह जो invasive alien species मिल रही है, इसकी वज़े से भी आपको, इस area में forest cover का decline देखने को मिला है, आईए अब बात करते है, Botanical Survey of India की, जिससे established किया गया था 1890 में, इससे established किया गया था Sir George King के द्वारा, और इसका भी headquarter कहां पर है, Kolkata में, यह आपके Ministry of Environment के अंडर आती है, और यह भी Geological Survey of India की तरह, read data book publish करती है, बट वो animals की case में करती थी, यह किसके case में करती है, Indian plants के case में, अब जितनी भी आपकी research है, study है, flower या plant से related, सभी के लिए यही responsible है, उसके लावा किसी भी species का specimen collect करना, और advice करना government को, इन सभी कामों से related, तो यह सभी काम कौन करता है, आपका Botanical Survey of India, अब इनका function क्या है, पहली बात तो यह, जितनी भी आपकी phytodiversity मिल रही है, मतलब जितनी भी आपको plant diversity मिल रही है, इंडिया में, आप उनकी एक inventory तियार करेंगे, कि भया इतनी इतनी यह species इंडिया में मिल रही है, उसके लावा national state और district level पे, जो भी आपको plant biodiversity दिख रही है, उसको आप publish करेंगे, उसके लावा किस तरहां के आपके threat है, किस species को, मान लिजे invasive alien का threat है, या लोग पेड़ काट रहे हैं, तो इस तरहां के threat को यह identify करेगा, और साथ के साथ species richness कितनी है एक area में, और उसको कैसे conserve करना चाहिए, उसके लिए भी यह advice करते हैं, उसके लावा जितने भी आपके XC2 conservation measures है, जहां पर आप threating species को, या critically threating species को conserve करने की कोशिश कर रहे हैं, तो उसके लिए भी effort यही करेंगे, और national level पे आपके plants और related data को भी यही create करेंगे, तो यह कुछ important चीज़े हैं, जो आपकी botonical survey of India करती है, आईए, अब बात करते हैं, नेशनल बायो डिवर्स्टी authority की, अब यह authority है क्या और काम क्या है इसका, देखें, बायो डिवर्स्टी को conserve करने के लिए authority है, अब आपको पता होगा कि इंडिया में जो herbs हैं, वो बहुत बहुत ज़्यादा मिलती हैं, अब होता क्या है कि माल लिजे USA या कहीं की कोई company आती है, इंडिया में वो अपने जैसे test वगएरा conduct करती है, research conduct करती है, और फिर इंडिया के ही product को वो patent कर लेती थी, अब इससे ना तो इंडिया को benefit होता था कि वो दवाईयां इंडिया में easily मिलती हो, या supplements easily मिलते हो, ना ऐसा फाइदा होता था कि हमें पैसे ही मिलते हो, तो इस वज़े से एक आपका international convention आया, Convention on biological diversity, अब यह जो CBD है, इसमें यह कहा गया था कि हम fair और equitable wear में, जो भी benefit निकल रहे हैं हमारे biodiversity से, उसे share करेंगे, माल निजे किसी country के biodiversity से हमें कुछ benefit हो रहा है, तो उसके साथ भी हम उस चीज को equitably बाटेंगे, अब इसको implement करने के लिए, यानि इस convention के protocols को, या आप यह कह सकते हैं कि इस convention की जो basic crux है, उसे implement करने के लिए, हम यह act लेके आए, क्योंकि हम इसके signatory हैं, तो हमें यह act लेके आना पड़ा, अब यहाँ पर हमने क्या किया है, कि कोई भी इंसान, इंडिया का मालने जे, बाओ डवरस्टी से related genes को, या किसी भी चीज को इस्तिमाल करता है, तो उसको इंडिया की government की permission लेनी होगी, तो कुछ इसी काम को संभालने के लिए ही authority design की गई है, अब इस authority को establish किया गया था 2003 में, क्योंकि एक्ट आया था आपका biological diversity act 2002 में, इस act के under ही यह आपकी organization बनी है, तो यह एक statutory organization है, इसके पीछे legal backing है आपके law की, और यह आपके ministry of environment के under work करती है, साथ के साथ इसका जो headquarter है वो चिन नहीं है, अब बात की जाए इसके structure की तो आपको पताऊनों जाए, यहाँ पर एक authority है, एक secretaryate है, और उसके लावा आपके state level और local level पे भी आपको कुछ committees उगरा दिखती हैं, boards और committees दिखती हैं, जैसे SSP का मतलब State Biodiversity Board, उसके लावा यहाँ पर BMC का मतलब है आपकी Biodiversity Management Committee, तो यह आपकी local level पे काम करते हैं, वो state level पे और national level पे आपके पास यह authority आगी, तो यहाँ पर आप इन तीनों के through, Biodiversity को regulate और manage करने की कोशिश करते हैं, उसके लावा जब state government आपकी Biodiversity sites को declare करती है, तो उसके लिए consult करती है वो local bodies से, तो वहाँ पर भी यह help करते हैं, उसके लावा किस तरह से Biodiversity को conserve करना है, sustainably use करना है, इस मामलों में, इन सभी मामलों में government को advise करती है, और किस तरह से हमें regulatory framework design करना है इस चीज के लिए, यहाँ पर भी government को help करती है आपकी National Biodiversity Authority, अब इसके main function की बात की जाए, तो यह आपकी central और state government को यह बताती है कि कैसे आपको अपने Biodiversity को conserve करना है, उसके इलावा इसका function यह भी है कि जो भी आपको इस act के अंदर necessary provisions है, जैसे किसी ने कोई permission लेनी है, अपने research work से related, तो उन सभी कामों को करने का इसको छूट है, उसके इलावा National Biodiversity Authority, Central Government के बिहाफ पे वो majors ले सकते हैं, जिससे intellectual property rights को grant किया जाता है, और in intellectual property rights को outside India transfer होने से रोका जा सके, तो यह सभी कुछ आपको mention है यहाँ पर, पढ़ लेना एक बार, आईए अब बात करते हैं, Wildlife Crime Control Bureau की, अब यह क्या है भला, देखे, 2006 में हमने इसे establish किया था, under the Wildlife Protection Act 1972, अब उस समय हमें पता लगा कि जानवरों को मार के trafficking और गयरा की जा रही है, उनको कहीं न कहीं नुकसान पहुचाया जा रहा है, तो हम अपनी बाव डैवर्स्टी को conserve करने के लिए 2006 में एक organization बनाते हैं, इनका काम यह होता है कि जितने भी, जिसे आपके wildlife से related crime हैं, पता में तीसरा मुंबाई, चिन्नई और जबलपूर, यहाँ पर यह जो organization है, इसका headquarter कहाँ पर है, डली में है, और यह work करती है आपकी ministry of environment के अंडर, उसके लावा इसके जो director हैं, वो ex officio हैं, मतलब जो भी आपका additional director journal होगा wildlife का, वो directly बन जाएंगे डिरेक्टर इस organization की, अब यहाँ पर आपको याद रखने हैं कि यह एक noodle point है, सावन का, अब इस सावन क्या है, इसकी फुलफा में South Asia Wildlife Enforcement Network, इसके लावा इसने बहुत सारे operation conduct की हैं, operation save kurma, thunderbird, wild net, less know, birbill, clean art, तो यह सभी इसके बहुत ही successful operations हैं, उसके लावा United Nation Environment ने 2018 में इसे Asia Environment Enforcement Award दिया था, तो कहीं न कहीं यह organization बहुत अच्छा work कर रही है, बट work करती क्या है, आईए इससे समझते हैं, देखिए जितनी भी आपकी intelligence information है, wildlife crime से related, सभी को collect करने का काम इसका है, कहने का मतलब यह है, जैसे आपकी CBI है, वैसा ही कुछ काम wildlife के case में यह करती है, उसके लावा यह आपकी centralized authority है, जो crime से related data bank को create करती है, किस तरह के wildlife से related crime होते हैं, उन सभी के बारे में data यही देते हैं, उसके लावा जो आपकी foreign authorities हैं, माल लिजे, कोई USA की आपकी government agency इंडिया के साथ club करके कुछ काम करना चाती है, तो उसमें भी यह help करते हैं, मतलब यही आपकी एक coordinating point है, उसके लावा wildlife से related जितने भी crimes होते हैं, उसके लिए states वगएरा की capacity building के उपर भी यही work करते हैं, यह assist करते हैं आपकी state government को, ताकि वो ensure कर सके कि wildlife से related जो भी crime हुए हैं, उसमें जो prosecution है, वो successful हो सके, उसके लावा यह आपकी government को advice करते हैं, नेशनल और इंटरनेशनल लेविल पे, जो भी wildlife related crime हैं, उससे related issue के बारे में, उसके लावा जो आपके custom officers हैं, यह उनकी भी या custom authorities हैं, उनकी भी मदद करते हैं, किसी भी consignment को inspect करने में, जिसे माल लेजे कोई, कोई इंसान पेड लेके जा रहा है, या कोई पौधा लेके जा रहा है, या कोई जानवर लेके जा रहा है, तो इस चीज से related, जो भी information चाहिए, किस्टम officers को, वो provide करने का काम कौन करता है, आपका wildlife crime bureau, अब यहाँ पे आपको याद रखने हैं, कि कई acts हैं, जैसे wildlife protection act, या आपकी export, import policy, या आपका site conventions, इन सभी के under obligations हैं, जो restrictions लगी हुई हैं, उन सभी को fulfill करने में, custom offices की, मदद कौन करता है, आपका wildlife crime control bureau, आईए अब बात करते हैं, नेशनल गंगा river basin authority की, जिसको establish किया गया था 2009 में, और इसका भी headquarter कहाँ पर है, न्यू डेली में, अब यह आपकी किसके अंडर आती है, क्योंकि गंगा एक water body है, तो environment ministry के अंडर ना आके, ये ministry of जल सक्ती के अंदर आती है, अब यहाँ पर आपको ये भी याद रखने हैं कि, इसका mandate या objective क्या है, तेकि आप सभी जानते हैं कि गंगा में बहुत ज़्यादा pollution देखने को मिलता है, आसपास के शेहरों का जितना भी कच्रा है, और जितनी भी जैसे dead bodies की राक है, उसको हम कहाँ पर डालते हैं, गंगा में डालते हैं, सौरी अगर किसी की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंची हो, बट गंगा हाल फिलहाल में बहुत ज़्यादा polluted है, क्योंकि इंडिया में इतना ज़्यादा ध्यार नहीं देया जा रहा है इसकी cleaning के उपर, तो इसी चीज को साफ करने, तो इसी चीज को mainstream focus में लाने के उसके लावा इसमें आप include करते हैं union ministers को भी और chief minister उन states के जहां से गंगा flow करती है, अब आपको मुझे comment box में ये बताना है कि गंगा किन-किन state से flow होती है, अब यहाँ पर इसके पास authority के पास power के है सबसे पहले ये जान लेते हैं, देखिए इस authority के पास regulatory power भी है, कोई state या क city बहुत जादा कूड़ा या आप यह कह सकते कि sewage waste को dump कर रहे है गंगा के अंदर तो वहाँ पर यह regulatory action ले सकते हैं, उसके इलावा development functions भी इन्हें दिये गे हैं, जैसे आप देखते हैं कि अब इन cities में हम sewage waste treatment के लिए काफी plants वगरा लगा रहे हैं, तो यह सभी काम कौन कर आपका यह authority ही कर रहे हैं, उसके लावा यह actions लेती है ताकि हम effective manner में pollution को control कर सके गंगा river basin के, ताकि हम sustainably develop कर सके गंगा river system के ecosystem को और इसे conserve कर सके, आईए अब जानते functions क्या-क्या यह perform करते हैं, तो सबसे पहला function तो आपको यह पता होना चाहिए कि river basin के आसपास का जो area है उस manage करते हैं, पहली चीज, इस basin को manage करने से एक तो आपका pollution कम होता है, दूसरा आप इस area की सुंदरता को बढ़ा देंगे तो आप tourist को और जादा attract कर सकते हैं, तो कहीं न कहीं इस चीज के ऊपर focus करते हैं, regulatory activities, मतलब किस industry से कितना कूडा निकल रहा है, उसे किस तरह से manage करना है तो इसके लिए भी यही work करते हैं, और साथ की साथ जितना minimum flow आपको गंगा river में चाहिए, जिससे आप यहां की bio diversity को conserve कर सके, उसको maintain करने की भी जिम्मेवारी इन ही की है, इसके लावा इन्हें ये भी function दिया गया है कि किसी तरह की आपकी information है, जो गंगा से related है, उसे collect करें और बाटेंगे जिस भी agencies के साथ आपको बाटने की जरूरत हो, आपको water को conserve करने की जरूरत है, तो इस वज़े से हम promote करेंगे ऐसी practices को, जिससे हम recycle कर सके, water को reuse कर सके, rainwater harvesting कर सके, और sewage treatment plants को हम establish करेंगे इन area में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो पानी है आपका, उसे आप reuse कर सके, at least industries में तो ये कर ही सके हम, देखे वैसे तो इस authority के बारे में 2015-16 में बहुत बारी question पूछे गए है, बट हाल फिलहाल में जो आपकी गंगा authority है, ये news में नहीं रही, तो जो चीजे आपकी news में ज़्यादा ना हो, उनको सिरफ एक बार revise कर के आप छोड़ सकते मैं तो ये कहूँगा कि आप मंदरब इनके बारे में basic information अपने दिमाग में रखिए, पर ज़्यादा detail में बन जाना है इस authority के case में आएए, अब बात करते हैं National Board for Wildlife की, इससे establish किया गया था 2003 में और ये आपकी Ministry of Environment के अंडर आती है इसका भी headquarter कहां पर है, New Delhi में अब इसने आपके Indian Board for Wildlife को replace किया था, ये आपका एक statutory board है जो Wildlife Protection Act 1972 के अंडर हमने form किया अब यहाँ पर बहुत सारी important information है आपके लिए, इसके जो chair person है आपको याद रखना है वो है प्राइम मिनिस्टर उसके लावा vice chair है आपके, environment minister और 45 और members भी हैं यहाँ पर, जिसमें सी 19 आपके ex official members है तीन MPs इसके member होते हैं, जिसमें सी 2 लोग सभा से आते हैं, एक राज्य सभा से और 5 इसमें आते हैं आपके NGOs से तो इन सभी चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए, अब इसका objective क्या है कि कैसे हम India में conserve और develop कर सकते हैं wildlife और forest को इसके उपर ये focus करते हैं, अब इने power क्या दी गई है, कि wildlife से related जो भी आपके matters हैं, कोई भी आप project स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें wildlife के उपर impact होने वाला है, तो उन सभी को ये review करेंगे उसके लावा आपके national park और wildlife centuries से related जो भी आप प्रावधान लाना चाहते हैं, मालने जो उसमें area में कुछ changes लाना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आपको permission लेनी होगी national board for wildlife से अब ये सभी information आपके लिए important हो सकते हैं, क्योंकि recently बहुत से आपके ऐसे project हैं जिसमें इन्होंने clearance दी हैं, जहां पर national parks के area को alter किया गया है, तो इस वज़े से UPSC इस तरहां की question आपसे पूछ सकता है आईए, अब बात करते है national tiger conservation authority की, जिसे wildlife protection amendment act 2006 के थूँ create किया गया था, अब ये जो आपके authority है, इसका headquarter new Delhi में है, ये ministry of environment के अंडर आती है, इससे establish किया गया था as a statutory body, आपके wildlife protection act 1972 के अंडर, अब यहां पर आपको ये याद रखना है कि इसमें amendment की गई थी 2006 में, जिसके थ authority बनी थी, जो आपके minister of environment है, वो इसके head होते हैं, यानि chair person है, अब इस act के थूँ हुआ क्या है, basically जो भी आपका project tiger को हम run कर रहे हैं, उसके लिए एक तरह से एक statutory authority का हमने निर्मान किया है, इस act के थूँ, उसके लावा जो local population है, जो इन tiger reserves के आसपास रहती है, और उनके livelihood क उपर impact पड़ता है, उनके interest को भी protect करने की कोशिश करता है आपका national tiger conservation authority, उसके लावा state level पे यहाँ पर एक steering committee बनती है, और इसके जो chair person होते हैं, आपके respective state के chief ministers होते हैं, आईए, अब बात करते हैं, Bombay Natural History Society की, जिसे form क्या गया था 1883 में, ये एक तरहां का NGO है, जो conservation के बारे diversity के उपर research भी conduct करता है, ये international एक organization है, bird life international, उसका partner है इंडिया में, इसका जो logo है, वो great hornbill है, अब ये जो organization है, ये various genre को आपके publish करता है, और साथ की साथ, grants तो गयरा देता है, ताकि लोगों की research work में ये help कर सके, जो आपका department of science है, इसने इसे designate किया है, scientific and industrial research organization के तौर पे, अब यहाँ पे आपको याद रख रहे हैं कि जितनी भी आपकी like general public है, इनको aware करने के लिए camps औगरा, natural trails औगरा, organize करते हैं, conduct करते हैं, और साथ के साथ, कई important personality है, जैसे आपने जम्मो कश्मीर में सुनाओगा, Salim Ali National Park, वो Salim Ali जी इस Bombay Natural History Society के साथ जुड़े हुए थे, उसक यो ने एक program run किया है, Internet of Birds, अब इसमें क्या होता है, कि आप मालेजे एक photograph को upload करते हैं, अब यहाँ पर artificial intelligence technology को हम use करते हैं, machine learning को use करते हैं, जिससे हम recognize करते हैं कि यह कौन सा bird है, इससे हम identify करते हैं कौन-कौन सी bird species इंडिया में मिलती है, और लोगों को इस बारे में इंडिया में जितनी भी आपकी organization मिलती थी ना आपको, उन सभी के बारे में मैंने आपको पढ़ा दिया है, अब हम environment से related जितने भी important conventions हैं international level पे, हम उनके बारे में बात करेंगे, आधो को हम आज cover करेंगे, और कल हमारा last lecture होगा, तो उसमें बाकी बचे हुए और climate change से related topics को ह आईए, शुरुवात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं इन environmental conventions के बारे में, लिकिए सबसे पहले तो आपको पता होना अच्छी की, nature conservation के लिए हमारे कौन-कौन से convention है, जैसे United Nation Convention on Environment and Development, UN, CED, उसके इलावा आपका आता है, United Nation Convention on Biodiversity, Ramsar Convention on Wetlands, Convention on International Trade in Endangered Species of Flora and Fauna, The Wildlife Trade Monitoring Network, इसके लावा आपके Convention on Conservation of Migratory Species, Collision Against Wildlife Trafficking, QUART जैसे बोलते हैं, International Tropical Timber Organization, यानि की ITTC, United Nation Forum on Forest, जैसे हम UN, FF भी बोलते हैं, International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, जिसे हम IUCN भी बोलते हैं, और लास्ट है आपका Global Tiger Form, तो इन सभी के बारे में आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं, अगर कुछ रह जाएंगे टॉपिक तो उनके बारे में हम कल पढ़ेंगे, इसके लावा कुछ major conventions हैं, जिसके बारे में आपको पता होना चीए जैसे यहाँ पर मैंने आपको इन तीनों convention के बारे में हलका सा overview पहले भी दे रखा है, यह सभी हजादियस material से relate करते हैं, आपका Stockholm convention, Bessel convention, Rotterdam convention, जिसे हम BRS भी बोलते हैं, इनकी जो आपकी COP meetings हैं, वो होती हैं जनीवा में इस चीज को याद रखना, उसके लावा land से related आपक convention है, जिसका नाम है United Nation convention to combat desertification, उसके लावा marine environment से डील करता है आपका international wailing commission, atmosphere से डील करता है आपका Viana convention, Montreal protocol और किगाली, यहाँ पर किगाली missing है, आप उसको याद से यहाँ पर लिख लेना, उसके लावा आपका Kyoto protocol और United Nation framework convention on climate change, यह भी आपका किस से डील करता है, atmosphere से ही डील कर आईए, सबसे पहले बात करते है, United Nation conference on human environment की, जिसे हम Stockholm conference भी बूलते हैं, अब यह Stockholm conference क्यों केते हैं से, क्योंकि Sweden का एक शहर है, Stockholm, 1972 में यह convention वहीं पर हुआ था, जहाँ पर world leaders ने पहली बार focus किया था environment के उपर, इस convention को बुलाया था आपके United Nation ने, तब ही तो इसके आगे United Nation conference on human environment की लिखा जाता है, इसके लिए major role play किया था आपकी Sweden government ने, जहाँ पर इन्होंने general assembly में ये प्राबधान रखा था, कि ये conference ऐसी होनी चाहिए, जहाँ पर हम बात करें environment के बारे में भी, ये आपकी पहली major conference थी international level पे, जो environmental issue से deal कर रही थी, और ये एक तरहा का turning point था, ज इसके बाद international politics में environmental politics ने entry की थी, मतलब इससे पहले कभी environment को discuss नहीं किया गया था, ये पहली बार ही था, अब यहाँ से निकल के आती है आपकी Stockholm declaration, अब इस declaration में कुछ environment से related issues को उजागर किया गया, सामने रखा गया, और कहीं न कहीं environment और development के बीच में relationship को establish करने की कोशिश की अब इस declaration को कई बार हम declaration on human environment भी बोल देते हैं, क्योंकि यहाँ पर human development को हमने link किया है environment से, तो इस वज़े से इसको नाम दे दिया गया declaration on human environment अब जैसा कि आपको पता कि 1972 में यह Stockholm conference हुई थी, अब 2022 में इसको 50 साल पूरे होने वाले हैं, तो इस वज़े से Sweden government एक high level meeting की planning कर रही है, मतलब इसकी 50 साल के anniversary को मनाने के लिए एक बार फिर से Stockholm जैसी conference conduct करने की कोशिश की जा रही है अब यहाँ पर इसका aim यह है कि हम action part पर focus करें, जहाँ पर हम world के environment को बरबाद होने से रोक सकें, उसके लावा हम promote करें sustainable consumption को और nature based solution दे, environment से related problems को अब यहाँ पर आपको याद रखने है कि हमने achieve करना है climate neutral अपने आपको, मतलब एक ऐसी economy बनानी है, जो climate के उपर बिल्कुल भी असर ना करती हो resilient economy बनानी है, अगर माल लिजे थोड़ा बहुत climate change हो भी जाता है, तो आपकी economy उसमें भी sustain कर सके, ऐसी एक economy बनानी है circular economy बनानी है, मतलब कि जो हमारा waste है, वो बिल्कुल minimum हो जाए, हम उसको recycle करके बार बार use कर सके तो that is circular economy, उसके इलावा एक inclusive economy चाहिए, जहां पर सबका साथ सबका विखास हो यह सरफ कहने की बात ना हूँ, जो आपका गरीब तबका है, उसके लिए भी जादा से जादा काम किये जाए, इस बारे में हमें focus करना चाहिए तो यही कुछ Stockholm Conference के बारे में आपको जानना ज़रूरी था, अब इसके बाद आती है आपकी Bruntland Commission जिसे हम World Commission on Environment and Development भी बोलते हैं, WCED अब इसका mission क्या था, इसका mission यह था कि हम सभी countries को एक साथ लेके आए, ताकि sustainable development की तरफ हम एक साथ बढ़े इस commission की report आई थी, October 1987 में, और इसे बाद में dissolve कर दिया गया था, December 1987 में अब यहाँ पर इसकी report का नाम बहुत important हो जाता है, इसकी report का नाम था, Our Common Future इसके बारे में UPSC ने पहले भी पूछा हुआ है, अब भी पूछ सकता है साथ की साथ आपको याद रखना है कि इसको कई बार Bruntland report भी कहा जाता है अब यहाँ पर आपको मुझे comment box में ये बताना है कि इस report का नाम Bruntland क्यों पड़ा या इस commission का नाम Bruntland क्यों पड़ा क्या ये किसी person का नाम है, कोई important person, किसी जगा का नाम है या कोई climate से related term है, आपको इसे comment box में बताना है थोड़ा hint दे देता हूँ मैं, ये किसी country की prime minister है जिनके नाम पे इस commission का नाम पड़ा था, क्योंकि वो chair person थी तो आपको comment box में अब मुझे इतना ही बताना है कि ये कौन सी country की head थी अब ये जो report है, ये इसलिए famous होती है, क्योंकि इन्होंने पहली बार define क्या था sustainable development अब आपको ये भी पता हो नाचे कि sustainable development होती क्या है देखे, इस तरह की development जहाँ पर आप अपनी current need को पूरा तो कर रहे हैं बट उसे इस तरह से पूरा कर रहे हैं कि आप future generation की जो needs हैं, उनके उपर impact ना करें मतलब आज के आपकी resource utilization इस तरह से होनी चाहिए कि वो, जो resources आपके पास आज available हैं वो आपकी future generation के लिए भी आने वाले समय में available हो अब जब इस commission की report आती है, तो इसका एक बहुत deep impact पड़ता है world community पे और इससे निकल के आता है आपका United Nation Conference on Environment and Development जिसे कई बार आप Rio Summit भी बोलते हैं, Rio Conference भी बोलते हैं, Earth Summit भी बोलते हैं या Rio de Janeiro Earth Summit भी बोलते हैं अब ये आपके Brazil के शहर Rio de Janeiro में हुई थी ये पहली बार एक ऐसा platform लेके आये थी हम, जहाँ पर एक collaborative manner में हम conservation effort के उपर focus करने वाले थे यहाँ पर हम focus करने वाले थे उन toxic components के उपर, जिनकी वज़े से हमारे environment के उपर बहुत ज़्यादा impact पड़ने वाला था यहाँ पर हम systematic manner में discuss करने वाले थे उन toxic components के बारे में जिसकी वज़े से environment के उपर impact पड़ता है जैसे lead जो आपका मिलता है gasoline में वो आपके जो poisonous waste हैं जिसमें हम include करते radioactive chemicals को उन सभी के बारे में हमने discuss किया था यहाँ पे उसके लावा public transport के उपर भी हमने यहाँ पर focus किया था जिसकी वज़े से हम reduce कर सके vehicles के emission को, cities में congestion को और health related problem को भी कम कर सके polluted air के कारण जो होती हैं खासकर smoke के कारण उसके लावा इस conference में बात हुई थी alternative source of energy के उपर भी जहाँ पर हम global climate change को link करते हैं इन fossil fuel से और यह कहते हैं कि इनको replace करने की ज़रूरत है इसी के बाद से solar energy और wind energy के बारे में मुहीम एक start हुई थी अब यह जो आपकी earth summit है इसकी दो major outcome थी देखे पहली outcome थी जो non legally binding थी दूसरी outcome थी आपकी जो legally binding थी अगर बात कीज़े non legally binding की तो यहाँ पर आपको याद रखने की Rio declaration यहाँ से निकल के आई थी जो legally binding नहीं थी और यहाँ पर हमने environment और development के बारे में बात कीए उसके लावा agenda 21 भी यहाँ से निकल के आया था यह agenda 21 भी legally binding नहीं था उसके लावा 30 चीज़ निकल के आई थी आपकी forest principle और यह भी आपकी legally binding नहीं थी अब यहाँ से 3 चीज़े ऐ जैसे निकली थी जो legally binding थी कुछ ऐसे agreement जैसे United Nation Framework Convention on Climate Change, United Nation Convention on Biodiversity CBD भी बोलते हैं जिसको और United Nation Convention to Combat Desertification UNCCD भी बोलते हैं जिसको अब देखे इन तीनों convention के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ और इन major outcomes के बारे में भी मैं आपको बता चुका हूँ आईए अब इन्हें ए की करके देख लिते हैं सबसे पहले बात करते हैं Rio Declaration on Environment and Development आपको यहाँ पर यह याद रखने हैं कि इसमें 27 प्रिंसिपल के बारे में बात की गई है इन 20 प्रिंसिपल का focus है sustainable development पे और इसे लगभग 175 countries ने sign किया था मतलब यह एक तरह की guidelines है जिसे अगर आप follow करते हैं तो कहीं ने कहीं आप sustainable development के ऊपर work कर सकते हैं उसके बाद आता है आपका agenda 21 अब यहाँ पर कोई 21 प्रिंसिपल नहीं है यहाँ पर यह 21 रेफर करता है आपकी 21st century को और जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि यह legally binding नहीं था बट यहाँ पर भी हम बात करते हैं global sustainable development पे इसके इलावा यहाँ पर आपको याद रखना है कि agenda 2030 कहीं नहीं इसी से inspired है जिसके बारे में हम बात करने हैं since 2015 आप सभी ने sustainable development goals के बारे में पढ़ा होगा इसी को कहते हैं आप agenda 2030 मतलब 2030 तक आपको इन sustainable development को achieve करना है अब यहाँ पर agenda 21 में आपको तीन चीजों के बारे में याद रखना है एक तो आपको याद रखना है कि local agenda 21 अब ये local agenda 21 क्या है लेकिए agenda 21 को implement करने के लिए हम 4-5 fair पे work कर रहे हैं जैसे international level पे मतलब जो आपकी various countries है इन सभी के साथ हम cooperation करने की बात कर रहे हैं तो international level पे national level पे जहाँ पर हम सभी states को एक साथ लेके चल रहे हैं उसके बाद हम regional levels के उपर भी work करेंगे और local levels पे भी work करेंगे तो इन 4 चीजों के उपर हम जब work करेंगे तो इसी वज़े से इसे कह देते हैं local agenda 21 क्योंकि यहाँ पर bottom up approach है उसके लिएवा agenda 21 for culture जहाँ पर हम बात करते हैं कि हम ground work के उपर focus करेंगे जहाँ पर cities और आपकी local government के साथ मिलकर हम cultural development के उपर focus करेंगे तो यह हो गया आपका agenda 21 for culture अब इसके बाद आता है आपका real forest principle इसमें हम बात करते हैं कि हम किस तरह से forest को conserve करेंगे और इन्हें sustainablely use करेंगे अब यहाँ पर किसी particular eight type of forest के उपर focus नहीं किये गया यहाँ पर आपके सभी type के forest को include किया गया है तो इस चीज को भी याद रखना अब यह तो बात होगी major outcomes की इन सभी conventions को हम धीरे धीरे पढ़ेंगे एक एक करके बट यहाँ पर एक चीज आपको याद रखनी है कि यह जो आपकी sustainable development summit थी या आप यह कह सकते कि Rio Earth Summit थी इसके कुछ outcomes आते हैं इसके outcomes के आते हैं जैसे Rio Plus 5 जो 1997 में New York में हुई थी यह आपकी United Nation General Assembly का एक special session था जहाँ पर हमने यह जानने की कोशिश की कि जो हमने 1992 में summit की थी उसका outcome का क्या impact रहा तो इसमें हमने यह देखा कि progress जो है इस sphere में वो uneven है क्योंकि globalization आपकी increase हो रही है जिसकी वज़े से inequality और ज़्यादा बढ़ गई है देशों में inequality कैसे जो अमीर देश है वो और अमीर होते जा रहे है जो गरीब देश है वो और ज़्यादा गरीब होते जा रहे है उसके इलावा जो आपकी within a country वहाँ पर भी आपको inequality देखनी को मिलते है income के basis पे उसके लावा जो आपके environment है global level पे वो और ज़्यादा खराब होता जा रहा है तो यह कुछ outcome रही थी आपकी 1997 की Rio plus 5 summit की इसके बाद 2002 में आती है आपकी Rio plus 10 अब यह Rio plus 10 क्या था यह summit हुई थी Johannesburg में यहाँ पर से निकल के आती है आपकी world summit on sustainable development और इसे कई बार earth summit 2002 भी बोला जाता है अब यहाँ पर लोगों ने मतलब जितनी भी आपकी countries थी उन्होंने यह का कि हम fully committed है agenda 21 को fulfill करने के लिए और यहाँ से निकल के आते हैं आपके millennium development goals जिसके उपर सभी लोग agree करते हैं मतलब एक तरह का international agreement हो जाता है यह millennium development goal अब इसके बाद आता है आपका Rio plus 20 अब Rio plus 20 क्या है यहाँ पर आपके जितने भी member इसको attend करते हैं वो कहते हैं कि भैया हम एक बार फिर से यह कहते हैं कि हम agenda 21 को achieve करने की कोशिश करेंगे और यहाँ पर एक document निकल के आता है जिसका नाम है the future we want इसमें लगबग 180 देश ने participate किया था और इसके अंदर दो major theme थी आपकी पहला green economy के उपर हम focus करेंगे जहाँ पर हम sustainable development के उपर focus करेंगे और कोशिश ये करेंगे कि हम sustainable development को achieve कर सकें उसके लावा जो लोग गरीबी रेखा के नीचे हैं हम उनके upliftment के उपर work करेंगे और दूसरी theme थी कि हम international coordination को improve करेंगे ताकि हम achieve कर सके sustainable development को तो ये सब कुछ आपका जानना ज़रूरी था Rio Earth Summit के बारे में अब देखिए जब आपकी Rio Earth Summit स्टार्ट होने वाली थी तो उससे एक दिन पहले मतलब शाम को हमने एक global environment facility को develop किया जैसा कि यहाँ पर मैंने आपको बता है अब इसकी location कहाँ पर है यह Washington DC में located है United States में और इसकी लगभग 184 member countries है अब यह जो आपकी global environment facilities हैं इसको jointly implement करते हैं jointly manage करते हैं आपके UNDP, World Bank और United Nation Environment इसके लावा आपको यह भी याद रखना है कि यह काफी projects में आपकी grant देते हैं मतलब जैसे आपकी biodiversity से related कोई project हो आपके international water से related कोई projects हो climate change, आपके persistent organic compound से related कोई चीज़ों, ozone layer, आपकी land degradation, mercury, sustainable development इन सभी चीज़ों से related जो भी आपके projects होंगे उनके लिए grant देते हैं और खासकर food security के लिए भी यह grant देते हैं अब यहाँ पे आपको एक चीज़ याद रखने हैं कि जो आपकी global environment facility है यह आपके Montreal protocol के साथ formally तो linked नहीं है बट कहीं न कहीं यह इसको support जरूर करती हैं कहने का मतलब यह है कि आपकी 6 ऐसी conventions हैं जिनके साथ आपकी global environment facilities link करती हैं formally यह आपकी Montreal protocol का हिस्सा नहीं है कहीं न कहीं इस convention के financial mechanism को support करती है यह आपकी global environment facility इसके लावा यह 5 और आपकी conventions में help करती है जैसे Stockholm convention आपकी United Nation climate change से related जो convention है biodiversity से related जो convention है आपकी desertification से related जो convention है और minimata convention जो mercury से deal करती है उसमें भी यह help करती है तो in total आपकी 6 conventions है जिनके बारे में यहाँ पर मैंने आपको mention किया है और यह conference से आप link मत कर देना यह convention है Stockholm convention convention अलग है conference अलग है conference 1972 में हुई थी और वो deal करती है आपके sustainable development और इन सब चीजों से pollution मतलब as a large जहाँ पर हम environment के बारे में बात करने जब हम Stockholm convention की बात करते है तो वो P.O.P. से deal करते है इसके लावा जो आपकी global environment facility है यह small grant program भी run करते है जिसे इन्होंने launch किया था 1992 में इसमें लगबग 33 आपकी participating countries हैं जहाँ पर यह provide करती है financial और technical support community level पे और civil society organizations को अब यहाँ पर हम community को mobilize करने की कुशिश करते है ताकि हम bottom up approach को अपना सके sustainable development के लिए अभी currently इसे GEF के बहाफ पे UNDP implement कर रहा है तो तब यह खुद global environment facility इसको implement नहीं कर रहे है उनके बहाफ पे United Nation development program इसे implement कर रहा है आईए अब जानते हैं United Nation environment program के बारे में इसे भी हमने 1972 में ही बनाया था यह आपकी United Nation की एक ऐसी organization है जो deal करते है environment से related issues में मतलब आप यह कह सकते हैं कि leading global environmental authority है यह इसका headquarter है आपके नेरोबी केनिया में और यहाँ पे आपको याद रख रहा है कि यह global environment protection के लिए काम करती है world level पे और यहाँ पर इनका focus है global environment से related agenda पे और sustainable development को promote करने पर अब इसे भी 1972 में बनाया था जैसा कि मैंने आपको बताया जब आपकी Stockholm conference conduct हुई थी तो यहाँ पर इसके द्वारा कुछ major campaign उसके बाद से run किये गी हैं जैसे beat pollution आपका एक campaign था जो इन्होंने run किया था इन्होंने run किया था world environment day इन्ही के करने wild for life यह भी इन्ही के campaign है इसके लावा कई major program इन्होंने run किये हैं जैसे earth are clean up world billion tree campaign seal the deal pay for the planet और तुन्जा इस सब भी इन्ही के प्रोग्राम थे इसके लावा यह कई reports भी लेके आती हैं जैसे emission gap report हो गई आपकी adaptation gap report हो गई global environment outlook हो गई frontier invest into healthy planet यह सभी जो report से यह इन्ही की report है इसके लावा इन्होंने world metrological organization के साथ मिल कर एक organization बनाई थी जिसका नाम है intergovernmental panel for climate change इसे इन्होंने बनाया था 1988 में अब यहाँ पर आपको याद रखने हैं कि यह कई आपकी global environment facility के लिए implementing agency है और कई multilateral funds के लिए भी implementing agency है for example montreal protocol की success में इनका major role था minimata convention जो 2012 में mercury से related convention आया था उसकी success के पीछे भी इनका बहुत बड़ा हाथ है उसके लावा 2019 में इंडिया ने भी इनके साथ join किया है एक program के लिए जिसका नाम है climate and clean air collision जिसकी secretary 8 आपकी host कर रही है कौन UNEP इस चीज को याद रखना 2019 की contemporary news है तो कई बार UPSC आपको इस बारे में पूछ सकते हैं उसके लावा परधान मंतरी Modi और France के president को मिलकर इन्होंने एक Champions of the Earth Award दिया था इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि जो United Nation Environment Assembly है यह इसकी governing body है यह environment से related आपके highest decision making body है global level पे इसके लावा global level पे जो आपकी environment से related policy है उनकी priority set करने में यह help करती है जहाँ पर हम कोशिश करते हैं कि हम develop करते हैं international level पे environment से related laws को इसे create किया गया था June 2012 में आपकी Rio Plus 20 के दोरा अभी currently इसके 193 members है जिसमें हम include करते हैं सभी आपके UN members countries को आईए अब बात करते हैं international governmental आईए अब बात करते हैं intergovernmental panel on climate change की IPCC की जिसको form किया था आपके World Meteorological Organization और UNEP ने 1988 में से form किया गया था और ये occasionally अपनी reports लेके आते हैं almost हर 6-7 सालों में ये अपनी एक report लेके आते हैं जो बहुत important है आपके लिए क्योंकि UPSC में इस तरह की reports के बारे में बहुत frequently question पूछे जाते हैं अब ये आपकी एक ऐसी organization है आप ये कह सकते हैं जो climate से related आपके data को assess करता है पतलब आपका climate change किस तरह से हो रहा है इसके बारे में आपको बताता है एक तरह से ये आपका regular scientific assessment करता है climate change के बारे में जिससे policy makers को ये एक अपना opinion बता दिता है कि ये climate change ऐसा चल रहा है इसके ये future impact होने वाले और ये आपके पास adaptation majors है ये आपके पास mitigation majors है आप जैसा करना चाहें जो करना चाहें कर सकते हैं इनका काम बहुत बढ़िया था इस वज़े से 2007 में इन्हें Nobel Peace Prize बे मिला अब यहाँ पर आप एक चीज याद रखना कि जो ये आपकी IPCC है ये अपना data खुद नहीं बनाती मतलब ऐसा नहीं है कि ये खुद की research वगरा conduct कर रही है ये क्या करती है दुनिया में जहां भी जो research हो रखी है उन data को एक जगा इकठा करती है और उनसे अपनी report बनाती है मतलब copy paste का काम है इनका आमोमन आपने देखा होगा न स्कूल में कोई एक बच्चा assignment बना के लाता है colleges में आपने देखा होगा और उसी से सब tape के अपना काम कर देते हैं तोड़ा बहुत change करके तो same इ इनका aim क्या है लेकि ये आपको scientific relevant information देते हैं जिससे आपको ये पता लग सके कि human induced climate change क्या है उसके लावा इसके impact क्या है आपके climate पे और आपके पास adaptation और mitigation की क्या क्या options है वैसे तो मैंने आपको बताया थे कि ये हर कुछ सालों में 6-7 सालों में अपनी report publish करती है it's almost about 7 years ये climate change से related scenario को represent करते है इस report में आपके 3 working groups है पहला working group deal करता है कि climate change हो कैसे रहा है मतलब कितना हो रहा है कैसा क्या है इसका उसके बारे में बताएगा दूसरा work group आपका work करता है उसके जो climate change है इसके क्या impact है क्या vulnerability है various section की और क्या adaptation majors आपके पास available है इसके बाद जो third group है वो deal करत इस climate change से अभी recently इनकी sixth report आई है जिसकी theme थी climate change 2021 the physical science यह इस series की छेवी report थी जहाँ पर climate change से related इन्होंने scientific, technical और social economic information को लोगों के साथ share किया है अब यहाँ पर यह prepare कीगी है आपके work group 1 के द्वारा अभी जो बाकी दो हैं वो इस साल publish होंगी इस चीज को आपको याद रखना ह अभी सरफ एक report आई है यहाँ पर इसको publish किया गया था मतलब इसे लाया गया था COP26 के दौरान जो आपकी Glasgow Scotland में हुई थी 2021 में अब यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि आने वाले time में जो आपकी heat wave है और humidity है या heat stress है वो और ज्यादा frequent होने वाला है monsoon precipitation में आपको increase देखने को मिलेगा annual basis पे भी और summer में भी उसके लाबा यह जो आपकी rainfall है यह बहुत ज्यादा erratic होने वाली है आपको यह मतलब एकदम से बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी एकदम से बहुत कम तो ऐसी चीज़े आपको देखने को मिल सकते है heat extremes और बढ़ेगा और साथ की साथ जो आपका sea level है वो Asia area में और ज्यादा increase हो सकता है आने वाले time में अब यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि अगर हम net zero 2050 तक achieve कर लेते हैं तो हम वो जो कहते हैं कि 1.5 degree Celsius से temperature ज्यादा rise नहीं होने देंगे उसे achieve कर पाएंगे otherwise नहीं उसके लाबा इस report में हमने past, present, or future of climate के बारे में देखा हमने ये जानने की कोशिश की कि कब से climate change हो रहा है कैसे ये हो रहा है past में क्या इसका impact था present में क्या impact है और future में क्या इसका impact रहने वाला है तो इन सभी चीजों को हमने यहाँ पर कही न कहीं कोशिश किया जानने कि उसके लाबा हम ने ये जानने के कोशिश किये इस रिपोर्ट में कि human cost emission के कारण किस तरह से हमारा planet बदल रहा है और future में किस तरह का scenario रहने वाला है अब इस रिपोर्ट में ये कहा जा रहा है कि जो आपके extreme heat है या heavy rainfall है fire condition ये droughts हैं वो आने वाले समय में और जादा severe हो सकती है अभी हम ऐसी edge पे बैठे हैं अगर हमने अपने emission को control नहीं किया तो ये 1.5 degree centigrade जो हम temperature को जहां पर control करने की कोशिश कर रहे थे हम शायद उसको वहाँ पर control ना कर पाए और इसके बहुत जादा worst impact देखने को मिल सकते हैं आने वाले time में हमें उसके लावा carbon dioxide का emission है वो सबसे बड़ा कारण है आपकी climate change के उपर तो इन्होंने इस बात को नकार दिये अब दिखिए आप एक बात बताईए जादा तर आपकी research conduct होते है western side में अब western side में अगर research conduct हो रही है और उनकी government ये चाती है कि हम पैसा पे ना करें इस climate change के लिए तो आप एक बात बताईए क्या हम report को उस तरह से modify नहीं कर सकते हैं और दो इंडिया ने इस report को discourage किया है उन्होंने काया कि ये चीज हुई नहीं सकती और आप एक चीज बताईए जब अंग्रीजों ने या आप ये कह सकते कि आपकी western side of the world ने इतना जादा deforestation किया है इतनी जादा industries develop की हैं इतना जादा coal burn किया है उससे अपनी खुद की कोई research work नहीं है इस वज़े से इस बारे में इंडिया ने क्या किया है caution mark raise किये उसके लावा Arctic area में last 150 सालों में सबसे कम level पे हमें ice देखने को मिली हुई sea level जो है last 3000 सालों में सबसे तेज बढ़ रहा है अभी के सालों में उसके लावा glacier आपके बिंगल रहे एक ऐसे rate पे जो last 2000 सालों में हमने कभी नहीं देखा है तो यही कुछ इसके report में mention था जिसके बारे में आपको जानना बहुत important था आईए अब बात करते हैं United Nation Framework Convention on Climate Change के बारे में अब यह जो आपके convention है ना यह आपकी primary ऐसी multilateral treaty है जो deal करती है climate change से मतलब किस तरह से हम उसे adapt करेंगे, mitigate करेंगे इस चीज़ से deal करती है आपकी यह convention और यहाँ पर major focus किया गया है आपके greenhouse gas की emission पे यहाँ पर यह कहा गया है कि यह जो आपकी greenhouse gas की emission है इसकी वज़े से ही global warming हो रही है अब इसका जो headquarter है वो one में है और यह force में आई थी 1994 में अब सबसे पहले समझते हैं कि इसका objective क्या है अबजेक्टिव को समझने के लिए आपको यह समझना होगा कि अर्थ के उपर अगर आपको life चाहिए तो थोड़ी बहुत तो आपको greenhouse gases चाहिए ही होंगी तो यहाँ पर कोशिश हमारी यह है कि हम stabilize कर सके इस greenhouse gas के emission concentration को ताकि यह atmosphere में उस level तक ना पहुँचे हैं जहाँ पर वो human population या living being की population के लिए कोई खत्रा हो अब आप में से हो सकता है कईयों कोई यह बात समझ में ना आ रही हो देखिए यहाँ पर हम global warming के लिए जो responsible greenhouse gases हैं उन्हें eliminate नहीं करना चाहते हैं हम सिरफ और सिरफ उनकी जो concentration है उसे sustainable way में manage करना चाहते हैं अब इसे आपको समझाने के लिए मैं उधारन देता हूँ आपको पता होगा कि daytime में जब sunlight आपकी अर्थ के उपर पढ़ती है तो temperature जादा होता है जब night होती है तो आपका जो night temperature वो कम है अब इसके पीछे कारण क्या है कि जो sun से हमें heat मिल रही होती है वो night में नहीं मिलती तो इसी कारण से night temperature कम है अब माल लिजे अगर हम greenhouse gases को बिल्कुली eliminate कर देंगे तो इससे तो night temperature और ज़्यादा नीचे चला जाएगा अब अगर ये temperature नीचे चला जाएगा तो human life sustain करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है तो इस वजे से हमारी कोशिश ये है कि जिस way में हम earth के temperature को maintain करके रख सके है living beings का survival possible हो हम वहाँ पर इसे maintain करने की कोशिश करेंगे मतलब इसे stabilize उस level पे करने की कोशिश करेंगे इंडिया ने ये convention को ratify किया था 1993 में और इसकी जो highest decision making body है that is COP उसे हम कह देते हैं conference of party इसके लावा अभी तक इसके 197 countries member है इसकी जो membership है वो लगबग universal है दुनिया में जितनी भी आपकी countries मिलती है वो लगबग सभी ने इसे ratify कर रखा है अब यहाँ पर इंडिया में अगर बात कीज़े इसके लिए nodal agency कौन है कौन इंडिया को represent करता है यहाँ पे तो that is your ministry of environment उसके लावा यहाँ पर कई non binding limits आपकी रखी गई यह global greenhouse gas emission की और सबसे पहला जो यहाँ से protocol निकल के आया था that is Kyoto protocol जिसे negotiate किया गया था आपके इस framework के under अधिके आप लोगों को यह समझ नहीं आ रहा होगा कि convention और protocol में क्या फरक होता है यह कि माल लीजे एक broad topic है climate change तो यह आपका convention represent कर रहा है अब इस चीज़ को मैं achieve कैसे करूँगा या किस तरह से इसके लिए action लेने की जूरत है that is your protocol तो कहीं न कहीं एक broad framework प्रोवाइड करता है आपका convention और उसमें selective चीज़ों के उपर work करता है आपके protocols इसके लावा जो अभी recent latest आपकी cop meeting होके हटी है that was in Glasgow इसके लावा आपको याद अखना है Climate Tech Center Network के बारे में भी जो की operational arm है आपकी United Nation Framework Convention on Climate Change की यह promote करता है आपका low cost में technology transfer मतलब जो आपकी low carbon emission या carbon resilient development कहीं भी हुई है वर्ल्ड में उसको एक country से दूसरी country में transfer करने की जिम्मिवारी इसकी है अब यहाँ पर आपको याद रखने है कि Kyoto Protocol एक international treaty है जिसको हमने extend किया था 1992 में यहाँ पर various countries ने यह कहा था कि हम reduce करेंगे अपनी greenhouse gas की emission को इसे adopt किया गया था Kyoto में जो की एक शहर आपके जापान में और यह आपका force में आया था 2005 में दीकिए जो आपकी summit है COP3 की हुई थी summit 1997 में जहां से यह आपका Kyoto Protocol निकल के आया था इसे लगबग 192 countries ने sign किया था जैसे Canada हो गया, South Sudan हो गया और United States यह ऐसे कुछ members थे जिन्होंने इसे यह कुछ ऐसी countries थी जिन्होंने इस प्रोटोकॉल में पार्टिस्पेट नहीं किया इंडिया ने इसे ratify किया था 2002 में इंपॉर्टन आपकी development हुई थी इस convention के अंडर तो उसे हम cover करेंगे कल के lecture में अब बात की जाए Kyoto Protocol की तो आपको यहाँ पर यह याद रखना है कि जो आपका emission level था उसे cut करने की बात की थी developed countries में by 5% और इन्हें यह अचीव करना था 2012 तक क्योंकि यह जो आपका 2012 है यह इसका first commitment period था जैसे आपका Kyoto Protocol स्टार्ट हुआ उसके बात 2012 तक आपको सभी चीज़ों को अचीव करना था यहाँ पर जो इसके लिए baseline ली गई थी वो ली गई थी 1990 की मतलब जो आपका emission level था 1990 में उससे आपको 5% अपना emission level कम करना था अब यहाँ पर आपको यह भी पता होना चाहिए कि इसका commitment period कब से कब तक था तो इसका पहला commitment period था 2008 से जैसे कि मैंने आपको बता है 2012 तो इस चीज़ को याद रखना इसके लावा इसके NX1 में या आप कह सकते NXA में 6 gases के बारे में बात की गई है मतलब 6 global greenhouse gas के बारे में बात की गई है तो आपको यह याद रखना है कि यह 6 gases आपकी यहाँ पर mention की गई है इसके बाद आता है यहाँ पर mention किया गया था principle of common but differential responsibility अब इसे समझाने के लिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ जिससे आप example लेजे US का US में development और industries बहुत पहले से चली आ रही है तो इन्हों ने बहुत जादा environment को pollute किया होगा जब इन्हों ने भी अपनी development के phase में थे यह तो इनकी जो responsibility है that is greater तो इसे हम कहेंगे differential responsibility मतलब इंडिया अभी एक developing country है तो यहाँ पर इंडिया की इतनी responsibility नहीं है जितनी यह developed country USA की जिम्मेवारी बनती है environment को बचाने में अब common responsibility का क्या मतलब है लेकिन environment को बचाने के लिए तो दोनों को work करना होगा न तो यहाँ पर इनकी commitment level ज़्यादा देखने को मिलेगा as compared to India बट यह दोनों ही commit करते हैं कि हम climate change को रोकने की कोशिश करेंगे अब यहाँ पर हरे की carrying capacity के according यह काम करेंगे तो इसमें आप एक चीज एड कर सकते हैं principle of common but differential responsibility but as per carrying capacity of the country मतलब जिस हिसाब से एक country का ब्यौत है उसकी आउकात है या आप यह कह सकते कि उसकी paying capacity है वो उस हिसाब से इस चीज को implement करेगा यहाँ पर आपने पहली बार इस convention या आप यह कह सकते protocol के अंडर पहली बार formalize कर दिया था इस CBDR को मतलब common but differential responsibility को पहली बार formalize किया गया था इसी के अंडर इसके लावा यह आपका पहला international ऐसा legal instrument था जो directly address कर रहा था climate change को यह बहुत ही comprehensive था और इसमें कोशिश यह की गई थी कि आपके global environment पर जो भी negative impact हो रहे हैं हम उनको कम कर सके हैं आपने जब भी इस convention के बारे में सुना होगा वहाँ पर कई annexes के बारे में सुना होगा तो यहाँ पर पहली होती है annex one countries यह आपके वो countries हैं जो industrialized हैं जैसे USA, France, Germany यह countries और यह आपके economy in transition जैसे आपके बाकी European countries इनके ऊपर यहाँ पर Kyoto Protocol में जो भी emission की reduction के level था that was binding compulsory था इनको वो reduce 5% से करना ही होगा अब इसके बाद आते हैं आपके annex two countries यह आपके subgroup है annex one के ही यह वो countries हैं जिनको financial assistance देनी है technology transfer करनी है non annex countries में अब यह non annex countries कौन सी हैं यह आपकी वो developing countries हैं जैसे इंडिया, ब्राजिल और चाइना जिनके ऊपर greenhouse gas emission के target binding नहीं थे इसके बाद आते हैं आपके least developed countries जो आपके बांगलादेश, नेपाल जैसी countries हो ज़ती इनके ऊपर भी किसी तरह का binding targets नहीं थे इसके लावा यहाँ पर मैंने आपको इस चीज को explain किया है कि common but differential responsibility होती क्या है तो यहाँ पर एक तरह का आपने relationship establish करने की कोशिश किये industrialization और climate change के बीच में मतलब जो country जितनी ज़्यादा industrialized होगी उसको और ज़्यादा contribute करना होगा climate change को रोकने में तो कुछ इस तरह का प्रावधान है आपके common but differential responsibility के अंडर अब यहाँ पर आपको एक चीज और याद रखने है आपका first commitment period जो था Kyoto Protocol के अंडर that was in 2008 से लेके 2012 तक इसके बाद आता है आपका second commitment phase जहां पर आप start करते 2013 से 2020 तक अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि यह जो आपका second phase था ना दोहा amendment वाला यह completely एक fail हो गया अब fail होने के पीछे कारण क्या था कि इसे ratify करना था 144 देशों ने बट यह संख्या इसे मिल नहीं पाई जिसकी वज़े से हम इसे implement कर ही नहीं पाए धंक से उसके लावा जो आपकी major economy है जैसे Canada, USA उन्होंने इसमें participate नहीं किया क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था कि जो developing countries है उन्हें भी अपने emission level को घटाने की ज़रूरत है यह केवल responsibility आपकी developed countries की नहीं है इसके लावा यहाँ पर आपको इस चीज को अचीव करने के लिए तीन mechanism दिये हुए थे वन इस international emission trading, दूसरा है clean development mechanism और तीसरा है joint implementation अब इन तीनों को मैं एक एक करके आपको समझाता हूँ मान लीजे एक आपकी country है France France अपनी Germany के साथ मिलकर एक project को implement कर रहे है चाहे France में कर रही हो चाहे Germany में यह आपका project आजेगा joint implementation के अंटर मतलब एक developed country दूसरी developed country के साथ मिलकर अगर कोई emission reduction का program रन करती है चाहे वो किसी भी country में हो चाहे France में हो चाहे Germany में हो मतलब इन दोनों countries में से किसी एक में that is joint implementation यहाँ पर जितने भी आप emission को रोकेंगे यहनि कम करने की कोशिश करेंगे उतने आपके carbon reduction point generate होंगे मतलब मान लीजे आपको 100 unit ही allowed है generate करने के लिए carbon emission की तो यहाँ पर मान लीजे यहाँ इस project से आप 4 unit save करते हैं तो यहाँ पर आपका total emission अगर आप 104 पर भी पहुँच गए तब भी 100 ही count होगा उसके बाद next है आपका clean development mechanism अब clean development mechanism क्या है यहाँ पर आपकी एक developed country for example मान लीजे France इंडिया जैसी country में अपने project को start करती है that is your clean development mechanism यानि कि एक developed country दूसरी developing country के अंदर मतलब जो दूसरी country है वो कौन से होनी चाहिए developing country या non annex country होनी चाहिए अगर वहाँ पर जाके अपने project को establish करती है या उनकी help करती है carbon reduction में that is known as clean development mechanism इसमें भी जितने भी आप units को generate करेंगे या save करेंगे वो आपके credit में add हो जाएंगे मतलब उतना ही आप अगर emission और कर देते हैं तो आपको इससे plus point मिलेंगे अब तीसरा आपका international emission trading अब इसमें बहुत ही simple concept है माल लेजे मुझे 100 unit दिये गए थे और मैं इन 100 unit को खर्च कर सकता था मतलब ये मेरा carbon credit है और मैं इन 100 unit को खर्च कर सकता था एक carbon credit आपका equivalent है एक 10 carbon dioxide emission के तो इस चीज को भी याद रखना माल लेजे मेरी limit थी 100 unit की अब मैंने सिरफ और सिरफ 70 unit को ही use किया मतलब अभी भी मेरे credit में सी 30 unit बच के अब मैं क्या करूँगा मैं international level पे इसे बेचने जाऊँगा अब जिस भी country को इसकी जरूरत होगी माल लेजे आपकी एक country है जर्मनी जर्मनी ने अपने target को overshoot कर दिया इनको 1500 unit की permission थी और इन्होंने अभी हाल फिलाल में 190 unit को कहीं न कहीं emit करा है तो यहाँ पर यह 30 unit मुझसे खरीच सकते हैं तो इस तरह की जो आपकी settlement होती है that is international emission trading अब यहाँ पर आपको याद रखने कि यह advance country advance country के साथ ही deal कर सकती है क्योंकि बाकिस अभी के पास तो non mining target है जैसे आपकी non annex countries है यहाँ पर annex country दूसरी annex country के साथ ही इस चीज के बारे में deal कर सकती है उसके लावा कुछ important cops के बारे में मैं आपको बता देता हूँ जैसे cop 13 में यानि कि जैसे हम Bali summit भी कहते हैं यहाँ पर आया था आपका nationally appropriate mitigation action जहाँ पर पहली बार आपकी developing countries को voluntary basis पे mitigation effort में engage करने की हमने कोशिश की थी उसके बाद आती है आपकी cop 15 जिसका नाम है copenhagen summit यहाँ पर पहली बार हमने यह कहा था कि हम global temperature को 2 degree Celsius से उपर rise नहीं करने देंगे मतलब यह जो आपका benchmark है इस copenhagen से ही आया था अब यहाँ पर हमने कहीं रियो प्रिंस्पल्स को भुला दिया था मतलब उस spirit को मार दिया क्यों कि यहाँ पर शुरू होता है आपका voluntary greenhouse gas reduction target का process उसके इलावा यहाँ से ही शुरुवात होती है आपके paris agreement की मतलब वहाँ पर जो commitment हम देखते हैं उसका जो base है वो यहीं पर ही रखा गया था इसके इलावा next है आपका CONCAN Summit या COP16 यहाँ से निकल के आता है CONCAN Agreement जहाँ पर हम यह कहते हैं कि voluntary basis पे जो भी आपने mitigation strategy वेगरा या implementation की कोशिश की है आप उसे report करना start कीजिए voluntary basis पे इसके लावा यहाँ पर आपका technological mechanism और Green Climate Fund Adaptation Fund यह सभी निकल के आये थे आपको यह दोनों funds के बारे में याद रखना है कई बार UPSC इस तरह की statement दे कर आपको पूछ सकता है कि Green Climate Fund was the outcome of Copenhagen Summit तो आपको पता होना चाहिए यह Cancan Summit का ही पार्ट था Copenhagen का नहीं उसके लावा COP17 जो Durban Summit के नाम से जाने जाती है यहाँ पर आपने Second Phase of Kyoto Protocol को Secure किया और आपने लाउंच किया Green Climate Fund को मतलब बात उसकी शुरुआत हुई थी COP16 में लेकिन इसे लाउंच किया गया था COP17 में इसके रावा Adaptation Fund को हमने Review किया था और Adaptation and Transparency Mechanism को हमने यहाँ पर शुरू किया था यहाँ से निकल के आया था Doha Summit से आपका Kyoto Protocol का Amendment जिससे हम कहते हैं Second Phase of Commitment जहाँ पर Kyoto Protocol को हम दूसरी बार Extend करने की कोशिश कर रहे थे Although यह fail रहा यह तो मैं आपको बताई चुका हूँ COP19 जिसे हम वार्सोवा बोलते हैं वार्सोवा Summit यहाँ से दो चीज़े निकल के आती हैं आपकी एक आता है आपका Intended Nationally Determined Contribution जो आगे चलके Paris Agreement में हम देखेंगे अभी भी इसके बारे में बहुत बात होती है उसके लावा Red Plus Strategy जिसके बारे में हम कल पढ़ेंगे तो इन दोनों को हम कल समझेंगे वैसे Red Plus का full form है Reduction in Emission from Deforestation and Forest Degradation अब इसके बाद आता है आपका COP20 यहाँ पर COP20 के बारे में आज मैं आपको discuss नहीं करने वाला हूँ क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़े हैं जिसके बारे में आपको पता होना चीए COP19 तक का मैंने आपको बता दिये इसके बाद 20 से लेके 27 तक हम जो भी important चीज़े होंगी उनको discuss करेंगे कल की class में उसके लाबा बचे वो जितने भी हमारे conventions हैं उनको भी हम यहीं पर ही deal करेंगे और साथ की साथ हम discuss करेंगे climate change और उसकी mitigation strategy को भी तो कल की class हमारी आखरी class होगी environment topic की तो आज के lecture में हम convention part complete करेंगे climate change समझेंगे world level पे हम किस तरह इसे mitigate कर रहे हैं उसके बारे में समझेंगे तो आईए शुरुवात करते हैं आज के lecture की और जानते हैं लेमा समिट के बारे में जिसे हम अक्सर COP20 भी कहते हैं अब इस COP20 में हुआ क्या था देखे जितनी भी आपकी countries थी ना इसे हम दो हिस्सों में बाठते हैं वैसे तो तीन में बाठते हैं पर यहाँ पर primarily focus था दो countries पर एक थे आपके developed countries दूसरे developing countries अब इन दोनों ने ये कहा कि जो आपका Green Climate Fund है इसमें हम किसी तरह से थोड़े बहुत पैसे डानने शुरू करेंगे तो कहीं न कहीं एक pledge आई जिसमें ये बात कही गई कि Green Climate Fund में हम पैसे डानेंगे इसके इंडिया ने इस summit में पहली बार अपने Intended Nationally Determined Contribution के बारे में जिकर किया था मतला बताया था इसके लावा यहाँ पर launch किया गया था आपका National Adaptation Plan को जो की एक Global Network की तोर पर launch किया गया अब यहाँ पर अलग अलग countries ने अपने Greenhouse Gas के emission को कितना वो कम करेंगे कितनी उनकी Intended Reduction हो गी आने वाले सालों में इसके बारे में बताया था इसी लीमा सम्मिट में अब यहाँ पर जो वर्ड Intended यूज़ किया गया है उसका जो meaning है वो completely different है जो Kyoto Protocol में हमने वर्ड यूज़ किये थे Kyoto Protocol में जो developed countries थी उनके लिए target binding थे whereas यहाँ पर किसी के लिए binding targets नहीं है यहाँ पर आपकी इच्छा है जितना आप contribute करना चाते हैं Climate Change को रोकने के लिए उतना आप contribute कर सकते हैं मतलब एक तरह से पहले की जो developed और developing countries के बीच में टसल चल रही थी कि वहिया कौन पैसा देगा कौन reduction करेगा उस चीज को कम करने की कोशिश की गई है यहाँ पर तो इसके साथ ही जैसे ही आपकी Intended Nationally Determined Contribution के बारे में हम बात करते हैं तो ऐसा पहली बार हुआ था कि आपकी developed और developing countries दोनों के लिए ही United Nations Framework Convention to Combat Climate Change इसके अंडर target fix के गए थे greenhouse gas के emission को रोकने के लिए मतलब ऐसा पहली बार हुआ था कि developed countries और developing countries दोनों को ही target दिये गए थे इसके अंडर अब यहाँ पर इंडिया ने बहुत बढ़ चड़कर अपने वादे दिये जैसे इंडिया ने ये कहा कि हम अपनी GDP की emission की intensity को 33 से 35% तक कम कर देंगे from the level of 2005 उसके लावा हम non-fossil fuel से अपनी energy generation के share को increase करेंगे और by 2030 हम इसे 40% तक ले जाएंगे उसके लावा हमारा जो total renewable energy का share है उसे हम 175 gigawatt तक ले जाएंगे by 2022 उसके लावा हम additional एक carbon sink generate करेंगे जहाँ पर हम कोशिश ये करेंगे कि 2.5 से 3 billion ton तक हम carbon को absorb करेंगे by increasing the forest cover और ये भी हम achieve करेंगे कब तक 2030 तक अब इसके बाद आती है आपकी COP21 जिसे हम Paris summit भी बोलते हैं अब यहाँ से आपके कुछ चीजे निकल के आती हैं अब पहले चीज ये legally binding है इसको adopt किया था 196 countries ने और ये आपका force में आया था 4 नॉंबर 2016 को अब यहाँ पर हमारी कोशिश ये थी कि हम global warming जो हो रही है उसमें जो temperature है उसे 2 degree Celsius से नीचे ही रखें मतलब जो हमारा temperature rise हो रहा है कोशिश ये रहेगी कि हम 2 degree Celsius तक इसे रोक ले उसके लावा preference यहाँ पर ये रहेगी कि जो temperature है उसे 1.5 degree Celsius के नीचे ही रखा जाए अब अगर आपको समझ नहीं आया हो तो मैं आपको समझा देता हूँ तो कि मान लीजे आपका pre-industrial era में temperature हुआ करता था 24 degree Celsius अब हमारी कोशिश ये है कि maximum to maximum ये temperature 26 degree Celsius तक जाए बट अगर ये इससे फर्दर जा रहा होगा तो हम कोशिश ये करेंगी कि इसे रोकें वैसे हमारा first preference ये रहेगी कि हम इस temperature को 25.5 degree Celsius तक ही बढ़ने दे इससे ज़्यादा बढ़ने ना दे और यहाँ पर जितने भी targets हैं सभी countries के लिए voluntary nature के और यहाँ पर हम बात करते हैं 2020-2020 की अब ये 2020-2020 क्या है देखे हम 20% carbon emission को reduce करने की कोशिश करेंगी उसके लावा हमारी कोशिश ये रहेगी की renewable energy का जो share है उसे 20% से increase कर दे और साथ की साथ energy efficiency को भी हम 20% से increase कर दे तो ये है आपका 2020-2020 अब होता क्या है कि Donald Trump आते हैं और 2017 में US से अपनी इच्छा जाहिर करता है कि वो इस Paris Agreement से बाहर आना चाहता है इसके लावा यहाँ पे आपको एक चीज और याद रखनी है इसमें एक review mechanism है जहाँ पर हम हर 5 साल बाद review करेंगे कि किस तरह से ये Paris Agreement चल रहा है और इसका पहला review होगा 2023 में तो इस चीज को याद रखना आने वाले समय में इसके बारे में कुछ report वगरा publish होगी तो आपको जरूर से उसके बारे में पढ़ना है time रहते आईए अब बात करते है COP22 की जिसे हम market summit भी बोलते है अब यहाँ पे आपको दो चीज़े याद रखनी है पहली चीज कि हम कैसे tackle करेंगे इस global stock को इसके बारे में पहली बार यहाँ पर discuss हुआ था दूसरी चीज जो वार्सोवा international mechanism था loss or damage का उसका पहली बार review करा गया था यहाँ पे मतलब जो आपकी COP19 थी कहीं न कहीं उसके अंदर जो यह mechanism लेके आए थे loss and damage का उसको review यहाँ पे पहली बार किया गया था उसके लावा यहाँ पे इस बात पे भी discuss किया गया था कि जो आपका adaptation fund है उसको continue रखना है कि नहीं और किस time frame में आपके nationally determined contribution को आप implement करेंगे इस बारे में भी discussion हुई थी तो यह कुछ important discussion point थे इसके बाद आता है आपका COP23 जहाँ पे आपकी बहुत सारी outcomes आती हैं जैसे gender action plan जैसे आपका तालनोवा डायलोग clean energy transition program global average temperature फीजी cleaning house for risk transfer तो इन सभी के बारे में इस COP23 में बात हुई थी अब यहाँ पे तालनोवा डायलोग में हमारा focus था कि जो आपके international community है वो और ज़्यादा action ले ताकि इस climate change के जो problem है उसे हम mitigate कर सके धंग से क्योंकि अभी भी बहुत सारा gap exist करता था जिसके कारण हम यह temperature जो globally rise कर रहा था इसे 2 degree Celsius से नीचे रोक नहीं पा रहे थे उसके लावा यहाँ पर women's को पहली बार include करने की बात की गई है और साथ की साथ यहाँ पर support की बात की गई है clean energy transition में कोई भी देश अगर all around the world transition करना चाता है clean energy की तरफ तो उसके लिए यह program launch किया गया है और यहाँ पर Fiji वाले में हमने affordable insurance के बारे में बात की थी मतलब जो आपकी vulnerable countries हैं उनको कहीं नके insured करने की बात की गई थी ताकि उनके climate change की risk को थोड़ा कम किया जा सके यहाँ पर long term finance की बात की गई थी जैसे 100 billion dollar जो है हर साल दिये जाएंगे developing countries को by developed countries बट अभी तक यह नहीं पता लगा है कि इसका mechanism क्या रहेगा उसके लावा आपको याद रखना है issue resilience the climate risk insurance initiative यहाँ पर कोशिश यह की गई है कि 125 million की insurance cover दी गई है government of Germany द्वारा to protect almost 400 million poor people जो extreme weather event को face कर रहे है उसके लावा यहाँ पर कोशिश यह की जा रही है कि जो आपके small island nations हैना जैसे फीजी वेगरा छोटे जो island nations है उनके अंदर हम climate और health related जो support है financial support उसको triple कर सके इसके उपर भी हम focus कर रहे है तो यहाँ पर यह बान summit के बारे में यही कुछ important points थे जो आपको याद रखने थे आईए अब बात करते है COP24 की जो आपके कोटविश में हुई थी अब यह आपका एक पोलेंड का शहर है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए और यहाँ पर आपको outcome में मिलता है कोटविश रूल बुक अब यह रूल बुक क्या है देखिए आप किस तरहां से इन nationally determined contribution को implement करेंगे या आप किस तरहां से Paris Agreement को implement करेंगे इसके बारे में थी यह रूल बुक यह आपको पता होना चाहिए दूसरी चीज यहाँ पर देशों से request की गई थी कि आप nationally determined contribution को कहीं न कहीं और enhance कीजिए because अभी जो आपकी commitment है इससे तो हम climate change को होने से नहीं रोक पाएंगे उसके लावा यहाँ पर guidelines issue की गई थी आपके global stock take की साथ के साथ एक बार फिर से आपके developed countries ने ये कहा था कि 2020 से हम 100 billion का fund देना start करेंगे developing countries को although यह आज तक अभी तक नहीं दिया गया है इस चीज के बारे में आपको याद रखना है अब इस rule book में क्या-क्या आपने include किया था तो पहली चीज यहाँ पे हर member state को ये कहा गया है कि आपको climate change के against fight करने की जरूरत है मतलब चाहे आप जितने मर्जी छोटे देश हो चाहे आप फीजी जैसे एक छोटे देश है जैसे बून-बून से सागर बनता है तो उसी तरहां से आप समझे कि एक-एक देश की छोटी से छोटी effort से भी बहुत बड़ा change आ सकता है climate change में तो हर देश को यहाँ पर कहीं न कहीं जरूरत है इसके अंदर participate करने की उसके लावा यहाँ पर operationalize कर दिये गये थे कुछ provision आपके Paris agreement के साथ की साथ यहाँ पर extend किया गया था support developing countries को ताकि वो अपने nationally determined contribution को fulfill कर सके उसके लावा global stock take जो है आपका जहाँ पर हम assess करते हैं कि कितने effective है आपकी climate action इसे publish किया जाएगा 2023 में उसके लावा यहाँ पर assess करने की बात की यह की कि किस तरह की हमने progress की है development में और technology transfer में जिससे हम इस climate change को mitigate करने में कामियाब हो सकेंगे तो इसके बारे में भी बात कीगे इस rule book में अब इसका significance क्या है देखे यहाँ पर हम ensure कर रहे हैं कि जितने भी ton चाहे एक single ton आपका carbon dioxide या greenhouse gas का meet हो उसके बारे में हमें पता हो अब इसके साथ issue यह है कि कोई common agreement नहीं बन पाया सभी देशों के बीच में इन rules को लेके उसके लावा कही न कही एक general commitment भी नहीं हो पाई world leaders के बीच में कि हमें pre-industrial level से कितना कम रखना है यह temperature कि मतलब हमें 2 degree Celsius तक ही rise करने देना है या उससे भी नीचे रखना है यह temperature मतलब यह जो rise है इसे कही न कहीं किस window या किस bracket के बीच में हमने रोकना है इसके बीच में भी कही न कहीं एक general commitment नहीं हो पाई इसके बाद आता है आपका COP25 वैसे तो यह originally आपका ब्राजील में होना था बट कहीं न कहीं इसकी presidency मिली child को और इसमें logistic support दिया आपकी Spain government नहीं और इससे निकल के आता है आपका child medit time for action उसके लावा यहाँ पर establish किया गया Santiago network जो कि आपका part है वर्सोवा international mechanism का जिसमें हमने बात की थी loss and damage की और यहाँ पर technical assistance देने के बात की गई है आपकी सभी most vulnerable countries को अब यहाँ पर भी कोई clear timeline नहीं decide हो पाई कि कैसे हम nationally determined contribution को implement करेंगे 2020 के बाद तो यहाँ पर भी कही न कहीं यह problem रही तो इस वज़े से यहाँ पर भी यह topic unresolved रहता है और इसे push कर दिया जाता है अगली जो आपकी COP26 होगी GlassGo में उसके लिए उसके लावा यहाँ पर कुछ reports के बारे में discussion की गई थी जैसे आपकी United Nation Environment की emission gap report उसके बारे में discuss किया गया उसके लावा IPCC की जो report आई थी special report about land, ocean और cryosphere की इसके बारे में भी यहाँ पर discuss किया गया आपके Paris Richard mechanism को एक बार फिर से यहाँ पर promote किया गया साथ के साथ corporate climate movement के बारे में भी यहाँ पर बात की गई कि कैसे हम private sector को भी इसमें include कर सकते हैं इसके लावा यहाँ से निकल के आया था आपका Santiago call for action on forest जिसमें यह का गया था कि अगर हम forest और tree को धंग से manage करेंगे तो इसे आप land को भी proper manage कर पाएंगे और कम से कम 30% तक आप greenhouse gas के तो यहाँ पर इन सभी चीजों के बारे में बात हुई थी आईए अब बात करते हैं COP26 जो glass go में हुई थी अब यहाँ पर आपके चार crucial चीज के बारे में बात हुई थी पहला net zero mid century तक हमने पहुँचना है तब ही हम 1.5 degree Celsius तक temperature को rise होने से रोक सकते हैं मतलब जो rise होना है अगर उसे हमें 1.5 degree Celsius तक रोकना है तो इसके लिए net zero आपको अचीव करना होगा by mid of this century मतलब 2050 तक उसके लावा adapt के बारे में बात की गई जहाँ पर हम protect करेंगे कैसे community को और natural habitat को उसके बारे में बात की गई उसके लावा developed countries कैसे वो 100 million generate करेंगे कब से देंगे इसके बारे में यहाँ पर बात की गई लास्ट है आपकी Paris rule book थी जिसके बारे में अभी तक बहुत ज़्यादा टसल चल रही थी उसमें detail लिस्टिंग कर दी हमने रूल की ताकि हमें जो Paris Agreement के अंडर हमारी जो commitments है उसको fulfill करने में कोई दिकत ना हो अब ग्लास्गो में आती है आपकी Leaders Declaration on Forest and Land Use यहाँ पर हम यह कहते हैं कि हम conserve करेंगे forest को और terrestrial ecosystem को और साथ के साथ accelerate करेंगे इसकी restoration उसके लावा यहाँ पर हम sustainable development के उपर भी focus करेंगे जिसमें हम facilitate करेंगे trade और development से related policies भी चाए international level पर बात करें चाए domestic level पर बात करें अब इंडिया को इससे एतरास था कि भीया आप climate को आप trade के साथ ना जुड़े आगे चलकर इंडिया इस चीज़ पर sign करने से भी मना कर देगा इसके लावा और भी बहुत से देश थे जिनको इस word से problem थी तो इन जनरोल अगर बात करें तो इनका लीडर एक ही था भारत देश हमारा उसके लावा हमने यहाँ पर promote करने की कोशिश किये sustainable development और sustainability हम production और consumption level पे भी maintain करने की कोशिश करेंगे buildings को कैरा बनाएंगे उनमें हम climate change को ध्यान में रखते हुए उन्हें design करेंगे साथ की साथ rural area में हम employment को increase करेंगे और जो आपकी indigenous population है उनकी rights को हम कही न कहीं ensure करेंगे चाहे इसमें हम agriculture की बात करें forest की बात करें इन हर जगा पे हम recognize करेंगे indigenous population के rights को अब indigenous का मतलब यह नहीं कि इंडिया से है जो जो local community है वहां की कहीं न कहीं उनको एक secure livelihood provide करने की कोशिश करेंगे उनके जो agriculture field में या forest area में जो rights है उनको provide करने के हम assurance देते हैं इसके लावा developed countries ने अपनी financial assurance को एक बार फिर से धोराया था देखे मैंने आपको बताया कि इंडिया, अर्जंटीना, मेक्सिको, साओधी अरेबिया साओध अफरीका इन सभी countries के इलावा जितनी भी आपकी G20 countries बचती हैं उन सब ने इस declaration के उपर sign कर दिया बट हमें यहाँ पर problem यह थी कि आप trade को climate और forest issue से क्यों जोड रहे हो अब यह जो आपका trade का काम है यह तो भया world trade organization का है तो आप उसे अपना काम करने दीजिए climate change का काम यहाँ होने दीजिए अगर आप इस trade world को हटाते हो तो इंडिया कहता कि हम sign करने के लिए तियार है बट world leaders ने इस बात को नहीं माना तो इस वज़े से इंडिया ने इसके ऊपर sign नहीं कि अब इसके बाद COP27 आपकी होने वाली है शर्म अल शेक में जो एजिप्ट में है यह आपकी meeting वैसे तो होनी थी November 2021 में बट क्योंकि pandemic के कारण आपकी COP26 डिले हुई information आती है तो आपको means के लिए बहुत important हो जाएगी तो आपको उसके बारे में भी अपने notes को update करना है इसके लावा मैंने आपसे बात की थी Paris Ricket Mechanism की जिसे कई बार हम Paris Ambition Mechanism भी बोलते हैं इसमें यह कहा गया था simply कि जो आपके member nations है न वो अपने जो ambitions हैं जो climate change को fight करने के लिए उन्होंने targets वगरा determine कियें nationally determined contribution इन ambitions को किस तरह से वो और ज़्यादा increase कर सकते हैं इसके बारे में था आपका ये Paris Ambition Mechanism आईए अब बात कर लेते हैं कि किस किस तरह के आपके carbon market mechanism mentioned है Paris Agreement के अंडर देखिए इन दोनों के बारे में वैसे तो दो mechanism है इन दोनों के बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं बस नई bottle है wine वो पुरानी ही है जैसे यहाँ पे कहा जाता है mechanism one में कि एक carbon market बनाएंगे जहाँ पर दुनिया के सभी देश अपने extra emission को जो भी उन्होंने reduce किया so called reduction जो उन्होंने की है उसको वहाँ पे बेच सकेंगे अब इसको यहाँ पे नाम दे दिया internationally transferred mitigation outcome अब वहाँ पर पहले इसका नाम कुछ और हुआ करता था QTO protocol के अंडर बस सिरफ नाम चेंज किया है पहले आपको याद होगा कि clean development mechanism joint implementation और इसके इलावा थी आपकी emission trade program तो यह जो आपका emission trading थी ना इसी को इन्होंने change करके नाम दे दिया ITMO उसके लावा आपको यह याद रखना है यह target आपके voluntary थे तो voluntary basis पे आप यहाँ पे directly एक दूसरे के साथ collaborate भी कर सकते हैं और cooperate भी कर सकते हैं मतलब यहाँ पे हम promote करना चाहेंगे sustainable development को तो इस वज़े से दो देश मिलके इस चीज़ को implement भी कर सकते हैं अब यहाँ पे आता है आपका दूसरा mechanism जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि clean development mechanism जो हमारा था उससे inspired है वो यहाँ पे क्या है कि एक देश दूसरे देश के साथ मिलके कोई program वगरा रन कर सकते हैं और यह आप दुनिया में कहीं भी कर सकते हैं पहले क्या था joint implementation में developed countries developed country के अंदर कर रही थी clean development mechanism में आप किसी भी देश में खासके developing countries में यह कर रहे थे तो यहाँ पर joint implementation को खतम कर दिया है developed और developing countries के बीच में कोई gap नहीं है कोई दूइधा नहीं है तो इस वज़े से अब आप किसी भी देश के साथ मिलके यह कर सकते हैं तो यहाँ पे इसको नाम दे दिया sustainable development mechanism otherwise चीज सेम है उसके लावा यहाँ पे आपको याद रखना है overall mitigation in global emission यह हमारी key requirement है कि पूरी दुनिया में emission level कम होना चीए आप projects कहीं भी लगाईए इससे फरक नहीं पड़ता उसके लावा कल हमने बात की थी red और red plus की तो आईए इनके बारे में भी जान लेते हैं देखिए UN red जो है यह आपका एक flagship program है किसका FAO का UNEP और UNDP का अब यहाँ पे आपको याद रखना है कि जो आपके Paris Agreement और sustainable development की बारे में हम बात करते हैं तो उन में forest को protect, manage करना और save करना सबसे important है तो कहीं न कहीं उसी commitment को fulfill करता है आपका red program उसके लावा यहाँ पर यह assist करता है countries की capacity building में ताकि वो जो अपनी commitment है red plus में उसे fulfill कर सकें अब red plus क्या है यह एक political framework है आपके United Nation Convention on Combat desertification के under जहाँ पर हम desertification के beyond गए हैं हम बात कर रहे हैं sustainable management of forest की conservation of forest की और कैसे हम carbon stock को increase करेंगे इसके बारे में हम बात कर रहे हैं इसके लावा यहाँ पर funds बग्यारा के बारे में भी बात की गई है ताकि इन resources को save करने के लिए हम incentivize कर सकें देशों को आईए अब बात करते हैं sites की sites का पूरा नाम है convention on international trade in endangered species of wild flora and fauna अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि यह जो site convention है इसे कई बार हम Washington D.C. convention भी बोलते हैं या Washington convention भी बोलते हैं अब देखे यह जो आपका convention था इसको draft किया गया था 1963 में although यह आपका force में आता है 1975 में हाला कि इंडिया इसे join करता है 1976 में और हाल फिलाल में इसकी 183 parties हैं अभी यह जो अगर convention की बात करें तो यह legally binding है बट यहाँ पर यह national law को replace नहीं करता है मतलब आपके nation में आप अलग से law बना सकते हैं बट international community में कहीं न कहीं deal करता है कि किस तरह से हम trade कर सकते हैं आपकी endangered species के अंदर चाहे वो plant की हो या animal की species हो अभी यहाँ पे यह ensure किया जा रहा है कि किस तरह से जो हम international trade कर रहे हैं in wild animal और plants में यह किसी तरह का threat नहों किसी भी species की survival के लिए जैसे कि आपने लाल चंदन के बारे में सुना होगा एक recently movie भी आई थी अलू अर्जुन की push पाराद जुकेगा नहीं तो वहाँ पे जो हम plant species में trade कर रहे हैं वो कहीं न कहीं एक threat है कहीं न कहीं वो species जो है आपकी extent कर सकती है तो यहाँ पे हम कोशिश ये कर रहे हैं कि उस trade को किस तरह से हम regulate कर सकें उसके बारे में focus किया जाता है इस convention में यहाँ पर जो भी decision लिया जाता है वो two-third majority के साथ लिया जाता है present and voting members की तो यही कुछ जानना जरूरी था आपके sites के बारे में इसके लावा इससे मिलती जुलती एक organization और है traffic जिसके बारे में हम बात करेंगे अब से थोड़ी ही देव में आईए अब जानते हैं convention on biological diversity के बारे जो कि force में आया था 1993 में और यह direct outcome है आपके Rio Arts Summit का अब इसका objective क्या है पहला objective तो यह है कि हम conserve करना चाहते biodiversity को उसके इलावा हमारी जो biodiversity है उसे हम sustainably way में use करना चाहते है तीसरा यहाँ पे यह है कि हम fair और equitable way में जो profit आ रहा है biodiversity से उसको use करने की बात कर रहे है मैंने national law पढ़ाया था तब भी मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे इन सभी चीजों को fulfill करने के लिए हमने 2002 में एक act लेके आये थे जिसको आपको comment box में बताना है कि उस act का नाम क्या है 2002 में वो act आया था national level पे जिसके basis पे हमने 2003 में national biological authority भी बनाई थी तो इस चीज के बारे में थोड़ा याद करना और इसको comment box में बताना कि कौन सी इसको comment box में बताना कि कौन सा act लेके हम आये थे अब यहाँ पे एक चीज याद रखने हैं कि जितने भी आपके major conventions होते हैं उसमें USA कभी participate नहीं करता तो यहाँ पे भी USA ने इसको sign तो किया बट कभी ratify नहीं किया और इसकी जो sect rate है वो Canada के Montreal में है अब इसकी जो highest office है या आप कहे सकते decision making body है that is conference of party अब यह इसके मिलते जुलते आपको दो convention और मिलते climate change जिसके बारे में हम पढ़ चुके desertification जिसके बारे में हम पढ़ेंगे तो यह इसके sister conventions है इनके बारे में भी याद रखना और यहाँ पे इंडिया के stand के बारे में अगर बात करें तो इंडिया ने इससे ratify किया हुआ है इसके बाद जो act मैंने कहा था biodiversity act 2002 इसके कारण ही आया उसके बाद हम rule भी लेके आये थे 2004 में biodiversity से related और इसके लावा इंडिया ने इस convention को preside किया था 2012 से 14 तर इस चीज को याद रखना है कि इंडिया के पास इसकी presidency आई हुई है इंडिया ने इसके उपर work किया हुए अब यहाँ से आपके दो important protocol निकल के आते हैं एक है Cartesina protocol जो living modified organisms के बारे में बात करते हैं कि कि किस तरह से आपके genetically modified जो organisms है वो एक threat हो सकते हैं potential risk हो सकते हैं आपके सभी तरह की biodiversity के लिए for example मालीजे आप BT cotton को उगाते हैं अब यहाँ पर आपके जो BT cotton है ये भी तो reproduce होगा न तो आसपास के जो आपके genetically modified crop नहीं थी ये कहीं न कहीं उनके साथ interact करेगा और इसके बाद आपकी जो bio diversity all over world मिलती थी उसके लिए कहीं न कहीं एक threat हो सकती ही उसके लावा यहाँ पर आता है आपका नगोए protocol अब ये नगोए protocol क्या है यहाँ पर बात की जाते है कि भीया जो भी आप profit कमाएंगे bio diversity को यूज करके माल लेजे इंडिया के नीम के पेड से कोई company कोई product बनाते है जिससे cancer क्यों रोकते है और इससे ये company लाखो करोड़ो रुपे छाप लेती है तो यहाँ पर इस benefit को share करने की बात होती है आपके नगोए प्रोटोकॉल ले तो इस चीज को याद रखना उसके लावा यहाँ पर एक और चीज़े एची target जिसे adopt किया गया था इस CBD के अंडर जब हमारी नगोए conference हुई थी अब यहाँ पर आपके 20 ambitious targets है इनको हमने 5 हिस्सों में divide कर रख है जिसे पहले आपके strategical goal A यहाँ पर हम यह देख रहे हैं कि जो आपके bio diversity है उसको किस तरह का खत्रा है वो bio diversity आपकी किस तरह से कम हो रही है इसके बारे में बात करते हैं आपकी strategic goal A इसके बाद strategic goal B में क्या है हम किस तरह से reduce कर सकते हैं bio diversity के उपर pressure को और promote कर सकते sustainable use इसके उपर है strategic goal B इसके बाद आता है आपके strategic goal C जहाँ पर हम कहते हैं कि हम bio diversity के status को improve करेंगे और safeguard करेंगे सभी तरह की diversity को चाहे ecosystem की हो species की हो, genetic हो सभी तरह की bio diversity को हम improve करने की कोशिश करेंगे उसके लाबा strategic goal D यहाँ पर हम कोशिश करेंगे चिवो bio diversity से हमें benefit मिल रहे हैं हम उनको enhance कैसे कर सके उसके उपर focus रहेगा उसके लाबा strategic goal E में हम participatory planning के उपर focus करेंगे bottom up approach के उपर focus करेंगे knowledge management के उपर work करेंगे capacity building के उपर work करेंगे तो यह कुछ 20 target को हमने इन 5 strategic goals के under divide कर रखा है although यह बहुत sufficient है आपके exam के लिए बट फिर भी आप इनके बारे में थोड़ा पढ़ सकते हैं मतलब at least आप इनकी headings को देख सकते हैं एक बार अब बात करता है COP 11 की जहां पर आपके 170 countries ने participate किया था तो कहीं न कहीं यह जो आपका last decade होके निकला है इसमें हमारा focus था biodiversity को save करने पे और desertification को रोकने में अब यहां पे इस decade के अंदर जो पहली meeting हुई थी CBD की वो ही थी हैद्राबाद में although यहां पे इसे MOP 6 भी कहा जाता है COP MOP 6 MOP 6 इसलिए क्योंकि Cartagena के बाद meeting of parties 6 थी तो इस वज़े से MOP 6 कहा जाता है उसके इलावा इस convention on biodiversity से एक और चीज आपकी related है that is tip इसके बारे में UPSC ने पहले भी एक question पूछा हुआ है तो आईए इसको भी जान लेते हैं इसके पूरा नाम है The Economics of Ecosystem and Biodiversity यह है आपका tip यहाँ पर हमारी कोशिश यह है कि हम global community को यह बता सकें कि क्या importance है biodiversity की तो कहीं न कहीं इसके बारे में आपको पता होना चाहिए इससे 2007 में परपोस किया था जर्मनी ने जहाँ पर G8 प्लस 5 countries ने इसे इंडॉर्स किया था मतलब इनके Environment Ministry ने इन्हें इंडॉर्स किया था यहाँ पर हम analyze करना चाहते थे कि क्या economic benefit है आपकी biodiversity के और क्या आपको cost परती है अगर आपकी biodiversity जो है वो खतम हो जाए तो मतलब माल लीजे अगर इंडिया से loin खतम हो जते हैं तो किस तरह के economic impact होंगे उसके उसके बारे में इन्होंने बताने की कोशिश की थी एक आपकी cost analysis की गए थी जहाँ पर बात की गए थी कि अगर हम protective measures लेने में fail होते हैं तो उसकी क्या cost होगी और अगर हम effectively conserve करते हैं किसी species को उसकी क्या cost होगी माल लीजे अगर मैं किसी species को बचाने के लिए 100 रुपे लगाता हूँ उससे कितना मुझे benefit होगा इसे दर्शाय गया versus अगर उस species को मैं बचाने में नाकामियाब रहता हूँ तो उससे क्या losses होगे उसको compare किया गया था यहाँ पे अब 2017 में इंडिया के एक environmentalist थे जिनका नाम है पवंद सुकदेव इन्होंने start किया था इन्होंने शुरू किया था टिप का global level पे study तो इस चीज के बारे में भी आपको पता होना चाहिए इस convention के बारे में इतना ही आईए आप बात करते हैं Stockholm convention के बारे में जहां पर हम regulate करने की कोशिश कर रहे है waste disposal को अब इस convention में क्या है देखे आपको याद रखना है कि यहाँ पे बात कीगी है persistent organic pollutant के बारे में अब इसके बारे में वैसे तो मैं आपको बहुत कुछ बता चुका हूँ पहले ही पर थोड़ा सा overview दे देता हूँ आपके वो chemical substance जो environment में रहते हैं जिनकी वज़े से आपको bio accumulation देखने को मिलते है food web में और इनकी वज़े से बहुत ज़ादा adverse impact देखने को मिल सकता है आपको human health पे तो इसे कहा जाता है persistent organic pollutant मतलब जो लंबे समय तक environment में रह सकते हैं और आपकी health के ऊपर बहुत ज़ादा negative impact कर सकते हैं इसके बाद आता आपका basal convention जिसमें हम trans boundary movement को रोकने की कोशिश करें hazardous waste की अब यहाँ पे हमारी कोशिश यह है कि जो आपकी least developed countries है क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है तो कई बाद developed countries उन्हें लुभावने वादे करके अपने waste को वहाँ पे dispose off करने की कोशिश करती है तो इस चीज को prevent करने का काम है आपके basal convention का यहाँ पे एक चीज आप याद रखना कि radioactive waste को यहाँ पे include नहीं किया गया है आईए अब बात करते है रोटरडम convention की जहाँ पर हम prior informed consent देने की बात करते है मतलब मालीजे आपको कोई chemical import करना है कहीं से अब आपको उस country तो आपको वो country मालीजे आप XYZ country से कुछ chemical import कर रहे हैं ABC country में तो यह XYZ country आपको बताएगी कि किस तरह से आपको इस chemical को handle करना है किस तरह से आप इस chemical को रख सकते हैं और क्या इसके दुरपरभाव है इन सभी के बारे में यह आपको बताएगी अब आपकी मर्जी है आप इसको import करना चाते हैं तो ठीक है otherwise नहीं मतलब यहाँ पे किस तरह के restriction है किस तरह के band लगे हुए है इस chemical product पे उस सभी तरह की information को आपको send किया जाएगा यह आपका legally binding agreement है इस चीज को भी याद रखना है तो यही कुछ जानना जरूरी था आपका BRS convention के बारे में आएए अब बात करते है रामसर convention के बारे में तीकि रामसर convention आपका आया था 1971 में 2nd feb को जिस दिर हम अपना world wetland day भी मनाते है इसके अभी तक 171 parties है यह आपका इकलौता particular ecosystem से related कोई convention है यहाँ पर focus किया गया है wetlands के उपर रामसर तो वो city थी जहाँ पर यह convention हुआ था actual में इस convention का नाम है convention on wetland यह जो आपकी रामसर city है यह basically located है आपके इरान में और यहाँ पर हम conserve और sustainable use of wetland के उपर focus करते हैं मतलब किस तरह से हम conserve कर सकते हैं wetland को इसके उपर focus है हमारा और अगर हमें उन्हें use करना ही है तो कैसे हम उन्हें sustainably use कर सकते हैं इसके उपर focus करता है आपका रामसर convention अब यहाँ पर तीन चार main चीज़ों के उपर focus क्या गया है definition में पहला wise use मतलब आप किस तरह से उस wetland site का ecological character को maintain करके रखेंगे किस तरह से उसे sustainably develop करेंगे that is wise use मतलब ऐसा use नहीं करना है कि आज की generation तो उसे use कर सके और आने वाली generation के लिए एक problem हो जाए तो कहीं न कहीं उस चीज़ को रोकने की कोशिश की जाएगी wise use में हम promote करेंगे जादा से जादा sustainable manner में हम उसे use कर सके उसके लावा list of wetland के है उसके लावा internationally important जो आपके wetlands है उसकी हम list create करेंगे और कैसे हम उसे effectively manage कर सकते हैं इसके बारे में भी focus करता है आपका ये convention उसके लावा तीसरी चीज़ है international corporation मतलब जो आपके trans boundary wetlands है उन्हें हम कैसे better manage कर सकते हैं इसके उपर focus करता है आपका third pillar और यहाँ पे हम बात करें international corporation की मतलब माल लेजे एक wetland है जो चाइना और इंडिया के बीच में आता है तो यहाँ पे ये दोनों countries इंडिया और चाइना मिलके आपस में इस चीज़ को कैसे manage करते हैं that is international corporation अब कुछ example दे देता हूँ मैं आपको wetland की category में यहाँ पे क्या क्या आते हैं जैसे जितने भी आपके marine या coastal areas है वो सभी आएंगे histories वाले part आजेंगे आपके lakes, rivers, marshy area, pitlands, groundwaters human made wetlands such as जैसा जहाँ पे आप धान की खेती करते हैं जहाँ पे आपने अपना fishy culture या aquaculture के लिए कोई site बना है कोई reservoir बना है यह सभी इसमें include होते हैं अब 6 international organizations हैं जो इसके साथ आप link कर सकते हैं that is bird life international IUCN wetland international WWF international water management institute wild, fowl and wetland trust तीक है इस convention के under 6 years strategic plan चलते हैं अभी आपका चौथा plan चल रहा है जो की 2016 से लेके 2024 तक का है जिसे अप्रूव किया गया था COP12 में तो इस चीज को आप याद रखना अब इंडियन प्रस्पेक्टिव अगर बात की जाए तो जितनी भी आपकी रामसर साइट से हैं उनको हम regulate करने की कोशिश करते हैं और साथ की साथ सेंटर, स्टेट और यूटीज ने अपने रूल के अंडर जो भी साइट को notify किया हुआ है as a wetland उसको भी हम regulate करते हैं उसके लावा इंडिया में कुछ ऐसे wetlands हैं जिने हम अभी भी regulate नहीं करते हैं जैसे river channels, paddy field, human made आपकी जो water waters उते हैं जैसे aqua culture वाले या आपके salt production का area drinking water के purpose के लिए आप जहां पर use कर रहे हैं किसी चीज को recreational activities के लिए यूज कर रहे है या irrigation purpose के लिए यूज कर रहे है किसी भी man made structure को तो उन सब को आप यहां पर include नहीं करते हैं उसके लावा wildlife protection act के अंडर अगर किसी चीज को declare किया है तो वहां पर भी यह rule applicable नहीं है coastal regulation zone जो हमने notify किया था 2011 में और उसके बाद उसके amendment आई थी तो उसके अंडर भी हम इसे regulate नहीं करते हैं Indian forest act 1927 Forest conservation act 1980 State forest acts के अंडर जितने भी आपके areas आते हैं वह भी regulate नहीं करते हैं wetland rules के अंडर तो इन चीजों को आप याद रखना कई बार आपको UPSC ऐसी tricky situation दे सकता है अब बात करीज़े रामसर साइट की तो आपको याद रखना है कि जो भी party इस convention को join करते तो at least उसे एक site को designate करना होता है international importance के लिए जैसे इंडिया ने किया था starting में वैसे हर एक को आपको करना पड़ता है जैसे माल नीजी इंडिया ने अपना join किया था जब इस convention को तो इंडिया ने declare किया था तो ऐसे हर state को करना पड़ता है अब आपको याद रखना है कि लगभग 2400 से जादा आपकी रामसर साइट्स है 111 कंट्रीज में उसके लावा सबसे जादा आपको देखने को मिलते है युनाइटेड किंडम में that is 175 हाला कि मैं ये कहूँगा कि आने वाले समय में इंडिया इस नंबर को क्रॉस कर सकता है because इंडिया युनाइटेड किंडम से बहुत बड़ा है साइज में और बहुत जादा बायो डिवरस्टी यहाँ पे देखने को मिलती है तो आने वाले समय में आप शायद देख सकेंगे कि इंडिया में भी ये नंबर बहुत जादा होने वाला है उसके लावा सेकिंड में आते हैं आपके मेक्सिको जहाँ पे 142 साइट्स मिलती है आपको सबसे जादा एरिया एक साइट के अंडर किस में आता है बुलीविया में आता है बुलीविया एक कंट्री है जहाँ पे आपको सबसे बड़ा या आप यह कह सकते हैं सबसे largest area मिलता है protection के अंडर एक site में तो नहीं कह रहा हूँ अलग-अलग sites में मिला के कह रहा हूँ उसके लावा आपको पता होना चाहिए Montex record के बारे में यह एक तरह का register है आपकी wetland sites का आप यहाँ पर उन sites को add करते हैं यहाँ पर या तो change आ चुके ecological character में या आने वाले समय में हो सकते हैं कि यहाँ पर changes आ जहें या हाल फिलार में यहाँ पर किसी तरह के changes चल रहें मतलब past, present और future तीनों cases में अगर आपको change की possibility लगती है किसी भी रामसर site में तो आप उसे Montrex record के अंडर डाल सकते हैं अब मैंने आपको अपने previous lecture में बताया था कि इंडिया में ऐसी पहले तीन sites हुआ करती थी आपको मुझे इन तीनों का नाम बताना है और अब कौनसी दो sites इसमें अभी भी included है आपको मुझे उसका भी नाम बताना है comment box में अब हाल फिलाल में आपको बता दू कि दो sites और add की गई है जैसे मैंने आपको बताया था कि 47 sites थी बट अभी हाल फिलाल में 2nd Feb को दो sites और add कर दी गई है एक है आपके खिजा दिया wildlife century जो गुजरात में है दूसरी आपकी बखीरा wildlife century जो उत्तर प्रदेश में है इन दोनों को ही add क्या गया है 48th और 49th रामसर site के तौर पे इसके लावा आपको ये भी याद रखना है कि 2021 में रामसर convention को 50 साल पूरे हुए है तो हो सकता है कि अभी भी UPSC इसके बारे में आपको prelims में question पूछ ले अभी हाल फिलाल में जब 50 वी anniversary थी आपकी रामसर convention की तो इंडिया ने Center for Wetland Conservation and Management खोल दिया इंडिया ऐसी पहली country है जिसने ऐसा किया है और ये setup किया गया है आपके Ministry of Environment के अंडर और ये चिन्नही में establish होगा तो इस चीज के बारे में आप याद रखना आईए अब बात करते हैं आपके United Nations Convention to Combat Desertification के बारे में इससे establish किया गया था 1994 में ये आपका legally binding international agreement है जो deal करता है sustainable use of land से मतलब अभी तक हमने पढ़ा था कि biodiversity से related कोई है climate से related कोई है तो ये तीसरा है आपका sustainable development of land से related जहाँ पर हम focus कर रहे हैं arid और semi-arid area में या आप dry area भी बोल सकते हैं या dry land भी बोल सकते हैं अक्सरी से इसमें लगभग 197 parties हैं और aim यहाँ पर यह है कि हम कैसे sustainably use कर सके land को इसको promote करेंगे मतलब कही न कहीं हम protect करने की बात कर रहे हैं land को from overuse as well as drought उसके लावा हमारी कोशिश यहाँ पर यह है कि हम कैसे food, water और energy को continuously maintain कर सके आने वाली generation के लिए भी यह आपका directly निकल के आया था agenda 21 से जो Rio Earth Summit का एक part था यहाँ पर आपको याद रख रहे हैं कि यह जो आपका convention है यह sister convention है आपकी United Nation Framework Convention on Climate Change और United Nation Convention to Combat Desertification का इसके लावा यहाँ पर हम focus कर रहे हैं bottom up approach यानि local level पर हम कुछ plan करेंगे और उसे integrate करते हुए upper level पर लेके जाएंगे मतलब ऐसा नहीं होगा one size fit all policy नहीं है आपके बताया focus करेंगे हम arid semi arid और dry sub humid areas में जिसे हम dry land भी कहतें क्योंकि यह most vulnerable section है आपके land का अब यहाँ पर यह वनरेबल इसलिए है क्योंकि यहाँ पर इतनी ज़्यादा आपको vegetation नहीं मिलती तो इस वज़े से यह area थोड़ा फरजाइल हो जिता है और यह लगभग world का one-fifth हिस्सा है तो इस वज़े से हमें focus करने की जुरूरत है इसके उपर क्योंकि अगर इसे timely रोका ना गया तो आने वाले समय में world में food की बहुत जादा shortage हो सकती है इंडिया में इसके लिए total point है आपकी ministry of environment और हाल फिलाल में COP14 हुआ था इसका 2019 में जो की greater noida में हुआ था यह पहली बार था कि इंडिया ने UNCCD के किसी COP को host किया हो और यहां से निकल के आया था आपका Delhi declaration जहां पे हमने बहुत सारी चीज़ों के उपर focus किया जैसे हमने focus किया gender और health के उपर, ecosystem restoration के उपर, climate change के उपर, private sector को कैसे हम इस चीज़ में include कर सकते है उसके उपर तो यह सब चीज़े आपको याद रखने है और यहां पर से निकल के एक और important चीज़ आई थी that is peace for us initiative अब यह क्या है आप सभी को बताए जैसे हमारे लिए पाकिस्तान है वैसे ही South Korea के लिए North Korea है मतलब एक तरह से है तो एक साथ ही मतलब मैं कहूं कि पाकिस्तान हमारा ही इस है हमारा ही बच्चा है तो यह गलत नहीं आने वाले टाइम में वो बच्चा बाप से आके ही मिलेगा यह भी चीज़ गलत नहीं आपको मैं सरफ यहां पर यह बताना चाहता हूँ कि भाईया यहां पर South Korea ने क्या किया है एक initiative लिए लिए आपको पता होगा कि जो border area होते है जैसे इंडिया और पाकिस्तान के बीच का border है LOC इस area में बहुत फरजाइल ecosystem exist करता है यहां पर generally ना कोई पेड़ पौधा मिलता होगा ना किसी तरह कि आपकी vegetation है कुछ नहीं है तो यह area सबसे बरबाद area है world का और यह ऐसा नहीं कि छोटा मोटा area है अगर all together हम world की बात करें तो यह शायद ब्रिटेन से बड़ा हिस्सा हो अब all together अगर हम पूरे world की बात करें तो यह जो बौडर area है ना all over the world यह शायद ब्रिटेन से बड़ा हो मैं सरफ इंडिया की बात नहीं कर रहा हूँ जैसे इंडिया पाकिस्तान इंडिया चाइना इंडिया महेन मारी सभी तरह की जो बौडर area हैं कि सभी ऐसे फरजाइल area है और सभी countries के बीच में यह exist करते हैं और वहाँ पर किसी तरह की vegetation नहीं मिलती तो South Korea ने क्या किया है कि इस ecological fragile area को restore करने की कोशिश किये और साथ की साथ इसमें peace building का process involved है मतलब शान्ती का दूद भीच के हम पेड उगाने की बात करें अभी तक तो शान्ती के लिए सफेद गुलाब दिया करते थे अब हम पेड उगाएंगे उसके इलावा यहां पे launch क्या गया था आपका dot toolbox भी अब यह क्या है यह एक तरह का one stop solution है आपके सभी तरह के dot से related action का यहां पे कोशिश यह है कि हम हर एक country की ability को strengthen करें कि कैसे वो dot से effectively लड़ सके और उनके impact को mitigate कर सके इसके लावा दो चीज़े और हैं जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए इस convention से related एक है bond challenge जहां पे हम यह कहते हैं कि 150 million hectare area को world के हम restore करेंगे मतलब यह area अभी degraded area है 2020 तक हम कोशिश करेंगे इस 150 million hectare area को हम restore कर सके 2030 तक हम इसे 300 million तक ली जाएंगे इंडिया ने भी इसके अंडर कुछ commitment की है उसके बारे में आपने मुझे comment box में बताना है कि इंडिया ने क्या commitment की है although यहां पे मैं आपको बता सकता था बट कोशिश ए कीजे कि इसका answer आप comment box में मुझे दीजिए उसके लावा आपको याद रखना है कि यहां पे एक great green wall भी है जो हम सेहल और sahara region में develop कर रहे है एफरीका वाले एरिया में मालेज़े यह आपका एफरीका वाला पार्ट है तो यहां पे हम इस great green wall को develop कर रहे हैं ताकि हम land degradation को रोख सकें अब ऐसा ही कुछ इंडिया ने भी start किया पोर बंदर से लेके दिल्ली तक के एरिया में जहां पे हम 5 km wide area में plant को गाएंगे जिससे हम इंडिया में desertification को रोख सकें आईए अब बात करते हैं International Wailing Commission के बारे में जो की आपकी एक intergovernmental organization है जिसे establish किया गया था 1946 में इसे sign किया गया था Washington DC में अमेरिका में यहां पे हमारा focus यह है कि हम whales को किस तरह से conserve कर सकते हैं और possibly इस whale industry को किस तरह से better way में manage कर सकते हैं इस चीज के ओपर हमारा focus है यहां पे mandate यह है कि हम time to time review और revise कर सकते हैं necessary measures को जो की whaling से related हमें लेने होते हैं अब अगर बात की जाए 1946 से पहले आपका कोई भी ऐसा program या आपकी कोई भी ऐसी international legislation नहीं थी environment से related तो इस वज़े से मैं यह कहूँगा कि यह आपकी पहली piece of legislation थी international level पे उसके लावा commercially आपकी whaling को ban किया गया था 1986 में इस चीज को भी आप याद रखना उसके लावा अभी तक इसकी 89 countries member है इंडिया भी इसका एक member है इस चीज को भी आपको याद रखना है आईए अब बात करते हैं traffic के बारे में इसकी full form है the wildlife trade monitoring network अब यह traffic कैसे बना वो मुझे नहीं पता ठीक है जी बट इसका नाम कुछ यही है यह एक तरह कि आपकी NGO है जो work करती है animal और plant से related trade में मतलब इसकी जो आपकी trade है उसे sustainably develop करने की कोशिश कर रही है यह जहां पर हमारा focus है biodiversity conservation के ऊपर भी अब इसे jointly launch किया गया था 1976 में by WWF and IUC उसके लावा मैं आपको बता inventory है आपकी site से अब इसका objective भी same है कि हम ensure करेंगे कि जो trade हो रही है plant और animals में वो किसी तरह का threat नहीं है आपकी conservation of nature के लिए इसके लावा यहां पे हम focus करते investigation और analysis पे किस तरह से आपके global level पे trade trends चल रहे हैं क्या pattern चल रहे हैं क्या impact रहेगा और कैसे हम countries की capacity building कर सकते इन सब के उपर focus करता है यह traffic आईए अब बात करता है convention on conservation of migrated species के बारे में अब आपको यहां पे यह याद रखना है कि यह आपकी UNEP के अंडर आती है इसे sign किया गया था 1979 में यह एक तरह के आपकी international treaty है जिसे हम कई बार bond convention भी बोलते हैं अब यहां पे हमारा focus है किसी भी तरह का bird या animal जो migrate करता है उसे हम कैसे protect कर सकें इसके उपर यह आपका convention deal करता है या focus करता है यह एक तरह का आपका एकलौता ऐसा convention है जो migratory species के habitat, roots और species इन तीनों को protect करने की बात करता है इसमें appendix 1 में आपकी वो species आती है जिनको बहुत ज्याद़ threat है second में आपकी वो species आती है जिसके बारे में international cooperation के लिए बाकी किसी सदस्ये ने मांग की हो तो यह आपके दो appendix है इसके अंडर आपके 139 countries आती है जिसमें सी last one थी 2019 में आपकी आई Maldives इसके बारे में भी आप याद रखना इंडिया इस convention का part है 1983 से अब यहाँ पे आपके M.O. यू साइन होते हैं यह जो M.O. यू होते हैं Memorandum of Understanding यह आपके non-legally binding होते हैं अब इंडिया ने यह M.O. यू साइन कर रखे हैं आपके Siberian cranes के लिए 1998 में हमने इसे साइन किया था उसके लावा marine turtle जिसके लिए हमने 2007 में साइन किया था इसे डुगॉंक्स जो आपकी sea cow है उ और इसके लावा raptors के लिए 2016 में तो इस चीज को आप याद रखना इंडिया ने अभी temporary shelter दे रखा है आपके Amur falcon को, bar headed geese को, black neck cranes को, marine turtles को, dugongs को, hump whales को इसके लावा आपको याद रखना है कि COP13 जो feb 2020 में हुई थी यह आपकी इंडिया में हुई थी गांधी नगर में अब नेक्स तीन सालों के लिए यहाँ से इंडिया के पास presidency है इसकी और यहाँ पर COP13 की जो theme थी वो थी migratory species connects the planet and together them, we welcome them home अब यहाँ पे जो आपके logo है, वो logo था कोलम यह आपकी South India से आए यहाँ पे यह बताया जाता है कि हम कैसे peace और harmony में रह सकते हैं nature के साथ उसके इलावा इसका मसकट था Great Indian Bustard जिसका IUCN status है critically endangered अब यहाँ से निकल के आता है आपका गांधी नगर declaration अब यह declaration क्या थी यहाँ पे हमारा focus होता है migratory species के उपर अब यहाँ पे इस declaration में हमने यह समझाने की कोशिश किये कि कैसे ecological connectivity establish करते हैं यह migratory species इसके उपर हमारा सारा focus था इसके लावा यहाँ पर 13 new species को protection दी गई है आपको यह याद रखने हैं कि 3 Indian species को भी यहाँ पर protection दी गई है पहला elephant दूसरा बंगॉल florican और तीसरा है आपका Great Indian Bustard आईए अब बात कर लेते हैं United Nation Forum on Forests के बारे में अब इसका जो headquarter है वो USA में New York में आपको एक चीज़ याद रखनी है यह intergovernmental organization है जिसे establish किया गया था आपके ecosoct के द्वारा जिसके full form है United Nation Economic and Social Council अब यहाँ पे यह आपके forest principle जो Rio Earth Summit से निकल के आया था Agenda 21 जो Earth Summit से निकल के आया था उसके बारे में focus कर रहा है यहाँ पे हम focus करते कि कैसे हम better way में manage, conserve और sustainably use कर सकते सबी तरह के forest को इसके लावा आपको पता होना चीए वियाना convention के बारे में भी जिसके बारे में मैं आपको पहले एक बार पढ़ा चुका हूँ तो इसके बारे में मैं detail में नहीं जाऊँगा यह वियाना की गाली वगएरा के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ तो इसके बारे में आप read कर सकते हैं नेक्स्ट है आपका Helsinki protocol 1985 जो कि आपका deal करता है long range trans boundary air pollution से जहां पर हम कोशिश कर रहे हैं कि sulfur के emission को हम कम कर सकें आईए अब बात कर लेते हैं मिना माटा convention के बारे में यह convention आपका deal करता है mercury से आप सभी को पता होगा कि mercury आपका एक ऐसा element है यह आप कह सकते कि एक ऐसा metal है जिसका बहुत ज़्यादा impact पर सकता है आपकी health के उपर खासकर neurological health के उपर अब यहाँ पर आपको एक चीज और याद रखने है कि यह convention आपका UNEP लेके आया था यह आपके एक international treaty है जो मिने माटा है वो एक जगा है जपान में यहाँ पर क्या हुआ था कि water body के अंदर बहुत ज़्यादा mercury मिलने लग गया था तो इस वज़े से यहाँ के बच्चों के उपर बहुत negative impact पड़ रहा था तब यह convention आया था यह force में आया था आपका 2017 में और शुरुवात हुई थी इसकी 2013 में तो इस चीज के बारे में आपको याद रखना है आईए अब बात करते हैं गिहाँ के बारे में that is globally important agriculture heritage site अब इसको create करने का purpose यह था कि हम public awareness ला सके agriculture से related heritage sites के लिए अब इसकी शुरुवात की गई थी 2002 में और यह आपके United Nation Food and Agriculture Organization ने start किया था जिसका नाम है FAUD अब यहाँ पे हमारा focus उन एरियास पे था जहाँ पर आप agriculture के साथ साथ ecosystem और valuable cultural heritage site को भी देखते हैं यहाँ पे कोशिश यह है कि जो आपके small scale farmers हैं उनको हम goods and services food and livelihood की security को provide कर सके अब यह जो farmers हैं इनकी संख्या बहुत जादा है तो इस वज़े से आपको इन सभी के लिए कुछ अच्छे काम करने की जूर्त है यह एक तरह की ऐसी foundation है जो ना केवल contemporary but future में जो agriculture से related innovation है और technology है उसको constitute करती है अब इंडिया में ऐसी तीन चीजों को इन्होंने recognize क कर रखा है जहां पर आपके जहां पर आप यह कह सकते कि agriculture heritage system exist करता है पहला है आपका saffron heritage जो आपको कश्मीर वैली में देखने को मिलती है आपको याद होगा के क्यूब के बारे में that is करेवा केसर और कश्मीर तो यह यहां पर जो आपका agriculture system है that is heritage system उसके लावा कुट्टा जो आपको below sea level farming system देखने को मिलता है केरला में that is also very important उसके लावा कोरापट traditional agriculture जो उडीसा में देखने को मिलता है वो भी इसी के अंडर आता है पतलल यह तीन important आपके agriculture system है जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए था इसके लावा कुछ organizations हैं जो यहां पर मैं cover तो नहीं कर रहा हूं बट इनके बारे में थोड़ा बहुत आप पढ़ लेना एक है आपकी WWF दूसरी आपकी IUCN तीसरी आपकी UNDP और चौती है आपकी UNEP इन सभी के बारे में थोड़ा थोड़ा आप पढ़ लेना और फिर भी अगर आपको कोई doubt रहता हो तो आप मुझ से contact कर सकते ह यहां पे इन organization के बारे में बहुत से factual data है जिनके बारे में आपको पता थोड़ा बहुत होना चाहिए बट ऐसा है कि वहां पे समझाने लाइक मेरे लिए कुछ नहीं है तो इस वज़े से मैं उस चीज को skip कर रहा हूं बट आपको बता रहा हूं कि आपको यह topic cover करने है अप आप आईए अब बात करते climate change के बारे में सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि climate change होता क्या है जिसके बाद आप climate change से related चीजों को समझ पाएंगे जैसे ही आप atmospheric condition में या आप यह कह सकते कि climate के condition में कुछ fair बदल देखते हैं अभी fair बदल किस तरह का हो सकता है जैस से related हो सकता है humidity या wind, air, pressure किसी भी चीज से related जो आपके metrological element से related है उसमें अगर आपको किसी तरह का change देखने को मिलता है that is your climate change अब यहाँ पर यह alteration directly और indirectly आप anthropogenic activity के साथ relate कर सकते हैं मतलब मानो या ना मानो इनसान इसके लिए एक बड़ा कारण है अब यह जो आपको shift देखने को मिल सकता है यह हो सकता है कि कुछ सालों के लिए हो या यह भी हो सकता है एक लंबे time span के लिए हो मतलब 10 साल के लिए हो सकता है 50 साल के लिए हो सकता है और हो सकता है यह कभी reverse ही ना हो अब global warming क्या होता है जब आपकी earth का temperature rise होने लगता है that is global warming अब इसके पीछे कार इसकी वज़े से ग्रीन हाउस एफेक्ट इंक्रीज होगा और इसकी वज़े से आपको ग्लोबल वामिंग देखने को मिली तो इसके पिछे रीजन है ग्रीन हाउस गैसिस का र्लीज होना, फॉसिल फ्यूल का बर्न होना, डीफॉरस्टेशन, एग्रीकल्चर एंड लाइव स् कारण हो सकते हैं, अब यह जो आपकी ग्लोबल वामिंग है, यह वैसे तो एक नेच्रल फिनॉमेना है, जो इंपॉर्टेंट है आपकी अर्थ के उपर, लाइव के पॉसिबल बैलन्स को मिंटेन करने के लिए, अब ऐसा क्यों, देखिए अगर यह आपकी ग्रीन हाउस गै नहीं हो पाएगी, क्योंकि दिन में हम बहुत जादा गरम हो जाएंगे, रात को हम उतनी जादा ठंडे हो जाएंगे, तो इसकी वज़े से जो हमारी लिविंग कंडीशन है, वो बहुत हॉस्टाइल हो जाएगी, और इसी के कारण आप देखेंगे कि अर्थ के उपर लाइ इस temperature हम maintain कर पाएं, अब अगर ये balance आपका upset हो जाएं, तो इससे क्या problem है, इससे दो तरह के आपको impact देखने को मिलते हैं, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, एक होता है positive impact और दूसरा होता है आपका negative impact, positive impact क्या, मतलब जिसमें आपको temperature में rise देखने को मिल रहा है, negative impact जहां पर आपको temperature में decline देखने को मिल रहा है, तो ये चीज़े आपको याद रखनी है, अब इसका impact क्या है global warming का world level पे, तो आपको sea level में rise देखने को मिल सकता है, rain pattern में आपको change देखने को मिल सकता है, extreme events जो होते हैं, जैसे heat stroke हो गया, ya heaped wave होगी, flooding, hurricanes, cyclones, इनकी frequency में आपक ice cap है, glaciers है, उनकी melting और ज्यादा fast हो जेगी, और साथ की साथ आपको habitat loss और fragmentation और ज्यादा देखने को मिलेगी, उसके लावा कई बिमारियां होती हैं, जो मच्छर से फैलती हैं, तो बिमारियां और ज्यादा फैल सकती हैं, आपके जो coral reef हैं, extreme गर्मी होने के कारण, उनकी population उनमें कमी देखने को मिलेगी, उसके लावा plankton की death हो सकती हैं, और sea में भी temperature का आपको rise देखने को मिलेगा, और यहाँ पे भी dissolved oxygen आपकी कम हो जाएगी, और इसकी वज़े से वहाँ पर मिलने वाली जो diversity है वो और ज्यादा कम हो जाएगी, अब यहाँ पे मैंने आपको ए बिसिकली जो आपके climate change है, यह natural भी हो सकता है और human made भी हो सकता है, बट global warming हमीशा आपकी human made रहेगी, अब natural में यहाँ पर आगया जैसे volcanic eruption, plate tectonic moments, यह सभी आपके natural way में आगये, वेरास अगर बात किजए यहाँ पे तो greenhouse gas का emission इसका एक major कारण है, अब यहाँ पे आपको क्य चीजे देखने को मिलती है, वो लगबग लगबग similar है, आप एक बार ही देख लेना, आईए, अब बात करते है, state of global climate report के बारे में, जो 2020 में, world metrological organization ने published की थी, अब इसमें हमने यह देखा है कि जो आपकी greenhouse gas का emission level है, यह 2019 के मुकाबले 2020 में और भढ़ गया है, उसके है, और जो आपका average molecule per fraction था, मतलब जिसे हम कहते हैं कि कितने आपको carbon dioxide के particle मिल सकते हैं, part per millions में, तो वो भढ़ कर 414 हो जाएगा 2021 तक, उसके इलावा, जो आपके 80% marine area है, मतलब जहाँ पे भी आपको समुद्र वगएरा मिलता है, वहाँ पर at least हमने एक marine heat wave को encounter किया है, 2020 में, Siberia Arctic area में जो आपका temperature है, वो average temperature से 3 degree Celsius जादा increase हो रहा है, अब इसके बाद मैंने एक table बनाया है, जिससे आपको ये पता लग जाएगा कि आपके अलग-अलग global warming की जो gases हैं, यानि greenhouse gases हैं, वो किस तरह से आपको impact करते हैं, क्या उनके sources हैं, और क्या उनका global warming potential है, और atmosphere में कितन साल तक वो देखने को मिल सकते हैं, जिससे आपकी बात करें, water vapor की biggest contributor है, क्योंकि 80-90% air में आपको यही देखने को मिलता है, क्योंकि humidity की जब हम बात करते हैं, तो हमेशा आपको humidity या water vapor देखने को मिलती है air में, और ये आपकी एक बड़ी greenhouse gas है, अब क्योंकि इसके जो life span है वो बहुत छोटा है, तो इस वज़े से इसकी इतनी tension लेनी की जूर्थ नहीं है, इसके बाद आती है आपकी carbon dioxide, जो primary greenhouse gas है आपकी, अब कहां कहां से sources से निकलते हैं, इनके बारे में तो आप पढ़ सकते हैं, बट आपको बतातूं कि इसका global warming potential हम 1 लेते हैं, because इसकी comparison में हम बाकी gases को देखते हैं, इसकी जो atmospheric life है, वो 50 से 200 साल तक हो सकती है, depending upon the conditions, इसके बाद अगली gas आती है आपकी methane, अब यहां पर आपको याद रख रहे हैं कि यह 21 टाइम जादा potent है आपकी carbon dioxide से, यारी यह जादा global warming करती है, बट इसमें हमार को relief यह मिलता है, कि यह जो आपकी methane है, यह जादा समय तक atmosphere में नहीं रहती है, उसके बाद nitrous oxide, जो कि N2O है आपकी, यहां पर आपको यह याद रखने है कि इसको remove करने के लिए आपको कुछ bacteria की मदद ले सकते हैं, या UV rays की भी आप help ले सकते हैं, लेकिन इसका जो global warming potential है, that is way high, 300 गुना जादा है आपकी carbon dioxide स और यह लगबग 120 साल तक रह सकती atmosphere में, तो इस वज़े से यह काफी dangerous है, उसके लावा आपने hydrofluorocarbon, perfluorocarbon, hexa, sulfur hexafluoride के बारे में सुना होगा, तो इनके जो greenhouse potential है, that are phenomenon, अब इनका जो global warming potential है, वो carbon dioxide से कई हजार गुना जादा है, आपको यह याद रखने है कि sulfur hexafluoride का global warming potential maximum है, और minimum आपको देखने को मिलता है, water vapors के case में, अब यहाँ पे जो इनका life span है, वो भी बहुत ज़्यादा है, that's why यह एक बड़ी problem हो सकते है, आने वाले future के लिए, अब देखे, जब भी हम किसी भी greenhouse gas के बारे में बात करते हैं, तो आपको एक चीज याद रखने है, य इसके कारण यह absorb कर सकती है, जितनी भी heat, अर्थ आक की radiate करती है वापस, अब इसमें हम दो चीजों को देखते हैं, में दी, पहला आपका global warming potential, जहां पर हम यह देखते हैं कि यह कितनी energy को absorb कर सकता है, तो that is given over here, उसके इलावा दूसरा देखते हैं हम atmospheric life, जिसमें हम यह दे that is in together, global warming potential, कहने का मतलब यह है कि warming potential को और lifetime को जब आप जोड देते हैं, that in total gives you global warming potential, मतलब अपने पूरे lifespan में यह कितनी energy 100 साल में absorb कर सकता है, that is global warming potential, इसमें आपको baseline रखनी है, carbon dioxide की यह आप याद रखना, उसके लावा आपकी काफी चीजों के बारे में तो मैं आपको बता ही चुका हूँ, उसके लावा black carbon और brown carbon के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ, फिर भी थोड़ा hint दे देता हूँ, जैसे brown carbon आपका organic matter को represent करता है, जो smoke में सी निकलता है, whereas black carbon आपका suit है, जो आपका, मैंने pollution topic में भी बताया था कि black particles निकलता है आपके धूरे में सी, that represents black carbon, आइए अब बात कर लेते हैं कुछ carbon sink के बारे में, उससे related कुछ facts के बारे में, जितना भी आपको boral forest मिलते हैं, मतलब higher latitude में जो आपको continuous forest मिलता है, वो जादा आपका carbon dioxide को absorb करता है as compared to आपके tropical rainforest, उसके लावा दुनिया में जितनी भी carbon मिलती है, उसका one-third हिस्सा तैगा और कुंडरा एरिया में बरफ के अंदर जमा है, अब अगर आपका ये जो permafrost है, ये melt करेगा आने वाले समय में, तो यहां से आपके बहुत सारे carbon release होने वाल है in the form of carbon dioxide and methane, तो इस चीज़ को भी आप याद रखना, तो यहां पर कुछ इस तरह के effects दे रखे हैं मैं आईए अब बात कर लेते है, climate forcing के बारे में, दिकिए forcing वो phenomena है जहां पर आपके climate के उपर impact परता है, मतलब अर्थ के climate के उपर impact परता है, अब ये दो तरह का हो सकता है, positive और negative, positive होगी forcing तो warming देखने को मिलेगी, अगर negative होगी तो आपको cooling देखने को मिलेगी, अब ये जो आ volcanic eruption होई, उसकी वज़े से आपकी forcing होगी, that is negative forcing, उसके लावा human made forcing भी होती है, माल लेजे मैं यहां से कुछ aerosol particle को release करता हूँ, और जिसकी वज़े से sunlight अर्थ पे आनी बंद हो जती है, या कम हो जती है, तो यहां से जो आपकी forcing होगी, that is human made forcing, उसके लावा radiative forcing भी होती है, जहां पे आप सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहे है, radiation जो अर्थ के ऊपर आ रही है, उसको alter कर रहे है, अब यहां पे भी आपको positive negative देखनी को मिलती है, मतलब temperature में increase देखनी को भी मिल सकता है, और decrease देखनी को भी मिल सकता है, natural forcing में आपको बता चुका हो, और human forcing भी आपको बता forcing देगे, क्योंकि यहां पे आपको climate में positive impact देखने को मिलेगा, मतलब आपकी global warming और ज्यादा increase होगी, अब यह देखिए positive और negative सिर्फ temperature के बढ़ने और घटने के हिसाब से है, आपके उपर impact के हिसाब से नहीं, उसके लावा अगर human generated aerosols के बारे में बात करें, तो यहां पे यह आपको cooling effect दे सकते हैं, क्योंकि यह आपके sun की sunlight है, उसे reflect back करेंगे, तो इसकी वज़े से आने वाले समय में sunlight की penetration अर्थ के उपर कम हो सकती है, अब scientist की क्या prediction है, देखिए 2030 तक आपकी glacier melt होने start हो जाएंगे, जिसकी वज़े से बहुत जादा threat देखने को मिलेगा आपको aquatic और terrestrial ecosystem के उपर, इसकी जो impact होंगे वो बहुत जादा होंगे आपके food and agriculture security पे, आपके health के उपर बहुत जादा repercussion देखने को मिलेंगे इससे, क्योंकि आपके pest और disease के attack और जादा बढ़ जाएंगे, खासका dengue, malaria इन सब के, उसके लावा atmospheric air circulation के अंदर change आएगा, जहां पर आपको cyclone जैसी conditions और जादा देखने को मिलेंगे, उसके लावा ecosystem में change आएगा, forest fire जैसी घटनाए और जादा common हो जेंगे, और economic losses तो इसके कारण आपको देखने को मिलेंगे, आईए अब बात करते है climate change से किस तरह की आपको चीज़े देखने को मिल सकते है future में, देकि climate change हो बढ़ेगा तो rainfall pattern बहुत जादा erratic हो जाएगा, अब इससे जो आपके soil के अंदर water absorption है, या तो वो एकदम से बढ़ जाएगी या घट जाएगी, अब मानेजे rainfall कुछी दिनों में बहुत जादा हो गई तो इससे flood like condition हो जाएगी, बट पानी soil के अंदर जादा नहीं time में आपके water table और जादा decline करेगा और इसकी वज़े से आपके drought और agriculture में losses देखने को मिलेंगे, साथ की साथ जब पेडों को पानी नहीं मिलेगा time पे या flooding like situation दिखेगी, तो इससे biodiversity के ऊपर भी a deep impact पड़ेगा, इसके लाबा बात कर लेते हैं sea level पे किस तरह के आपको changes देखने को मिलेगा, although यह जो rise है वो uniformly होगा throughout the world, अब ऐसा हो सकता है कि किसी area में यह जो sea level है कुछ जादा rise करजे, किसी area में यह थोड़ा कम rise करे, अब यह जो आपके sea level में changes देखने को मिलता है, यह दो वज़े से देखने को मिलता है, एक होता है tectonic change, जैसे आपने हाल फ प्लेट थी, यह continental plate थी, और यह आपकी oceanic plate, अब यह plate आपकी uplift होगी, यह plate आपकी submerged होगी, तो इसकी वज़े से आपके sea level में change देखने को मिल सकता है, बट यह जो change है, यह tectonic activities की वज़े से देखने को मिला तो वो अलग है, बट एक होता है आपका eustatic change, अब यहाँ पर क्य के इलावा, mid ocean ridges में भी आपको change देखने के कारण eustatic changes देखने को मिल सकते है, अब जैसा कि आपको पता है कि इंडिया के पास 3516 km की coastline है, जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, mainland में लगभग 5422 km की आपकी coastline है, अगर islands की बात करें तो लगभग 2094 km की हमारी coastline है वह change हो रहा है, तो country की नाकेबल trade के ओपर impact पड़ेगा, बलकिन जो 3000 से ज़्यादा गाउं आपके coastal area में है, और 1000 से ज़्यादा आपके islands जो है, इन सभी के ओपर आपको impact देखने को मिल सकता है, अब इसके लिए बहुत सारे factors आपके responsible हैं, जैसे anthropogenic activities, इसमें आप लिया सकते है industrial revolution, carbon dioxide emission, जिसमें हम burning of fossil fuel भी लेके आ सकते हैं, oil और gas की drilling की वज़े से भी बहुत सारी methane आपकी release होती है, और methane आपके carbon dioxide से ज़्यादा potent है, तो इस वज़े से आप देखते हैं कि sea level में आपको change देखने को मिल रहा है, अब deforestation को तो आपको पता ही होगा कि जितना ज़्याद carbon sink आपका कम होता जाएगा, और जितना ज़्यादा आपका carbon sink नीची आएगा, उतने ही ज़्यादा आपकी global warming increase होगी, उसके इलावा Arctic area में जो आप ships वगएरा लेके जाते हैं, ये जो ice breaking ships हैं, इसके कारण भी आप ये देखते हैं कि जो ice एक साथ होती है, तो albedo value maintain रहती है जैसे आपने उसे break कर दें, वो melt होने लगेगी, albedo value decline होगी, इससे आपको देखने को मिलेगा और ज्यादा ice melting, अगर ice और ज्यादा melt होगी तो इससे problem ही होगी कि sea level आपका rise होगा, अब इससे impact क्या देखने को मिलेगा, देखो coastal area में आपको flooding देखने को मिल सकती है, उसके area का बिलकुल तबाह हो सकता है, tourism के उपर impact पड़ेगा, कही न कहीं आपके coastal area में जो hazards है, चाहे health के related हो, चाहे climate के related हो, वो दोनों ही आपके increase हो सकते हैं, अब इसके लिए आप बहुत सारे counter measures भी ले सकते हैं, तीकि इसमें एक चीज मेंशन नहीं है, आप mangroves को जादा से ज allocation of resources भी कर सकते हैं, हाल फिलाल में इस sea level के change के कारण हमने कुछ चीजे देखी हैं, जिसे बहुत से small आपके atolls हैं, जो आपको लक्षदीप area में मिलते हैं, वो डूबने लगे हुए, जिसे आपका पराली 1 है, ये island आपका लक्षदीप में था, ये sink कर चुका है, पराली 2 लगबग 10% के आसपास sink कर चुका है, आने वाले समय में, UNIPCC की जो report है, 5th report, उसके according, sea level लक्षदीप में 0.6 meter तक बढ़ेगा 20 सालों में, और इससे ये problem और ज़्यादा बढ़ सकती है, तो ये ही कुछ जानना important था आपका climate change के बारे में, आईए, अब बात करते हैं, mitigation strategy के अब दिखें, आप सभी को पता होगा कि कोल को हम कितना ज़्यादा use करते हैं, energy generation में, अब अगर हम कोल को clean करके use करने लग जाएं, तो इससे बहुत ज़्यादा improvement देखने को मिल सकती हैं, अब जैसे कि आपको पता है कि इंडिया में जो कोल मिलता है, उसमें ash content बहुत जाद और impurity तो उससे भी जादा है, तो इस वज़े से जब हम इस कोल को burn करते हैं, तो इसमें ना केवल carbon dioxide और carbon monoxide produce होती है, बलकिन साथ की साथ बहुत सारी acid gases produce होती है, जैसे nitrogen oxide या आपकी sulfur oxide, जिसकी वज़े से environment के उपर बहुत negative impact पड़ता है, अब यहाँ पर इस चीज के लिए हम बहुत सी technique को इस्तमाल कर सकते हैं, जैसे हम coal को wash कर सकते हैं, धो सकते हैं, उसके लावा हम unwanted minerals को वहाँ से हटा सकते हैं, क्या कर सकते हम इसे crush कर सकते हैं, माले जीए coal को छोटे-छोटे टुकडों में बाट दिया, इसके बाद इसे liquid में dip किया और वहाँ से impurity हमने हटा द हम coal को combine करवाते हैं और इससे हम produce करते है syngas को अब यह जो आपकी syngas है इसमें आपको carbon monoxide तो मिलती है पर इसके साथ मिलती है hydrogen भी यह थोड़ी clean है और इसको burn करके हम turbine को move करवाके electricity भी generate कर सकते हैं तो rather than आप coal को directly burn करो gasification से आप उसे syngas में convert कर सकते हैं इसके बारे में मैंने यहाँ पर बता रखा है उसके इलावा आप wet scrubber flue gas desulfurization system को use कर सकते हैं जहाँ पर आप sulfur dioxide को remove कर सकते हैं जिसकी वज़े से acid rain होती है basically इसमें हम spring flue gas को limestone के साथ यूज़ करते हैं और water के साथ यूज़ करते हैं जिसके कारण हम इस sulfur dioxide को environment में release नहीं होने देते हैं तो कुछ हम scrubbers को use कर सकते हैं इंडिया इसके उपर work भी कर रही है जिसकी वज़े से आने वाले समय में 15-20% efficiency increase हो जाएगी इंडिया के power sector की thermal sector की जहां पर हम लेके आ रहे हैं super critical और ultra super critical thermal power plant उसके लावा आपको ये भी याद रखना है कि हम carbon sequestration से भी carbon emission को कम कर सकते हैं अब carbon sequestration क्या होता है मान लीजे एक thermal power plant है इसमें सी बहुत ज़्यादा धुवा निकल रहा है अब मैं किसी तरह से इस धुवे को collect करूं इसमें सी carbon dioxide को अलग करूं और इसे एक cluster या drum में store करके किसी ऐसी जगा पर store कर दूँ जहां से ये environment में वापस enter ना कर सके तो इस process को आप क्या कह देंगे carbon sequestration और ये natural way में भी आपको देखने को मिलता है जैसे आपके plant से ये carbon dioxide को absorb करते हैं और काफी लंबे समय तक अपने अंदर ये store करकर रखते हैं इस carbon dioxide को बाद में इनका coal ब तो आप अपने food जैसी energy को drive कर सकते हैं जहां से carbon dioxide emit हो सकते हैं बट अगर long duration की बात करें जब हमने carbon cycle पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि ये fossil fuel की form में millions and trillions of air के लिए आपके system से बहार हो जाएगी ecosystem के अब यहाँ पर एक चीज आप याद रखना है कि इसमें 3 step होते ह पहला आप trap करेंगे separate करेंगे दूसरा आप carbon dioxide को फिर transport करेंगे और तीसरा फिर आप इसे store करेंगे अब storing के लिए आपके पास बहुत सारे options हैं जैसे ocean sequestration के बारे में आपने सुन है जहां पर आप directly as a fertilizer directly inject कर देंगे carbon dioxide को ocean के अंदर दूसरा आपका geological sequestration जहां पर आप यहां पर मैं चाहता हूं कि store कर दो इस carbon dioxide को या कोई oil का कुवा है वहां पर मैं इसे store कर दूँ तो that has a great potential उसके लावा plants के अंदर भी आपको बहुत ज्यादा potential मिल सकते हैं तो यहां पर आप soil और vegetation के अंदर भी इसे store कर सकते हैं और इसे कह देंगे अब terrestrial sequestration अब आपको याद रखने हैं कि geological sequestration में आपके तीन अलग-अलग mechanism को आप यूज कर सकते हैं पहला है hydrodynamic trapping जहां पर आप gas को trap करते हैं low permeable rocks के बीच में जहां पर आप इसे pass नहीं करने देते हैं किसी rock के थूरू ताकि हम इसके entry band कर सेके environment के अंदर उसके लावा solubility trapping भी है एक hydrodynamically trap कर देते हैं किसी area में मतलब इस combination को आप कहीं छुपा के रख देते हैं जहां पर यह वापिस environment में enter ना खरें तीसरा method आपका mineral carbonization अब यहां पर आप calcium के साथ इसे react करवा के कहीं भी store करके रख सकते हैं calcium iron जिस मर्जी के साथ आप इसे react करवा सकते हैं अगला तरीका है आपका carbon sink आप sink और sequestration में ज़्यादा फरक नहीं है आप एक चीज़ समझिए जब आप carbon sequestration करते हैं और यहां पर आप carbon को कहीं छुपा के रखते हैं that is carbon sink अब यह जो आपकी carbon sink है यह कोई अलग process नहीं है यह आपका normal एक process है जो carbon sequestration का ही सब part है आप कह स mangroves इन सभी जगा पर carbon को छुपा के रख देते हैं whereas artificial में आप क्या करते है तो depleted आपके oil reserves होते हैं या कोई mines है वहां पर इस carbon को store करके रख सकते हैं तो that is about carbon sink अब यह जो आपकी carbon sink के है दो तरहां के हो सकते है green carbon और blue carbon green carbon मतलब आप उसे remove करेंगे photosynthesis के तुरू और blue carbon मिल्स आप इसको use करेंगे marshes को mangroves को और sea grasses को इस carbon को store करने के लिए तो यह दोनों में फरक है that is it जो आपको पता होनों चाहिए यहाँ पर plant और soil में store होगा यहाँ पर आपके marine organisms plants और sediments में store होगा इसमें आपको a forestation और reef forestation क के ओपर focus करने की जूरत है blue carbon आपको सभी जगा देखने को मिलता है सिवाई ठंडे इलाकों में क्योंकि वहाँ पर आपकी biodiversity वैसे ही कम होती है इसके लावा blue carbon initiative के बारे में भी आपको पता होना चाहिए जो conservation international IUCN और intergovernmental oceanic commission ने मिल के launch किया था अब यहाँ पे हम क्या कर रह रहे हैं उसको improve करने की कोशिश करें मतलब जो भी आपकी local national और international organizations है उन्हें एक साथ लाने की कोशिश कर रहे हैं यह comprehensive method है जिससे हम carbon की accounting करेंगे अब यहाँ पर यह एक incentive based mechanism है और इसके अंदर हम climate mitigation के उपर research conduct करेंगे carbon credit अब यह भी एक बहुत amazing तरीक है जो Kyoto protocol से निकल के आया था आपका अब यहाँ पर क्या होता है basically माल लिजे आप एक ton carbon को environment में एंटर करने से रोकते हैं चाया आपने इसके लिए solar power plant लगा है wind power plant लगा है जो मर्जी लगा है आपने कोई technology लगाई हो आपने 1 ton carbon को emit होने से environment के अंदर अब आपके पास यह एक ton unit आगी आप चाते कि इस एक ton unit का जो आपका certificate है जो आपको बचाने पर यह certificate मिला है आप इसको international market में कहीं बेचना चाते हैं तो आप जाएंगे carbon market में अब यहाँ पर कोई आपका potential buyer होगा तो वो आपके इस product की जगा या आपके certificate की जग आपको पैसे देगा अब इससे जो आपका buyer country है उसकी carbon emission की जो target है उसे fulfill करने में easy रहेगा अब यह आप दो तरीके से कर सकते हैं या तो आप new technology को adapt कर लीजे या आप developing countries के साथ eco friendly technology को transfer करने में और implement करने में help कीजे यहाँ पर in credit का biggest seller है आपका China that having 73% market और उसके बाद आता है आपका India although India में भी पहली बार आपकी carbon credit की exchange खोली गई है इसको हम multi commodity exchange के अंटर खोले है तो यह Asia में पहली बार हम ने किया है उसके लावा last technique है आपकी carbon offsetting अब यहाँ पे मैंने कुछ Kyoto protocol के बारे में आपको data दे रहा है that you can read वैसे तो मैंने आपको इसके बारे में बहुत कु that is the last topic of the day इसके बाद कुछ important facts हो गया रहा है जिसको हम एक बार तुरंत जल्दी से देखेंगे carbon offsetting अब इसमें क्या है माल लिजए आपने कोई carbon emission का reduction का project लिया कहीं और माल लिजए इंडिया में किया अपने project और इसके बाद आप उसके credit को खुद लेते हैं that is carbon offsetting बतलब आपने project लिया कहीं और किसी country में आपने solar power plant या wind power plant को establish किया उसके बाद उससे जो credit generate हुआ वो France ने इंडिया में 4000 मेगावाट का power plant लगाया और power plant किसका solar का इसने इसके लिए पैसा पुसा सब दिया अब होगा क्या इससे जितना carbon emission में कमी आई होगी उसके लिए credit जाएगा किसके पास France के पास तो इसे कह देते हैं आप carbon offsetting अब यहाँ पर आपको एक तीर दो निशाने देखे एक तो आपका carbon emission कम हो गया और दूसरा यहाँ पर आपको एक बहतर business deal भी मिलगी इसके लावा जो आपकी country है उसको भी बहुत सारे benefit है उनकी employment opportunity increase होगी community की development increase होगी education का स्तर बढ़ेगा और कई essential services के ऊपर भी आप इससे impact कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर एक चीज का ध् इंडिया में यह आपका plant लगा तो इंडिया भी इसे count करें और फ्रांस भी इसे count करें यह सिरफ और सिरफ फ्रांस के case में ही count होगा तो that is it about carbon offsetting आईए अब देखतें कौन से sector से कितनी आपकी carbon emission होती है सबसे बड़ा sector है आपका power sector उसके बाद agriculture and land use इससे भी बहुत जादा carbon emission होती है industries 21% transportation 14% other services that is around 10 to 16% जिसमें आपकी building भी आ जाती है इसके लावा आप carbon tax भी रिलिवी कर सकते है जिसे European Union ने अभी हाल फिलाल में किया है अब यहाँ पर आप चाह करते है कि जितना आप carbon product को use करेंगे उतना जादा आपको पैसा pay करना पड़ेगा यह एक तरह का debturance create करता है और जिसकी वज़े से person discourage होता है carbon products को use करने में जैसे fossil fuel को use करने के लिए discourage करना हो तो आप petrol के उपर tax increase करतीजे automatically लोग other alternatives की तरफ shift करने लग जाएंगे इसके लावा geoengineering को आप use कर सकते हैं जहां पर आप कुछ ऐसी workable technologies के उपर work करते हैं जिससे आप या तो solar radiation को अर्थ पे आने से रोख पा रहे हैं या आप temperature में change आने से रोख पा रहे हैं या आप यह कह सकते कि carbon dioxide के absorption में आप increment कर रह देखते हैं तो इससे sulfur dioxide को आप क्या करेंगे stratosphere में release करेंगे अब stratosphere में यह cooling effect देता है बट यह आपकी solar radiation को कही न कहीं block कर देता है जिसकी वज़े से earth के ऊपर cooling effect देखने को मिल सकता है उसके इलावा shooting of mirror into space अब इससे क्या होगा आप कुछ हिस्सा मालिजे आप greenland के area जितन एक शिशे का टुकडा earth और sun के बीच में रख देते हैं तो इससे क्या होगा कि earth कुछ percent आपकी light को वापिस throwback कर देगा और इसकी वज़े से earth के ऊपर solar radiation कम हो जाएगी और यहाँ पर आपको इतनी ज़्यादा global warming देखने को नहीं मिलेगी उसके लावा आप use कर सकते iron का भी अब iron को अगर आप plankton को देंगे तो plankton में growth देखने को मिलती है जितने ज़्यादा आपके plankton बढ़ेंगे उतनी ज़्यादा वो photosynthesis करेंगे और जितनी ज़्यादा वो photosynthesis करेंगे तो उससे global warming जो है आपकी वो उतनी कम हो जाएगी because यह photosynthesis करने के लिए carbon dioxide का use करेंगे इसके लावा हम clouds को और white कर सकते हैं अब इसके लिए आपको क्या करना होगा आप देखे एक cloud को अगर white करते तो इससे क्या होगा top layer में जो आपकी light आती है वो वापिस reflect हो जेगी atmosphere में अब इसके कारण यह होगा कि जो आपकी radiation वो अर्थ के उपर कम पहुंचेगी और इससे अर्थ के उपर warming इतनी देखने को नहीं मिलेगी उसके लावा आप building के उपर fake trees design कर सकते हैं जो artificially capable हो कम से कम एक 10 carbon dioxide को हर रोज capture करने के लिए अब यहाँ पर यह बिलकुल आपके photosynthesis को replicate करेंगे तो इस तरह के आपके projects जो हैं वो geo engineering के अंडर आ जाते हैं उसके लावा आप bio fuels को भी use कर सकते हैं अब दीकिए fossil fuel और bio fuel में क्या फरक है दीकिए bio fuel आपके जल्दी बन जाते हैं मतलब कुछ दिनों में कुछ महीनों में या कुछ हफ्तों में बन सकते हैं अब यहाँ पर आप organic matter को change कर देते हैं fuel के अंदर जिसे अगर आप burn करते हैं तो उतना ही आपका carbon produce होता है जितना उसे बनाने में लगता है मतलब मान लीजे आप एक crop को grow करते हैं इस ताइम पे इसने जितनी carbon dioxide को absorb किया है उतना ही आप carbon release करेंगे atmosphere के अंदर तो in total बात कीज़े तो यहाँ पर आपका जो circle है वो zero रहेगा मतलब एक पेड ने अपने growing season के time पे लगबग एक टन carbon dioxide को absorb किया अब इसको अगर मैं burn करूँगा biofuel बना कर तो इससे एक टन carbon dioxide ही emit होगी तो जितना generate हुआ उतना ही use हुआ जितना generate हुआ उतना ही use हुआ तो net zero emission हो गया इसके इलाबा यह biofuel आपके solid liquid और gaseous तीरों state में ह हो सकते हैं जिसे आप use कर सकते हैं किसी भी चीज में चाहे transportation में stationary, potable, किसी भी form में यह आपके replace कर सकते हैं petrol, diesel और fossil fuel को अब यह जो आपके biofuels है इसमें bioethanol, bio diesel, bio gas और बहुत से आपके fuels आ जगते हैं अब इनकी 3-4 अलग generation है देखो पहली generation में क्या होते हैं जो आपके food products ह जैसे sugar हो गया, vegetable oil हो गया, animal fats हो गया, आप इनको conventional technology के through convert करते हैं biofuel में अब इससे आप bio alcohol, bio diesel, इस तरह के biofuel को generate कर लेते हैं इसमें problem यह है कि आपके food security के उपर भी उतना ही impact पड़ेगा second generation में आप क्या करते हैं non food crops को इसके लिए use करते हैं जैसे किसी पेड़ का तना हो गया, जैसे rice का उपर का छिलका हो गया, या wood की chips होगी इनको use करके आप cellulose ethanol या bio diesel को form करते हैं अब यहाँ पर आपके food से लेके कोई competition नहीं लेकिन third stage में क्या होता है हम एक खेत लेते हैं इसमें algae को grow करते हैं और इस algae से हम biofuel को generate करते हैं इसमें आ जाता है आपका butanol अब चौती stage में क्या होता है कि हम genetically engineered एक crop को लेते हैं इससे biofuel बनाते हैं और उसके बाद जो आपका residue रह जाता है उसको further second generation technique को use करके उसको एक बाद फिर से fuel generate करते हैं मतलब यहाँ पर एक बारी में दो बारी आप fuel generate कर लेते हैं अब आ जाता है आपका biomass अब यह last है इसके बाद आपको कुछ नहीं पढ़ाऊंगा मैं इसके बाद अपना एक lecture रह जाएगा that is it अब biomass क्या होता है यह भी आपका एक renewable energy है जिससे आप generate करते हैं जितना भी आपका carbon containing waste है उससे अब य जैसे timber industries say agriculture crop या आपके जितने भी grassi या woody trees होते हैं वहां से जो आपके residue वगरा निकल रहे ना या आपका savage waste है वहां से आप biomass generate कर सकते हैं जिससे आपने gober gas के बारे में सुना है ना या bio gas के बारे में that is your biomass तो इस चीज को हम थोड़ा थोड़ा करके समझ लेते हैं अमाल ल पर एक चीज़ समझिए कि यह जो biomass है इसको जलाने के time पर आपको fossil fuel को burn करने की जूरत नहीं मतलब उतना ही आपके coal की wastage जो है वो रुख गई वहां पर अगर आप biomass को use करेंगे तो कहीं न कहीं उस waste को handle करने की जो आपकी problem है वो दूर हो गई और साथ की साथ वहां से आप living things है अपने life cycle में जितना carbon dioxide को absorb करते हैं उतना ही carbon dioxide को release करते हैं जब यह burn होते हैं तो कहीं न कहीं once again इससे जो आपका carbon emission है वो कितना हो गया zero तो इस वज़े से इसे promote करने की जूरत है और इसी चीज़ को यहां पर इस statement में मैंने explain कर रखा है थोड़ा ध्यान से पढ़ लेन आईए अब बात कर लेते anaerobic digestion की या biomethaneation की अब यह एक ऐसा प्रोसेस है जहां पर आप micro organisms को use करके anaerobic decomposition के थूँ किसी bio degradable waste को methane rich कर रहे हैं अब यहां पर आप तीन function perform कर रहे हैं एक तो hydrolysis, acidogenesis और methanogenesis इससे आपकी जो energy produce होती है that is rich in methane आईए अब बात करते है combustion और incineration की अब देखे जब आप directly in the presence of excessive air किसी चीज को burn कर देता है high temperature पे that is combustion या incineration अब यहां पर आपकी energy भी बहुत जादा produce होती है और gases भी निकलती है थोड़ी बहुत ash भी बट इस combustion से आपका heat content लगभग 65-80% निकलता है तो यह भी आपका एक अच्छा source हो सकता है biomass का अब यहां पे paralysis में क्या होता है कि आप chemical decomposition करते हैं किसी भी organic matter की through heat अब यहां पे आप in absence of air इस organic matter को burn करें मतलब thermally breakdown करें जला नहीं रहें बस उसको तोड़ने की कोशिश कर रहें अब यहां से एक gas produce होते है that is syngas जिसके बारे में हम पहले भी बात क कर चुके अब gasification और syngas production में आपका फरक क्या है दीखिए syngas में आप absence of air में करते हैं यहां पर आप limited air देते हैं जिससे आपकी produce होते है producer gas तो इस चीज का हलका फुलका difference है जिसके बारे में आपको पता होना चीए carbon monoxide लगबग 25% hydrogen and hydrocarbon 15% और carbon dioxide and nitrogen लगबग 60% अब next है आप का co generation कि साथ में मिलके कुछ चीज कर रहे हैं मतलब यहां पर आप एक fuel से दो form of energy को derive कर रहे हैं पहला तो आपका हमेशा heat होगा और दूसरा आपका electricity या mechanical energy कुछ भी हो सकता है जैसे आपको conventional जैसे आपको conventional power plant के बारे में पता है न वहां पर आप coal को burn करते हैं coal को burn करने से आ आप turbine को move करवाते हैं कैसे steam produce करके तो यह जो आपका process से turbine को move करवाने का that is mechanical energy जिससे बाद में electrical energy generate हो रही है बट initially वहां पर क्या generate हुई थी heat energy तो that is co generation तो यही कुछ आपको जाना important था और इसी के साथ हमारा खतम होता है environment का एक major chunk अब कल के lecture में हम कुछ important चीजों के बारे में बात करेंगे miscellaneous topic के अंदर और देखेंगे कि इंडिया ने climate change में किस तरह के initiative लिये हैं तो यही दो topic हमारे रहते हैं और कल हमारा environment topic short shot complete हो जाएगा इसके बाद मैं आशा यह करता हूँ कि आप हफते या दो हफते बाद इसको एक बार revise जरूर कर लेंगे almost यह आपके 10-12 घंटे का lecture है तो आप एक संडे को आधा भी इसमें invest कर देंगे न तो एक बार आप बढ़िया से इसे revise कर सकेंगे उसके लावा जितने जादा आप questions की practice करेंगे उतना जादा आपको इससे help मिलेगा आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे climate change से related कुछ international organization के बारे में कुछ funds के बारे में और साथ की साथ हम discuss करेंगे कि government of India ने किस तरह के initiative लिये है climate change से deal करने के लिए इसके लावा मैं आपके साथ एक ppt शेर करूँगा जिसमें कुछ important projects के बारे में लिखा होगा अब यहाँ पर समझाने लाइक जादा कुछ था नहीं तो मैं आपके साथ इसकी detail शेर कर रहा हूँ अब थोड़ा बहुत इसके बारे में पढ़ लेना जो भी topic आपका news में रही उसके लावा एक overview तो सभी के बारे में आप ले ही सकते हैं अब यह projects किस चीज़ से deal करते हैं generally आपके जो bio diversity के लिए projects government ने start की हैं जैसे आपका project tiger हो गया project crocodile हो गया या vultures के लिए कोई conservation program start किया है तो इन सभी के बारे में मैं आपको एक pdf share करने वाला हूँ आप इसको read कर लेना ज्यादा इसमें समझाने वाला तो कुछ नहीं है और अगर हम हर एक के बारे में पढ़ेंगे तो हमारा time waste ज्यादा होगा क्योंकि UPSC armament उन topic से question पूछता नहीं है until और unless वो topic news में ना रहे तो इस वज़े से मैं इसके उपर ज्यादा concentrate नहीं करूँआ आईए अब बात करते हैं global environment facilities की आईए आज का topic स्टार्ट करते हैं जहां पे हम बात करेंगे global environment facility के बारे में अब ये आपकी एक unique partnership है जिसमें बहुत सारी multilateral agencies एक साथ हाई अब यहां पर ना केवल आपकी UN की agencies बलकिन कुछ multilateral banks, national entities और international NGOs एक साथ मिलके आए इस fund के trustee हैं आपके world bank और यहां पे आपको एक चीज़ याद रखनी है कि यहां पे जो fund है वो हर country को नहीं मिलता है यहां पे fund सिरफ आपकी दो particular type of country को मिलता है जैसे आपकी developing countries, least developed countries और economies in transition तो इनी को इस fund में इसी पैसा मिलता है इसे establish किया गया था Rio art summit से एक दिन पहले ही मतलब शाम के टाइम पे अब इस project में 6 मुख्य चीज़ों पे focus किया गया है पहला bio diversity को हम कैसे conserve करें, climate change से हम कैसे निप्टेंगे, इसके लावा international water bodies के बारे में यहां पे focus किया गया है land degradation, desertification, deforestation, ozone depletion और persistent organic pollutant के उपर focus करता है यह आपका green environment facility अब यहां पर यह 5 आपके मुख्य international environmental convention के लिए financial mechanism provide करता है पहला है आपका मीना माटा जो मैंने आपको बताया था mercury से related है दूसरा है आपका Stockholm convention जो P.O.P. से deal करता है तीसरा है आपका United Nation framework convention on climate change चौता है आपका United Nation convention on biodiversity और लास्ट है आपका United Nation convention to combat desertification इन 5 convention के लिए financial mechanism का काम करता है यह global environment facility आईए अब जान लेते हैं red plus के बारे में क्योंकि recent time में ये बहुत news में रहा है तो इस वज़े से इसके बारे में आपको जानना थोड़ा important हो जाता है और लास्ट लेक्शर में मैंने इसके difference के बारे में आपको पढ़ाया था जहां पर मैंने आपको compare किया था red को red plus से तो आज हम बात करेंगे red plus के बारे में इसका पूरा नाम है reducing emission from deforestation and forest degradation यह आपका mechanism develop किया गया था UNFCCC के under अब यहां पर एक तरह से आपके जो जंगल है उनके बारे में बात की गई है अब बात यह है कि जो आपके जंगल है वो कहीं न कहीं आपके carbon को store करते है और उनकी क्या financial value है कितना पैसा वो आपका बचाते है इसके बारे में बात की गई है इस red plus initiative में कहीं न कहीं यह आपकी developing countries को emission को reduce करने के लिए incentivize करता है मतलब उन्हें पैसा provide करने की बात करता है यहाँ पे यहाँ पे माल लीजे आपकी एक country है ब्राजील ब्राजील में आप जानते हैं कि Amazon forest मिलते हैं अब अगर Amazon forest को काट के यह development के लिए जाते हैं तो इससे आपके world level पे climate change के उपर बहुत deep impact पड़ सकता है तो यहाँ पे ब्राजील को incentivize करने के लिए कि भहिया आप इस Amazon forest को ना काटिये इससे दुनिया का बला होता है इसके लिए एक financial mechanism डवलप किया गया है जहाँ पे developed countries पैसे देती हैं आपकी इन developing countries को जहाँ पर जादा जंगल मिलते हैं ताकि ये इन जंगलों को संभाल के रखें और काटे ना अब यहाँ पर ऐसा नहीं कि आपके यहाँ पे जंगल मिल रहे हैं और आपको पैसे मिल जाएंगे यहाँ पर आप देखते हैं कि एक result based payment module है जहाँ पर आपके जो action है उनके basis पर आपको पैसा मिलता है अब यहाँ पर हम desertification और forest degradation से परेहट के बात करते हैं जहाँ पर हम बात करते हैं role of conservation के बारे में कि कैसे हम इसे conserve करेंगे forest को कैसे इसे हम sustainably manage करेंगे और कैसे हम अपने carbon stock को increase करेंगे इन सभी के बारे में बात होती है इस red plus initiative में अब यहाँ पे हम fund provide करते है north to south अब यह north to south क्या है जैसे माल लेजे दुनिया के अगर map पे आप नज़र डालेंगे तो यहाँ पे आगे north America इस side आगे आपका Europe, Russia वगएरा वाला पार तो यह जो आपकी north में जो countries हैं यह generally developed countries हैं और जो south में मिलती हैं आपकी वो generally developing countries है तो यहाँ पे यानि कि आपकी developed countries developing countries को पैसा देंगी यहाँ पे इससे ना केवल आप carbon emission को reduce करेंगे बलकिन आप inclusive development के ऊपर focus कर पाएंगे और biodiversity को improve कर पाएंगे साथ के साथ आप ecosystem की vital services को कहीं न कहीं ensure कर पाएंगे और secure कर पाएंगे और forest आपका एक बहुत महत्तपून factor है जिससे आप control कर सकते इस climate change को आईए अब बात करते है IPCC के बारे में अब यह IPCC के है यह एक UN की body है जिससे establish किया गया था आपकी UNEP और WMO द्वारा इससे establish किया गया था 1988 में Bruntland Commission की report के बाद उसके लावा यहाँ पे आपको objective याद रखना है इसका यह सभी level पे आपकी scientific information को देना चाता है ताकि हम scientific information को use करके अपनी climate policy को design कर सके मान लेजे कुछ तथे इन्होंने सामने रखें XYZ अब इस तथे को जान कर Indian government अपनी policy को उस हिसाब से बना सकती है design कर सकती है इसमें यह help करते है although यह अपनी खुद की कोई research conduct नहीं करते हैं यह तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ इनकी जो report publish होती है उसे कहते हैं assessment report और इन reports में scientific और technical knowledge के इलावा आपकी socio-economic knowledge के उपर भी focus किया गया है अभी हाल फिलाल तक इन्होंने अपनी 5 report publish कर दी है छटी report अभी फिलाल में publish हुई तो है बट वो अधूरी है उसके उपर अभी भी काम चल रहा है आईए अब बात करते हैं National Greenhouse Gas Inventories प्रोग्राम के बारे में अब यह जो प्रोग्राम है इसे establish किया है आपके IPCC ने इसको objective यह है कि हम estimate करेंगे National Inventory जहाँ पर हम calculate करेंगे Greenhouse Gases के emission को और कितना आपने Greenhouse Gases को remove किया इसको मालने जहें आपने 100 unit Greenhouse Gases को emit किया है और आपने 105 unit को remove किया है तो इस तरह की calculation को हम calculate करेंगे इस प्रोग्राम के अंडर जिससे हमें यह पता लग सके कि आपने किस तरह के action लिये है UNFCCC की अपनी commitment के अंडर अब इसको mandate क्या दिया गया है जो भी आपका ये panel decide करेगा उस सभी तरह के function को ये perform कर सकते हैं आईए हैं आप जानते हैं Green Economy के बारे में देखिए Green Economy आपकी एक ऐसी economy है जहाँ पर आपको carbon emission कम देखने को मिलता है आप resources को better way में efficient way में utilize कर सकते हैं और यहाँ पर सबका साथ और सबका विकास है बतलब एक ऐसी economy जो अपने resources को अच्छे से इस्तेमाल करें यानि sustainable development के उपर focus करें carbon emission वहाँ पर कम हो और society में किसी भी तरह की disparity ना हो अब इस economy में आप focus करते हैं employment के उपर भी और income के उपर भी ना केवल यहाँ पर हम public investment को use करेंगे बलकिन हम private sector को भी encourage करेंगे ताकि वो भी इन चीजों में invest कर सकें अब यहाँ पर आपकी economic activities के लावा infrastructure और assets के उपर भी focus किया जाएगा यहाँ पर focus किया जाएगा कि हम कैसे reduce कर सकते हैं carbon emission और pollution को enhance कर सकते हैं अपनी energy को और साथ की साथ resources को better way में manage कर सकते हैं sustainably use कर सकते हैं और prevent करेंगे biodiversity की losses को अब यह जो आपकी green economy है यह कुछ चीजों के उपर focus करती है जैसे economy और investment के उपर साथ की साथ किस तरह का positive impact पढ़ रहा है आपकी society और environment के उपर sustainable consumption और production के उपर focus करते हैं employment और skill के उपर focus करते हैं और साथ की साथ हम focus करते है capital and infrastructure पे आईए आप जानते हैं tip के बारे में जो जर्मनी और आपकी European Commission ने 2007 में शुरू किया था इसके बारे में study आपकी conduct की थी पवन सुकदेव ने इसके बारे में भी हम कल बात कर चुके हैं बट थोड़ा detail में देख लिते हैं इसे दिखे जैसा कि आप जानते हैं कि आपकी biodiversity के loss से बहुत जादा impact पड़ता है आपकी economy पे और ecosystem पे तो कहीं न कहीं इसे जोडने की बात करते हैं हम इस tip program में जहां पर हम science और economy को एक साथ blend करते हैं ताकि हम एक practical action ले पाएं और ऐसी policy frame कर पाएं जहां पर ecosystem और economy एक साथ run कर सकें मतलब ऐसा ना हो कि development और environment के बीच में सी हमें किसी एक को choose करना हो ये दोनों ही hand in hand work कर सकें इस चीज के उपर focus करते हैं अब इनका काम है जागरुप करना लोगों को ताकि जो आपकी various economy हैं या countries हैं वो action ले सकें जिससे हम strengthen कर सकें ecosystem को अब यहां पर बहुत अलग-अलग चीजों पे focus किया गया है पाँच मेजर चीज हैं जैसे policy opportunity क्या है आपके national और international policy makers के लिए decision support जो आप local administration को provide कर सकते हैं या administrator को provide कर सकते हैं business risk, opportunity इस तरह की metrics को यह design करते हैं citizen और consumer की ownership को यहां पर वो define करते हैं ecosystem को लेके और साथ की साथ science and economic foundation के उपर हम work करते हैं जहां पे हम policy की cost या आपके in action की cost को decide करते हैं मालनेजे एक species को अगर आप save करते हैं तो इसमें कितना पैसा लगेगा और साथ की साथ अगर आप इसे save नहीं करते हैं तो आपको किस तरह के economic नुकसान देखने को मिल सकते हैं तो इसी बारे में बात करती है आपकी tip तो यही कुछ जानना आपको ज़रूरी था आईए जानते हैं Global Climate Finance Architecture को जहां पर हम सबसे पहले बात करेंगे Special Climate Change Fund की अब यह fund क्या है देखिए इसे establish किया गया था आपके COP7 में अब आपको याद करना है comment box में भी mention करना है कि COP7 हुआ कहां था यहां पर focus किया गया था adaptation पे, technology transfer पे और capacity building पे इसके लाबा यहां पर major focus था आपके energy sector पे transportation, industries, agriculture, forestry waste management और economic diversification पे अब इस fund के लिए आपकी operating entity है Global Environment Facility और यहां पर जो आपका fund है यह उन vulnerable developing countries को दिया जाता है जिन पे सबसे ज़्यादा impact देखने को मिलता है आपको climate change का next है आपका least developed countries fund देखिए जो आपकी developed countries है या developing countries है इन में फिर भी सामर्थे होता है कि यह अपने economy को उस हिसाब से ढाल सकते हैं जिस हिसाब से आपका climate change हो रहा है बट यह जो least developed countries है इनकी कुछ special need रहती है तो इसी वज़े से United Nations Framework Convention on Climate Change के under हमने यह LDFC को design किया था अब यहाँ पर इसे prepare करते हुए हमने इस बात का ध्यान रखा है कि हम help करेंगे in least developing countries की ताकि यह National Adaptation Program of Action को design कर सके, prepare कर सके और इन्हें implement कर सके अब यहाँ पर यह जो आपके National Adaptation Program of Action है यह आपके country driven strategy है मतलब ऐसा नहीं है कि सभी के लिए same होगा उन्हें जो लगता है कि जो उनकी immediate need है उनके उपर focus करेंगे जैसे water के उपर, agriculture के उपर food security के उपर, health के उपर और इसको भी operate कर रही है आपकी GEF यानि Global Environment Facility अब यहाँ पर मैं आपको एक उधारन दे देता हूँ जैसे माल लेजे बांगलादेश है बांगलादेश को लगता है कि भीया, मेरी water एक major problem है food security और health एक major problem है तो उनके लिए यहाँ पर इन्हें fund provide किया जाएगा Next है आपका strategic priority on adaptation program अब यहाँ पे हमने कोशिश ये कि हैं कि हम reduce कर सके vulnerability और climate के प्रती resilience को improve कर सकें और यहाँ पे भी आपका GEF एक important role play कर रहा है अब यहाँ पर हमने cross-sectoral approach को कहीं न कहीं encourage किया है जैसे diversity, climate change, ozone layer depletion, international water, land degradation इन सभी के उपर focus किया जा रहा है इस program के under आईए अब बात करते हैं climate investment fund के बारे में जिसका trustee है आपका world bank अब इसे implement करने के लिए आपके बहुत सारे multilateral development bank help कर रहे हैं अब इसका aim यह है कि हम सभी countries को उनके जो development goals हैं उनको fulfill करने में मदद कर सकें कहीं न कहीं उन्हें assist कर सकें आईए अब जानते हैं green climate fund के बारे में यहां पर green climate fund में हमने focus किया है developing countries पे अब यहां पे हम करना क्या जाते हैं देखिए जो इनके ambitious target है आपके UNFCCC के अंडर यह कैसे इसे attain करेंगे कैसे अपने climate change related strategies develop करेंगे उन्हें mitigate करने की कोशिश करेंगे जैसे climate change related जो भी problem है कैसे अपने goals को adapt कर पाएंगे इन सभी में मदद करेगा आपका green climate fund next है adaptation fund अब जैसा कि नाम से पता लग रहा है adaptation में मदद करेगा आपकी developing countries को और vulnerable countries को जहां पर आपको सबसे impact देखने को मिलेगा climate change का अब यह आपका Kyoto protocol के under establish किया गया था इस बात को आप ध्यान में रखना आईए अब बात करते है capacity building initiative for transparency के बारे में अब इसे create किया गया था on the request of parties जो आपकी UNFCCC के under आती हैं ताकि हम strengthen कर सके institutional mechanism को और technical capacity building कर सके non NX1 countries में अब मालेजे जैसे इंडिया है इंडिया के पास इतने resources नहीं है इतना fund नहीं है कि वो climate change से अकेला निपट सके तो उसके लिए help करेगी यह आपकी capacity building initiative for transparency in सभी countries के अब यह आपका mention है article 13 के under Paris Agreement next है आपका bio carbon fund इसको administer कर रहा है आपका world bank और यहां पे हमारा focus है adaptation और mitigation के उपर generally हम इसके अंदर focus कर रहे हैं red initiative पे अब red initiative कल मैं आपको बता चुका हूँ जो forest से deal करता है अब यहां पे भी हम support कर रहे हैं किनका developing countries का और यहां पे हम इनके अंदर emission को reduce करना चाहते हैं और इसके लिए हम testing करेंगे एक ऐसी approach अपनाएंगे जहां पर हम reduce कर सके deforestation को, land की degradation को sustainably हम forest को manage कर सके और climate smart agriculture को यहां पर promote कर सके इसके बाद आता है आपका global climate change alliance अब यह क्या है भला यह आपके European Union का एक alliance है यहां पे हम adaptation और mitigation के उपर focus कर रहे हैं और यहां पे हमारा objective यह है कि हम एक new alliance create कर सके climate change के लिए between your European nation और जितनी आपकी poor developing countries हैं उनके बीच में ताकि उनकी capacity building हम कर सके हैं इसके बाद आता है आपका global energy efficiency and renewable energy fund अब यह एक तरह का आपका public private partnership model है यहां पर हम maximize करना चाहते है private sector से जितना भी fund आ रहा है और साथ की आपके public sector से जो fund आ रहा है अब यहां पर इसे fund कर रहा है कौन European commission और इसे manage कर रहा है आपका European investment bank आईए अब जानते हैं clean technology fund के बारे में जिसे administer कर रहा है आपका world bank और यहां पर हम focus कर रहा है mitigation के ऊपर और इसे हमने develop किया था 2008 में इस fund को हमने बनाया था 2008 में अब यहां पर आपके दो multi-literal trust हैं जो इसके major donor है और इसमें हम कोशिश यह कर रहे है कि हम demonstrate कर सकें, deploy कर सकें उन low carbon energy technologies को जिससे हम long term में greenhouse gas के emission को कम कर सकें अब इसमें channelize कर रहे हैं हम काफी सारे आपके multi-literal banks को जैसे African development bank इंटर-American development bank, world bank group और बहुत से आपके और countries के program भी इसके अंडर आते हैं मतलब और बहुत से आपके financial mechanism इस program के अंडर आते हैं आईए, अब बात करते हैं World Metological Organization के बारे में यह आपकी एक specialized agency यह UN की जिससे establish किया गया था 1950 में date आपको याद रखने की जुरुत नहीं है WMO Convention के अंडर इसे कहिना के establish किया गया था इसका जो sectorate है वो जनीवा में है और यहाँ पे आपको याद रखने है कि इसकी जो supreme decision making body है that is World Metological Congress और यह 2-3 report आपकी publish करती है बट उसमें सी सबसे important है आपकी State of Global Climate Report 2020 जो recently मैंने आपको पढ़ाई भी है अब इसके according यह कहा जा रहा है कि जो आपका साल 2020 है वो सबसे hottest year रहा है और इससे पहले भी 2016-2019 में हमें गर्मी आम सालों के मुकाबले जादा देखनी को मिली है उसके लावा आपका Global Temperature Rise कर रहा है खासकर अगर हम बात करें Surface Mean Temperature की यहाँ पर आपको याद रखने कि January से लेके October के बीच में लगबग आपका 1.2 degree Celsius Temperature increase देखने को मिला है हमें Pre-Industrial Level से तो यह आपका Second Warmest Year था अगर हम Record के हिसाब से देखें इसे तो उसके लावा कल मैंने आपको बताया था कि लगबग 80% जो आपके Ocean Areas है उसमें at least हमने 1 Marine Heat Wave को देखा है 2020 में इसके लावा जो आपका Global Sea Level है उसमें भी Rise देखने को मिला है और Same Rise देखने को मिला है जैसे Extreme जो आपके Weather Event है वो जादा देखने को मिले है जैसे Tropical Cyclones increase हो चुके है Flooding आपकी increase हो चुकी है Heavy Rainfall देखने को मिलता है Short Span में आपको उसके इलावा Draught की Condition भी कुछ एरिया में आपको देखने को मिलती है मतलब कुछ एरिया में बहुत जादा बारिश हो रही है जिसकी वज़े से Flood हो रहा है और कुछ एरिया में आपकी इतनी कम बारिश हो रही है कि वहाँ पर Draught आ रहे है तो इन सभी के बारे में मैंने इन PPT में mention किया हुआ है आप एक बात देख सकते हैं आईए अब बात करते हैं United Nation Development Program के बारे में देखे ये जो आपकी Organization है UNDP इसका Headquarter आपको New York में देखने को मिलता है इसे बनाया गया था 1965 में और ये Development और Poverty Reduction के उपर Focus करती है इसकी Report आती है आपकी Human Development Report और इसके लावा ये Technical Sphere में और Investment में कहीं न कहीं देशों की मदद करती है मतलब किसी ने किसी के साथ Technical Tie-Up करना हो या Investment के लिए कुछ ढून रहा हो तो उसके लिए ये Help करती है दूसरी Country में अब जैसे माल लिजे दो Countries के बीच में Technical Support चाहिए या Investment से Related Corporation चाहिए तो इसके लिए ये आपकी UNDP Help करती है अब इनका Focus यहाँ पे ये रहता है कि लोगों की Life को ये Better कर सके तो इसमें ये Help करते है सभी Countries की इसके लावा Next है आपकी Organization United Nation Environment Assembly ये आपकी Governing Body है UNEP की और इसका Headquarter है Nairobi में इसे बनाया गया था 2012 में और ये आपकी Direct Outcome है Rio Plus 20 की जहाँ पे हम बात करते है Sustainable Development के बारे में अब ये आपकी Highest Decision Making Body है जो Environment के बारे में बात करती है अब यहाँ पे जितने भी आपके Environment से Related Challenges हैं जो World अभी Face कर रहा है उनको Address करने की कोशिश करते हैं अब ये जो आपकी Meeting है ये Set करती है Various Targets जो हमें Global Environment Sphere में Policy Making और Environment Law Making में हेल्प करते हैं मतब उन Priority को ये Set करने में हेल्प करते हैं आईए अब जान लेते हैं United Nation Environment Program के बारे में भी ये आपकी Global Environmental Authority है Leading Authority जो Promote करती है आपके Global Environment Agenda को और साथ की साथ ये Help करती है आपके Environment से Related जो भी Challenges है अब इसे Establish किया गया था 1972 में इसे आपने याद रखना है और इसका जो Founder थे उनका नाम है Markis Strong और इसका भी Headquarter आपका Nairobi में है जो की Kenya में है अब इनका एक Initiative है Faith for the Earth Initiative अब यहाँ पे हम Encourage कर रहे हैं Empower कर रहे हैं और Engage करने की कोशिश कर रहे हैं Regional Level हो International Level हो सब भी को हम एक साथ लाके Sustainable Development के उपर Work करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि हम Fulfill कर सके अपने Agenda 2030 को अब यह जो आपकी UNEP है इसकी कई Reports आते जिसके बारे में मैंने आपको कल भी बताया था जैसे Emission Gap Report हो गया आपका Global Environment Outlook Report हो गया और इन सभी Reports के बारे में भी मैं आपको एक PDF शेर करने वाला हूँ और बहुत जल्द ही उसके लिए भी एक Short Video मैं बनाऊंगा जिसको इसी Course में मैं Add करवा दूँगा और उसके लिए भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा और उनमें मैं इन सभी Reports को कवर कर दूँगा जिससे आपको अग्जाम को लेकि कोई परिशानी ना रहे आईए अब बात करते है Forest Carbon Partnership Facility के बारे में यह आपकी एक Global Partnership है Among the Government Businessmen, Civil Society और जितने भी आपके Local People है इन सभी के बीच में अब यहाँ पे हमारा Focus किस चीज़ पे है हमारा यहाँ पे Focus है Reduction of Emission के उपर और इसके लिए हम क्या करेंगे Deforestation को रोकने की कोशिश करेंगे Forest Degradation को रोकने की कोशिश करेंगे Forest Carbon Stock को Conserve करने की कोशिश करेंगे Sustainably Manage करेंगे अपने Forest को जिससे हम Carbon Stock को और ज़्यादा Improve कर सकेंगे in Forest Area में मतलब कुल मिलाके जो हम Red Plus में बात कर रहे हैं उसी के बारे में ये बात कर रहा है अब यहाँ पे जो आपका World Bank है इसको इसकी Responsibility दी गई है और यहाँ पर इसकी Help कर रहे हैं आपके Inter American Development Bank, United Nation Development Program और बहुत सारे आपके Delivery Partners भी है अब यहाँ पे इसका Objective के है लिखिए जो आपका Red Plus Program है इसको Implement करने के लिए Countries की Help करना उन्हें Financial और Technical Assistance देना यहाँ पर Pilot Basis पे Performance Based Payment System को कहीना के Adapt करवाना Sustainable आपके Livelihood को Generate करना Local Community के लिए ताकि वो Conserve कर सके Biodiversity को उसके लावा हमें Knowledge बढ़ानी है लोगों की Emission Reduction Program के थूँ आईए अब बात करते है Climate and Clean Air Collision के बारे में जिसे Develop किया गया था 2012 में अब यहाँ पर कुछ देशों ने मिलके United Nation Environment Program के साथ इस Program को लाँच किया था अब यहाँ पे आपकी कई Government, Public, Private सेक्टर की Entities, Scientific Institution Civil Society Organization इन सब ने मिलके यह कहा कि भाईया जो आपका Short-lived Climate Pollutants है उनको हम Reduce करने की कोशिश करेंगे Although इनकी जो दिन है मतलब जो आपके Pollutant है इनकी जो Life है वो बहुत छोटी होती है But still यह Responsible है आपके 45% Global Warming के लिए और यह आपकी Carbon Dioxide के महच थोड़ी ही पीछे है अब इसमें आ जाते हैं आपके Black Carbon, Methane Tropospheric Ozone Hydrofluorocarbons तो यह सभी इसमें आ जाते हैं तो इनका Potential है Global Warming का और इस वज़े से हम इन्हें Environment से Remove करने की कोशिश कर रहे हैं यहापके आईए अब बात करते हैं Arctic Council के बारे में अब यह आपकी एक Intergovernmental Forum है जो पर्मोट करती है Corporation और Coordination बिट्वीन जो आपके Arctic States है Arctic Indigenous Community है और जो वहाँ के Arctic Area के Local लोग हैं ताकि हम उस Area में भी Sustainable Development को पर्मोट कर सकें और इस Fragile Ecosystem को हम Protect कर सकें अब Fragile Ecosystem क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम यह vegetation जाला देखने को नहीं मिलती है बरफ ही बरफ है और यहाँ पर इस Arctic Council में आपके 8 Arctic States आते हैं जिससे आपने देखा होगा Arctic के आसपास यहाँ पर आपको Canada देखने को मिलते है Denmark देखने को मिलते है Denmark में आपका Greenland वाला एरिया भी आ गया उसके इलावा Finland, Iceland, Norway, Russia, Sweden और United States Alaska वाली साइट से तो यह countries आपको देखने को मिलती है तो इस Arctic Council के बारे में इतना ही जानना था आईए अब बात करते है National Clean Energy Fund के बारे में जिसे एक Create किया गया था 2010-11 में और यह एक Non-Lapsable Fund है Indian Government का Public Account के अंडर अब यहाँ पर इसके लिए Responsible है आपका Department of Expenditure जो की आपकी Ministry of Finance के अंडर आता है अब यहाँ पर इस Fund में पैसा कहां से आता है माल लिजे आपने कोई Industry स्टार्ट करी या कोई Project स्टार्ट किया जिसमें आप coal को यूज करें अब जितना आप coal यूज करेंगे उतना ही आपको पैसा जादा पे करना पड़ेगा मतलब जो Pollution करेगा उसको जादा पैसा पे करना पड़ेगा तो इस तरहां से ये आपका फंड पैसे जनरेट करता है अब यहां पर इस फंड को आप यूज कहां कहां कर सकते हैं जैसे Research में कर सकते हैं, Innovation में कर सकते हैं और इसमें आप Public और Private सेक्टर के अंदर Technology Development में भी Help कर सकते हैं और कहीं न कहीं आप Project की 40% की Cost को इससे दे सकते हैं अब Features क्या हैं इसके देखे, यहां पे हम Clean Energy Technology को कहीं न कहीं Adapt करने की कोशिश कर रहे हैं उन Methods को कहीं न कहीं Innovate करने की कोशिश कर रहे हैं Research and Development के ऊपर Focus करने की बात करते हैं और जो भी आपके ऐसे Project से जहां पे आप कहीं न कहीं Clean Energy को डवलप करने की बात कर रहे हैं उसमें जो Viability Gap Funding है उसके लिए भी इस Fund को यूज कर सकते हैं माल लिजे टोटल 100 रुपे लगने थे एक Project पे और जो उस Project को Implement कर रही है एजनसी वो इतना आपका Finance Create नहीं कर पाएगी उनके पास सिरफ 60 रुपे जनरेट हो पाएगे तो बीच में ये जो 40 रुपे का Gap है इसे कह देते हैं Viability Gap मतलब वो Project आपका Viable नहीं है बट उसको कहीं न कहीं Fund करने में Government help कर रही है क्योंकि Government को ऐसा लगता है कि उसका Climate के उपर बहुत जादा Impact देखने को मिल सकता है तो कुछ ये है आपका National Clean Energy Fund अब देखे इंडिया की Position जान लेते हैं ये Fund के बारे में तो हमने बात कर ली है कि इंडिया की क्या Position है Climate Change को लेके देखे चाइना और USA के बाद हम तीसे सबसे बड़े Greenhouse Gas के Amitr है अगर बात की जाए Emission Gap Report 2020 में जो Publish हुई है तो यहाँ पर ये का गया कि China, USA और European Union की 27 Countries और UK को मिलाने के बाद इंडिया चौथे नंबर पर आता है और यहाँ पर अगर आप बात करें तो इन 4-5 Countries का मतलब ये European Union को अगर हम एक ही मान ले तो लगबख 55% Greenhouse Gas की Emission इन 4 एरिया में ही आपको देखने को मिलती है अब भारत ने Recently Glassgo Summit में ये Commit किया है कि हम Climate Neutrality Target को Achieve करेंगे By 2070 और इसके लाबा हम अपने Carbon Intensity को Reduce कर देंगे लगबख 50% से By 2030 अब इंडिया में जो Major Source है Emission के That is Cold Power Plant जो आपके Rice Paddies है इनके जो Stable Burning है वो Cattles ये आपके तीन Major Pollutant है इंडिया के अंदर Emission के Major तीन कारण अब यहां पर इससे Problem क्या होगी लेकिए जितना भी आपका Bio Diversity इंडिया में मिलता है उसके साथ Problem हो सकती है कैसे अब यह जो आपकी Bio Diversity Depend करती है Forest के उपर अब अगर हम Resources को Utilize करने के लिए Forest को इस तरह से बरबाद करते रहेंगे तो Habitat Fragmentation देखने को मिलेगी और इससे Bio Diversity का Loss देखने को मिल सकता है आने वाले समय में जैसे केन बेतवा Linking Project में हमने एक आपके National Park के एरिया को समर्ज कर दिया है और यहाँ पे आपको Habitat Fragmentation देखने को मिलता है तो इसकी वज़े से आपको Bio Diversity में Negative Impact देखने को मिल सकता है मतलब वो Bio Diversity कहीं न कहीं कम हो सकती है उसके लावा यहाँ पे आपको याद रखने हैं कि जो जैसे Malaria हो गया डेंगी हो गया वो कहीं न कहीं और ज़्यादा भढ़ सकते हैं इंडिया में अब इंडिया ने क्या करने की सोची है और Climate Change को रोकने के लिए तो आपको याद रखने हैं कि हमने अपना जो Carbon Sink है उसे Increase करने की कोशिश की है अब इसके लिए हम कोई Technology यूज नहीं कर रहें इसके लिए हम Forest के ऊपर Dependent है हम अपना Forest Cover को Increase करेंगे जहां पर हम 2500 से लेके 3000 Metric Ton तक की Carbon Dioxide को Absorb करने की कोशिश करेंगे और नहीं मतलब जितनी करते थे उससे थोड़ा और ज़्यादा करने की कोशिश करेंगे उसके लावा 5 GW के जो आपके Small Wind Farm से उनके उपर हम Focus कर रहें जहां पर हम यह कह रहें कि 5 GW के हम Offshore मतलब मान लिजे यह आपका समुद्र है और यह आपका Coastal Area है तो यह Coastal Area से इस से जब हम Move करते हैं इस और इस Area में हम 5 GW का Wind Power Plant लगाएंगे 2022 तक और इसको 30 GW तक ले जाएंगे 2030 तक और अभी तक हमने ऐसा कोई Plant डिजाइन नहीं किया अभी भी बहुत सी बाते चल रहे हैं इसके बारे में उसके लावा कुछ नहीं किया हमने उसके लावा Clean Energy सेसको हमने डबल कर दिया है ऐसा करने वाली हम दुनिया की बहुत कम कंट्रीज में सी एक हैं आपको ये भी याद रखने हैं कि इससे आप Clean Energy Fund में पैसा डालते हैं जिसमें अभी तक 3 Billion US Dollar कठे हो चुके हैं और इसे हम यूज कर रहे हैं Clean Energy या Clean Technology के लिए साथ के साथ आपको याद रखना है कि जो आपका National Solar Mission इसके अंडर जो हमने कमिट्मेंट की थी 20,000 GW की इसे हमने 5-fold increase कर दिया है तो इसको भी बहुत जादा increase तो कर दिया है उसके लावा Low Cost Wind और Solar Power को जनरेट करने के लिए हम फोकस करेंगे 390 GW के उपर और इसको हम 2030 तक अचीव करने की कोशिश करेंगे और इसके लिए हमने Climate Policy Initiative में कहा है उसके लावा भारत की प्लेज ये भी है कि हम 70% जो हमारी population है जो traditional biomass के उपर dependent है जैसे wood हो गया आपका, gober हो गया इन सब के उपर जो बहुत जादा indoor pollution से ग्रसित है एरिया उसके उपर हम focus करेंगे और कोशिश करेंगे कि वहाँ पर भी इस population को कही न के निजात दिलाने की कोशिश करें इसके लावा हम कोशिश करेंगे कि 10 Giga Watt हम Bio Energy से generate करें 2022 तक उसके लावा जो आपके small hydropower plants हैं इससे हम 4.5 Giga Watt generate करें जबकि हमारा जो target था 2022 का था वो 5 Giga Watt तक का आईए अब बात करते हैं rivers के बारे में आप सभी को पता है कि river ganga को clean करने के लिए हम बहुत कुछ कर रहे हैं अब अगर हम river ganga में pollution को control करते हैं तो इससे बहुत फायदे हो सकते हैं और साथ की साथ climate adaptation में भी हमें मदद मिलेगी इससे उसके लावर जो आपका coastal area है इसको भी protect करने की हम कोशिश कर रहे हैं हमाल्या वाले area को भी हम protect करने की कोशिश कर रहे हैं और साथ की साथ हम forest area के उपर भी focus कर रहे हैं और इन सभी के उपर मालनीज़े आपका coastal area है इसमें भी आपकी river flow करके जाती है हिमाल्या से आपकी river start होती है forest area आपका catchment area है इन rivers का तो अगर हम इन area के उपर focus करेंगे तो कहीं न कहीं हम rivers को भी perennial कर सकते हैं मतलब उनकी जो life है उसे और increase कर सकते हैं इसके लावा हम national air quality index लेके आएं जिसे हमने launch किया है national air quality scheme के अंडर उसके लावा हम कई ultra mega solar projects को लेके आ रहे हैं तमिल नाडू, राजिस्थान, गुजरात, आंदरपरदेश और लद्दाग जैसे area में जहां पे हम promote कर रहे है renewable energy को इसके लावा adaptation की बात करें और mitigation की बात करें तो आपको इन दोनों के बारे में फरक पता होना चीए दीखे, adaptation क्या है? आप किस तरह से negative consequences को climate change को रोकते हैं that is adaptation मतलब आपको पता है कि कोई चीज होने वाली है उसके लिए आप तियारी कर रहें mitigation क्या होती है कि आप उस चीज को होने से रोक रहें मतलब जैसे आप greenhouse gas के emission को कम करने की कोशिश करें that is mitigation अब यहाँ पर मैं आपको कुछ example दे देता हूँ दोनों के बारे में जैसे adaptation में आप dot resistant crop को create करने की कोशिश करें buffer develop कर रहे हैं अपने coastal area में early warning system develop कर रहे है that is adaptation उसके लावा mitigation में जैसे wind farm, air forestation आपके energy efficient vehicles जैसे electric vehicles होगे carbon sequestration इस सभी आपके किसमें आगे mitigation में आईए अब बात करते हैं national action plan on climate change के बारे में जैसे launch किया गया था 2008 में अब यहाँ पे इसका end missing है तो इस चीज को आप थोड़ा ध्यान में रखना कि यह national action plan on climate change है end यहाँ पे थोड़ा missing है अब यहाँ पर पहले आपके 8 core missions थे अब इसमें 9 core mission हो चुके हैं पहला जैसे आप कहाता है national solar mission अब इसमें हम क्या करना चाहते थे इसे integrate किया गया था 2010 में और हमने कहा था कि हम 20 gigawatt के power plant को यानि solar power plant को design करेंगे later on हमने इसे enhance कर दिया था 100 gigawatt तक 7 gigawatt तो हम small और medium solar power project से लाएंगे और 40 gigawatt हम solar rooftop से लाएंगे मान लिजे यह आपका घर है आपकी छट खाली पड़ी है तो इसके उपर हम solar panels लगा के energy generate करेंगे यहाँ पे हम कोशिश करें कि promote कर सके solar energy को जादा से जादा इसके लावा आपको ये भी याद रखना है कि इंडिया ने Paris Accord के अंडर ये कहा था कि हम अपने nationally determined contribution के अंडर 40% energy को generate करेंगे कहा से clean source से although ये हमने glass go में 50% कर दिया है इस चीज को याद रखना उसके लावा हमने कहा कि हम 175 gigawatt renewable energy से लेके आएंगे जहाँ पे 100 तो आपका solar से हो गया 60-40 मैं आपको बता चुका हूँ उसके लावा 60 gigawatt हम wind energy से generate करेंगे 10 gigawatt हम bio power से लेके आएंगे और 5 gigawatt हम small hydro power project से लेके आएंगे जिसमें C 4.5 तो हम achieve कर भी चुके हैं उसके लावा हाल फिलाल की बात करें तो इंडिया पांच वी position में आता है आपके global level पे renewable energy capacity के according आईए अब बात करते हैं National Mission for Enhanced Energy के बारे में इसे हम कई बार NMEEE भी कहते हैं जिसके full form में National Mission for Enhanced Energy Efficiency अब यहाँ पर हम energy efficiency के उपर focus कर रहे हैं और promote कर रहे हैं ऐसी market को जहाँ पे हम energy efficiency के उपर focus करते हूं अब इसके लिए हम policy भी design कर रहे हैं और market में भी इसे promote करने की कोशिश कर रहे हैं अब इस चीज को promote करने के लिए Energy Conservation Act के अंडर एक statutory body बनी थी आपकी BEE जिसका पूरा नाम है Bureau of Energy Efficiency इनको power और responsibility दी गई है कि आप promote कीजिए energy efficiency को और conservation को अब यहाँ पे इन्हें mandate ये दी गई है कि आप energy consumption को इंडिया में decrease कीजिए energy efficiency को कही न कहीं improve कीजिए energy saving certificate issue कीजिए आप energy consuming industries जो है उनको कहीं न कहीं आप promote कीजिए कि वो energy अपनी बचाएं और इससे उन्हें जो certificate मिले उसे trade करके वो पैसा कमा सकें उसके लावा taxis जो है आपके energy efficiency appliances पे उनको कहीं न कहीं कम करने की बात की गई है जिससे आप इन्हें और ज़्यादा प्रमोट कर सकें और यहाँ पे आपके चार initiative आते हैं पहला है pet perform achieve and trade मतलब यहाँ पे कुछ target दिये जाएंगे आपके industries को अगर आप perform करते हैं तो आपको achievement का एक certificate मिलेगा और जो आपकी non performing industries होंगी उनके उपर fine लगेगा अब इस fine से बचने के लिए वो trade कर सकते हैं इन certificates के अंदर तो इसको कहा गया है energy saving certificates कुछ ऐसा ही हमने climate summit के अंडर भी देखा था Kyoto protocol के अंडर इसके लावा next आपका initiative है market transformation for energy efficiency अब यहाँ पे हम promote कर रहे हैं ताकि adapt कर सके हम energy efficient equipment को और appliances को और innovation के ऊपर हम ज़्यादा focus करें तीसरा आपका energy efficiency financing platform अब यहाँ पे हम energy efficiency के लिए finance कर रहे हैं मतलब जो भी आपके sectors में barrier है challenges हैं जो market से related हो R&D से related हो उन project को implement करने के लिए जो fund वगरा चाहिए पैसा वगरा चाहिए उनको finance करने में हम यहाँ पे help कर रहें लास्ट आपका feed जिसमें triple E आता है यहाँ पे आपका यह framework for energy efficient economic development अब देखिए आपके जो projects होते हैं यह energy efficiency के लिए कई बार bank इनको support नहीं करते या investors इनमें पैसा डाला नहीं चाहते तो कहीं न कहीं उनको भरोसा दिलाने के लिए यह आपका framework work करता है अब इसके बाद आता है आपका national mission on sustainable habitat यहाँ पे हम energy efficiency promote कर रहें urban planning में जो आपके energy efficiency है उसको हम building code में induct करने चाहते हैं और इसमें हम focus करेंगे urban areas में waste management पे उसकी recycling पे जिससे हम waste को better way में manage कर सकें उसके लावा public transport के उपर यहाँ पे major focus किया जाएगा अब इसके लिए government ने बहुत अलग-अलग program launch किये हैं जैसे ministry of urban ने अमरित योजना लेके आए स्वच भारत अभ्यान लेके आए smart city आपके urban transport program की सभी launch किये गये हैं इसी national mission on sustainable habitat के लिए अब next आपका national water mission यहाँ पे हम कोशिश कर रहे है water को manage करने की उसे recycle करने की ताकि जो आपका urban area है उसकी need को हम कही न कहीं cater कर सकें अब आपको पता है कि urban area जैसे चिन नहीं है यहाँ पर पानी की कितनी problem रहती है तो यहाँ पे इस पानी को recycle करके हम बार-बार use कर सकें इस चीज के उपर focus क्या जा रहा है इसके लावा हम integrate कर रहे है water resource management को ताकि हम water को conserve कर सकें और wastage को minimize कर सकें इसके लावा हम ensure कर सकें कि यह पानी हर लोगों को लिए easily accessible हो सकें सभी states में इसके लावा हम coastal cities में modern technology को use करके desalinization के उपर focus कर रहे है और साथ की साथ हम यहाँ पे focus कर रहे हैं ना केवल surface के उपर मिलने वाले पानी के लिए बलकिन हम below आपके जो surface पानी मिलता है underground water उसके उपर भी focus कर रहे हैं साथ की साथ rain water harvesting के उपर भी next है आपका national mission for sustainable Himalaya अब यहाँ पे हम conserve करना चाहते है इस area की bio diversity को forest cover को और यहाँ पे जो आपकी traditional society की knowledge है उसको हम study करेंगे जिससे इस area में किस तरह से आपकी glacier melt कर रहे हैं या किस तरह से इस fragile ecosystem में changes आ रहे हैं climate change की कारण हम उसको study करेंगे और local logo की capacity building के उपर focus करेंगे मतलब उन्हें इस तरह से त्यार करेंगे कि आने वाले समय में उनके पास better option हो इसके लावा हम यहाँ पर एक network create करेंगे knowledge system का जिसके लिए हम एक database भी create करेंगे इसके लावा हम detect करेंगे आपके natural और anthropogenic जो global environment challenges है इस area में exist करते हैं जो next है आपका national mission for a green India अब इसका aim क्या है देखे इसके aim दो है पहला तो हम 5 million hectare forest cover को increase करेंगे उसके लावा 5 million hectare जो आपका area है जहाँ पे आपको ऐसा लगता है कि forest पहले के मुकाबले degrade हो चुका है उस area को हम improve करने की कोशिश करेंगे इसका objective यह है कि जो हमने nationally determined contribution के अंडर commitment की थी कि हम 2.5 billion ton carbon dioxide का एक sink create करेंगे 2.5 या 3 billion ton का उसको कहीं न कहीं हम achieve कर सके between 2020 से 2030 के बीच में अब इस target को achieve करने के लिए हम A forestation के उपर focus करेंगे और यहाँ पर हमारा focus होगा 10 million hectare area को forest cover के अंडर लाने में और इसी के साथ हमारा focus होगा कि हम इंडिया में forest cover को जो अभी 23% है उसे 33% तक ले जाए उसके लावा जो आपकी local community है जो इन forest area के उपर dependent है 30 लाख लोग या 3 million लोग उनको कहीं न कहीं उन household को हम कहीं न कहीं improve करना चाते हैं उनकी livelihood को कहीं न कहीं हम secure करना चाते हैं उसके लावा हम enhance करना चाते हैं carbon dioxide के sequestration को 50 से 60 million ton हर साल साथ की साथ हम ecosystem को restore करने की कोशिश करेंगे अब इसके लिए हम focus करेंगे cold desert area में, mangroves में riverines area में और mining areas में इसके लावा हम लोगों की जो wage labor है उनकी कहीं न कहीं जो lean agriculture seasons में income कम हो जती है उसको भी हम कहीं न कहीं improve करना चाते हैं तो आपको याद रखने हैं कि जो wage labor जो धिहारी मज़दूरी वाले लोग हैं जो agriculture में indulged हैं क्योंकि agriculture sector आपका इतना अच्छे से develop नहीं हो पा रहा तो उनको भी कहीं न कहीं हम अच्छी livelihood प्रवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे अब यहाँ पे एक special plant के उपर focus क्या गया है that is buckthrone अब यह buckthrone क्या है यह lay ladak की berries है इसे wonder plant भी का जाता है ladak gold भी का जाता है इसकी ना केवल medicinal properties है बलकिन यह prevent करता है desertification भी उसके लावा इसके under एक आपका submission भी है जहाँ पे हम cool desert ecosystem के उपर focus करते हैं और इसके अंदर हमने नाम दिया इसे National Sea Black Throne Initiative जिसे launch किया था आपके Ministry of Environment ने DRDO के साथ मिलके ताकि हम atmosphere में मिलने वाली nitrogen को fix कर सके तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है आईए आप बात कर लेते हैं last mission that is National Mission on Sustainable Agriculture के बारे में यह आपका climate resilient crop के उपर focus करते हैं ताकि weather जितना अमर्जी खराब हो बढ़ हम कोशिश यह करें कि agriculture output हमारी बनी रहे क्योंकि इसके उपर हमारे देश की food security काफी dependent है अभी हाल फिलाल में जो आपके इंडिया में net zone area है उसमें से 60% area आपका rain fed है अब climate change के कारण इस rain fed area में बहुत सा change देखने को मिल सकता है और यहाँ पे आपकी लगबग 40% total food production आती है तो इस वज़े से इस area को बचाने की ज़रूरत है अब यहाँ पे हम पर्मोट करेंगे लाइबरिट अब यहाँ पे हम पर्मोट करेंगे laboratory to land अब यहाँ पे इस research में हम क्या करेंगे model villages और farm unit को develop करेंगे जिस से हम productivity के enhancement की technology को किसानों तक ले जा सके उसके लावा link करेंगे पंचायत लेवल पे automatic weather station network को ताकि weather के बारे में इन्हे timely information मिल सके उसके लावा यहाँ पर कई key dimensions आती हैं आपकी जैसे improve करेंगे crop seeds को livestock को fish culture को promote करेंगे water efficiency को improve करेंगे pest management के उपर focus करेंगे हम nutrition के उपर nutrition management के उपर focus करेंगे जिससे utrophication की problem को हम कम कर सके साथ के साथ livelihood diversification के उपर focus करेंगे soil health के उपर focus करेंगे और soil health card के तो हम shoot कर ही चुके हैं इसके लिए माफ करना यहाँ पे मैं आपको last agriculture बोल चुका था बट इसके बाद आता आपका national mission on strategic knowledge for climate change अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं हम एक knowledge network को create करने की कोशिश कर रहे हैं तो कि इंडिया में बहुत सारी existing knowledge है climate change को लेके हम उसे institutions में बांधना चाहते हैं मतलब जितनी भी हमारी research conduct हो इसको लेके development create हो उस चीज़ को हम कहीं अब लास्ट आपका mission आता है जो recently हमने add किया था that is national bio energy mission अब यहाँ पे हम push करना चाहते है sustainable development और इसके लिए हम promote करेंगे renewable energy को अब यहाँ पे हम कोशिश यह कर रहे हैं कि जो आपकी industries हैं biomass के उपर dependent उनमें हम energy efficiency को promote कर सकें अब proposal क्या है यहाँ पे हम एक national biomass resource atlas को design करेंगे जिसमें हम map करेंगे आपके potential biomass region को जो भी आपको throughout India मिलते हैं अब यहाँ पे हमने estimate यह लगाया कि आने वाले समय में agro और agro industrial residues हैं यह लगबग आपकी 25,000 megawatt energy को generate कर सकते हैं इंडिया में तो काफी बड़ा नमबर है यह इस वज़े से आपको इसको याद रखना है अब हाल फिलाल में आपने 2018-19 में prelims में एक question देखा होगा net metering के बारे में तो इसको भी समझ लेते हैं देखिए माल लेजे आप अपने घर की रूफ पे एक solar panel को install कर वाते हैं अब इसके billing mechanism किस तरह से होगा जो यहाँ पर energy generate होगी वो grid में जाएगी grid से connected है अब जो आपकी energy यहाँ पर grid से connected है और जो आप use कर रहे हैं इन दोनों का जो gap है आपको सिरफ उसके लिए पैसा pay करना है तो इस concept को कहा गया है net metering जहाँ पर आप bi-directional meters को use कर रहे है मतलब आपके घर से जो energy generate हो रही है वो grid में गई आप grid से जो energy use कर रहे है उसको minus करके माल लिजे आपने 100 unit generate की थी और 170 unit use की है तो आपको सिरफ 70 unit के ही पैसे देने की जूर्थ पड़ेगी यहाँ पर तो यही कुछ important चीज़े हैं जिसको आपको ध्यान में रखने है about national action plan on climate change को लिखे next article है हमारा national communication के बारे में जिसे कई बार netcom भी कहा जाता है यह एक तरह की partnership है आपकी ministry of environment की global environment facility के साथ जो भारत की help करेगी अपनी third national communication को design करने में अब यह communication ऐसे आपके और मेरी आपस में बातचीत नहीं जिसे UNFCCC के अंडर हमने कुछ commitment की है उसको fulfill करने के लिए हमें इन्हे data provide करना होता है मतलब जहाँ पर हम अपने तथे रखते हैं तो उसमें help करेगी यह अब इसके अंडर हमने एक Indian network on climate change assessment को design किया जिसे launch किया आपकी ministry of environment ने और यह promote करेगा आपकी domestic research को ताकि जो आपकी Indian network on climate change assessment है यह report तियार कर सके इंडिया के netcom की मतलब किस तरह से इंडिया ने carbon emission को reduce करने की कोशिश की है क्या-क्या mitigation measures लिए हैं तो उन सभी के बारे में information provide करेगा आपका netcom आईए अब जानते हैं national action program to combat desertification के बारे में अब जैसा कि आप सभी जानते कि इंडिया party है UN convention to combat desertification का और ministry of environment जो है हमारी वो national coordinating agency है या आप यह कह सकते कि वो agency जो represent करते हैं इंडिया को इस convention में वो है आपके ministry of environment तो इन्होंने recently design किया है आपका national action plan to combat desertification अब यहाँ पर आपके comprehensive national action plan को design किया गया है जिससे हम combat करेंगे desertification को objective यह है हमारा कि हम community based approach को develop करेंगे मतलब bottom up approach develop करेंगे जिससे हम यह desertification जैसे problem को जड़ से मिटा सके अब यहाँ पे इसके लावा हमारा focus होगा quality of life को improve करना local community की उसके लावा frequently in area में आप drought देखते हैं तो उसके लिए लोगों को prepare करना कैसे उस drought को manage करना है उसके बारे में सिखाना और साथ की साथ mitigation strategy के ऊपर भी focus करेंगे हम इसके लावा R&D conduct करेंगे जिससे हम local level पे जो technology या जो initiative हमारा suit करता है मतलब उस situation के हिसाब से जो चीज़े बहतर है उसको हम वहाँ पे promote करेंगे उसके लावा हम self governance को या local community को empower करेंगे ताकि वो अपने area के according decision ले सके उसके लावा हम mapping करेंगे और like drought को monitor करेंगे early warning system को prepare करेंगे on farm research conduct करेंगे indigenous technology develop करेंगे जिससे हम combat कर सके इस desertification के खिलाव आईए अब जानते हैं green buildings के बारे में देखे ये जो आपकी green buildings हैं ये कुछ ऐसे buildings होती हैं जिनका design, construction, operation इन सभी से आप negative impact को reduce करने की कोशिश करतें environment पे मतलब या तो ये कोई positive impact देंगे environment को या किसी भी तरह का कोई impact नहीं होगा इनका natural resources या आपकी life के उप़े अब देखे यहाँ पर होता क्या है जब भी आप कोई structure create करते हैं मालने जी मैं ये building बना रहा हूँ तो मैं इसे environmentally sound तरीके में बनाने की कोशिश करूँगा अब इसके लिए क्या करूँगा जैसे इस building को देख पा रहे हैं आप यहाँ पे आपको हर्याली दिख रही होगी तो यहाँ पे मैं कोशिश कर रहा हूँ कि भी या जितना हो सके इसको environmentally sound कर दूँ कि यहाँ पे photosynthesis भी अच्छे से हो रही हो सब कुछ बढ़िया हो रहा हो environment के उपर किसी भी तरह का कोई negative consequences ना हो इस building का या minimum negative consequences हो उस building के तो that is known as green building अब यहाँ पे हमारी कोशिश ये रहते हैं कि हम resources को efficient way में utilize करें और environment के परती अपनी responsibility को बकायदा अच्छे से निभाए अब इसमें आप building के किसी भी life cycle में हो चाहाँ आप उसे design कर रहे हो, construction कर रहे हो उसकी या वो building चल रही हो, operationalized हो या उसकी maintenance की बात हो, renovation की बात हो, deconstruction की बात हो सभी तरीकों में आप environment को include करेंगे मतलब overall जो उस building का impact है environment पे वो reduce करने की कोशिश करेंगे अब ऐसे ही होती है आपकी एक net zero energy building मतलब यह net zero energy building क्या है अब माल नीजे एक building है जिसमें मैंने solar panel वगएरा wind farm वगएरा सब कुछ लगा रखा है मतलब ऐसी आपकी building है जहां पे आप energy कहीं भार से नहीं ले रहे हैं आप renewable energy को use करके उस building को operationalize कर रहे हैं तो इस तरह की जो building होती है जहां पे आप overall एक year में देखते हैं और energy जो आपकी उस building को required थी वो और जितनी energy वो generate कर रहे हैं दोनों बराबर हो जए that is known as net zero energy building अब इसके लिए एक rating लेके आया था आपका Indian green building council मतलब इस rating को हम कह देते हैं net zero energy building rating system और इसमें हमारी मदद कर रहा है world green building council और united states agency for international development उसके लावा इसमें हम बहुत सी चीज़े use कर सकते जैसे solar panel, heat recovery system, geothermal heating, wind turbines कुछ भी use कीजे but overall जो आपकी energy need है माल लीजे आपकी energy requirement है एक साल की 1000 unit तो over a period of time मतलब एक साल में आप इस 1000 unit को generate कर सकेंगे तो आप net zero energy building के under आते हैं अब इसमें आपको याद रखना है कि इंद्रा गांदी प्रियावरन भवन है जो न्यू डली में वो आपकी first net zero energy building है अब इसमें हमने बहुत सी अलग-अलग technology का इस्तेमाल किया है बढ़ सबसे खास से यहाँ पे solar energy के उपर focus किया गया है आईए एक बार फिर से बात करते है PAT scheme की अब यह PAT scheme क्या है perform, achieve and trade आपको मैंने बताया था कि हमने यह आपके mission के under develop किया जिसका नाम है national mission for enhanced energy efficiency और उसके under तो मैंने यह example दिया था बट यह all together एक scheme है जहां पे हमारी कोशिश यह है कि जो भी आपकी industry है energy save करती है तो उसे एक हम certificate issue करेंगे और इस certificate को वो trade कर सकते हैं उनके साथ जो अपने targets को achieve नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि government ने कई आपकी highway power consumption वाले industries को कहा है कि आप अपनी energy efficiency improve कीजिए अगर आप नहीं करेंगे तो आपके ओपर penalty पड़ेगी और यहां पर याद रखना है कि यह गलती से 8 लिखा गया है यह 9 है आईए अब बात करते है standards and labeling program की जो BEE star label भी जिसे हम कहते हैं अब यह क्या है इसको हमने launch किया था 2006 में और UPSC ने शायद 2018 या 2019 में इसके उपर question पूछा हुआ अब यहां पे scheme के अंडर या आप इस program के अंडर क्या करना चाते हैं आप logo में जागरुकता लाना चाते हैं खासकर consumers के अंदर कि अगर आप कोई XYZ appliances को use करते हैं बट उसमें आपका energy saving कोई model भी available है तो आप कितनी energy बचा सकते हैं that is given over there अब इससे क्या होगा माल लीजे मुझे पता है कि एक साल में मेरी 50 unit बच रही है over a period of time बहुत सारी unit बचा लूँगा तो मेरा bill बच जाएगा तो लोगों को ये समझाया जा रहा है कि आप एक बार ही शाय थोड़ी महंगी चीज ले लें बट longer run में आपको इससे benefit ही होने वाला है तो इस तरहां कि जो ये labeling वाला program है आपका इससे हम energy को save करने की कुशिश करें domestic circuit में although industrial में भी करने की कुशिश करें बट आप मान के चलिए कि हम इस चीज को promote इसलिए कर रहे है ताकि इंडिया की जो energy consumption है उसको हम rationalize कर सकें या उसको हम sustainable बना सकें because इससे हमारी energy बहुत सारी save हो सकती है अब इसमें आपके room air conditioner आ जाते है tubular fluorescent lamps, distribution transformers, room air conditioners इसके लावा direct cooling refrigerators, color tv, electric geasers variable capacity inverter air conditioners, LED lamps और agriculture pump set ये सभी इसके अंडर आते है और UPSC ने एक बार 2018 में इसमें इसी से एक question पूछा था कि या आपके इन में सी कौन सी ऐसी चीज़े जिसके लिए BEE की star labeling होती है तो इसको एक बारी ध्यान से देख लेना हो सकता है आने वाले exam में आपको एक बार फिर से इसी तरह का कोई question पूछ लिया जाए अब बात करते है energy conservation building code के बारे में जिसे हमने new commercial building के लिए launch किया था 2007 में अब इसमें हम minimum standard बनाने की कुशिश कर रहे हैं उन commercial building के लिए जो connected है आपके 100 kilowatts के साथ या जिनकी जो demand है वो है 120 kilowatts ampere की तो इनके लिए हमने ये building code design किया है आईए अब बात करते है eco newas समीता की जिसे 2021 में अभी हाल फिलाल में हमने conduct किया है अब देखे पिछली जो हमारी scheme थी वो थी commercial building के लिए ना तो यह आपकी residential building के लिए अब यहाँ पे हमारी कोशिश ये है कि हम जो हमारा building sector है वो second largest energy consumption sector है उसके बाद उससे पहले आती है आपकी industries अब आने वाले समय में 2030 तक आपकी जो domestic energy consumption है वो पहले number पे आ जाएगी तो इस वज़े से हमारी कोशिश ये है कि जो घरों का design है उसको इस तरह से कर सके कि वो energy efficient हूँ माल लिजए आपने एक building बनाई है अब इसमें आप रोशन दान वगएरे का इस्तिमाल करेंगे तो दिन के time में आपको lights लाने की जूरत नहीं है मतलब कहीं न कहीं वो energy को आप बचाने की कुशिश करें building का design आपने ऐसा करा है कि घर्मियों में ज़्यादा heat अंदर ना पास हो तो that is energy efficiency because उतना ही आपको इसी कम चलाना पड़ेगा तो इस तरह के design को promote करने के लिए हम लेके आए है इको निवास समहिताज और इसका भी recent addition हुआ है 2021 में देखिए आप सभी को पता होगा कि लगभग 65% जो इंडिन population है वो गाउ में रहती है तभी तो गांदी जी ने कहा था कि असल भारत तो गाउ में रहता है तो यहाँ पे जो आपकी 70% population है मालिजे 65 का 70% जो होगा वो आपका directly dependent है agriculture के ऊपर अपने livelihood को लेके मतलब directly या indirectly वो agriculture के ऊपर dependent है तो यहाँ पर हम second green revolution के थुरू इनके livelihood को secure करना चाहते है मतलब agriculture को sustainable बनाने की कूशिश है हमारी यहाँ पे technology के advancement के साथ तो यही कुछ मैंने इन articles में आपको बता रखा है तो एक बार देख लेना वैसे इसके crux मैंने आपको दे दिये ना भी पढ़ोगे आप ये word सुन लोगे तब भी बहुत है आपके लिए अब next है आपका bringing green revolution in eastern India अब जैसा कि मैंने आपको पता है कि western part में तो आपका green revolution आया था बट eastern part को हम bagging bowl केते हैं क्यों इनका scope तो बहुत है मतलब agriculture का अगर यहाँ पर ढंक से develop किया जाए तो आने वाले समय में इंडिया की food security की दिक्कत को ये दूर कर सकते हैं बट problem यहाँ पर यह है कि इनके पास required infrastructure नहीं तो जिस तरहां से आपके benefit western part में देखने को मिले थे हमें north western part में कुछ उसी तरहां के develop करना चाते हैं इस area में भी मतलब अभी तक यह untouched area है untouched territory है इसको और ज़्यादा develop करना चाते हैं अब यह जो आपका program है यह आता है आपकी rust किसी विकास यूजना के under जहां पर हम कोशिश ये कर रहे हैं कि जो हमारी rice based cropping system है मतलब जो धान के ऊपर हमारे किसान बहुत ज्यादा dependent है उस चीज को कहीं न कहीं कम करने की कोशिश करेंगे because धान की खेती से कई बार because धान की खेती से ना केवल methane release होती है बलकिन इसके कारण water table भी आपका deplet होता है और इसे आपने announce किया था कब 2010-11 के budget में तो इस चीज के बारे में थोड़ा ध्यान रखना अभी इसमें हम साथ states के ऊपर ही focus कर रहें जैसे आपकी असम होगी बिहार होगी चत्यसगड जारखंड उडिसा और वेस्ट बंगॉर इसके लावा थोड़ा बहुत हिस्सा आपका Eastern UP का भी आता है तो इसे भी याद रखना अब यह जो आपका initiative है यह है आपकी ICAR का Indian Council of Agriculture Research उसके लावा Indian Institute of Agriculture Biotechnology जो राजची में है और हजारी बाग जारखंड में located IARIA Institute उसके लावा यहाँ पर integrated farming के लिए National Research Center खूला गया है जो की मोतिहारी में है जो बिहार में पड़ता है आपका और यह भी Eastern Area में agriculture से related research को conduct करेगा आईए अब जानते हैं टाका 4 के बारे में आईए अब जानते हैं टाका 4 के बारे में अब यहाँ पर क्या हो रहा है देखिए यह जो टाका 4 है बेसिकली एक organization है या enterprise कह सकते है आप social enterprise है जो विद्यूत मोहन जी ने 2018 में बनाई थी अब होता क्या है कि आप खेतों में बहुत सा waste produce करते हैं अब actual में हम उस waste को burn करते हैं तो यहाँ पे कोशिश यह है कि हम उन्हें कुछ value added chemicals में change कर सकें जिससे extra income मिल सकें आपके किसानों को for example rice की खेती की मैंने rice से जो आपका वो धान से जो आपका वो stubble निकलता है कूडा निकलता है फूस जिसे बोलते हैं उसको बेच कर भी आप पैसा कमा सकें ऐसी कुछ कोशिश कर रही है आपकी यह टाका चार अब यहाँ पे हम कोशिश यह कर रहे हैं कि हम planet पे आने वाले त money में convert कर पाएंगे तो इससे हम इन तीनों problem को address कर पाएंगे अब इसमें होता क्या है कि जैसे आपका rice husk है straw है या आपकी coconut के shells वगरा हैं इन्हें farmers भेज देते हैं इससे हम charcoal बना पाते हैं या कुछ ऐसे biofuels बना सकते हैं जिने हम बाद में utilize कर सकें अब देखें यहाँ प खासकर दिल्ली NCR के बात करें वहाँ पर तो है ही है तो अगर हम इस waste को money में convert कर देंगे तो आपके किसान अब इस waste को जलाएंगे नहीं पैसे के लिए इसे बेचेंगे तो एक benefit यह है दूसरी चीज innovative technology आपके किसानों के पास जाएगी तो वो इन resources को धंग से utilize कर पाएंग और हम environment को भी बचा पाएंगे उसके लावा यह आपके rural farmers के income को कम से कम नहीं तो 40% और increase कर सकता है तो जो हम doubling the farmer income के बाहरे में बात कर रहे हैं actual में उसके लिए यह बहुत beneficial हो सकता है अब आप सोच रहोंगे कि यह टाकाचार इतना क्या important है देखिए आने वाले समय में 2030 तक आप यह मान के चलिए कि यह टाकाचार से लगभग 300 million farmer आपके impact होने वाले हैं अब इससे हम क्या कर सकते हैं हम इससे rural economy में लगभग 4 billion dollars की investment हर साल कर पाएंगे मतलब इतना revenue इतना पैसा आप rural economy में generate कर पाएंगे उसके इलावा अगर giga ton की बात करें तो एक giga ton जो आपका carbon dioxide हम emit करते हैं हम उसको कहीं न कहीं रोक पाएंगे उसके इलावा rural area में income का source increase हो जाएगा और job भी create हो पाएंगे तो कहीं न कहीं rural economy के लिए एक बहुत बड़ा benefit हो सकता है ये टाका चार आईए अब जानते है BAC green X के बारे में जो की आपका 25th dynamic index है जिसे host कर रहा है आपका Bombay stock exchange ये पहली बार है भारत में जब हम एक live index को host करें carbon efficiency के लिए इसको design किया गया है आपके IIM हमदाबाद ने और इसे 2012 में आपके launch किया गया था अब यहाँ पे आपके जिसे carbon trading वगएरा इन सबसे related चीजे मैं पहले भी बहुत बार बता चुका हूँ बट overall aim यही है कि जो आपकी green equity index है उसको हम जादा promote कर सकें इसके लावा इसमें और कुछ जानना important नहीं है करना चाहो तो आप PhD भी कर सकते हैं मैंने information दे रखी है बट जितना आपको जानना जरूरी था उतना मैं आपको बता चुका हूँ कि भाईया यहाँ पे कोशिश यह है कि हम reduce कर सके energy की consumption को wastage को renewable energy को हम promote करें और कुछ ऐसा करें जहाँ पर हम sector specifically performance को improve कर सके हर एक firm की जहाँ पर उनकी जो आप यह कह सकते हैं carbon emission है उसको हम कम कर सकें और long term sustainability business की हम ensure कर सकें कुछ इस तरह से work करता है आपका यह BSC Greenix तो यहाँ पर हमारा खतम होता है तेजस प्रोग्राम का environment section धन्यवाद